Hello hello, good evening, good evening, good evening everyone. नमस्ते नमस्ते नमस्ते। हाँ, good evening, good evening, good evening everyone. नमस्ते नमस्ते नमस्ते। सबसे पहले ये बताइए कि क्या आप सभी लोगों को मेरी आवाज सही से सुनाई दे रही है क्या? नमस्ते नमस्ते, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, राम राम भाई सारे। अरे जल्दी से आ जाइए क्लास में। हाँ आइए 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 मेरे एंटरप्रेन्योर्स। हाँ good evening, good evening, good evening. कई सारे एंटरप्रेन्योर इकट्ठा हो रहे हैं, ठीक है। हाँ आप सभी लोगों का डेट का जो नोटिफिकेशन था, I hope आप सभी लोगों के पास पहुंच चुका होगा कि डेट चेंज हो चुकी है, ठीक है। आप सभी लोगों का 27 तारीख से, हम्म, 27 तारीख से चल रहा होगा, ठीक है। हाँ तो थोड़ा सा जो आपके पास टाइम बचा है उसमें आपको और मतलब कई बच्चों के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा और स्ट्रेस बढ़ जाए, सर इसको खत्म करो यार जल्दी से, है ना, एंग्जाइटी से हो रही है, लेकिन अच्छे से अपने आप को यूटिलाइज करिएगा टाइम को। Yes yes yes, good evening, good evening, नमस्ते नमस्ते नमस्ते, love you all, love you all, love you all. जल्दी से आइए बेटा। हाँ और आज हम लोग थोड़ा भारी सा चैप्टर करने वाले हैं, optical instruments को सेपरेट कर दिया है, वही बचा हुआ चैप्टर भी काफी भारी है हमारे पास, लेंदी चैप्टर है, ठीक है। एंड I know कि आप सभी लोग बहुत लेंदी लेंदी क्लासेस से परेशान हैं। सारे बच्चे जल्दी से बताइए क्या आप सभी लोगों को आवाज सही से सुनाई दे रही है? हाँ बहुत डर लग रहा है, हाँ। <laughs> हंसी आती है जब ऐसे कोई बच्चा बोलता है, बहुत डर लग रहा है। तो बेटा पढ़ाई करना था ना, जब पढ़ाई कर रहा था तो बहुत बकैती आ रही है सर। और आज जब, हाँ आवाज सही से आ रही है, very good very good very good, ठीक है। और आज जब समय आया है तो डर लग रहा है, अभी भी जो बाकी समय है उसमें बकैती ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ यस यस यस, स्ट्रेस हो रहा है, डर लग रहा है सर, कितने मार्क्स आए? <laughs> बेटा पढ़ाई कर ले, ठीक है, इन सारे सवालों से कुछ नहीं होने वाला। हाँ अब आखिरी मोमेंट है, अब तो तुम ये भी नहीं कह सकते sir can I start from here, ना ना ना, this is the end. हाँ दिस इज द एंड, ठीक है। हाँ इसके बाद कॉमा है बेसिकली, एंड तो नहीं है, अभी JEE Main 2 भी है, ठीक है। हाँ आ चुके हैं सारे अंटर पंटर, ठीक है। तो मेरा नाम है राजवंत सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इस मंजिल सीरीज में। और इस बार हम लोग जो करने वाले हैं that is ray optics. आप सभी लोगों को पता है ये काफी भारी भरकम चैप्टर है, बड़ा चैप्टर है, ठीक है। तो इसको वन शॉट में करने वाले हैं, इसमें हमारे पास बहुत सारे टॉपिक्स हैं, ठीक है। यस नो you, हाँ स्टार्ट करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन वैसे ये समय नहीं है स्टार्ट करने का, ठीक है। तो हमें क्या क्या करना पड़ेगा, reflection from plane mirror, spherical mirror, refraction of light, TIR, prism, refraction from spherical surfaces, thin lenses and questions. काफी बड़ा चैप्टर है, मैं ये बात बोलूंगा। तो अब कई बच्चे, हम्म ठीक है, यस यस यस, ड्यूरेशन क्या रहेगा, अब कई बच्चों को ये है। अच्छा आप लोग बताइए क्या ड्यूरेशन होना चाहिए, ठीक है। जरा ये भी तो देखें ना, कुछ बच्चे कहेंगे सर पांच मिनट में पढ़ा दीजिए, इंपॉर्टेंट है तो ज्यादा तो हमारे पास समय है नहीं, हम बहुत बिजी हैं, ठीक है।
आपके हिसाब से ड्यूरेशन क्या जाना चाहिए? ठीक है, हाँ 24 घंटा। <laughs> बेटा लाश को दो थप्पड़ मारो या पांच मारो बात बराबर है, ठीक है। तो 10 घंटे के बाद तो आप सभी लोग लाश बन जाते हैं, तो उससे कोई फायदा नहीं है, ठीक है। हाँ 12 प्लस, अच्छा अच्छा अच्छा, खुद अभी दो घंटे बाद जाके सो जाएंगे, हाँ खुद जाके सो जाए, टीचर यहां बारह घंटा पढ़ाता रहे, हाँ हाँ इनको चाहिए ये मजा आना चाहिए। यस, रियलिटी में हमें अप्रोक्सीमेटली इसको सेवन टू एट आवर्स में हमें खत्म करना चाहिए, ठीक है, सेवन टू एट आवर्स, क्योंकि इसके बाद कहानी यही थोड़ा ना खत्म होती है कि मास्टर पढ़ाता रहेगा तो रैंक आ जाएगा, ना ना ना, पढ़ना भी है, ठीक है। तो सेवन टू एट आवर्स का मैं टारगेट लेके चल रहा हूं, ठीक है, हम्म ठीक है, एट, सेवन टू एट। अब वही है, आप लोगों पर भी डिपेंड करेगा कि आप लोग कैसा बिहेव करते हैं, ठीक है। अब आप सभी लोगों के लिए एक बहुत अच्छी सी चीज भी साथ में आई है। पिछली बार जब हम पोल कराते थे तो बड़ी दिक्कत होती थी, है ना, तो अब हमारे पास एक टेक टीम ने, ठीक है, टेक्नो गाइस, बहुत दिन रात मेहनत करके एक बहुत अच्छा सा प्रोडक्ट लेके आए। मतलब अगर आप थोड़े से टेकी होंगे तो आपको पता लगेगा ये बड़ा खतरनाक सा प्रोडक्ट है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं पोल। अब यूट्यूब पे पोल कराना थोड़ा सा टफ होता था, ठीक है, तो जैसे आप नॉर्मल हमारी क्लासेस में आपने देखा होगा जो हमारे पास पोल्स होते हैं वैसे ही है, लेकिन ये थोड़ा सा सुप्रीम वर्जन है, ठीक है। तो जवाब कैसे देना है, ठीक है, मैं पहले बता देता हूं क्योंकि एंड में लीडर बोर्ड भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। <clears throat> लीडर बोर्ड में आपने कितने जवाब दिए, टोटल में से किसकी एक्यूरेसी ज्यादा रही है वो हम लोग देखेंगे। एवरेज टाइम में आएगा तो लप्पा मारने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसमें पहले लिख रहे हैं A B C D in the chat to answer. आपके जैसे बैचेस में हमारे पास पोल का लिखा हुआ आता था, ठीक है, तो आपके साइड में आता था, ऐसा कुछ नहीं होगा यहां पर, ठीक है। आपको अपने ए बी सी डी को चैट में लिखना है। जैसे एक एग्जांपल, एक पोल ले लेते हैं, ठीक है, हाँ वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है, तो पोल ले लेते हैं, जैसे एक स्टार्ट कर दिया है मैंने पोल, ठीक है। अब आप अपने हिसाब से A B C D A B C D जो भी लिखेंगे, जो पहली बार आप लिखेंगे, ठीक है। अब मान लीजिए पहले आपने ए लिखा, थोड़ी देर बाद कैलकुलेशन करी, फिर आंसर आपका सी आ गया, थोड़ी देर और करी तो डी आ गया, फिर और करी तो बी भी आ गया, और थोड़ी सी और मेहनत करी तो पता लगा आता ही नहीं था ये टॉपिक। <laughs> रियलाइजेशन के साथ साथ जैसा आपको पता चलता चला जाएगा उसके हिसाब से नहीं चलेगा ये, ठीक है, कि अरे अरे बच्चा तो यार ए वे पहले मार्क करा था, लेकिन अब मेहनत करके किया होगा तो सी आंसर सही होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जब आप पहला जो भी आंसर मार्क करेंगे, ठीक है, <laughs> हाँ, ये प्रोबेबिलिटी एंड परमुटेशन कॉम्बिनेशन में जाता है, ठीक है, हाँ, लाल बॉल पीली बॉल निकाली तो आंसर आ गया, हम आंसर मैच हो गया, हम बहुत तेज हैं। फिर थोड़ी देर बाद देखा अरे ससुरा इसमें तो नीली बॉल भी थी, अरे इसका तो लिया ही नहीं है, फिर उसका भी लेके करें, थोड़ी देर बाद पता लगा क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का था नहीं, कुछ और था। <laughs> ठीक है, लाल बॉल पीली बॉल नीली बॉल देख के ही आपने परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगाना स्टार्ट कर दिया, क्वेश्चन कुछ और था। तो जो आप पहली बार मार्क करेंगे, ठीक है, जो भी आप चैट में आप ए एक बार लिखे, कैपिटल में लिखें, स्मॉल में लिखें, ए ए ए ए ए ए ऐसे लिखें। अब कोई बहुत तेज हो कि भाई मैं ना इस कंप्यूटर को चकमा दूंगा, ए ए ए ए ए बी भी लिखूंगा, तो आंसर नहीं लेगा, ठीक है। हाँ, ज्यादा आप सोचो इसकी आप दिमाग की दही करोगे, कुछ नहीं करेगा ये, ठीक है, उस आंसर को नहीं लेगा, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए चैट हम, हमारा पोल स्टॉप हो गया, मैंने सब, सभी बच्चे ए आंसर लिख रहे हैं, तो ए आंसर मैंने मार्क करा, इसमें टाइम लैग बहुत कम है, तो ये 80% हाँ भारतीय ए ऑप्शन हमारे पास यहां पर बता रहे। तो लीडर बोर्ड भी हमारे पास रहेगा। लप्पूबाज कौन है यहां पर, ये देखो भाई साहब, हाँ ये है आज के लप्पू से साक्षी, ठीक है, लप्पू से हैं इन्होंने भाई साहब, मतलब क्या ही बोले, ठीक है, इनको एफ वन रेसर्स होना चाहिए यार, इंडिया में इतने तगड़े तगड़े रिएक्शन टाइम वाले बच्चे हैं, हम जबरदस्ती वही वाली कहानी है, है ना, मछली को पेड़ चढ़ना सिखा रहे हैं। रिएक्शन टाइम बहुत तगड़ा है भैया, बहुत ज्यादा तगड़ा है। <laughs> हाँ क्या ही बोले, ठीक है। तो ये रिएक्शन टाइम के साथ भी हमारे पास आएगा। एक और इसमें खास बात होती है, ठीक है, मैं बता देता हूं सो that आपको फायदा मिल जाए इस लेक्चर का। यूनिटी, आई थिंक मैं स्पेलिंग सही लिख रहा हूं, ठीक है, डॉट PW डॉट लाइफ पर जब आप जाएंगे, ठीक है, तो आप एक बार रजिस्टर करेंगे तो जो भी आपने यूट्यूब पे लेक्चर्स देखे हैं pw के सिर्फ, ठीक है, वो आ जाएंगे। और इस चैट में आप एक चीज करके देखना, ये भी आप लोगों के लिए जादू रहेगा, एक्सक्लेमेटरी मार्क, एक्सक्लेमेटरी मार्क करके अगर आप डाउट लिखते हैं, ठीक है, अभी टेक टीम के साथ मेरे दो मिनट और फिर, हाँ दो, दो मिनट और फिर मैं बात करता हूं, ठीक है। डाउट्स लिखते हैं या फिर आप डाउट लिखते हैं, एक्सक्लेमेटरी मार्क लिखने के बाद अगर आप डाउट लिख के करते हैं तो यहां पर जो भी डाउट्स होंगे वो मेरे पास यहां पर आते चले जाएंगे, ठीक है। तो आपको एक्सक्लेमेटरी मार्क लिख के अपना डाउट और फिर डाउट लिखना, ओ हाँ ठीक है। और एक एक्सक्लेमेटरी मार्क करके नोट्स या फिर एक्सक्लेमेटरी मार्क करके नोट अगर आप लिखते हैं तो वो टाइम स्टैम्प के साथ आपका आ, सेव हो जाएगा unity dot P W dot live पर। हाँ, अब जब टेक टीम वाले बता रहे थे ना, मैंने कहा कि सर एक बात बताओ, डाउट की स्पेलिंग क्या है, तो उन्होंने तो ऑब्वियस ही बात है सही बताई। मैंने कहा लेकिन आपको लग रहा है हमारा बच्चा सीख पाएगा ये डाउट? हमारे बच्चे भाई साहब, मैं प्रयास और लक्ष्य में पढ़ा था, बच्चे डाउट की स्पेलिंग ही लिखते थे। मैंने कहा इसको भी ऐड कर लिया। <laughs> उनके लिए ये भी डाउट होता है, और कुछ बच्चों के लिए तो डाउट ये होता है, और कुछ बहुत ही तेज होते हैं, खतरनाक डाउट आता है तो वो डुट निकाल देते हैं, सर डुट आया है। मैंने कहा इनको भी जोड़ लो, बच्चों का फायदा हो जाएगा।
है ना। हाँ, तो डाउट की स्पेलिंग बेटा ये होती है, अगर आप ये लिखेंगे तो आपका डाउट इधर आएगा, अगर आप ये सब बकैती करेंगे तो सीधे चला जाएगा इंग्लिश वाले मास्टर के पास, ठीक है, और आपके पापा के पास मैसेज जाएगा कि बच्चे को पढ़वाइए मत, छोड़ दीजिए, हो गया है बारह साल में प्रूव हो गया है, ये नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये सब अगर आप लिखेंगे तो उल्टा मैसेज चला जाएगा पेरेंट के पास, बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी डाल दिया गया। हाँ <laughs> डुट आया है इनको, डुट। तो ये चीजें आप एडिशनली यहां पर कर सकते हैं, क्लियर? यस। जैसे आप लोग कुछ डाउट लिख के अगर डालेंगे, देखो हाई लिख दिया ना समर्थ ने, खुजली तो मची पड़ी है, है ना, तो ये शरीर की खुजली नहीं, टेक्नोलॉजी खुजली है। इनको देखा कि बेच के देख लेते हैं, तो समर्थ ने हाई भेजा है, वेरी गुड, ठीक है। हाँ, अब दूसरे बच्चे भी भेजना स्टार्ट करें, इससे पहले हम अरे इस पे आ जाते हैं, ठीक है। चलिए भाई, ओके, हाँ यस, इनको डाउट है हाय <laughs> ठीक है। तो ये कहानी है बेटा। अब सारे बच्चे सीरियस हो जाइए, ठीक है। हाँ सारे बच्चे हम्म सीरियस सीरियस। मैंने आपको सारे फीचर्स बता दिए सो that आपको भी पता रहे कुछ बेनिफिट अगर pw की टीम आप लोगों के लिए कर रही है फ्री में भी, अगर इतने सारे फीचर्स, भाई इस चीज को करने के लिए बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट होती है, बहुत ज्यादा खर्चा भी होता है। अगर फ्री स्टूडेंट्स के लिए भी pw कर रहा है तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है। और इतना कम टाइम लैग होना, भाई जब मेरे को बता रहे थे तब मेरे को गूजबम्प्स आ रहे थे, मैंने कहा इतना कम टाइम लैग कैसे रहे हो आप, ठीक है। हाँ ये छोटी मोटी बात नहीं है, salute to the tech guys, ठीक है। यस आइए चलिए भाई, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ray optics के अप्रोक्सीमेटली आपको दो सवाल मिल सकते हैं, ठीक है। कई बार आ, अगर आप पूरे optics की बात करें तो आपको एक दो सवाल के आसपास आपको मिलने की टेंडेंसी है। अब सर दो सवाल के लिए इतनी मेहनत, बेटा दो सवाल अगर आप नहीं करेंगे तो आप कई हजारों में पीछे चले जाएंगे। इंपॉर्टेंट है, आसान सवाल भी आ रहे हैं, मीडियम भी आ रहे हैं, टफ भी आ रहे हैं, और इसके बाद जो बच्चे Advanced क्लियर करेंगे, ठीक है, तो उनके बेसिक्स भी क्लियर होने चाहिए, ठीक है। यस हाँ आइए आइए आइए। तो अब सारे बच्चे जरा यहां पर ध्यान से देखेंगे। पहली बात, ठीक है, हाँ सारे बच्चे हम्म जरा यहां पर ध्यान से देखेंगे। जो भी ये लेक्चर है, ठीक है, इसमें आपको फुल कंसंट्रेशन के साथ सुनने से ही बेनिफिट होगा, ठीक है। अगर आपने कहा कि नहीं यार ये चीजें तो आती हैं, ये चीजें तो मैं छोड़ दूंगा, ये चीजें सर और डेप्थ में पढ़ाओ, ऐसा नहीं होगा। वो चीज मैं डिसाइड करूंगा किस चीज को कितने डेप्थ में ले जाना है, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, हमारे पास टाइम कम है, दस दिन के अंदर आपके पास एग्जाम्स हैं, तो मेन चीजें हमें रिवाइज करनी है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमें जरूर देखने हैं। That's the main purpose of the Manzil series, right. तो अब सारे बच्चे जरा यहां पर ध्यान से देखेंगे, ठीक है। पहला है हमारे पास जो मैं आपको बता देता हूं, ठीक है, दिल बनाते चलना, जो जो चीजें आप रिकॉल कर पा रहे हैं। हम लोग पहले मिरर्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है, इसके ऊपर भी सवाल आते हैं तो ध्यान से देखना।
हमारे पास कभी भी कोई लाइट किसी भी सरफेस पे गिरती है तो तीन फिनोमिनास आप सभी लोगों को पता है कि होते हैं। एक होता है bouncing back of light which is called reflection, एक होता है हमारे पास एब्जॉर्प्शन जो हमारे सिलेबस में नहीं है, और तीसरा हमारे पास है रिफ्रैक्शन या बेंडिंग ऑफ लाइट, जब भी वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में हमारे पास एंटर करती है। ठीक है, तो अगर हम लोग सबसे पहले रिफ्लेक्शन की बात करें, बाउंसिंग बैक ऑफ लाइट की बात करें, मेन मेन पॉइंट्स ये आपके शॉर्ट नोट्स में होना चाहिए बेटा, ठीक है, कि अगर हमारे पास कोई भी लाइट अगर आके सरफेस पर गिरती है, ठीक है, तो जो लाइट हमारे पास आ रही है this is called incident ray, जहां पर लाइट गिर रही है this is called point of incidence. ये आप बनाते हैं नॉर्मल, कई हमारे पास शूरवीर बच्चे होते हैं जो इसको नॉर्मल रे कहते हैं, नहीं, this is called normal and this is your reflected ray. ठीक है, शॉर्ट नोट्स बनाते चलना बेटा, जो काम काम की चीजें हैं। जो भी लाइट, जो भी आप एंगल नापते हैं वो हमेशा नॉर्मल से नापते हैं। This is your angle of incidence and this is your angle of reflection. तो सबसे पहला लॉ की अगर आप बात करेंगे तो हमारे पास incident ray, normal and refracted ray, हमारे reflected ray lies in same plane, ये सेम प्लेन में लाई करते हैं बेटा। मींस जो भी मैथमेटिकली सोच पा रहा है दैट मींस इनका वॉल्यूम जीरो होना चाहिए, है ना। अगर कोई भी तीन वेक्टर्स अगर हमारे पास एक प्लेन में आते थे तो आप बॉक्स प्रोडक्ट को जीरो करते थे। अगर मैं इनको वेक्टर फॉर्म में दे दूं तो आपको इनका वॉल्यूम जीरो करना कहीं पड़ सकता है, ये चीज का ध्यान रखना है। और दूसरी बात आपके लिए angle of incidence is equal to angle of reflection हमेशा हमारे पास रहता है। क्लियर है क्या सारे बच्चे, यस और नो? ठीक है, हम्म, क्लियर क्लियर, बिल्कुल बेसिक से चलेंगे, ध्यान से बेटा, जबरदस्ती का वो मत करना, ठीक है, जबरदस्ती का वो मत करना, ध्यान से सुनना। ये हमारे पास रहता है। हमारे पास सरफेस भले ही हमारे पास रेगुलर हो, सर रेगुलर मतलब स्मूथ हो या फिर डिफ्यूज्ड हो, डिफ्यूज्ड कहने का मतलब रफ सरफेस ही क्यों ना हो, ठीक है, रफ सरफेस हो या फिर हमारे पास स्मूथ सरफेस हो, दोनों में ही laws are applicable, laws are applicable. ये जो हमारे पास लॉज हैं ये हमेशा एप्लीकेबल रहते हैं, ठीक है। सारे बच्चे अब मेरे को ये बताएं, ईमानदारी से बताएं कि इस लॉ का एक वेक्टर फॉर्म होता था, वो क्या होता था? सारे बच्चे vector form of laws of reflection, तो वेक्टर फॉर्म इसका क्या होता था, किस किस को ये पता है? कई बच्चे शायद सीबीएसई के लिए पढ़ रहे होंगे, उन्होंने इस चीज पर ध्यान नहीं दिया होगा। जो लक्ष्य के स्टूडेंट होंगे या प्रयास के स्टूडेंट होंगे उन्होंने इस चीज को डिराइव भी किया होगा, ठीक है। सारे बच्चे जल्दी से बताइए वेक्टर फॉर्म ऑफ, हाँ, लॉज हमारे पास क्या कहता है, वेक्टर फॉर्म किस किस को याद है? याद है? जो इंसिडेंट रे का आई कैप जो होता है दैट इज रिफ्लेक्टेड का कैप, मतलब डायरेक्शन वाइज बात करें, plus twice of I dot N into n cap, ये आपका, ये आपका हमारे पास होता है। Very good, very good, love you बेटा, प्लीज सीरियस रहना बेटा, ठीक है। सर क्या ये इंपॉर्टेंट है? Yes it is important, yes it is important, ठीक है। तो vector form of laws of reflection क्या कहता है सर? ये क्या है? डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे, मैं यहां पे लिख देता हूं, आपके शॉर्ट नोट्स में होना चाहिए, direction of incident ray, direction of reflected ray, ठीक है, एंड डायरेक्शन ऑफ नॉर्मल, ठीक है। हमारे पास ये आपस में इस तरीके से रिलेटेड होते हैं एंड इसको हम लोग कहते हैं vector form of Ohm's law, वो vector form of, uh, laws of reflection. Clear? Very good. Notes में इसको नोट डाउन कर लिया कई बच्चों ने, वेरी गुड, ठीक है। अब बात आती है हमारे पास प्लेन मिरर की, ठीक है। अब बात आती है हमारे पास प्लेन मिरर की, ठीक है, ध्यान से सुनना। प्लेन मिरर क्या है? आपने ग्लास लिया, ठीक है, आपने ग्लास लिया और इस ग्लास के पीछे आपने रिफ्लेक्टिंग मटेरियल लगा दिया, this is your plane mirror. याद करें इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारे पास क्या थे, ठीक है। जब भी आप किसी भी ऑब्जेक्ट को ध्यान से समझना, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर आपका एक ऑब्जेक्ट है किसी भी डिस्टेंस एक्स पर, ठीक है, तो हमेशा इसकी एक इमेज बनेगी सेम डिस्टेंस एक्स पर, ठीक है, सेम डिस्टेंस एक्स पर इमेज आपकी बनेगी। सारे बच्चे थम्स अप करें इस पॉइंट पर प्लीज बेटा, सीरियस रहना। देखो यार लास्ट मोमेंट पे मेरे को आपको डायरेक्शन नहीं देनी चाहिए कि आप सीरियस रहें, ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। मेरे को पता है कई सारे बच्चे भाग जाएंगे, लेकिन जितने भी रहे, मैं मतलब मैं इंटेंशनली पढ़ाना चाहता हूं उन सीरियस बच्चों को जो रियलिटी में रिवाइज करना चाहते हैं, ठीक है। यस, वेरी गुड। जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रहेगा हमेशा इमेज डिस्टेंस के बराबर है। सर रे डायग्राम बनाने की जरूरत है? बिल्कुल नहीं है। ये पॉइंट्स मैंने यहां लिखे हैं, image distance is equal to object distance हमारे पास, ठीक है। अब आपके लिए ये ऑब्जेक्ट अगर आपका एक्सटेंडेड ही क्यों ना हो, ठीक है, अगर आपका ऑब्जेक्ट एक्सटेंडेड है तो इमेज भी आपकी एक्सटेंडेड बनेगी, ठीक है। हमारे पास इमेज का image distance is equal to, एक बार मैं इसको लिख लेता हूं फिर आप नोट्स में डाल देना इसको, is equal to object distance बेटा, ठीक है। हमारे पास the size of image is equal to size of image जो आपकी होती है बेटा, that is equal to size of object के बराबर होती है। जितना ही ऑब्जेक्ट का साइज होगा उतना ही इमेज का भी हमारे पास साइज होता है, ठीक है। ये भी आ गया। That means अगर इसका हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है तो इसकी हाइट ऑफ इमेज आएगी, और मैं यहां कह रहा हूं जो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट की वैल्यू है वही हाइट ऑफ इमेज की भी वैल्यू हमारे पास रहती है। Clear? Very good, love you बेटा, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर हमारे पास, ध्यान सुनना, ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास object and object and image are always, are always of opposite nature, always of opposite nature. ये कहने का मतलब क्या है सर? प्लेन मिरर के लिए अगर मैं बात करूं तो प्लेन मिरर में बेटा अगर मान लीजिए प्लेन मिरर है हमारे पास, ठीक है, अगर आपका ऑब्जेक्ट रियल है, अगर आपका ऑब्जेक्ट रियल है, ध्यान से देखिएगा बेटा, ठीक है, तो इसकी रे डायग्राम अगर आप बनाते तो ऐसा होता और ऐसा होता, है ना। कोई भी दो रिफ्लेक्टेड रे का इंटरसेक्शन याद रखेंगे, ठीक है, इमेज आपके लिए क्या है, is the intersection of RRs, intersection of reflected rays, वही आपका इमेज है। और ऑब्जेक्ट आपका क्या होता है बेटा, ये बाद में काम आएगा, प्लीज रिवाइज करते चलना। This is intersection of IRs, incident ray का जो इंटरसेक्शन है that is your object. Clear? तो अगर आप इसको देखें तो ये भी आपका आरआर है, ये भी आपका आरआर है। अगर आप इनको एक्सटेंड करेंगे तो आपको इमेज मिलेगी। ध्यान से देखना, जबरदस्ती आपने एक्सटेंड किया है तो ये आपकी वर्चुअल है बेटा, ठीक है, जबरदस्ती आपने इंटरसेक्ट कराया है तो this is virtual. And incident rays का अगर आप इंटरसेक्शन की बात करें तो this is your real object. इसी का उल्टा अगर आप देखें, ठीक है, कि मान लीजिए मेरे पास प्लेन मिरर ऐसा था और मेरे पास लाइट ऐसे आ रही है, ध्यान से देखना, मेरे पास लाइट ऐसे आ रही है, क्या आप सभी लोग बता सकते हैं कि यहां पर सर इंसिडेंट रेज है ये? अगर ये इंसिडेंट रेज है तो इसका जो इंटरसेक्शन होगा सर यहां आएगा, तो this will be your object sir. और अगर आप देखें जबरदस्ती आपको इंटरसेक्शन कराना पड़ रहा है तो ये आ जाएगा आपका वर्चुअल ऑब्जेक्ट। क्लियर सारे बच्चे? वेरी गुड, लव यू बेटा। और ये आपका लाइट का रिफ्लेक्ट होने के बाद यहां पर जाएगा तो रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्टेड रेस का अगर आप इंटरसेक्शन देखें, आरआर का इंटरसेक्शन देखें तो बेटा ये आपकी बनेगी इमेज, और इमेज हमारे पास रियल होगी क्योंकि रियल इंटरसेक्शन हमारे पास आ रहा है। क्लियर? क्लियर? क्लियर सारे बच्चे? यस और नो? ध्यान से सुनना बेटा, इस चैप्टर को अगर आप खुद से रिवाइज, मैं हर बार कह रहा हूं, टीचर के साथ रिवाइज करने का बेनिफिट यह है कम से कम टाइम में मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप रिवाइज कर ले जाते हैं। अगर आप खुद से करते हैं तो कई बार आप उस चीज पर एनर्जी लगा रहे होते हैं जिसकी रिक्वायरमेंट ज्यादा नहीं है। जितनी भी चीजें मैं बोर्ड्स पर बताऊंगा आपको बस सुनते चलना है और क्वेश्चन में साथ करना है। क्लियर? वेरी गुड। तो ये हो गया सर। अपोजिट नेचर कहने का तात्पर्य, अगर ये रियल है तो ये वर्चुअल बनेगा, अगर ये वर्चुअल है तो ये हमारे पास रियल बनता है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास क्या है बेटा?
ये हमारे पास लेटरली इन्वर्टेड इमेज होती है, ठीक है, लेटरली इन्वर्टेड हमारे पास इमेज कहेगी। कहने का मतलब हमारे लिए अगर ध्यान से देखना, ठीक है, कि अगर एक ऑब्जेक्ट ऐसा है ए एंड बी, हमारे पास अगर एक ऑब्जेक्ट ऐसा है तो इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या था, ये था, तो इसी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के हिसाब से इसी की एक इमेज बनेगी यहां पर ए डैश, और इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बेटा ये था, तो इसके इमेज डिस्टेंस के हिसाब से कुछ ऐसे हमारे पास इमेज बनेगी। तो जो ऑब्जेक्ट अगर आपका इस डायरेक्शन में इंक्लाइंड है तो इमेज आपकी इस डायरेक्शन में इंक्लाइंड रहती है। This is called lateral inversion. Clear? Clear? जितने भी सीरियस बच्चे एक बार दिल बना दीजिए। लव यू ऑल बेटा, लव यू ऑल, ठीक है। क्या आपको लेटरल इन्वर्जन समझ आ रहा है? इसी में क्लॉक प्रॉब्लम्स भी आपने शायद देखी होंगी। सर क्लॉक प्रॉब्लम्स क्या होती थी बता देता हूं, ठीक है। इसी में आपने अपनी क्लॉक प्रॉब्लम्स भी देखी होंगी। सर क्लॉक प्रॉब्लम्स में क्या होता है कि अगर मान लीजिए कि मेरे पास एक शीशा है, ठीक है, अगर मान लीजिए मेरे पास एक शीशा है, ठीक है, और यहां पर आपकी एक क्लॉक है जिसमें मैंने ऐसा समय दिखा दिया, ठीक है, तो आपको रियल वर्ल्ड में तो पता है कि ये रियल हमारे पास है, तो इसमें तीन बज रहे होंगे, तो इमेज में क्या बज रहा होगा, दिस इज योर ऑब्जेक्ट, ठीक है, and this is your image. तो इमेज में आपका कैसा होगा, कुछ ऐसा होगा बेटा। तो इमेज में आपका कितना बज रहा होगा, नौ बज रहे होंगे। वेरी गुड, ठीक है। इमेज वर्ल्ड में आपका जो होगा, <clears throat> इमेज में आपका नाइन बज रहा होगा, यह आपका आंसर रहेगा, है ना। सवाल यहां से कॉम्प्लिकेटेड कैसे होता है उसकी बात करते हैं। अगर मान लीजिए मैंने एग्जाम्पल के तौर पर आपको दे दिया कि हमारे पास क्लॉक में जो टाइम है, सपोज है हमारे पास एट फिफ्टी, ठीक है, सपोज मैंने ऐसा दे दिया एट फिफ्टी, तो इमेज में कितना टाइम होगा आपको यह बताना है। इमेज में टाइम कितना होगा आपको यह बताना है, ठीक है। <clears throat> तो concept very good, very good. एक बच्चा है एनोनिमस, उसने बहुत सही जवाब दिया कि सर इमेज में अगर मेरे को टाइम निकालना है तो आपको बारह में से माइनस करना है। ये एक्चुअली में आपका बारह में से ट्वेल्व माइनस थ्री करके आपको जवाब मिला था। यस, तो आप इसमें कैसे करेंगे, इलेवन आवर्स सिक्सटी मिनट्स, ये बारह ही लिखा है बेटा क्योंकि साठ मिनट एक घंटा बना देगा, माइनस एट फिफ्टी की अगर आप बात करेंगे तो आपको अपना टाइम मिल जाएगा, आपको अपना टाइम मिल जाएगा। अगर ऐसे ही मैं एक और एग्जांपल दे दूं, सेकंड्स तक का अगर बात है कि क्लॉक में जो हमारा टाइम था दैट इज फाइव ट्वेंटी एंड थर्टी फाइव सेकेंड्स हमारे पास है, तो इमेज में कितना होगा, तो इमेज के लिए अगर आपको निकालना है तो 12 में से माइनस करना है, तो आप इसको कैसे लिखेंगे, 11, 59 एंड 60 सेकेंड्स में से आप माइनस कर देंगे 5, 20 एंड 35, आपका ये आंसर आ जाएगा। कंसेप्ट क्लियर हुआ, हाँ या ना? <clears throat> तो लेटरल इन्वर्जन पे भी आपके सवाल रह सकते हैं। सर ये 12 कैसे लिखा है, 60 सेकेंड्स मेक्स अ मिनट, तो आप इसको जीरो करेंगे तो 59 प्लस 1, 60 मिनट्स मेक्स एन आवर, तो ये 12 ही लिखा हुआ है मैंने। Clear? Yes, very good, very good, ठीक है। तो ये हमारे पास वो रहती है, तो मैंने लिख दिया है image distance equal to object distance, nature of image is opposite to that of object and image is laterally inverted. Clear है क्या? यस और नो? मैथमेटिकली मैं आपको एक और चीज बता देता हूं यहां पर, ठीक है, कई बच्चे इस चीज को समझ पाएंगे, ठीक है। मैथ्स क्योंकि आप सभी लोगों की बहुत तेज हो चुकी है, इतनी हाई लेवल की मैथ्स आप लोगों ने करी है। Mirror, plane mirror is a perpendicular bisector, plane mirror is perpendicular bisector, ये एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है टू लाइन ज्वाइनिंग, दिल बनाना हाँ या ना, to line joining object and image. क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? सारे बच्चे एक बार दिल बना दीजिए, यस और नो। अगर मैं इसका कोऑर्डिनेट दे दूं x, x one y one और इसका कोऑर्डिनेट दे दूं एक्स टू वाई टू, तो ये मिरर का ये वाला पॉइंट आप mid point, very good, mid point फॉर्मूले से भी आप निकाल सकते हैं। या फिर शीशा आपका कहां पर है, अगर आपको इसका कोऑर्डिनेट पता है, ठीक है, अगर आपको इसका कोऑर्डिनेट पता है, इसका कोऑर्डिनेट पता है, तो आप इसके कोऑर्डिनेट की भी बात कर सकते हैं। थोड़ा सा मैथमेटिकली आपको चीजों को समझना है। क्लियर? लव यू बेटा, ठीक है। अब मोशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, तो इससे पहले मैं रोटेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट की बात करूंगा। ये सारे पे मैं सवाल लगाऊंगा, ध्यान से देखना है आपको, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को रिवाइज करना है, ठीक है। सारे बच्चे जरा ये देखना कि अगर मान लीजिए मेरे पास एक प्लेन मिरर है, अब जवाब आप बताएं, ठीक है, कि अगर मान लीजिए मेरे पास एक प्लेन मिरर है, केस वन, केस वन मेरा ये है कि object is rotated, object is rotated, मैंने ऑब्जेक्ट को रोटेट करा है तो इमेज पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। तो अगर मान लीजिए मिरर ये था बेटा, ऑब्जेक्ट मेरा यहां पर है किसी डिस्टेंस पर, तो हाँ या ना मेरे को बताना कि अगर सर ऑब्जेक्ट ये है तो इतने ही डिस्टेंस पर कहीं ना कहीं इमेज इसकी बनी होगी। यस, टू थीटा कह रहे हैं, गलत गलत गलत। सवाल मेरा यह है, अगर मैं ऑब्जेक्ट को रोटेट कर रहा हूं, तो इमेज कहां जानी चाहिए सोच के बताना कि मैंने ऑब्जेक्ट को यहां पर थीटा एंगल से रोटेट किया, तो इमेज ऊपर जानी चाहिए या नीचे जानी चाहिए, सोच के बताना। वेरी गुड, पहली बार मुझे लिटरली बता रहा हूं बहुत अच्छा लग रहा है, भले ही बच्चे कम है लेकिन जो सीरियसनेस चैट में आ रही है, थैंक्स टू द टीम, अगर वो पीछे से फालतू मैसेजेस को हटा रही है तो मेरी एफिशिएंसी बढ़ रही है। पता नहीं अंदर से अच्छा लग रहा है कि मैं डेप्थ में चीजें और बताऊं, ठीक है। लव यू ऑल बेटा, प्लीज सीरियस रहना। ऐसी अगर आप मेंटेन रखेंगे, मैं कोशिश करूंगा कम से कम टाइम में रहे, क्योंकि आखिरी में फिर आपका सेचुरेशन आता है तो आप चीजें नहीं समझ पाओगे थिन लेंसेज का, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एंड तक हमारे लिए इंपॉर्टेंस है, ठीक है। कोई बच्चे कहेंगे सर ऊपर चला जाएगा, अरे पागल हो, हमारे पास object distance is always equal to image distance. अगर आपका ऑब्जेक्ट यहां है तो इमेज भी तो यहीं रहेगी ना यार, इधर कैसे चली जाएगी, राइट। तो यहां पर इस इमेज ने भी थीटा एंगल ही रोटेट किया है। ध्यान से देखना, जितना इसने रोटेट किया है उतना ही इसने रोटेट हमारे पास किया है। तो अगर आप देखें तो this is new object and this is new image, clear. तो इमेज रोटेट्स कंसेप्ट क्या है कि इसमें image rotates by, image rotates by same angle in opposite sense, in opposite sense. सारे बच्चे इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये कंसेप्ट है, अभी क्वेश्चन करेंगे इसके ऊपर। अगर आपने इसको 30 डिग्री से घुमाया तो ये भी 30 डिग्री से ही घूमेगा, ऊपर नहीं जाएगा, इधर घूमेगा। अगर देखा जाए तो ये एंटी क्लॉकवाइज है तो ये क्लॉकवाइज है, clear, in opposite sense. Very good, very good, ठीक है। सर मैं अगर शीशे को घुमा दूं तो ध्यान से देख लीजिए, इफ मिरर, केस 2 है बेटा, mirror is rotated, mirror is rotated. अगर आप एक मिरर को रोटेट करते हैं तो मैं अब आपसे सवाल पूछूंगा पहले, ठीक है, क्योंकि यहां पर बच्चों को डाउट आता है, ठीक है। तो मान लीजिए मेरे पास ये था शीशा, ठीक है, मेरे पास ये था शीशा, और जो भी आपका ऑब्जेक्ट है बेटा वो किसी डिस्टेंस पर यहां पर एक आपका ऑब्जेक्ट था, तो एक आपकी इमेज बनी, clear, yes, very good, very good, love you बेटा। अगर मैं अब शीशे को इधर घुमाना स्टार्ट कर देता हूं बाय थीटा, मैंने मान लीजिए शीशे को, ठीक है, यही आपका बेटा शीशा था, ठीक है, यही आपका शीशा था, मैंने इस शीशे को क्या किया है, थीटा एंगल से रोटेट कर दिया, ठीक है, ये आपकी ओरिजिनल पोजीशन थी, मैंने इस शीशे को थीटा एंगल से रोटेट किया है। तो आपको भी पता है जो इसका नॉर्मल था, पहले यही नॉर्मल की डायरेक्शन थी, है ना, तो नॉर्मल आपका यहां से भी ऐसे घूम जाएगा, this will be the new normal, ठीक है, ये आपका नया नॉर्मल हो जाएगा, थीटा एंगल से ये भी रोटेट कर गया, हाँ या ना।
Very good, very good, love you बेटा। ठीक है, अगर आप शीशे को रोटेट कर रहे हैं तो अब जो भी लाइट आपकी जा रही थी, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस थीटा होगा, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी आपका थीटा होगा, तो ये भी थीटा एंगल से ऐसे जाएगा। याद रखना, image is intersection of RRs, जहां पर भी रिफ्लेक्टेड रेज मीट करती हैं वहीं पर आएगा। तो कहीं ना कहीं इमेज हो सकती है, वो यहां हो, यहां हो, यहां हो, यहां हो, कहीं पर भी रहेगी, रहेगी इसी लाइन पर। तो इमेज की ओरिजिनल पोजीशन ये थी और फाइनल आपकी इमेज यहां आ गई। तो क्या आपको समझ आ रहा है मेरे एंटरप्रेन्योर? कई सारे बच्चे जवाब भी दे रहे हैं सर ये टू थीटा है तो this will be two theta. Very good. तो याद रखना कि इफ कंसेप्ट आपका क्या है, if mirror is rotated by theta, mirror is rotated by theta, image rotates. जिनको डायग्राम से नहीं भी समझ आ रहा कोई नहीं, कंसेप्ट समझना है। Image rotates by, image rotates by two theta, ये दो, दो गुना एंगल से घूमेगा इन सेम सेंस। देखिए अगर आपने शीशे को क्लॉकवाइज घुमाया था तो इमेज भी क्लॉकवाइज घूमी है। ये अगर क्लॉकवाइज था बेटा तो ये भी आपका क्लॉकवाइज सेंस में ही हमारे पास घूमा है। तो two theta in same sense हमारे पास ये कंसेप्ट रहता है। क्लियर है क्या सारे बच्चे? यस और नो। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? यस। सर अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज घुमाता तो ये भी एंटी क्लॉकवाइज ही हमारे पास घूमती। क्लियर? ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके शॉर्ट नोट्स में होने चाहिए बेटा। जो आपका JEE Main 2 है तो आपको ये ना हो कि भाई फिर से बड़ा चैप्टर वैसे पढ़ रहे हो। Main main points and questions सीधे। लव यू बेटा। अब सवाल इसके ऊपर भी बहुत आते हैं, ठीक है, ध्यान से समझना। अब इसको समझने के लिए आप मैथमेटिकली भी समझ सकते हैं, लेकिन कंसेप्ट क्या है। अगर आप शीशे के पास, मान लीजिए मैं चार केसेस हैं यहां पर, ठीक है, चार हमारे पास केसेस हैं। एक शीशा ये है, एक शीशा ये है, एक शीशा हमारे पास ये है, ठीक है, और एक शीशा हमारे पास ये है। आप में से कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने ray optics एक बार भी नहीं पढ़ा होगा, मैं मानता हूं, लेकिन एटलीस्ट आपको ये चीज करने के बाद अगर आप थोड़ा कंसेप्चुअली चीजों को सोचेंगे तो आपको आसान लगेगा, वो डर खत्म हो जाएगा। क्योंकि मैंने भी पहली बार जब मैं jee का अटेम्प्ट दिया था तो मैं ray optics छोड़ के, इवन सेकंड बारी में भी ray optics मैं छोड़ के गया था। इतना टफ नहीं है। आपको मैं JEE Mains का सवाल दिखाऊंगा जो रिसेंट ईयर में है, वो रे डायग्राम से भी है। तो अगर आपका टेम्परामेंट सही है ना कि यार मेरे को मैक्सिमम मार्क्स लेके जाने हैं, तो आप डेफिनेटली यहां से स्कोर कर जाएंगे, ठीक है। <clears throat> मान लीजिए अभी मेरे पास शीशा रेस्ट पर है, समझना कि अगर मेरा ऑब्जेक्ट यहां पर 2 मीटर पर सेकंड से ऐसे जाने की कोशिश कर रहा है, this is velocity of object perpendicular to mirror. ध्यान से सुनना, तो आप मेरे को बता सकते हैं कि इसकी तो सर एक इमेज होएगी, इमेज किधर जा रही होगी, लेफ्ट या राइट? कॉमन सेंस से सोचना, ये बिल्कुल, ये बिल्कुल ही आपका प्रॉपर कॉमन सेंस है। ध्यान से सुनोगे अपने आप आ जाएगा। आपने कई बार शीशे पर हाथ रखा होगा, अगर आप शीशे की तरफ जा रहे हैं किसी स्पीड से तो इमेज किधर जा रही होगी? कई बच्चों को लगता है सर ये इधर जा रहा है ना तो इधर जाएगी। थैंक गॉड मेरे पास अंटर पंटर काफी लॉजिकली सोच रहे हैं कि सर इमेज इधर जानी चाहिए। क्यों? क्योंकि object distance is always equal to image distance. अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कम होगा तो इमेज डिस्टेंस भी कम होगा। याद रखना velocity of image perpendicular to mirror, ये वैल्यू वाइज हमारे पास सेम रहती है। तो कंसेप्ट ये है, अगर velocity of image perpendicular to mirror निकालनी है, this is negative of velocity of object perpendicular to mirror. Sir ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है अगर मैं 2 मीटर पर सेकंड से इधर जाऊंगा तो ये 2 मीटर पर सेकंड से इधर आएगा। सर अगर मैं 10 मीटर पर सेकंड से इधर जाऊंगा तो ये 10 मीटर पर सेकंड से इधर आएगा। सर अगर मैं 5 मीटर पर सेकंड से इधर जाऊंगा तो ये 5 मीटर पर सेकंड से इधर जाएगा। क्लियर? Clear? Very good. अब जरा देखना सेकंड केस हमारे पास, अभी भी शीशा रेस्ट पर ले रहा हूं। जिनको ये डाउट है सर अगर दोनों चल जाए तो क्या होगा, उसकी भी बात करेंगे, ठीक है। अगर हमारे पास शीशा अभी रेस्ट पर है, ऑब्जेक्ट आपका ऐसे जा रहा है, this is velocity of object parallel to mirror, ठीक है। तो क्या आप मेरे को बता सकते हैं कि इमेज आपकी कहां जा रही होगी, ऊपर या नीचे? हम्म, ऊपर या नीचे, बताइए बताइए। वेरी गुड सर, अगर ऑब्जेक्ट ऊपर जाएगा तो इमेज भी ऊपर जाएगी। आपने शीशे के सामने पेन लेके अगर ऊपर ले गए हो तो उस, उसी समय उसकी इमेज भी जाती है। वेरी गुड। तो यहां पर आपका रहेगा velocity of image parallel to mirror, ठीक है। तो सर इसका क्या कंसेप्ट है, ये दोनों हमेशा बराबर रहेंगे, तो velocity of image parallel to mirror is nothing but velocity of object parallel to mirror. ये हमेशा वैल्यू वाइज आपके सेम रहते हैं, ऊपर जाएगा, ठीक है। वेरी गुड सर, अगर मैं इस बार ऑब्जेक्ट को रेस्ट पर रख रहा हूं, इन दोनों केसेस को अलग से ले लेते हैं, स्पेस भी रहेगा समझाने के लिए। केस टू, ठीक है, केस टू हमारे पास ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, ठीक है, एंड मिरर इज मूविंग। बेटा सारी चीजों को करेंगे, बस पेशेंस आपको देना है, टाइम जैसे जैसे होता रहेगा मैं सारी डेप्थ में चीजें बताता चलूंगा। ध्यान से सुनना कि अगर मान लीजिए कि मेरे पास अब ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, ठीक है, और मेरा जो शीशा है this is moving parallel to itself, velocity of mirror parallel to mirror, ठीक है, velocity of mirror parallel to mirror. क्या इंपैक्ट आएगा सोच के बताइए। आप खड़े हैं, कोई व्यक्ति शीशा लेके आ रहा है और ऐसे लेके चला जाए तो आपको अपनी इमेज दिखाई देगी, क्या वो मूव कर रही होगी? नहीं, नो इफेक्ट। तो आपकी जो भी इमेज रहेगी बेटा, जो भी आपकी इमेज रहेगी ये रेस्ट पर रहेगी। तो इसको ये नहीं मानना कि सर फाइनली रुक जाएगा, no impact, no impact on, no impact on velocity of image. Image की वेलोसिटी पर कोई भी आपको इंपैक्ट नहीं लेना है, सीधी सी बात, नो इंपैक्ट। अगर मैं रुका हुआ हूं तो रुका रहूंगा, अगर मैं चल भी रहा था तो इमेज मेरे हिसाब से चल रही होगी, शीशे का कोई इंपैक्ट नहीं होने वाला। क्लियर? सर मेंस के लिए है बेटा, ये सारे डाउट अब हटा दो, दस दिन बाद एग्जाम है, ऑब्वियस सी बात है मैं दसवीं क्लास के लिए तो नहीं पढ़ा रहा हूंगा, है ना, jee wallah चैनल है, नाम भी पढ़ा है ना आपने, ठीक है। ये सारे सवाल फालतू के हटा देना बेटा, तभी कुछ सीख पाओगे। दूसरा है, यहां बच्चों को डाउट आता है कि मान लीजिए मेरे पास एक मिरर है, ठीक है, मेरे पास एक मिरर है, ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट को अभी मैं रेस्ट पर मान रहा हूं, तो ऑब्वियस सी बात है इसकी एक इमेज होगी। अगर हमारे पास ये मूव कर रहा है, velocity of mirror perpendicular to mirror है, ठीक है, अब क्या इंपैक्ट होगा सारे बच्चे बताएं, अब क्या इंपैक्ट होगा सारे बच्चे बताएं। कुछ बच्चे इसमें टू we कहते हैं, कुछ बच्चे इसमें वी कहते हैं, और रिलेटिव वेलोसिटी वाला कंसेप्ट कुछ बच्चे डाल देते हैं। ध्यान से देखना यार, मेरी सिंपल सी बात है, जितना दूर ऑब्जेक्ट होगा उतनी ही दूर इमेज होगी, है ना। जब ये मिरर यहां पर आया होगा, सोच के देखना, ये ऑब्जेक्ट रुका हुआ है बेटा, आपका जो ये मिरर है अगर मान लो बिल्कुल यहां तक आ चुका है इसके पास, तो इमेज कहां पर आ चुकी होगी? यहां आ चुकी होगी, है ना। इमेज कहां तक आ चुकी होगी? यहां आ चुकी होगी। अब जरा देखना, ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। तो ये नोटिस करना, इस मिरर ने अगर ये एक्स डिस्टेंस था बेटा तो ये भी एक्स डिस्टेंस था। इस शीशे ने टी टाइम में एक्स चला है तो इसकी वेलोसिटी we थी। इस इमेज ने कितना चल लिया उतने टाइम में? टू एक्स, है ना। तो इसकी वेलोसिटी तो दो गुनी होनी चाहिए, हाँ या ना? वेरी गुड। तो आप ये कह सकते हैं हमारे पास कंसेप्ट ये है कि इमेज मूव्स विद इमेज, ये सवाल आए हुए हैं, moves with two v velocity with respect to ground, ये ग्राउंड के रिस्पेक्ट में है, विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड अगर आप बात करें, ठीक है, with respect to ground <clears throat> in same direction of mirror, In same direction of mirror. जिस डायरेक्शन में आप मिरर को लेके जाएंगे उसी डायरेक्शन में आपकी इमेज भी मूव करेगी। क्लियर है क्या? हाँ या ना? यस और नो? अब कई बार रिलेटिव वेलोसिटी के सवाल आ जाते हैं, velocity of image with respect to mirror कितनी होगी? अगर ऐसा सवाल आ जाए तो 11वीं क्लास का रिलेटिव वेलोसिटी लगा देना, V A B is equal to V A minus V B, आराम से सवाल हो जाएंगे। क्लियर? Very good. तो मैंने क्या बोला कि अगर मिरर ने एक्स चला है तो इमेज, मिरर यहां से यहां तक एक्स चला है टी टाइम में, तो ये यहां से यहां टू एक्स चला है उतने ही टाइम में, तो अगर इसकी वेलोसिटी v थी तो इमेज की वेलोसिटी टू वी होगी with respect to ground. Clear? Very good, very good. अब यहां पर एक प्रॉब्लम है, कई बच्चों को यह लगता है कि sir what if both are moving. एक एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए मेरे पास एक शीशा है, ठीक है, और एक हमारे पास ऑब्जेक्ट है, ये 5 मीटर पर सेकेंड की स्पीड पर चल रहा है with an angle of 53 degree and this is going with 2 root two metre per second at an angle of 45 degree. Find the velocity. सारे बच्चे करना, वेलोसिटी ऑफ इमेज हमें बताना है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। सारे बच्चे चलिए अब इस सवाल को लगाते हैं। क्लियर? हम्म। सारे बच्चे, अब सर दोनों ही चल रहे हैं, ये तो मेरे को सर इरिटेशन हो रही है, कभी भी आपको नहीं घबराना है, ठीक है। आप क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले सारी वेलोसिटीज को रिजॉल्व करें। अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपका 5 cos 53 आ जाएगा, तो this will be 3 and this will be 4, और ये आ जाएगा आपका two, uh, 2 and this will be 2। हाँ या ना? यस, लव यू बेटा, ठीक है। तो जरा देखना जो आपकी इमेज आएगी, ये अगर आपका ऑब्जेक्ट है तो डेफिनेटली एक इमेज होगी। आराम से सुनना, इंपैक्ट बताना, कई बच्चों का जवाब आ रहा है, ठीक है। एक एक करके लेते हैं, एक एक करके। अगर मेरा ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में जा रहा है तो आप I cap minus I cap, J cap and minus J cap में जवाब देना। अगर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी थ्री आई कैप है तो इमेज की वेलोसिटी क्या होगी? आराम आराम से करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से। अगर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी थ्री आई कैप है तो इमेज की वेलोसिटी क्या होगी, सोच के बताइए। Very good. कुछ बच्चे कहते हैं सर थ्री, फिर पीछे जो बताया था ना सारा गुड़ गोबर कर देते हैं। अगर ऑब्जेक्ट इधर जा रहा है तो इमेज इधर जाएगा, तो ये तो इस डायरेक्शन में होगा three, minus three I cap होना चाहिए। Very good. अगर शीशे को रुका हुआ ही मानो, सर ये भी तो चल रहा है, रुका हुआ मानो, अगर ऑब्जेक्ट चार से जा रहा है तो ये भी चार से जाएगा। क्लियर? ये भी आ गया। सर अब मिरर का क्या करना है? मैंने कहा भाई देखो ये वाली वेलोसिटी तो कोई इंपैक्ट ही नहीं डालेगी, है ना। और अगर मैं मिरर को 2 मीटर पर सेकंड से पास लाऊंगा तो ये इस डायरेक्शन में दो गुनी स्पीड से भागेगा, 4।
हाँ या ना? कई बच्चे सही जवाब दे रहे थे, कई बच्चे गलत जवाब दे रहे थे। तो velocity of object with respect to ground अगर आप बात करेंगे तो यह आ जाएगा minus seven i cap plus four j cap. दिल बनाना जिन जिनका यही आंसर आया था, minus seven i cap plus four j cap, very good. शीशे को अगर इधर लाओगे तो इमेज भी इसी डायरेक्शन में जाएगी। कुछ बच्चे फोर उधर बना रहे हैं, नहीं भाई, शीशे को दूर ले जाओगे तो इमेज दूर जाएगी, शीशे को पास ले आओगे तो इमेज पास आएगी। वेरी गुड। अब सवाल कैसे कैसे आ सकते हैं इसमें, velocity of image with respect to object बता दो। तो क्या करना है यार, रिलेटिव वेलोसिटी पूछ रहा है, तो velocity of image with respect to ground minus velocity of object with respect to ground ही तो करना है। तो image with respect to ground is minus seven i cap plus four j cap minus of velocity of object is three i cap plus four j cap, ये आ गया, ठीक है। तो यह हमारे पास आ जाएगा माइनस टेन आई कैप आपका आंसर होगा। क्लियर, यस और नो? किसी के साथ भी रिलेटिव वेलोसिटी, अब मिरर के साथ पूछ लेंगे तो मिरर के साथ लगा दूंगा, सीधी बात, सीधी बात। Sir three and four please explain. भाई खत्म हो, खत्म। एक स्टैंडर्ड ट्राइंगल जो होता है फाइव थ्री एंड फोर का, फाइव और थ्री के बीच में तिरपन डिग्री और फाइव और फोर के बीच का थर्टी सेवन डिग्री होता है, इतना तो पता कर लो। क्लियर, हाँ या ना? यस। वेलोसिटी ऑफ इमेज, यहां पर इमेज आएगा, ठीक है, velocity of image with respect to ground, ठीक है, तो यह आएगा minus seven i cap plus four j cap. अच्छा यहां पर यह भी तो आएगा, ये माइनस हो जाएगा, ओहो, तो minus ten i cap and नहीं ये तो कट जाएगा ना हमारे पास, तो ये हमारे पास आएगा। यस, क्लियर, क्लियर, हाँ या ना? राइट, सारे बच्चे हम्म कहा हमारे पास, तो ये थ्री से जा रहा है तो थ्री से यहां है, चार से जा रहा है तो चार से यहां है, तो हमारे पास इसका कोई इंपैक्ट नहीं होगा। और ये अगर टू से आ रहा है तो फोर हो गया, तो minus seven i cap plus four j cap, यही तो है, ठीक है। और विद रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट तो three i cap plus four j cap हमारे पास आ जाएगा। क्लियर, यस, हाँ सर इनको जोड़ोगे नहीं क्या? अरे यही तो आपका सेवन आई कैप बना रहा है नेगेटिव में। क्लियर, यस, हाँ ओके। तो आपको कोई भी एंगल वेंगल रहेगा तो अभी आप यहां पर क्वेश्चंस को देखेंगे, ठीक है। अगला सवाल, number of mirror, number of images के भी सवाल आते हैं कि कितनी इमेजेस हमारे पास बनेंगी, इसके ऊपर भी JEE Main अब सवाल पूछ रहा है, ठीक है। तो कई बच्चों को यह बात नहीं पता होगी, अगर मान लीजिए इसमें क्रिस क्रॉस मेथड होता है, लेंदी मेथड है, हमें उससे नहीं जाना है, ठीक है। अगर मान लीजिए मेरे पास दो मिरर्स हैं, एम वन है ए और एक एम टू है, और इनके बीच का एंगल है थीटा, सारे बच्चे प्लीज इसको तो जरूर नोट डाउन करना, आप रिसेंट ईयर में ही तीन चार सवाल देख लेंगे इसके, ठीक है। अब आप कहीं पर भी अगर आप इसके बीच में ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो कितनी इमेजेस बनेंगी, इसके ऊपर का सवाल आता है, ठीक है। Number of images between two mirrors, तो इसमें पहला स्टेप है बेटा कैलकुलेट 360 बाय थीटा, ठीक है। आप 360 बाय थीटा कैलकुलेट आउट करेंगे। क्लियर? Very good. कई बच्चों को ये बात पता भी है, जिनको नहीं पता है जबरदस्ती के डाउट मत बनाना। सर फ्रैक्शन में आ जाएगा तो ये क्या होगा, तो क्रिस क्रॉस मेथड से जाते हैं, that is a lengthy method, उस पर सवाल नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो 360 बाय थीटा आप कैलकुलेट आउट करेंगे। अब ये दो ऑप्शंस आपको देगा, अगर ये इवन आ गया, ठीक है, तो आपको क्या करना है, नंबर ऑफ इमेजेस सीधे बोलना है, number of images that will be 360 by theta minus one, सीधी सी बात। क्लियर? Very good. और अगर ये आपका ऑड आ गया बेटा, तो इसमें दो केसेस हमारे पास होते हैं कि ऑब्जेक्ट सिमेट्रिकली प्लेस्ड है, मतलब एंगल बाइसेक्टर पे है, और अगर आपका ऑब्जेक्ट असिमेट्रिक है, एंगल बाइसेक्टर पर नहीं है। स्पेलिंग गलत हो सकती है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यहां पर आपकी इमेजेस आती हैं 360 बाय थीटा माइनस वन, और यहां पर इमेजेस आती हैं 360 बाय थीटा। क्लियर है क्या सारे बच्चे? प्लीज इसको नोट डाउन जरूर करिए। एग्जाम्पल के तौर पर मैं एक वैल्यू ले लूंगा जिससे आपको और अच्छे से समझ आ जाए। क्लियर? ये काम की चीज है सर, ये आया कहां से? अब वो समय नहीं है भैया, क्रिस क्रॉस मेथड होता है, उससे हम लोग निकालते हैं। वैसे बैचेस में भी उसको पढ़ाने की जरूरत नहीं है, आपको फॉर्मूला यूज करना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर सर आप क्या कहना चाह रहे हैं? एग्जाम्पल के तौर पर मैं ये कह रहा हूं, मान लीजिए मेरे पास दो मिरर्स हैं 90 डिग्री पर, ठीक है, एक मिरर ये है और एक मिरर ये है, M1 and M2। मैंने एक ऑब्जेक्ट को यहां कहीं रख दिया है, एक ऑब्जेक्ट को मैंने यहां कहीं रख दिया है। Find number of images, standard सवाल, नंबर ऑफ इमेजेस हमारे पास कितनी होंगी? तो कभी भी नंबर ऑफ इमेजेस का सवाल आएगा तो आप देखेंगे इनके बीच का जो एंगल है दैट इज 90 डिग्री बेटा। तो आप पहले करेंगे 360 बाय 90, तो ये तो 4 आ गया, और ये आपका इवन है, तो इवन है तो नंबर ऑफ इमेजेस की अगर आप बात करेंगे तो that will be equal to 3। सीधी सी बात, क्लियर? यस और नो? तीन नंबर ऑफ इमेजेस होंगी, इसमें आगे और भी बात करेंगे, JEE Main पे भी सवाल है। Very good. अगर मान लीजिए सारे बच्चे मेरे को बताना, अगर मान लीजिए मैंने आपको सवाल ऐसा दे दिया कि एक मिरर ये था बेटा M1 और एक मिरर मेरा ये था M2, ठीक है। इनके बीच का एंगल इज 120 डिग्री, ठीक है। ऑब्जेक्ट मेरा यहां कहीं पड़ा हुआ है, ठीक है। तो बताइए नंबर ऑफ इमेजेस इसके लिए कितनी होंगी, नंबर ऑफ इमेजेस इसके लिए कितनी होंगी? क्लियर? हाँ, तो सबसे पहला स्टेप है हमारे पास, आप कहेंगे सर 360 बाय थीटा सर निकालना होता है, थीटा इज 120 डिग्री बेटा, तो आप कहेंगे सर ये तो 360 बाय 120 आएगा, दिस इज 3, और ये आ गया सर ऑड। ऑड में मेरे को चेक करना होता है कि सिमेट्रिकली है ऑब्जेक्ट या नहीं है। अब कई बच्चे कहेंगे सर सिमेट्रिक कहने का मतलब आप एंगल बाइसेक्टर बनाएंगे, ये है हमारे पास एंगल बाइसेक्टर। अगर ऑब्जेक्ट यहां पर होगा तो अलग, नहीं होगा तो अलग, तो ये तो यहां है, तो मैं यहां पे कह सकता हूं नंबर ऑफ इमेजेस इस केस में ये सिमेट्रिकली नहीं पड़ा है, तो इस केस में 3 होगा, इस केस में 3 होगा। क्लियर है क्या? यस। अगर ऑब्जेक्ट आपका यहां होता बेटा, अगर आपका ऑब्जेक्ट यहां होता, in this case, in this case जो आपके नंबर ऑफ इमेजेस होते वो होते 360 बाय थीटा माइनस वन, तो आप यहां पे माइनस वन करते तो 3 माइनस वन टू आपका आंसर होता। क्लियर है क्या? सारे बच्चे एक बार दिल बनाए, हाँ या ना? तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि नंबर ऑफ इमेजेस के हमारे पास क्या फॉर्मूले हैं। मुझे पता है आपके अंदर ये डाउट आएगा, सर व्हाट इफ फ्रैक्शन हो जाए, व्हाट इफ कुछ और आ जाए, कुछ बच्चों के लिए नेगेटिव के भी डाउट होंगे। Please don't entertain those kind of doubts अपने दिमाग में भी, ठीक है। वो चीजें आपसे नहीं पूछी जाएंगी। देखो सिलेक्शन कैसे लेना है उस पर ध्यान दो अभी, ठीक है। नॉलेज के लिए पूरे 2 साल थे, ठीक है, जिसमें क्रिस क्रॉस मेथड से चेक किया जाता है कि टोटल एंगल हमारे पास 180 से ज्यादा, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन अभी आपको मार्क्स को अपने मैक्सिमाइज करना है। क्लियर? साइंटिस्ट नहीं बनना है। अब बात आती है फील्ड ऑफ व्यू, ठीक है। अब बात आती है फील्ड ऑफ व्यू, ध्यान से सुनिएगा। एक शीशे, कई बच्चा, एक बच्चा कह भी रहा था अभी यहां पर कि सर शीशा कहीं और होगा तो इमेज नहीं बनेगी। अब हमारे पास साइंटिस्ट लोग आखिरी में आते हैं पीएचडी थीसिस करने मंजिल बैच में, ठीक है, तो उनकी बात भी कर लेते हैं। अगर मान लीजिए कि मेरे पास शीशा यहां है और आप यहां कहीं खड़े हैं, तो क्या इमेज बनेगी? सारे बच्चे मेरे को बताना कि ऑब्जेक्ट यहां है, शीशा यहां है, तो क्या इमेज बनेगी? पहले तो ये बताइए यस और नो। है भाई, कई साइंटिस्ट हैं, लेकिन अभी छिछोरापंती करनी पड़े ना तो सब सारी physics लगा देंगे, ठीक है, सारी physics एक बारी में लगा देंगे, लेकिन इमेज बनेगी।
अरे किसी, हाँ देखो नो वाले हैं, उनको लगता है अरे शीशे के सामने है ही नहीं। अबे तेरे को दिखाई नहीं देगी लेकिन रहेगी। तुमने कई बार ऐसे कोशिश किया होगा कि तुम्हें किसी को ताड़ना है, ठीक है, जो तुम्हारी हरकत है, इसमें पुरुष व महिला दोनों ही आते हैं। शीशा यहां कहीं लगा हुआ है, अब आप डायरेक्टली देखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। कंपनी में हमारे पास ट्रेनिंग है पी ओ एस एच, तो वो लग जाएगा। तो आप क्या करते हैं, शीशे में देखते हैं, शीशे में देखने के बाद उनको हाँ टुकुर टुकुर ताक लेते हैं। यही चीज आपने कभी स्कूटी चलाते हुए भी करा होगा। अगर आपके कोई पीछे है तो शीशे में, वैसे आपको physics का पी भी नहीं आता, लेकिन हाँ जब काम की बात है तो उसमें सारी चीजें आपकी लग रही हैं, सारा एक्सपेरिमेंटल डेटा बच्चे के पास है, तो शीशे को आराम से एडजस्ट करके जो चीज आपको देखनी है आप मस्त से देखते हैं। तो अगर वो शीशे के सामने नहीं थी तो इमेज नहीं बननी चाहिए थी ना बेटा, है ना। लेकिन उस समय तो दिमाग में नहीं रहता है कि नहीं हम क्लास में इतना बदबूदार जवाब सर को दिए थे कि ऑब्जेक्ट अगर शीशे के सामने नहीं है तो इमेज नहीं बनी, हम बोल दिए थे, ठीक है, तब थोड़ा फर्क पड़ता है। तो जो भी लाइट रे यहां गिरी होगी तो वो ऐसे चली जाएगी, जो भी लाइट रे यहां गिरी होगी एंगल ऑफ इंसिडेंस ज्यादा है तो वो ऐसे चली जाएगी। अगर आप इन दोनों को एक्सटेंड करेंगे ना बेटा, ठीक है, अगर आप इन दोनों को एक्सटेंड करेंगे तो आपको इमेज मिलेगी, हम्म, आपको इमेज मिलेगी, लेकिन इस ये आप नहीं देख पा रहे होंगे क्योंकि यहां पर जो भी रिफ्लेक्टेड रेज है ये है आपकी आरआरस, ठीक है, ये है आपकी रिफ्लेक्टेड रेज। जो भी व्यक्ति, व्यक्ति यहां पर होगा उनको दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि इस रीजन में हम कहते हैं फील्ड ऑफ व्यू, एक ऐसा रीजन जहां से आप चीजों को देख पाएंगे, इमेज को देख पाएंगे, that is called field of view. तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, अब खुशी खुशी में इंपॉर्टेंट पॉइंट सारे मत छोड़ देना। पहला important point, whatever may be the size, whatever may be the size of size and location of mirror, of mirror, image is always formed, image is always formed. आपकी इमेज हमेशा बनती है चच्चा, ध्यान रखिएगा। देखने के लिए बस इंटेंट होना चाहिए, है ना, देखने के लिए बस इंटेंट होना चाहिए और थोड़ी सी मेहनत और थोड़ा सा कॉमन सेंस भी, ठीक है। अब शीशा आपके सामने है, वो यहां है, अब आप ऊपर देखेंगे तो आपको थोड़ा ना दिखाई देगा, देखना तो शीशे में पड़ेगा। इंटेंट होना चाहिए और थोड़ा सा कॉमन सेंस होना चाहिए। शीशा कहीं पर भी हो, इमेज हमेशा बनेगा। आप क्या करें, draw an extended mirror, draw an extended mirror, आप एक बड़ा सा शीशा बना लीजिए, ठीक है, आप एक बड़ा सा शीशा बना लीजिए ऐसे। This is your extended mirror. इसके लिए अभी भी जो भी आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होगा वही आपका इमेज डिस्टेंस भी होगा। ऑल्दो डायग्राम वाइज नहीं आ रहा, लेकिन भावनाएं समझिएगा, हाँ ठीक है। Draw an extended mirror, object distance equal to image distance अभी भी होगा। क्लियर? हाँ, तो शीशे का पोजीशन और साइज हमें इंपैक्ट कैसे करता है, वो फील्ड ऑफ व्यू सेट करेगा। ध्यान समझना, size of mirror will decide, will decide, ठीक है, will decide the portion of image visible, the portion of image visible. ध्यान से सुनिए भैया, बहुत आसान सी कहानी है, ठीक है। अगर आपके घर पे एक छोटी सी खिड़की है तो ब्रह्मांड तो बाहर है ही, पूरी दुनिया बाहर है ही। अगर छोटी सी अगर आपकी खिड़की है तो जब आप उसमें से देखते हैं तो आपको एक छोटा सा रीजन ही दिखाई देता है। अगर बड़ी सी खिड़की होएगी तो आपको ज्यादा रीजन दिखाई देगा, सीधी सी बात। तो जो शीशा है वो हमेशा ही इमेज बनाएगा। पहली बात तो आपको यही, object distance equal to image distance, जैसा यहां है वैसा ही यहां है। This is called image world, image की दुनिया, ठीक है। और this is your object world, हमेशा बना देगा। अगर आपका शीशा छोटा सा है तो वो छोटा सा रीजन दिखाएगा, बड़ा सा शीशा है तो बड़ा सा रीजन दिखाई देगा। हाँ या ना बोलिए, यस और नो। अभी इसी पर सभी को पता है एच बाई टू। सवाल ना भी पूछूं तो बच्चा पहले ही एच बाई टू बोलना स्टार्ट कर देता है, है ना। रट, हाँ देखो आ रहा है H by two mirror to see self, <laughs> ठीक है, यस। इसको कैसे यूज किया जाता है उसके ऊपर भी सवाल है। Very good, H by two आ चुका है, ठीक है। सवाल क्या है, एग्जाम्पल के तौर पर जरा समझिए, ठीक है। मेरी, आ, minimum size of the mirror to form image, minimum, सारे बच्चे बताना जिनको पता है, minimum size of mirror to form complete image क्या होता है। टू फॉर्म कंप्लीट इमेज, अगर मेरे को कंप्लीट इमेज बनानी है तो minimum size of the mirror आपका कितना होना चाहिए मेरे अंटर पंटर, सारे बच्चे पहले तो ये बताएं। हाँ, एच बाई टू, मुझे पहले ही पता था कि ये एच बाई टू लिखना आना होगा, ठीक है। आंसर है पॉइंट साइज।
ठीक है, एच बाई टू नहीं होता है, हाफ ऑफ द सर ये क्या? अरे भैया ओए रट्टू तोते, ठीक है, अगर मैं तोता भी ले आऊं तो भी वो भी तेरे को बोल देगा रट्टू तोते, ठीक है, पॉइंट साइज होता है। सर हम तो एच बाई टू पढ़े थे, तो जो पढ़े थे उसके बारे में जरा सोच भी लीजिए कि क्या पढ़े हैं। सिर्फ रट के बैठ गए हैं, दिन भर एच बाई टू बोल रहे हैं। बेटा अगर तू एक हाथी के सामने, मतलब तेरे सामने अगर मैं छोटा सा शीशा भी ले आऊं, ठीक है, तो इमेज तो वो पूरी बना देगा, पूरे हाथी की इमेज बनेगी। छोटा सा शीशा भी अगर है ना, बड़ा सा ऑब्जेक्ट है, तो उतनी ही बड़ी इमेज बना देगा, लेकिन तेरे को दिखाई थोड़ा सा ही देगा, ठीक है, दिखाई तेरे को थोड़ा सा ही पोर्शन दिखाई दे रहा होगा। हाँ, सवाल अंग्रेजी में बिल्कुल ठुस इंसान, minimum size of the mirror to form complete, एक साइज का मिनिमम साइज, मिरर का मिनिमम साइज क्या होना चाहिए कि वो पूरी इमेज बना दे। पॉइंट साइज मिरर भी पूरी इमेज बनाता है, दिखाई नहीं देगा तेरे को। यस, जो तुमने एच बाई टू रटा है ना बेटा, उसको जरा पढ़ लो, ठीक है, क्योंकि कई बच्चे अगर घूम गया क्वेश्चन तो एच बाई टू मार्क करके आ जाएंगे। एग्जाम्पल टू, मिनिमम साइज, ठीक है, minimum size of mirror to see complete self, अपने को देखने के लिए, टू सी कंप्लीट सेल्फ, खुद को देखने के लिए कम से कम कितना छोटा शीशा चाहिए, ठीक है, कम से कम कितना छोटा शीशा चाहिए उसकी बात है जो तुमने रटा। हाँ, उगल दियो, उगल दियो भैया, सपोले कहीं के जहर उगल दियो। अच्छा, कई बच्चों ने बोला है incomplete answer H by two. याद तो है, अगर मान लीजिए एक बंदा एक मीटर का है, है ना, कॉमन सेंस, मैंने क्या बोला था, optics पढ़ने के लिए कॉमन सेंस चाहिए। तो आप सभी लोगों ने कहा कि सर कम से कम आधे मीटर का शीशा चाहिए, तो मैंने कहा ओके इधर रख देता हूं पॉइंट फाइव मीटर, क्या देख पाएगा ये? आप बता ना, ना बता दे, बता दे। तू यहां पर खड़ा है, तेरी हाइट जो भी थी, तुमने कहा sir H by two length का तो मिरर चाहिए, मैंने कहा ठीक है भाई, ले जाके पांचवी मंजिल पे लगा दिया, तो तू क्या देख पाएगा? है? अरे ना ना बता, देख लेगा, है? हाँ, तो कंडीशन भी याद रखनी पड़ेगी ना भाई। हम्म, ये कहीं पर भी देख लेंगे भैया। हम्म, यस, देख, अरे बाप रे बाप, कुछ बच्चे देख लेंगे भैया तुम महाभारत देखो, हमें तो यही पता था कि अश्वत्थामा जिंदा रह गया महाभारत के बाद, है, हमको यह नहीं पता था कि धृतराष्ट्र के सामने जो संजय थे, जो दूरदर्शी थे, सब देख ले रहे थे, उनको शक्ति मिला था, वो आप ही हैं, जिंदा हैं। ए प्रभु हमको आशीर्वाद दीजिएगा, हम बहुत आगे बढ़े हैं pw में। हाँ, क्या बात कर रहा है, हैं?
भैया, हाँ संजय जी जिंदा है, महाभारत वाले, ठीक है, सब देख पा रहे हैं, शीशा कहीं रख दीजिए सब देख लेंगे ये। यस आइए। तो भाई इसके सवाल को याद रखना है, एच बाई टू आप लोगों ने याद रखा, लेकिन शीशा की जो हाइट होती है जमीन से उसकी भी एक कंडीशन है, आई का, आंखों का जो लेवल है जमीन से उसका आधे, ठीक है। आइए, तो सर इसको कैसे करेंगे? आप थोड़ा ना कर रहे हैं, आप उसकी टेंशन क्यों ले रहे हैं, आप तो रट रहे हैं, रट्टू तोते। चल सर इसको कैसे रटेंगे तो बता देता हूं अभी, ठीक है। पहले तो मैंने पूरा शीशा मान लिया, मान लो कि तुम यहां हो, ठीक है, गर्दन कुछ ज्यादा ही लंबी है लेकिन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो भाई देखो पूरा अगर शीशा होता है तो मैंने कहा कि भाई इमेज तो ये हमेशा, अगर ये एक्स डिस्टेंस पर है तो इसकी इमेज बिल्कुल बराबर बनेगी, प्लेन मिरर बिल्कुल बराबर इमेज ऐसे बना देगा, वही सेम एक्स डिस्टेंस पर, वही सेम एक्स डिस्टेंस पर। क्लियर? हम्म, यस। अगर इसकी हाइट बेटा एच है, ध्यान से देखना, तो इसकी हाइट भी एच ही होगी, ये भी आपको पता है। ऑब्जेक्ट का साइज और इमेज का साइज बराबर है। हमें इस व्यक्ति को पूरा उसको देखना है, तो मैं मान के चल रहा हूं इसकी आंखें बिल्कुल खोपड़ी पर है, तो कम से कम इतने लेंथ का तो शीशा चाहिए होगा ना यार, ध्यान से देखना, कम से कम इतने लेंथ का तो शीशा हमें चाहिए, मिनिमम साइज। मैंने एक इमेज वर्ल्ड बनाया, एक object distance, this is your H dash जो हमें यहां पर चाहिए, हाँ या ना? अब कई बच्चों को रहेगा सर इसकी आंखें बिल्कुल खोपड़ी पर कैसे है, मान लियो, मान लियो, ठीक है कि है, इतनी सारी चीजें तुम मैथ्स में मान के चल रहे हो, तो यहां पे एक चीज मान लियो, वेरी गुड, ठीक है। तो ये वाला ट्राइंगल जो होता है ए बी सी डी और ई, इस छोटे वाले ट्राइंगल एबीसी जो आपका ट्राइंगल है that is similar to triangle ADE, तो साइड्स आपके रेशियो में रहेंगे, तो आप कह सकते हैं AB divided by AD is equal to H dash divided by H. AB की वैल्यू आपके लिए एक्स है, एडी की वैल्यू, एडी की वैल्यू आपकी टू एक्स है, is equal to H dash by H, तो H dash is equal to H by two, ये होता है। क्लियर? और आपको ये चीज याद रखनी है कि ये जो शीशा है ना, ठीक है, ये जो शीशा है, मिरर शुड बी प्लेस्ड, अगर आप आई लेवल की बात करें, this is your eye level, यहीं पर आपकी दो आंखें हैं, ठीक है, आई लेवल। तो आ, आप न, याद रखना, mirror should be placed at distance, at, uh, distance H by two from ground. आंखों का जो भी आपका लेवल है, मैं यहां पे एच बाई टू में एच क्या है वो भी लिख देता हूं, ठीक है। एच ऑफ आई, आंखों का जो भी लेवल है बटे दो फ्रॉम ग्राउंड आपका होना चाहिए। ये भी सिमिलैरिटी से आप निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। तो कंसेप्ट क्या है कि शीशे का जो मिनिमम साइज है that is H by two, और जो ग्राउंड का, जहां से आपको ग्राउंड रखना है ये एच बाई टू, ये भी आपका होता है। क्लियर है क्या? हाँ या ना? अरे बोलिए भाई, हाँ या ना? यस। इसी के ऊपर मैं एक सवाल और आया भी हुआ है, लेकिन मैं इससे एक दूसरा सवाल आप सभी को दे देता हूं। सारे बच्चे बताना कि मान लीजिए एक व्यक्ति है, ये यहां से पांच मीटर की दूरी पर खड़ा है, ठीक है, ये इसका पूरा रूम था, that is of twelve metre like this हमारे पास, ठीक है। Minimum size of the mirror, सारे बच्चे मेरे को बताना, minimum size of the mirror, minimum size of mirror to see complete back wall, to see complete back wall, पीछे वाली पूरी वॉल को देखने के लिए इस दीवार पर कितना मिनिमम साइज का शीशा होना चाहिए? सारे बच्चे अब जरा करें, करो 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 बेटा। एच बाई थ्री तब होता है जब सेंटर पर होता है, रटो मत, ठीक है, रटो मत यार, क्वेश्चन लगाओ, ठीक है। हम्म, H by three, H by, अरे भैया तोते को रटने के लिए छोड़ा गया था धरती पर, आप काहे उसका काम जिम्मेदारी ले लिए हैं यहां पर। हम्म। देखो पूरा शीशा मानते तो आप कहते कि इमेज सर पूरी बनेगी, शीशा छोटा हो या बड़ा हो इमेज तो पूरी बनेगी। इस व्यक्ति की जो नजरें हैं पूरे शीशे में अगर मैं बात करूं तो इसका फील्ड ऑफ व्यू आप कैसे सेट करेंगे? ऐसे। सर ये व्यक्ति अगर इतना देख पाया तो क्वेश्चन हमारा हो पाएगा। This should be the field of view, है ना, this should be the field of view. तो मेरे को ये वाला शीशा काम का नहीं है और ये वाला शीशा भी काम का नहीं है। कम से कम मेरे को इतना शीशा तो चाहिए ही चाहिए, तभी काम होगा, तभी ये बैक वॉल को देख पाएगा। हो तो गया सवाल। आप इसको ले लीजिए A B C D and E. देखना जो आपका छोटा वाला ट्रायंगल है ABC is similar to triangle आपका कौन सा, ए डी ई। तो सारे साइड्स रेशियो में रहेंगे, हाइट भी रेशियो में रहेगा। तो अगर मैं यहां पर बात करूं परपेंडिकुलर हाइट, ये ई है, ये एफ हो गया, ये जी हो गया मेरे एंटरपेंटर। तो आप कह सकते हैं छोटे वाले ट्रायंगल में A F divided by B C is equal to A G divided by D E, खत्म। तो ए एफ कितना है बेटा, पांच, बी सी, बी सी हमें चाहिए एच मान लेते हैं, ए जी तो ये कितना होगा बेटा बारह, ये आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बारह, बारह प्लस पांच सत्रह डिवाइडेड बाय डीई हमारे पास। अच्छा ओहो ये तो दिया ही नहीं जी, एच मान लेते हैं, ठीक है, हमारे पास तो ये हो गया एच हमारे लिए। क्लियर? क्लियर। तो जो आपको एच चाहिए that is five H by seventeen, इतने हाइट का हमारे पास शीशा होना चाहिए। क्लियर? जो एच बाई थ्री रट्टू तोते के जैसे पहले से बोल रहे थे बेटा, वो अलग केस है। भाई पानी दे देना, कोई है? अरे पैसा फ्री का मिल रहा था सबको भाई, कोई है? अरे छुट्टी हो गई का? आलोक हो गया? भाई सब छोड़ छाड़ भाग गए भैया, आखिरी वाली क्लास में कोई है ही ना। रुको यार, प्यास लग रही है, ये ठंडा है यार। छह बजे भैया सब गुम हो जाते हैं यहां पर, हम्म, पैसा पीट रहे हैं बस, हम्म, कोई नहीं है। हाँ, या गुनगुना पानी, ठीक है, बाहर से सुन रहे हैं, जैसे ही जाप पर आया सब आ गए लाइन लगा के। यस, ठीक है। तो बेटा आपको यहां पर क्या चीज मैंने बोली, कोई बच्चा एच बाई थ्री, जब यहां पर सेंटर ऑफ दी उस पर होता है तब एच बाई थ्री होता है। रटो मत, ठीक है, रटिए मत। अब दसवीं क्लास में आप सभी लोग 105% लाने वाले बच्चे है ना, दसवीं में तो ऐसी मिला कोविडियंस, ठीक है, बिना पढ़े भी बच्चा टॉपर है। और फिर कहा कि हम यहीं से आईआईटी निकाल देंगे। अभी बताइए, अभी अभी कम से कम 500 रैंक खा जाएंगे बच्चों का। आपने इतना हवा अपने घर पे बना दिया कि पापा को भी लगा अरे बाप रे बाप, हमारा बच्चा है ये बिना पढ़े 105% मार्क्स लाया है दसवीं में, कोविडियंस। उन्होंने डाल दिया आपको यहां पर कि भैया जाओ, लग रहा है देश को जरूरत है आपकी, ठीक है, तो आ गए आप सभी। अब पता लग रहा है कि भाई साहब कोविड तो है नहीं, टॉपिक तो बहुत सारे थे। स्फेरिकल मिरर्स क्लास दसवीं में सिखाया जाता था, बारहवीं में हटा दिया गया क्योंकि गवर्नमेंट को लगा कि यार दसवीं में पढ़ा तो रखा है बच्चे को, उनको क्या पता है बच्चा रट रहा है, उनके लिए तो भैया दसवीं दसवीं में खत्म हो गई हमारी, है ना। हाँ, तो स्फेरिकल मिरर्स आपके एक ऐसे मिरर्स हैं जो हमारे पास स्फेरिकल सरफेसेस से निकाले जाते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपका एक स्फेयर है, ठीक है, गवर्नमेंट को समझाना पड़ेगा भैया बच्चा बड़ा खतरनाक है हमारा, ठीक है। एक बार पढ़ता है बस, दसवीं मतलब दसवीं, उसके बाद नहीं देखता वो मुड़ के। लाइफ में बहुत चीजें अचीव करनी है, पीछे मुड़ के कहां देखना है, जहां जाना नहीं, बच्चा आगे चला जा रहा है। अब दिक्कत यह है कि जो बारहवीं के टॉपिक्स है वो समझ नहीं आ रहे क्योंकि टफ है। दसवीं के टॉपिक इसलिए टफ हो गए क्योंकि हमने पढ़े नहीं थे, इसीलिए optics हाथ से चला गया। कोई नहीं बेटा, जब आप एक स्फेरिकल सरफेसेस से कुछ शीशे को बनाते हैं तो उनको हम कहते हैं स्फेरिकल मिरर्स। याद करिए, अगर आपको कुछ ऐसा याद आ रहा हो, ठीक है, कि ऐसा ही कुछ मास्टरों ने कोशिश करी थी आपका करियर बनाने के लिए कि बच्चा पढ़ेगा, आगे जाएगा, मेहनत करेगा, नाम रोशन करेगा। बच्चा तो रील देख रहा, मजा आ रहा। बारहवीं के टॉपिक में जहां दसवीं आता है वहां डिलीटेड बोलता है, और जहां अपना टॉपिक आता है वहां कहता है रिपीट। बच्चा उस लूप में फंस गया। यस, आइए, तो जब आप एक शीशे को एक स्फेरिकल सरफेसेस से बनाते हैं उनको हम कहते हैं अपने स्फेरिकल मिरर्स। ये दो प्रकार के होते थे, याद करिए। एक होता था आपका कॉन्केव मिरर, बच्चों को याद कराने के लिए बोला जाता था गुफा जैसा मिरर, जिसके अंदर गुफा है, this is called concave mirror. और जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस बाहर की साइड बल्ज आउट सरफेस होता है, this is called convex mirror. ठीक है, जिस स्फेयर से आपने इसको निकाला है, ठीक है, इसका जो ये सेंटर है दिस इज कॉल्ड सी, और इस मिरर का जो सेंटर होता है this is called P, pole, है ना। जो इसका सेंटर है बेटा दिस इज कॉल्ड सी, और जो इसका सेंटर है दिस इज कॉल्ड पोल। याद करिए, अगर हमारे पास स्फेयर का रेडियस आर है, ये भी JEE Main के सवाल में आया है भाई, ये सवाल <laughs> आर बाई टू देख लेना, बाईस, दो हजार बाईस का था, मैं सोचा डालू या ना डालू इस सवाल को, मैंने कहा छोड़ो, बच्चों को भी कॉन्फिडेंस आना चाहिए ना जब PYQ लगाएंगे, PYQ। तो स्फेयर का रेडियस अगर आपका आर है, ठीक है, हम्म, स्फेयर का अगर रेडियस आर है, भाई इसमें मैगी भी बना दे, इतना गर्म करके लाया है, कम नहीं ज्यादा है भाई, थोड़ा सा, थोड़ा सा गर्म
कम है सर। इसको पानी ना दो।
भाई, पी के दिखा दे, मान जाऊंगा, पैसे दूंगा ऊपर से। एक तो हमारी कंपनी में ना गर्म पानी बोलो तो भैया 100 डिग्री का, ये हमारा लेक्चर बाहर बैठ के देखते हैं thermal properties of matter, calorimetry, तो ये Q equal to M into L latent heat of vaporization लगा के ही लाते हैं पानी। भूल जाते हैं इंसान पीने के लिए मांग रहा, मैगी बनाने के लिए थोड़ा ना मांग रहा है, ठीक है, खोला के लाते हैं, कह रहे हैं कि सर गर्म है, पी के दिखाओ भैया और हमारी एक महीने की सैलरी ले जाओ। जैसे पानी जाएगा यहां से घुलते हुए चला जाएगा, डिसॉल्व कर जाएगा। हम्म, आ गया पानी।
हाँ ये हुई ना बात। धन्यवाद भाई। हम्म यस हम्म आइए भाई, तो ये भी आपका सवाल आया। तो इसमें जो इनका फोकस होता है, focal length that is equal to R by two, radius का आधा, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ध्यान रखना, सवाल आया हुआ है इस पे, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। दूसरी बात, इंडिपेंडेंट ऑफ मीडियम, ये भी बता दे भैया, इंडिपेंडेंट ऑफ मीडियम, इसको आप पानी में डालिए, केरोसिन में डालिए, मैगी में डालिए, फोकस आपका सेम ही रहेगा आर बाय टू का, ठीक है, आर बाय टू का हमारे पास। जो भी लाइट, ध्यान से देखिएगा, जो भी लाइट हमारे पास आती है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, हमारे पास सारे ऑल रेज हम किनको कंसीडर करेंगे, all para axial rays. Sir paraxial rays क्या होती हैं, जो क्लोज टू प्रिंसिपल एक्सिस हमारे पास होती हैं, ठीक है। जो दूर होती है उनको हम कहते हैं मार्जिनल रेस। हमारे सिलेबस में पैरा एक्सियल रेस की बात है, मतलब जो ये वाला आपका हाइट है that will be very small, बहुत पास पास रहेंगी, स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन हमारे पास वैलिड हो जाते हैं, ठीक है। तो आफ्टर रिफ्लेक्शन जिस पॉइंट से ये हमारे पास पास करती है इसको हम कहते हैं फोकस। ये आर बाई टू पर होता है। लाइट हमारे पास यहां पर जब आती है तो ये एक पॉइंट के अबाउट, ये नॉर्मल है बेटा, तो ये ऐसे हमारे पास चली जाती है, तो ये जो आपका पॉइंट होता है दिस इज योर फोकस। ओए नॉर्मल हमारा देखो कहां से पास कर रहा है, नॉर्मल तो सेंटर से पास करेगा, ठीक है। ये था आपका नॉर्मल, ठीक है। तो लाइट हमारे पास जिस पॉइंट के अबाउट डाइवर्ज करती है दिस इज योर फोकस, ये आपका आर बाई टू पर होता है। हम्म। बेटा Rick Rohit I love you Ishika लिख रहे हो, चलो ठीक है, लेकिन ये गलत जगह पर लिख रहे हो, ठीक है। हम्म। करिए करिए, जाइए टिंडर पिंडर पे जाइए, ठीक है। हम्म। यूविंडर, यूविंडर पे तो क्लास हो नहीं रहा है, यूट्यूब पर हो रहा है क्लास, आप इसको यूट्यूब ही रहने दीजिए, यूविंडर मत बनाइए, ठीक है, पढ़ाई कर लीजिए। तो पहली बात, ये हमेशा लाइट को कन्वर्ज करता है, इसको कहते हैं कन्वर्जिंग मिरर। ये हमेशा कन्वर्जिंग रहेगा। लेंसेज के केस में अलग हो जाता है, convex lens and concave lens refractive index से, ठीक है। ये लाइट को हमेशा डाइवर्ज करा रहा है, this is called diverging mirror. इसको हम क्या कहते हैं बेटा, डाइवर्जिंग मिरर। क्लियर? हाँ या ना? Yes, very good, very good. अब हम्म, अब जरा यहां पर सारे बच्चे इसके रे डायग्राम्स को याद करें।
क्या आपको ये याद आ रहा है? ब्राइटनेस थोड़ी कम कर देता हूं, ठीक है। सारे बच्चे एक बार थम्स अप करेंगे, ठीक है, एक बार थम्स अप करेंगे। क्या आपको ये चीज याद आ रही है? यस और नो लिखेंगे तो थम्स अप में आ जाएगा, तो थम्स वैसे नहीं लिखना, यस और नो कर दीजिएगा चैट में तो अपने आप पकड़ लेगा, ठीक है। जब भी आपका ऑब्जेक्ट, सर ये काम के हैं, मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा, आप, आपके आंखों से आंसू आने लगेंगे कि हमारे लिए ये भी पूछा जा रहा, यस दिखा देते। कुछ बच्चे ना इन सब चीजों को मजाक लेते हैं। मैंने होमवर्क दे दिया, अब इसको मैं क्या ही कराऊंगा। Light ray object has been reflected toward observer from a standard flat mirror में कैसी इमेज बनती है, रियल वर्चुअल ये सब, ठीक है। ये हमारे पास फोकल लेंथ है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इतना है तो इमेज कैसी बनी होगी। एक ये वाला है, number of images, image inverted है, रियल है, मैग्नीफाइड। ऑब्जेक्ट की पोजीशन के हिसाब से आपको इस पे भी सवाल दिए हैं। ये वही सवाल होते हैं जो दसवीं क्लास के बच्चे को जब दिखते हैं तो उसके अंदर ये आ जाता है कि मैं आईआईटीएन बनूंगा। <laughs> बेटा सिर्फ वही सवाल नहीं आते, और भी सवाल हैं जो आपको ध्यान से करने पड़ेंगे। यस, इसको आप नोट डाउन करेंगे, याद करना। जब ऑब्जेक्ट, मैं बता रहा हूं, जब आपका ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर होगा तो इमेज आपकी फोकस पर बनेगी, real, inverted and highly diminished. अगर आपका ऑब्जेक्ट सेंटर के बियॉन्ड होता है, ये वही भ्रम है, ठीक है, तो दसवीं क्लास के बच्चों को हाँ इस जगह पर लेके आता है, ठीक है। सेंटर के बियॉन्ड हमारे पास जब होता है तो इमेज आपकी फोकस और उसके बीच में बनती है, ठीक है। हमारे पास रियल रहेगी, इन्वर्टेड रहेगी, डिमिनिश्ड रहेगी। सेंटर ऑफ कर्वेचर पर जब हमारे पास ऑब्जेक्ट होता है तो सेम साइज का वहीं पर इमेज बनेगा, रियल एंड इन्वर्टेड बनता है। जब ऑब्जेक्ट आपका सी और एफ के बीच में है तो बियॉन्ड सी बनेगा, मैग्नीफाइड बनेगा, रियल एंड इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। हैशटैग, वो हैशटैग कह रहा हूं, एक्सक्लेमेटरी मार्क नोट्स करके सेव कर लेना, बाद में जिनको भी दिक्कत है, वैसे दिक्कत होती नहीं है, मुझे पता ही, ये सबसे आसान पार्ट है जो सभी को पता होता है, ठीक है। फिर अगर फोकस पर ऑब्जेक्ट है तो इमेज इंफिनिटी पर हमारे पास चली जाएगी, हाईली मैग्नीफाइड हो जाएगी, रियल एंड इन्वर्टेड। अगर ये वाला केस आप सभी लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है, कि अगर हमारे पास ऑब्जेक्ट पी और एफ के बीच में है तो इकलौता एक ऐसा केस है जिसमें ये वर्चुअल इमेज बनाता है, ठीक है। मैग्नीफाइड इमेज हमारे पास होती है, वेरी गुड, मैग्नीफाइड हमारे पास इमेज रहती है, ठीक है, और हमारे पास वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज होती है। और सारे केसेस में याद आपको क्या रखना है, सारे केसेस में, इन सारे केसेस में ये रियल इमेज बना रहा है और सिर्फ एक ही ऐसा मात्र केस है जिसमें ये वर्चुअल इमेज हमारे पास बनाता है, वर्चुअल इमेज हमारे पास यहां पर बनाता है। क्लियर? अब ये हो गई दसवीं की बात। इसका अब मैं आपसे पूछूंगा v वर्सेस u ग्राफ बनाइए बारहवीं की बात। चलिए सारे बच्चे इसका v वर्सेस u ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। अब ये दसवीं क्लास का बच्चा करने से हिचकिचाएगा, आपके अंदर ये हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। जल्दी से v वर्सेस u का रफ ग्राफ इसमें कॉन्केव मिरर के लिए हमारे पास क्या होगा, सारे बच्चे बना लीजिए। आपको JEE Mains में इस प्रकार के सवाल मिलेंगे। हमारे लिए इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये तो है ही, इससे ज्यादा ग्राफिकल एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कौन कौन से पॉइंट हैं जरा सारे बच्चे जरा ध्यान से देख लेना। ये आपका है एफ कॉमा जीरो, ये आपका है टू एफ कॉमा जीरो, ठीक है, ये आपका है minus F comma zero and ये आपका है minus two F comma zero. ये आपके लिए है जीरो कॉमा एफ, ठीक है, उसी तरीके से zero comma F and zero comma two F, so like that. हम्म, कैसे बनेगा ग्राफ जरा देखना। जब आपके लिए कॉन्केव मिरर, अब यहां पर ना कई बच्चे कहेंगे रिपीट, तो इससे पहले समझ लीजिएगा। जब u की वैल्यू आपके लिए माइनस इंफिनिटी होती है तो v की वैल्यू माइनस एफ होती है, और u की वैल्यू जब माइनस टू एफ होती है तो v की वैल्यू आपकी माइनस टू एफ होती है। U की वैल्यू आपकी माइनस एफ होती है तो v की वैल्यू माइनस इंफिनिटी होती है। सारे बच्चे दिल बनाइए इस बात पर, हाँ सारे बच्चे, हाँ नहीं समझ आया दिमाग चाहिए। सारे बच्चे इसको देखिए रे डायग्राम में। सर ये माइनस कहां से आ रहा है? साइन कन्वेंशन के साथ। U की वैल्यू माइनस इंफिनिटी जब है तो v की वैल्यू आपके लिए माइनस एफ है। वेरी गुड, लव यू। तो ग्राफ कैसा आएगा, सारे बच्चे जरा इसके ग्राफ को प्लॉट करेंगे, ठीक है, सारे बच्चे इसके ग्राफ को प्लॉट करेंगे। ये v वर्सेस u का ग्राफ है, u की वैल्यू माइनस इंफिनिटी तो v की वैल्यू माइनस एफ, ग्राफ कहीं ना कहीं यहां से आएगा। और ये एक पॉइंट है जहां पर minus two F comma minus two F है, तो ये ग्राफ कहीं ना कहीं ऐसे जाता है और फिर ये ऐसे हो जाता है, ये आपका ग्राफ रहेगा। और जब आपके लिए, जब आपके लिए u की वैल्यू ध्यान समझना माइनस एफ से कम है, नेगेटिव मतलब कम है, तो v की वैल्यू आपके लिए हमारे पास आती है पॉजिटिव, है ना। तो ये ग्राफ आपको याद रखना है, u की वैल्यू माइनस एफ और इसके बीच में है तो ये प्लस इंफिनिटी से ग्राफ स्टार्ट होता है और ये ऐसे जाता है। This is the graph. किस किस का ये मैच हुआ दिल बनाइए, किस किस का ये मैच हुआ दिल बनाइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दसवीं क्लास है, ये बारहवीं क्लास है। हमारे लिए अगर आप एक कॉन्केव मिरर के लिए बना रहे हैं बेटा, ध्यान समझना, ये आपका फोकस है। फोकस से अगर आपने हल्का सा ऑब्जेक्ट इधर रख दिया तो आपको याद होगा इमेज आपकी वर्चुअल बनेगी ऐसे।
तो u आपका नेगेटिव है, ध्यान समझना, u आपका माइनस एफ के पास है, ठीक है, तो v आपका पॉजिटिव इंफिनिटी की तरफ जा रहा है। तो आपका सर ग्राफ यहां कैसे आ गया? तो मैं कह रहा हूं u की वैल्यू माइनस एफ के आसपास है तो v की वैल्यू प्लस इंफिनिटी है, और जैसे ही आप इस ऑब्जेक्ट को पास लाते हैं तो इमेज इसके पास आती है, तो हमारे लिए ये ग्राफ जाके यहां टच होता है। लव यू बेटा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी का जरा कॉन्वेक्स, ठीक है, इसी का जरा कॉन्वेक्स मिरर का अगर आप v वर्सेस u ग्राफ बना दें तो मैं सोचूं कि हाँ भैया दिमाग लगाया है हमारे एंटरपेंटर ने। V versus U graph for a convex mirror, let's see कौन कौन सोच पाता है, ठीक है। ऑप्शन में मिल जाएगा, फिर वहां पे बनाते रहोगे तो बनाने का तरीका भी और अप्रोच भी समझना है, भले ही आप रटे या ना रटे, ठीक है, लेकिन आपको एटलीस्ट अप्रोच पता होनी चाहिए। सर ये चार लाइनें क्यों बना रहे हो? एफ और टू एफ की लाइन चाहिए। चलिए जरा देखा जाए, ये दसवीं क्लास, ये बारहवीं क्लास। एक कॉन्वेक्स मिरर में जब ऑब्जेक्ट, जब आपका ऑब्जेक्ट माइनस इंफिनिटी पर है तो इसकी इमेज बनती है प्लस एफ पर। याद करिए दसवीं क्लास में ये रे डायग्राम बनाए थे आपने। एक कॉन्वेक्स मिरर है सर, जो भी आपकी लाइट सर आएगी, ऑब्जेक्ट अगर आपका माइनस इंफिनिटी पर है तो सर ये लाइट ऐसे चली जाएगी, इमेज फोकस पर होगी। यस यस, हाँ या ना, ठीक है। जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट u टेंड्स टू जीरो होता है, ध्यान समझना, जैसे आपका ऑब्जेक्ट इसके पास आएगा तो हमारे लिए इमेज भी इसी के पास आ जाती है। तो आपका ग्राफ क्या रहना चाहिए, जरा सारे बच्चे देखना, u की वैल्यू माइनस इंफिनिटी, v की वैल्यू प्लस एफ, तो प्लस एफ ये है और माइनस इंफिनिटी ये है, तो ग्राफ यहां से आया, और u की वैल्यू जीरो, v की वैल्यू टेंड्स टू जीरो हमारे पास होती है, तो ये ग्राफ कहीं ना कहीं ऐसे करके हमारे पास आता है। तो this is your convex mirror graph, हाँ या ना। अब आएगा रिपीट रिपीट रिपीट, ध्यान से सुनोगे अपने आप आ जाएगा। करिए जरा, करिए भाई, क्लियर। ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्वेक्स मिरर का v वर्सेस u ग्राफ ऐसा होता है और हमारे पास कॉन्केव मिरर का v वर्सेस u ग्राफ ऐसा होता है। वेरी गुड, लव यू बेटा, ठीक है। तो ये आपके लिए दसवीं वाली चीजें। अब इसके बाद हमारे पास सारे बच्चे जरा आप ध्यान से सुनना, ठीक है। और मैं इसको कहूंगा है वो एक्सक्लेमेटरी मार्क नोट्स लिखने से बेटर है इसको आप कॉपी में लिख लीजिए, क्योंकि काम की चीज है। कोई भी अगर आपका कॉन्केव मिरर है या कॉन्वेक्स मिरर, कोई भी अगर आपका स्फेरिकल मिरर है, ठीक है, if object is placed ध्यान सुनना, इफ ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड, ठीक है, is placed near to a mirror, near to mirror, तो इमेज इज फॉर्म्ड। हमेशा आपकी image will be formed, image is formed. Clear? हमारे पास हमेशा एक इमेज बनेगी। तो एक रिलेशन है, रिलेशन बिटवीन हमारे पास object distance, image distance and focal length. इसका अगर फोकल लेंथ एफ है which is given by R by two, ठीक है, तो one upon F is equal to one upon V plus one upon U. इस रिलेशन को आप कहते थे बेटा अपना मिरर फॉर्मूला, याद करें। इसको आप क्या कहते हैं बेटा? अपना मिरर फॉर्मूला। कई बच्चों को इसमें पॉजिटिव नेगेटिव का बड़ा दिक्कत होता है, है ना? कई बच्चों को इसमें पॉजिटिव नेगेटिव की बड़ी दिक्कत होती है। सर मिरर फॉर्मूला में प्लस था या लेंस फॉर्मूला में प्लस था, सर इसकी मैग्निफिकेशन पॉजिटिव थी, इसकी मैग्निफिकेशन नेगेटिव थी, ये होता है। तो आपको क्या याद रखना है, स्टार्टिंग तो आप हमेशा पॉजिटिविटी से करते हैं, तो मिरर फॉर्मूला पहले आता है, दसवीं क्लास में आया था पॉजिटिव, इतना याद कर सकते हैं। बाद में आप हमेशा नेगेटिव हो जाते हैं, है ना, तो लेंस फॉर्मूला बाद में आता है आपके सिलेबस में, नेगेटिव। ऐसे याद कराना पड़ रहा है रट्टू तोते को, ठीक है, क्लियर। तो पहले जो आएगा वो पॉजिटिव रहेगा। अब आपको यहां पर याद रखनी है, ठीक है, दो टाइप की मैग्निफिकेशंस हमारे पास होती हैं। मैग्निफिकेशंस हमारे पास दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन बताएगा भैया किस प्रकार की मैग्निफिकेशंस हैं? हाँ, दो प्रकार की हमारे पास मैग्निफिकेशंस होती हैं। एक मैग्निफिकेशन कहलाती है आपकी लेटरल मैग्निफिकेशन, ध्यान से सुनना, एक मैग्निफिकेशन होती है लेटरल मैग्निफिकेशन, इसको एम लेटरल से डिनोट करते हैं, and this is nothing but हमारे पास height of image by height of object. Clear, very good. Transverse कहना चाहे ट्रांसवर्स कह सकते हैं। दूसरी होती है लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन, ठीक है, this is called longitudinal magnification. Question सभी पर करेंगे बेटा, हर चीज पर सवाल होगा। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन जिसको हम लोग एम लॉन्गिट्यूडनल से डिनोट करते हैं, ये होती है thickness of image by thickness of object. Clear है क्या? हाँ सर, थिकनेस क्या है? अरे चच्चा जरा ध्यान से देखिए, अगर आप किसी भी मिरर के आप ऑब्जेक्ट को ऐसे रख रहे हैं तो this is called height of object. और अगर आपने ऑब्जेक्ट को अलोंग प्रिंसिपल रखा है तो थिकनेस ऑफ ऑब्जेक्ट। मतलब मैं यहां पर लिख देता हूं, ठीक है, length along principal of axis, length along PA, इसी को आप कहते हैं थिकनेस ऑफ, इसी को आप कहते हैं थिकनेस। और जो भी आपका length perpendicular to principal axis होता है इसको आप कहते हैं बेटा हाइट। इसको आप क्या कहते हैं? हाइट। क्लियर है क्या? यस और नो? हाँ, अभी नोट्स मत लिखो, पहले लिख लेने दो सारी चीजें, अब ध्यान से सुनना। जब यहां प्लस आता है तो मैग्निफिकेशन में वहां नेगेटिव आता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। मिरर फॉर्मूला पहले पढ़ते हैं तो खूब पॉजिटिविटी के साथ पढ़ते हैं, ज्यादा पॉजिटिविटी ओवर कॉन्फिडेंस में कन्वर्ट हो सकती है, तो मैग्निफिकेशन याद करने के लिए यहां माइनस वी बाई यू आता है। यहां अगर आपका प्लस है तो यहां माइनस आ जाएगा, यहां अगर आपका प्लस है तो minus of V square by U square आपने देखा होगा। क्लियर? अभी भी, अभी भी रुक जाओ भैया, अभी नोट्स में नहीं, ठीक है। जो ये वाला फॉर्मूला है इसके ऊपर एक कंडीशन है, अभी क्वेश्चंस के फॉर्म में आप ज्यादा अच्छे से समझेंगे। ये इसकी कंडीशन होती है स्मॉल थिकनेस की। अगर आपका थिकनेस बहुत छोटा है जिससे कैलकुलेशन करने में दिक्कत हो रही है तब आप इसको यूज करते हैं। हम्म, अब लीजिए, अब इसके ऊपर क्वेश्चन भी करेंगे तब आपको और अच्छे से समझ आएगा, पेशेंटली आपको सुनना है, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट रखेंगे तो इमेज बनेगी, तो ये हमारे पास उन दोनों का object distance, image distance and focal length का एक रिलेशन है which is called mirror formula. U क्या होता है सर? ये स्पीड होती है गधे, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। कहां से नापोगे? फ्रॉम पी, पोल से ही नापते हैं, ठीक है। वी क्या होता है? इमेज डिस्टेंस फ्रॉम पी, ठीक है। एफ क्या होता है? दिस इज फोकल लेंथ, कहां से नापोगे? From P. क्लियर? हाँ। हम्म, अनमोल शर्मा बेटा अचानक से समझ थोड़ा ना आएगा। आखिरी देखो, यही सेम चीज बैच में पढ़ाई जाती है। बैच में क्या होता है, स्ट्रेस फ्री बच्चा पढ़ता है। अब 10 दिन के बाद एग्जाम है, आपका कंसंट्रेशन है यहां पर अगर रहेगा तब भी आप सीख जाएंगे। आपका दिक्कत यह है आप 10 दिन के बाद एग्जाम के स्ट्रेस में लास्ट मोमेंट पे पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए आपको ज्यादा चीजें ऐसे लगेगा ये क्या है, ये 10वीं क्लास की चीजें। आप ये मान लीजिए आपका कल 10 दिन के बाद एग्जाम नहीं है, एक बार तमीज से सु-, सुनने की कोशिश करेंगे, थोड़े से क्वेश्चन लगाएंगे, कलम चलेगी। यही बात। अब यहां पर आपका एक साइन कन्वेंशन रहता है, ठीक है। अब ये साइन कन्वेंशन थ्रू आउट हम फॉलो करेंगे। साइन कन्वेंशन ध्यान से सुनना, ठीक है, ये सारी दसवीं क्लास की बातें हैं। साइन कन्वेंशन क्या है? डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे आपके लिए होता है हमेशा पॉजिटिव। जिस डायरेक्शन में लाइट आ रही होगी शीशे पर उसको आप पॉजिटिव लेंगे। सारे बच्चे देखना जरा, जिस डायरेक्शन में लाइट जा आ रही होगी उसी डायरेक्शन को आप लेंगे positive. All distances are measured from pole, all distances are measured from pole. आप सारे डिस्टेंस कहां से नापेंगे? कोई से भी मिरर के लिए फ्रॉम पोल। ठीक है, दूसरी बात हमारे पास directions, distances measured, distances measured, measured in direction of, in direction of incident ray. Incident ray की डायरेक्शन में अगर आप कोई भी चीज को नाप रहे हैं उसको आप पॉजिटिव नापेंगे। ठीक है, distances measured in opposite direction of incident ray उसको आप नेगेटिव नापेंगे। क्लियर बेटा? प्लीज ध्यान से रहना, बहुत अच्छे से मेरे को कमेंट्स दिख रहे हैं तो प्लीज ध्यान से फोकस करिएगा पहले इस चीज पर। हमारे पास अगर आप किसी भी शीशे के प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर अगर कोई चीज नाप रहे हैं तो पॉजिटिव नापेंगे, नीचे कोई चीज नाप रहे हैं तो नेगेटिव नापेंगे। क्लियर? हाँ या ना? सारे बच्चे यस और नो बोलिए भाई, हाँ या ना? क्लियर? सारी चीजें आप इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में नापेंगे, जो भी चीज नाप रहे हैं वो पोल से नापेंगे। अगर इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में नाप रहे हैं पॉजिटिव, अपोजिट डायरेक्शन में नापेंगे तो नेगेटिव, ऊपर नापेंगे तो पॉजिटिव, नीचे नापेंगे तो नेगेटिव। क्लियर? एक दसवीं क्लास का जरा एक सवाल कर लेते हैं, फिर आपको चीजें समझ आएंगी। ठीक है, जरा एक दसवीं क्लास का सवाल कर लेते हैं जिससे बच्चों को चीजें अच्छे से समझ आ जाए। ठीक है, मान लीजिए कि मेरे पास एक आ, हमारे पास कॉन्केव मिरर है। ठीक है, इसका रेडियस इज 20 सेंटीमीटर मैंने यहां पर दे दिया है। तो ऑब्वियस सी बात है एक फोकस है हमारे पास और एक सेंटर ऑफ कर्वेचर है। मेरा जो ऑब्जेक्ट है कहीं ना कहीं ऐसे पड़ा हुआ है। ठीक है, दिस इज माय ऑब्जेक्ट, ठीक है, ऑफ लेंथ 5 सेंटीमीटर। ठीक है, this is my object along the principal axis, 5 centimetre का हमारे पास ऑब्जेक्ट है। Find the length of the image. चलिए भाई, फाइंड लेंथ ऑफ इमेज। इस सवाल से मैं आराम से कराऊंगा, इस सवाल से आप काफी सारी चीजों को समझ पाएंगे। क्लियर? तमीज से करना है बेटा, ठीक है, तमीज से आपको यहां पर करना है। ठीक है, अब क्या है, एक ऑब्जेक्ट देखो, एक ये ऑब्जेक्ट है सर, अगर मैं इसको ऐसे रखता तो हमारे पास हाइट होती, ऐसे रख रहे हो तो थिकनेस है, तो कहीं ना कहीं थिकनेस ऑफ द ऑब्जेक्ट आपको पांच सेंटीमीटर दे रखी है। तो अब इमेज की लेंथ कैसी होगी? सारे बच्चे किस किस को ये बात समझ आ रही है? जो भी सेंटर, थम्स अप करना, जो भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर होगा तो उसकी इमेज तो सेंटर पर ही बनेगी। सर इसकी इमेज कहीं ना कहीं ऐसे बनने वाली है, सोच के बताना हाँ या ना। सर जो ऑब्जेक्ट सेंटर पर होता है उसकी इमेज तो सेंटर पर ही बनती है, और जैसे जैसे आपका ऑब्जेक्ट फोकस की तरफ जाता है इमेज इधर बियॉन्ड सी जाती है, कुछ ऐसे बनती है, हाँ या ना? Very good. दोनों का साइज सेम नहीं होगा, जैसे जैसे you change होगा we change होगा। तो मुझे कहीं ना कहीं हर एंड का देखना, मान लीजिए मैंने एक रॉड ले लिया ए और बी, तो ए की तो इमेज यही बन जाएगी ए डैश, बी की इमेज कहां बनेगी बी डैश, अगर मेरे को पता लग जाए तो मैं ये इमेज की लेंथ निकाल पाऊंगा, सीधी सी बात, हाँ या ना? क्लियर? तो जरा समझना, सॉल्यूशन की अगर मैं बात करूं, image of A, image of A तो वो तो एट सी ही बनेगा, वो तो सी पर बन जाएगा। सारे बच्चे बी का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बताएं, बी के लिए जरा बात करें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना होगा साइन कन्वेंशन के साथ, जरा देखा जाए कौन कौन सोच पा रहा है। सारे बच्चे बी के लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपका कितना होगा साइन कन्वेंशन के साथ। देखिए भाई, इस शीशे पर लाइट जाएगी इस डायरेक्शन में, तो ये मैं पॉजिटिव मानूंगा। सारी चीजें आप पोल से नापेंगे, क्लियर? Very good. तो आपको पोल से इधर आना पड़ेगा बी के लिए, तो जब आप इधर आएंगे तो आप अपोजिट डायरेक्शन में गए हैं, तो आप पहली बात तो नेगेटिव नापेंगे। कुछ बच्चे पॉजिटिव कह रहे हैं, गधे, नेगेटिव नापेंगे क्योंकि डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे ही पॉजिटिव है। इस डायरेक्शन में कोई भी चीज नापी जाएगी तो पॉजिटिव है, इस डायरेक्शन में नापोगे तो नेगेटिव है। तो मैं इधर नापूंगा, इसका फोकल लेंथ आपका आ जाएगा बेटा टेन सेंटीमीटर, तो ये डिस्टेंस आपका कितना होगा, दिस इज फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो आप कहेंगे minus fifteen centimetre. Very good. जरा देखना, अगर मैं इसकी फोकस की बात करूं तो सारे बच्चे बताना इसका फोकस कितना लोगे, पॉजिटिव या नेगेटिव? लेट्स सी, सारे बच्चे मेरे को बताना फोकल लेंथ आप क्या लेंगे, पॉजिटिव या नेगेटिव? सोच के बताइए, सोच के बताइए, पॉजिटिव या नेगेटिव? सर फोकस तो यहां है, तो मुझे जो भी चीज नापनी है मैं यहां से नापूंगा, तो सर ये तो इधर नापा जाएगा, तो सर ये तो नेगेटिव डायरेक्शन में है। Very good sir, focus will be minus ten. मैंने कहा हो तो गया आप, तो one upon F is equal to one upon V plus one upon U लगा दीजिए, minus one by ten is equal to one by V, हमारे पास माइनस वन बाय फिफ्टीन, तो आप यहां से देखेंगे तो वन बाय वी आ जाएगा बेटा आपका one by fifteen minus one by ten. आप ऐसे करते एलसीएम आपका थर्टी आ जाएगा बेटा, तो टू माइनस थ्री, ठीक है, तो v की वैल्यू आ जाएगी आपकी minus thirty centimetre. Very good. That means समझना, जो आपकी इमेज बनी है ना बेटा, इसको एनालाइज करिए। जो आपकी यहां पर इमेज बनी है ना बेटा, इसको एनालाइज करिए। ये है आपका F, ये है आपका C। जो भी आपकी इमेज बनी है कुछ ऐसे बनी है, A तो यहीं आ गया, और जो आपका B डैश था ये वाला लेंथ आ रहा है थर्टी सेंटीमीटर नेगेटिव डायरेक्शन में, तो इस डायरेक्शन में आया है ना। ये वाला लेंथ तो आपका ट्वेंटी सेंटीमीटर हुआ, तो लेंथ ऑफ द इमेज जो आंसर होना चाहिए, जिन जिन का आ गया दिल बनाना, लेंथ ऑफ इमेज जो आपका आएगा that will be equal to ten centimetre. किस किस का यही आंसर था, दिल बना दीजिए, खत्म। समझना, यू वी साइन कन्वेंशन सारी चीजें बताई, क्लियर। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर हमारे लिए ये फॉर्मूला क्या है, ये फॉर्मूला क्या है, इसी सवाल में, ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूं, इसी सवाल में in the previous question, previous question अगर मेरा ऐसा हो जाए, ध्यान से देखना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, अगर मेरा प्रीवियस क्वेश्चन ऐसा हो जाए कि यही मैंने आपको दिया है रेडियस दैट इज ट्वेंटी सेंटीमीटर, एक छोटा सा ऑब्जेक्ट मैंने ऐसे रख दिया है टू मिलीमीटर का at a distance of fifteen centimetre, ठीक है, find the thickness of the image. अब सवाल ये है, फाइंड थिकनेस ऑफ इमेज। अब सवाल ये है, चलिए भाई देखा जाए कौन कौन सोच पा रहा है। हम्म। सारे बच्चे प्लीज ध्यान रखना है इस चीज पर। अब मेरा सवाल है find thickness of the image.
कई बच्चे इस सवाल को देखते ही कहेंगे सर ये तो पिछले जैसा ही सवाल है। नहीं बेटा, इसमें अब डिफरेंस है, इसमें आपकी कैलकुलेशन आपको आंसू दिला देंगी। कई, कुछ बच्चे कहेंगे सर ए और बी मैं ले लूंगा, जैसे आपने पिछले किया है, ए की अलग इमेज बनाऊंगा, बी की अलग इमेज बनाऊंगा और थिकनेस ऑफ द इमेज निकाल लूंगा। बेटा तू करना चाहे कर सकता, बाइनोमियल लगानी पड़ेगी, कैलकुलेशन बड़ी गंदी हो जाएगी, क्योंकि इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तू क्या लेगा 15, दूसरे का लेगा 15 सेंटीमीटर प्लस 2 मिलीमीटर, कैलकुलेशन में मौत आने वाली है। अब क्या करेंगे, तो जब आपकी थिकनेस बहुत स्मॉल है ना बेटा, फॉर स्मॉल थिकनेस, ध्यान सुनना, जब आपकी थिकनेस बहुत स्मॉल है जिससे आपको पता लग रहा है कैलकुलेशन में दिक्कत आएगी, तो आप लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यूज करिए। This is thickness of image by thickness of object, that is minus V square by U square. Very good. तो इसके लिए डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे यही होगी बेटा, पॉजिटिव। तो आपके लिए u की वैल्यू आप नापेंगे माइनस फिफ्टीन, फोकस इधर ही आएगा, f की वैल्यू आएगी माइनस टेन, तो आप one upon F is equal to one upon V, one upon V plus one upon U करके देखिए u और ये तो मैंने वही रखे हैं, माइनस फिफ्टीन कहां लिखा हुआ है, माइनस फिफ्टीन और माइनस टेन, तो v की वैल्यू आपके लिए वही आएगी, मैंने कैलकुलेशन आसान करने के लिए बोल दिया है, माइनस थर्टी सेंटीमीटर। हाँ, अब जब छोटी थिकनेस होती है तो आप सीधे कह सकते हैं थिकनेस ऑफ इमेज मुझे चाहिए थी, थिकनेस ऑफ ऑब्जेक्ट 2 मिलीमीटर थी बेटा, माइनस ऑफ वी स्क्वायर, तो थर्टी इंटू थर्टी आप कहेंगे, अपॉन यू स्क्वायर फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन आप यहां पे कहेंगे, तो ये आपका 2 हो गया, ये आपका 2 हो गया बेटा 4, तो thickness of image minus eight M M आएगी। इसका मतलब ये नहीं कि जीरो से छोटी थिकनेस है, माइनस क्या बता रहा है, इन्वर्टेड इमेज। कहने का मतलब अगर ए और बी था तो इमेज आपकी कुछ ऐसे बनेगी 8 मिलीमीटर की, ठीक है। तो ए आपका इधर होगा, ए आपका हमारे पास जो पास है ये ए आपका इधर होगा, बी आपका इधर होगा। समझना, ए से बी अगर आप डायरेक्शन देखें तो ये है इधर, ए से बी इधर है, तो ये अपोजिट डायरेक्शन में ओरिएंटेड होंगे। क्लियर? हाँ या ना? यस और नो? तो माइनस एट एम एम आपको क्या बता रहा है बेटा, अगर आपने पेन ऐसे रखा तो इमेज ऐसी बनेगी, उल्टी इमेज हमारे पास यहां पर बन रही होगी। क्लियर है क्या? यस और no? Clear? Clear, very good. अब इसका लास्ट चीज आपको और ध्यान देनी है, ठीक है, लास्ट चीज और ध्यान देनी है, फिर हम लोग और क्वेश्चंस पर चले जाएंगे, ठीक है। वेलोसिटी मैग्निफिकेशंस, ध्यान से सुनिएगा।
ठीक है, और यही फॉर्मूले बाद में भी चलेंगे, वेलोसिटी मैग्निफिकेशंस। अभी क्वेश्चंस करेंगे तो बेटा सारी चीजों पर क्वेश्चन करेंगे, तमीज से करेंगे, सात आठ घंटे लगते हैं, तो थोड़ा सा आपको पेशेंस दिखाना पड़ेगा। वेलोसिटी मैग्निफिकेशंस, ठीक है, जिनको ब्रेक चाहिए आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वेलोसिटी मैग्निफिकेशन क्या है कि अगर मान लीजिए मेरे पास कोई भी मिरर है, सर ये कॉन्केव मिरर की बात कह रहे हैं या कॉन्केव कॉन्वेक्स, दोनों, बोथ मिरर्स, ध्यान सुनना, फॉर बोथ मिरर्स, ध्यान से सुनना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे ऊपर आपको कई बार सवाल मिलेंगे। पहला सवाल मेरा आपसे है कि अगर मैं ऑब्जेक्ट को मूव करूंगा तो क्या इमेज मूव होएगी, हां या ना? पहले तो यह बताइए, यस और नो। पहली बात आपका यह है, अगर मैं ऑब्जेक्ट को मूव कर रहा हूं, कोई सा भी मिरर हो, कॉन्वेक्स हो या कॉन्केव हो, अगर मैं ऑब्जेक्ट को मूव कर रहा हूं तो क्या इमेज मूव करेगी, हां या ना? यस सर, ऑब्वियस सी बात है sir, one upon F is equal to one upon V plus one upon U है। अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस वेरी करेगा तो इमेज डिस्टेंस भी वेरी करेगी, राइट। आप ऑब्जेक्ट को ऐसे भी मूव कर सकते हैं, केस एक ये भी है। आप ऑब्जेक्ट को ऐसे भी मूव कर सकते हैं, केस ये है, ठीक है। तो मैं इसको कह देता हूं, this is velocity of object perpendicular to principal axis, this is velocity of object parallel to principal axis. समझदार बच्चे को इतना इशारा काफी है कि एंगल पर भी अगर हुई तो मेरे को दो एक्सिस पर हमारे पास वेलोसिटीज निकालनी है, रिजॉल्व करना पड़ सकता है, ठीक है, रिजॉल्व आपको करना पड़ सकता है। तो याद रखना, ऑब्जेक्ट चलेगा तो इमेज भी चलेगी, ऑब्जेक्ट अगर मूव करेगा, ठीक है, तो इमेज भी मूव करेगी। ये आप सभी लोगों ने बोला, मूव करेगी। डेरिवेशन पर नहीं जाना है, कंसेप्ट को समझना है, ठीक है। ऑब्जेक्ट मूव करेगा तो इमेज भी मूव करेगी। अगर velocity of image perpendicular to principal axis निकालना है तो आप यूज करेंगे M lateral into velocity of object perpendicular to principal axis. ध्यान से सुनना मेरी बात, पूरा concentration. Velocity of image parallel to principal axis अगर निकालनी है तो मैं यूज करूंगा M longitudinal into velocity of object parallel to principal axis. पहले सारे बच्चे इसको नोट डाउन कर लीजिए।
कोई बच्चों को बेसिक से नहीं लग रहा है तो बेटा मैं आपको यहाँ पे प्रूफ करने के लिए नहीं हूं कि ये बेसिक है या नहीं है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर सिर्फ पढ़ाने के लिए हूं। पढ़ना है पढ़िए, नहीं पढ़ना है सूटम सूट निकल सकते हैं। क्लियर सर? अब बात आती है सर एम लेटरल और एम लॉन्गिट्यूडनल हम कैसे निकालेंगे? अरे पागल, एम लेटरल का फॉर्मूला तेरा था minus of V by U, और एम लॉन्गिट्यूडनल का जो फॉर्मूला है वो तेरा minus of V square by U square है। क्वेश्चन में ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया होगा कि ऑब्जेक्ट है कहां, यू पता है, एफ पता है, वी निकाल लियो, तो तेरे दोनों ही मैग्निफिकेशंस आ गए, तो वेलोसिटीज को हम लोग लिख लेंगे। क्लियर? तो ये पूरी कहानी है, ये लेंसेज में भी चलेगी। अब हम क्वेश्चन से इसको सीखेंगे, ठीक है। सारे बच्चे जरा इसको, हाँ पोल स्टॉप हो चुका है तो पोल वापस कैसे जाना है भाई? ये कौन सा पोल है? होगा कोई? हाँ चलिए भाई जरा सारे बच्चे इसकी बात करेंगे, ठीक है। When one light is reflected from a plane mirror with 30 degree angle of reflection, the angle of deviation of the light is, ठीक है सर एंगल ऑफ डेविएशन तो आपने पढ़ाया नहीं, तो भाई कुछ चीजें क्वेश्चन से सीखेंगे। जब भी आपके किसी भी शीशे पर, ध्यान से सुनना, किसी भी शीशे पर जब लाइट आके गिरती है, ठीक है, तो ये है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस, तो लाइट आपकी यहां चली गई, this is also I, yes. तो लाइट को जाना किधर था, this is the initial direction, initial direction of I R, और लाइट कहीं ना कहीं यहां से यहां बेंड हो गई है, this is your reflected ray, तो इसको हम कहते हैं डेविएशन एंगल। प्रिज्म में भी निकालेंगे तो आप यहां से देख सकते हैं this deviation angle I plus I plus delta should be equal to pi, तो दिस इज पाई या फिर 180 माइनस टू आई, आप कह सकते हैं एक प्लेन मिरर का डेविएशन एंगल होता है। क्लियर? तो इन्होंने दे रखा है कि इसका 30 डिग्री एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, तो angle of incidence equal to angle of reflection 30 degree है, तो आपका जो आंसर यहां पर आएगा that is 180 minus twice of 30, तो 120 डिग्री आपका आंसर यहां पर बी ऑप्शन रहेगा। 2 लिखिए या बी लिखिए, आपको यहां पर वी बी ऑप्शन आपका यहां पर आंसर होगा। वेरी गुड मेरे अंटरपंटर्स। आखिरी में लीडर बोर्ड देखेंगे, ठीक है, आखिरी में लीडर बोर्ड, ये इंटीजर टाइप है, ठीक है। Start. Common sense, two vertical plane mirrors A and B are separated by 10 centimetre. A point object O, जो भी यहां पर लक्ष्य और प्रयास के बच्चे होंगे, इस टाइप के लॉजिक्स की बात हम लोगों ने थ्योरी में भी करी थी, बिकॉज वी हैड टाइम। तो कुछ बच्चे जो नए होंगे, सर आप लक्ष्य और प्रयास के जैसा नहीं पढ़ा रहे, वैसा तो नहीं पढ़ा रहा हूं क्योंकि समय का कंस्ट्रेंट है, लेकिन पढ़ा वही रहा हूं और वही चीजें के बारे में बात कर रहा हूं जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
दो वर्टिकल प्लेन मिरर क्या सबसे पहला सवाल, अच्छा पहले क्योंकि वो भी इंटीजर में आ जाएगा, थ्योरी में लिख के आप बताइए कितनी इमेजेस बनती हैं, कितनी इमेजेस। अरे यार यहाँ पे कुछ के होमवर्क वाले आंसर लिखे होंगे, बड़े चालाक बच्चे हैं, मेरे को लगा था ये छुप जाएगा। हम्म, कुछ बच्चे कहते हैं ना कि सर होमवर्क देते तो आंसर लिख दिया करो, मैंने कहा कुछ कुछ के लिख देते हैं, ऐसे तो हमारे खूब सारे टॉपर आ जाएंगे यार। रुकिए थोड़ा सा, अब हमको क्या करना पड़ेगा, छुपा के आंसर मार्क करना पड़ेगा जी पहले। हाँ, और किस में आंसर लिखा है भाई? सब में नहीं है, कुछ कुछ में होगा। पहले तो आंसर छुपा दूं, नहीं तो भैया फिजिसिस्ट से ज्यादा तो छपोड़े हैं, खाना खा के छपोड़ा का दूसरा वाला कर देते हैं भले ही, लेकिन पहले आंसर छुपा लें भाई। हाँ अब ठीक है, कुछ कुछ में आंसर्स लिखे हुए हैं, ठीक है। चलिए यहां तो भैया सौ प्रतिशत आ गया होगा, अब नहीं ला पाए तो भैया ठुसी हो आप, ठीक है। जो इतना भी नहीं कर पाए तो क्या ही कर पाए <laughs> कोई नहीं, ठीक है, देख तो लिया ही है भाई। इसमें नंबर ऑफ इमेजेस आपकी इन्फिनाइट बनती है, ये भी सवाल ध्यान रखना, नंबर ऑफ इमेजेस आपकी इन्फिनाइट बनती है। सर ऐसा क्यों बनेगा? अरे भाई जितनी बार लाइट रिफ्लेक्ट होती रहेंगी उतनी बार इमेजेस बनेंगी। तो इसमें इन्होंने क्या बोला है, दो प्लेन मिरर है, ऑब्जेक्ट आप जरा देखिए कैसा है, सारे बच्चे ध्यान रखना, एक मिरर ये है, एक मिरर आपका ये है, ठीक है। थीटा की वैल्यू जीरो डाल देना, three sixty by three infinite आ जाएगा, वैसे आप कर लीजिए। ये आपका मिरर है, एक ऑब्जेक्ट था, ये दो सेंटीमीटर की दूरी पर है और दस सेंटीमीटर दे रखा है, तो ये आपका आठ सेंटीमीटर की दूरी पर है। ये आपको क्वेश्चन दे रखा है। इन्होंने कहा है point object O is placed at a distance two centimetre from mirror A, the distance of the second, अब अंग्रेजी में खत्म इंसान, सारे बच्चे देखिएगा, distance of the second nearest image behind mirror A, इस ए मिरर के पीछे जो दूसरी इमेज बनी होगी उसका डिस्टेंस बताना है, ठीक है, फ्रॉम द मिरर ए कितना होगा। भाई ध्यान से देखना, इस पे इन्फिनाइट इमेजेस बनती हैं, कैसे आपको निकालना है जरा देखना। आप सबसे पहले शीशे के पास चले जाना, देखना ऑब्जेक्ट अगर इधर है तो this will be the first image by mirror A, पहली इमेज है मिरर ए की, तो ये कितना डिस्टेंस पर होगा, टू सेंटीमीटर। तो ये बोलेगा ए, तुम ही बनाएगा, मैं हम भी बनाएंगे, तो हम कहे बनाओ ना फिर, बकवास क्या कर रहा हो। तो ये जो मिरर है इस ऑब्जेक्ट आठ सेंटीमीटर की दूरी पर है, तो ये एक आठ सेंटीमीटर पर अपनी इमेज बनाएगा।
This is first image by mirror B. तो हमारे पास बी मिरर ने अपनी इमेज बना ली। तो ये ससुरा कहेगा <laughs> एक ही थोड़ा ना, ये भी तो है, इसकी भी इमेज हम ससुरा बना देंगे। तो जरा देखना हमारे लिए इस शीशे के इससे कितना डिस्टेंस की दूरी होगी, ठीक है। हमारे पास सारे बच्चे जरा यहां पर देखना, इसने अपनी इमेज बना दी, इसने अपनी इमेज बना दी। अब होगा क्या, हमारे पास ये ऑब्जेक्ट आपका डिस्टेंस रहेगा 8, 2, 10 और 18, 18 सेंटीमीटर पे ये कहेगा ए, एक और दिखा, एक और दिखा, इसका भी बना दीजिए। तो ये इसको अपनी इमेज बनाएगा, तो second image by mirror A, तो ये होगा 18 सेंटीमीटर पर, 18 सेंटीमीटर पर आएगा। फिर ये ससुरा कहेगा ए हम इसका इमेज बना दिए हैं, इसका इमेज भी तो बनाएंगे। तो यहां पर जरा ध्यान से देखे ना, जो इसकी सेकंड इमेज बनेगी, ऐसे आपको करते जाना होता है। This is the second image by mirror 2, इसकी इमेज बना ली। अब इसका जरा डिस्टेंस देखना हमारे पास कितना है, 8 टू 10 प्लस 2, 12 सेंटीमीटर। तो ये 12 सेंटीमीटर पर अपनी दूसरी इमेज बनाएगा, and so on up to infinity, and so on up to infinity. Clear? सारे बच्चे अब जरा ये देखना, ठीक है, सारे बच्चे जरा अब यहां पर देखना कि क्वेश्चन में तो इन्होंने ये कहा है सेकंड इमेज बाय मिरर इस शीशे से कितनी दूरी पर था, दैट इज 18 सेंटीमीटर। ये आपका आंसर होगा 18, ये आपका आंसर, ठीक है। ओहो, आज हम ज्यादा टेक्नोलॉजी वाले बच्चों को बोल दिए हैं, हाँ आ गया। तो 18 हमारे पास, ठीक है, ये रहेगा, है जीरो का लिखा आ रहा है। ए मर्दवा, अभी तो हम सारा बोलना बहुत ज्यादा तेज टेक्नोलॉजी यूज होता है, खराब हो गया का? चीटिंग किए हैं बच्चा लोग। <laughs> लीडर बोर्डवा देखे तो ठुस हो गई बा, ठुस हो गई बा, सारा टेक्नोलॉजी लीक हो जाता हमारी क्लास में। क्या बोले भैया, ए हटो भैया, ले आया आया आया। 3 क्वेश्चन करेक्ट। आदि शाह ने 13 सेकंड लिए हैं, 3 क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, 3 सही हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है, टोटल बहुत ज्यादा बच्चा होगा, अभी देखा जाएगा बाद में, ठीक है। तो आदि शाह बेटा वेरी गुड, सही चल रहा है आपका प्रोग्राम, ठीक है। हम्म, तो 18 आंसर रहेगा। अगला जरा आंसर हम लोग सारे बच्चा देख लोग देखें, ठीक है। 45 सेकंड का हम पोल देंगे, start. An object is placed at a distance of, अरे यार कहीं ऐसा ना हो कि मैं मिनिमाइज कर, हाँ ये पंगा ये होता था, पोल को स्टार्ट होने में भी टाइम लगता है, लेकिन इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। अभी रुकिए, अभी हम कंप्लेन करते हैं। ए रुकिए रुकिए मर्दवा, ये सारा टेक्नोलॉजी आके हमारी क्लास में काहे फेल हो जाता है यार। दिनकर सर आप देख रहे होंगे फॉर श्योर, मुझे पता है, सारा काम हमको करना पड़ता है। 503 का एरर हो गया, लियो। हेलो, अरे अरे क्या हो रहा है बेटा, एक मिनट रुक जाओ सर, पोल में ना थोड़ा सा पंगा आ रहा है, जरा देखना एक बार। अच्छा इंटरनेट इशू है, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, देखते रहना सर आप, हाँ ओके ओके, हम्म हाँ हाँ टेक्नोलॉजी का लगे पड़ा है, ठीक है। तो चलिए जरा पहले क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। An object is placed at a distance 12 centimetre in front of a plane mirror. आपने एक प्लेन मिरर के सामने 12 सेंटीमीटर की दूरी पर बेटा क्या रखा है, एक ऑब्जेक्ट रखा है। Virtual and erect image is formed by the mirror. Obvious सी बात है, अगर ये ऑब्जेक्ट है तो आपकी जो इमेज होगी वो 12 सेंटीमीटर पर ही बनी होगी बेटा। Now the mirror is moved by 4 centimetre. ध्यान सुनना, आपने इस मिरर को इस पोजीशन से 4 सेंटीमीटर दूर करा है, मतलब इधर ले गए toward the stationary object. Distance by which the position of the image will be shifted. Image कहां शिफ्ट होएगी इसके बारे में सारे बच्चे पहले तो मुझे ये बताइए, नहीं अब आप जवाब दे रहे हैं तो उसमें दिक्कत ना आए भाई। देखो मिरर को अगर आप इधर शिफ्ट करेंगे तो इमेज भी इधर शिफ्ट होएगी, और अगर आपने शिफ्टिंग करी है, शिफ्ट 4 सेंटीमीटर का है, याद करिए, तो इमेज तो 2 गुना चलेगी, तो ये 8 सेंटीमीटर चला होगा with respect to ground. Ground के हिसाब से ये 8 सेंटीमीटर ये चला होगा। तो इन्होंने कहा 2 सेंटीमीटर टुवर्ड्स द मिरर गलत, 4 सेंटीमीटर टुवर्ड्स द मिरर बिल्कुल, ये 4 चला है, ये 8 चला है, तो 4 सेंटीमीटर टुवर्ड्स द मिरर बिल्कुल सही, 8 centimetre away from the mirror गलत, 8 सेंटीमीटर टुवर्ड्स द मिरर गलत। मिरर के लिए तो 4 सेंटीमीटर ही तो चला है, तो सेकंड ऑप्शन आंसर होगा। यहां पे कई बच्चे हो सकता है फैल गए होंगे। अरे यार ये फिर से पोल, बी ऑप्शन रहेगा। थोड़ा सा रुकते हैं, पोल वाला कर रहे होंगे सर लोग, ठीक है। हम्म दिनकर सर मैं चैट नहीं देख पाऊंगा, यहीं से आप करते रहिएगा। हाँ बी ऑप्शन आपका आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए भैया अगला क्वेश्चन हमारे पास, जीरो स्टूडेंट्स हैव ज्वाइंड, वो कह रहे हैं यहां पर आना चाहिए।
चलिए भाई इसमें बताइए, the incident ray, reflected ray and outward drawn normal. अब मजा आ रहा था यार पोल में, मुझे देखना था आज बच्चे कितना करते। हाँ कुछ इशू आ गया, फिक्स करते, मेरी क्लास में ही आता है। चलिए भैया इशू आ गया है। The incident ray, reflected ray, जितनी बार मैंने ना, दिनकर सर सुन रहे होंगे वहां पे बैठे बैठे, सर जितनी बार मैंने टेक्नोलॉजी का यहां पर आके अच्छा अच्छा शब्द दिया है ना, हाँ दिल से निकाले हैं, ठीक है, पहुंचा नहीं है बच्चों तक वैसे। हम्म। अब क्या करें, हमारा बेइज्जती ज्यादा हो जाता। और ये सिर्फ मेरी क्लास में होता, वो, वो मेरे पास आके दिखा रहे सर सारी क्लास में करा है, बिल्कुल अच्छा परफॉर्म हो रहा है ये वो, मैं खुश, मैंने कहा ये सही है यार, हमारी क्लास में आके सर है कोई इतना ज्यादा प्रमोशन नहीं किया है टेक्नो गाइस का जितना हम किया है, ठीक है, आप लोग फेमस हो गए टेक्नो गाइस के नाम से, लेकिन हमारी क्लास में पोंपो। चलिए कोई नहीं, कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं, ठीक है। The incident ray, reflected ray and outward drawn normal are denoted by, देखो इंसिडेंट रे को इन्होंने किससे डिनोट किया है, ए वेक्टर से, ठीक है, रिफ्लेक्टेड रे को इन्होंने डिनोट किया है बी वेक्टर से, एंड हमारे पास नॉर्मल को इन्होंने डिनोट किया है सी वेक्टर से। Then choose the correct relation, ये आपका वेक्टर फॉर्म है। तो अगर आपको याद आ रहा हो, incident ray is equal to reflected ray plus twice of I dot N into N cap हमारे पास होता है। यस, तो बस आपको यहां पर वैल्यू रखनी थी, तो ये आ गया बेटा आपका ए वेक्टर, ये आ गया आपका B vector plus twice of A dot C into C vector हमारे पास आएगा। तो बी की अगर आप बात करेंगे इस साइड ले आओगे तो फोर्थ ऑप्शन हमारे पास यहां पर आंसर होगा, D option that is going to be your answer. Clear, very good. अगला सवाल मेरे एंटरप्रेन्योर, जरा ध्यान से देखना, ठीक है। Two bodies A and B are moving towards a plane mirror with a speed VA and VB respectively as shown in the figure. The speed of the image of A, सवाल सुनना, the speed of image of A, ठीक है, with respect to B, B के रिस्पेक्ट में हमें बताना है, ठीक है, B के रिस्पेक्ट में हमें बताना है। सारे बच्चे इस डायग्राम को यहां पर मैं बना रहा हूं, स्पेस चाहिए मेरे को। अब जरा आप सारे बच्चे बताना कि ये जो ए ऑब्जेक्ट है ये जा रहा था ऐसे, ध्यान से देखना, ये जा रहा है VA at an angle theta with normal. ये आपका यहां पर मैं बात करूं तो ये है नॉर्मल। सारे बच्चे मेरे को बताना, ये एंगल थीटा हुआ, ये VA हुआ, तो इसकी जो कहीं ना कहीं इमेज होगी तो वो यही होगी ना चच्चा।
इमेज तो यही होगी और बी आपका यहां है। This is your B, this is going with VB like this. Very good. ध्यान से सुनना, पूछा क्या है इन्होंने। पूछा है the speed of image of A, A की जो भी इमेज है, ठीक है, इसकी speed with respect to B पूछी गई है। सवाल को रीड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यहां पर करा, यार देखो ये होगा आपका वी ए कॉस थीटा, ये होगा आपका वी ए साइन थीटा। बेटा अगर ऑब्जेक्ट आपका इधर जा रहा है तो इमेज भी आपकी इधर जाएगी, तो वी ए कॉस थीटा ये होगा, वी ए साइन थीटा इधर है तो इमेज भी इधर जा रही होगी, वी ए साइन थीटा इधर है। अगर आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो वापस वी ए ही तो आएगा। ये वीबी से जा रहा है, ये वी ए से जा रहा है, तो velocity of image of A with respect to B की अगर आप बात करोगे तो ये तो वी ए प्लस वीबी होगा, हाँ या ना? ये तो काइनेमेटिक्स का सवाल है आपका। तो first option that is going to be your answer, A option आपका आंसर होगा। क्लियर? हाँ या ना? क्लियर? Very good. अगला सवाल हमारे पास, जरा सारे बच्चे इस चीज को देखना, रोटेशन वाला सवाल। For the arrangement shown below, determine the angular speed with which the reflected beam will rotate. ठीक है, रिफ्लेक्टेड बीम किस ओमेगा से घूम रही होगी। देखना इन्होंने क्या दिया है, इंसिडेंट रे को आपने 20 आरपीएस से घुमाया है क्लॉकवाइज, शीशे को आपने घुमाया है 10 आरपीएस से क्लॉकवाइज। तो इमेज का या रिफ्लेक्टेड रे का क्या इंपैक्ट होगा? याद करिए, अगर ऑब्जेक्ट रोटेट होता था, ऑब्जेक्ट कहने का मतलब इंसिडेंट रे है ना, रोटेट होता है, तो इमेज का जरा यह बात करना, ओमेगा ऑफ इमेज क्या होगा? क्या आपको याद आ रहा है? अपोजिट डायरेक्शन में होता था, जब आप ऑब्जेक्ट को घुमाते थे इमेज अपोजिट डायरेक्शन में घूमती थी सेम ओमेगा से, तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी आरपीएस। दिल बनाना बेटा इस बात को, वेरी गुड, लव यू बेटा, जो ये बात समझ पा रहे हैं। अगर सर ये तो इंसिडेंट रे घूम रही है, अरे इंसिडेंट रे मतलब ऑब्जेक्ट, और क्या, कहां से आती है? ऑब्जेक्ट से आती है। तो अगर आपका ऑब्जेक्ट 20 रेवोल्यूशंस पर सेकंड कर रहा है, ऑब्जेक्ट अगर आपका ऐसे घूमता था तो इमेज ऐसे घूमती थी, ये दोनों सेम से घूमते थे, वैल्यू सेम होती थी। तो अगर ये क्लॉकवाइज सेंस में अगर मैं बात करूं, माइनस कहने का मतलब अगर ये हमारे पास क्लॉकवाइज है तो ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा विद 20 आरपीएस से।
यस, वेरी गुड। शीशे को अगर आप क्लॉकवाइज सेंस में घुमा रहे हो, ठीक है, मिरर अगर आपका क्लॉकवाइज सेंस में घूम रहा है विद 10 आरपीएस, याद करिए, तो इमेज हमारे पास सेम डायरेक्शन में घूमेगी, क्लॉकवाइज सेंस में घूमेगी विद दो गुनी स्पीड 20 आरपीएस से। वेरी गुड, वेरी गुड। यही चीज हम लोगों ने बात करी थी। अगर शीशे को थीटा से घुमाओगे तो इमेज 2 थीटा घूमेगी सेम डायरेक्शन में, तो इसका अगर ओमेगा है तो इसका 2 ओमेगा होगा सेम डायरेक्शन में, तो क्लॉकवाइज ही रखा है, दो गुना कर दिया, एंटी क्लॉकवाइज रखा है, वैल्यू सेम रख दी। तो अगर आप इन दोनों को जोड़ोगे तो देखना clock anti clockwise 20 RPS, clockwise 20 RPS, no net revolution, तो डी ऑप्शन आपका आंसर आ रहा होगा। क्लियर? हाँ या ना? सर क्वेश्चन गलत है, वेरी गुड। आप अलग डायरेक्शन में जाइए बेटा। एनटीए का जब भी आपका पेपर बनेगा तो वो आपको पेपर इसलिए दिया होगा कि आप क्वेश्चन में गलती निकाल लीजिएगा, दूसरे बच्चे आंसर निकालेंगे, आप क्वेश्चन में गलती निकालना, ठीक है। अगला सवाल, ठीक है, A boy is walking under an inclined mirror. एक शीशा इंक्लाइंड है, उसके नीचे बॉय मूव कर रहा है। एडवांस में आया क्वेश्चन है, पुराना क्वेश्चन है, ठीक है। At a constant velocity v along the x axis as shown in the figure. If the mirror is inclined at an angle theta with the horizontal, then what is the velocity of the image? Image की वेलोसिटी क्या होगी? समझ लीजिए डायग्राम ये है, तो ऑप्शंस आपके ये हैं। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। सारे बच्चे जरा मदद करना इसमें आप मेरी, कि ये हमारे पास था, ये हमारे पास था, ठीक है, ये हमारे पास है। जो आपका शीशा है बेटा कहीं ना कहीं ऐसा है, ठीक है, दिस इज योर मिरर, है ना। सारे बच्चे जरा ये चीज देखना, ठीक है। अगर मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो इस डायरेक्शन में v स्पीड से मूव कर रहा है, मैं थोड़ा दूर बना लेता हूं। अगर मेरा ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में v स्पीड से मूव कर रहा है, ठीक है, हम्म, अगर मेरा ऑब्जेक्ट v स्पीड से इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है एट एन एंगल थीटा, तो क्या आपको ये बात समझ आ रही है? जो इमेज होगा वो इसी एंगल थीटा पर, मैं इसको हटा देता हूं अभी के लिए, ठीक है, इमेज जो होगा वो भी इसी एंगल थीटा पर ऐसे जा रहा होगा, हाँ या ना? सारे बच्चे पहले मेरे को ये बताइए, यस और नो, हाँ या ना। एक बच्चा तब से लगा है एंडिंग डेट ऑफ कोर्स। बेटा भाई जो भी टीम पीछे देख रही है सर, ये इसको ब्लॉक कर देना, आरजे ब्लॉक नाम ही इसका वही है, इसको ब्लॉक करवा दीजिए।
यस, आप इसको और तरीके से करना चाहेंगे कैलकुलेशन बढ़ जाएगी, लेकिन देखिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जीरो तो इमेज डिस्टेंस जीरो, जैसे जैसे आप ऑब्जेक्ट को ले जाएंगे दूर और पास ऐसे होगा, वैल्यू सेम रहेगी। दिस इज अगेन बी। इन्होंने एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के टर्म में वेलोसिटी पूछी है। यस, तो क्या आप ये कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल से ये वाला एंगल तो टू थीटा हो जाएगा ना, क्योंकि ये वाला एंगल टू थीटा है तो ये वाला एंगल टू थीटा हुआ। मैं इसको रिजॉल्व करता तो ये आएगा v cos टू थीटा बेटा, और यहां पर आपका आ जाएगा ये वाला जो वैल्यू आएगी this is v sin two theta. हो तो गया सवाल, आपका जो आंसर होने वाला है that is v cos two theta i cap and v sin two theta j cap. किस किस का ये आ गया, दिल बनाओ पहले, हाँ या ना, किस किस का ये आ गया, दिल बनाइए। हाँ गौरव ढाका बेटा मुझे कुछ नहीं आता है, ठीक है, तो आपका क्या जाता है, आप पढ़ाई कर लीजिए। आपका ऑब्जेक्ट यहां होता है, इमेज यहां होती है, ये हमेशा ऐसे चलेगा, ये इसका हमेशा एंगल बाइसेक्टर होना चाहिए, सो that आपका कोई भी लाइन रहे तो ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर रहे, ठीक है। तो मैंने कहा ये अगर ऑब्जेक्ट की लाइन है तो ये इमेज की लाइन होगी, ये अगर एंगल थीटा है तो ये एंगल थीटा है। हॉरिजॉन्टल से अगर आप बात करें तो हॉरिजॉन्टल से एंगल कितना है, टू थीटा, तो यहां पर भी टू थीटा होगा, तो v cos two theta, v sin two theta, बस आपका आंसर आ जाएगा v cos two theta i cap, v sin two theta j cap. Fourth option that is going to be your answer. Clear clear, very good. अगला सवाल मेरे अंटर पंटर, ठीक है, ये रिसेंट ईयर में भी आपको मिल जाएगा, ये रिपीट हुआ सवाल है, ठीक है। A point source of light B is placed at a distance L, ठीक है, एक B है, ये L distance दूर एक शीशे से पड़ा है जिसका विड्थ है D। In front of a center of the mirror of width D hung vertically on a wall. अंग्रेजी थोड़ी खतरनाक है। Man walks in front of the mirror along the line parallel to mirror at a distance 2L from it as shown, the greatest distance over which he can see the image of the light source in the mirror. पहले जितने भी अंटर पंटर हैं जो इस चीज को समझ ही नहीं पाए, पहले तो वो बता दीजिए, मैं पहले अंग्रेजी समझाऊं, ठीक है, पहले तो अंग्रेजी समझनी पड़ेगी बेटा। क्लास टेंथ के जो भी बच्चे निकल जाओ प्लीज, इट्स माय रिक्वेस्ट, ठीक है। जब समय आएगा ना तब पेपर क्लियर करना, अभी नहीं है आपका समय ना, आप जाके पढ़ लीजिए। कईयों को तो ये बात ही नहीं समझ आई, तो पहले इसको मैं समझा देता हूं। जैसे समझना कि भाई एक शीशा है, ठीक है, इस शीशे का जो इन्होंने लेंथ दिया है दैट इज डी। एक आपका यहां पर एल डिस्टेंस की दूरी पर ना बेटा एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, आपके एल डिस्टेंस की दूरी पर एक ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्वियस सी बात है जितना डिस्टेंस होगा इसकी की इतनी ही पीछे एक इमेज बनी होगी।
एल डिस्टेंस पे, यस। अब जैसे मान लीजिए कि ये ये एक शीशा था, एक ऑब्जेक्ट था, तो इस शीशे की एक इमेज बनी होगी। मैं यहाँ से चलना स्टार्ट कर रहा हूँ तो मैं हमेशा उसको कितने डिस्टेंस इस डायरेक्शन में मैं कितना डिस्टेंस चल लूँ कि मेरे को इस ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो दिखे। मैं यहाँ खड़ा रहूँगा तब भी दिख रही है, यहाँ पर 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 भी दिख रही है। मैं इधर कितना चल लूँ कि मेरे को हमेशा उसकी इमेज दिखाई दे, सवाल ये है। क्या आप समझ पा रहे? इन्होंने कहा कि इससे और डिस्टेंस एल दूरी पर एक बंदा यहाँ से चल रहा है, ठीक है। तो ये अभी इसको जैसे देखना, ये व्यक्ति जब यहाँ आएगा तब भी इसको इमेज दिखाई देगी, ये व्यक्ति यहाँ आएगा तब भी इसको इमेज दिखाई देगी, ये व्यक्ति यहाँ आएगा तब भी इमेज दिखाई देगी, ये व्यक्ति यहाँ आएगा तब भी इसको इमेज दिखाई देगी, ये व्यक्ति यहाँ आएगा तब भी उसको इमेज दिखाई देगी। ये कितना लेंथ होगा एल डैश कि वो इसको देख पाए। क्या आप समझ आया क्वेश्चन? हाँ, जिनको ब्रेक चाहिए आप ले लीजिए, कोई ब्रेक नहीं मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। एक तो बड़ा चैप्टर है, ऊपर से दिमाग की दही, ब्रेक दे दो इनको, जब मेरे को देना होगा तब दूँगा, ठीक है, नहीं तो बीच में टॉपिक छोड़ना है तो बता दो भाई, अभी दो मिनट का ब्रेक मिल जाएगा और वो चलता रहेगा, एग्जाम के बाद मिलेंगे फिर। क्वेश्चन अब क्या कह रहा है, अब इसको देखिए बेटा, जब कोई टीचर यहाँ खड़ा हो ना तो कम से कम इतना कर लीजिए। देखिए आप वर्ड्स तो कुछ नहीं लिख सकते, मतलब आप बोल तो सकते नहीं है, आप टाइप ही कर सकते हैं, कम से कम इतनी रिस्पेक्ट कर लीजिए करिए कि दूसरा पढ़ा रहा है तो वो पढ़ाता चला जाए, वो मन से आया पढ़ाने के लिए, ठीक है, इतना बस। ऑब्जेक्ट है तो इतने पर ही इमेज होगी। और जो आप सोचते हैं ना कि मैं अगर लिखूँगा तो इससे शायद सर ब्रेक दे देंगे, बेटा जब देना होगा मैं तभी दूँगा, बस बात यह है कि आपको पाप लगता चला जाता है, ठीक है। जब आप किसी को दुख देते हैं तो डेफिनेटली उसका एक हिस्सा आपको वापस जिंदगी में मिलता है, ये मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक है। आपको वापस अगर आप किसी को इंटेंशनली दें या अनइंटेंशनली किसी को अगर आप दुख पहुंचाते हैं तो वापस वो हिस्सा आपके पास आता है, ठीक है। तो कोशिश करिए कि आप कभी भी ऐसी चीज ना करें जिससे आपको वापस वो चीज झेलनी पड़ जाए जिसकी आपके अंदर हिम्मत नहीं है, ठीक है। देखिए मुझे इसको तो देखना ही नहीं है, इसको तो हटा देता हूँ मैं, मुझे इसकी इमेज को देखना था, तो मैंने कहा यार ये बंदा इस रीजन में अगर रहेगा ना हमेशा उसकी इमेज को देख पाएगा। ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो चुका है, हमेशा उसको देख पाएगा। तो ये डिस्टेंस था आपका डी, मैंने कहा ठीक है, ये डिस्टेंस है आपका टू एल। तो मैंने कहा यार सीधी सी बात है, इस रीजन में जब तक रहेगा तब तक वो आसानी से देख पाएगा। तो A B C D and E, आप ट्रायंगल की बात करें ए बी सी, is similar to triangle ADE, similarity है ए ए सिमिलैरिटी, तो साइड्स रेशियो में रहेंगे बेटा, और साइड अगर रेशियो में है तो आप परपेंडिकुलर साइड आप कह सकते हैं। मैं इसको भी मार्क कर देता हूं कुछ बच्चों के लिए, ई एफ जी। तो छोटे ट्रायंगल का ए एफ और बड़े ट्रायंगल का ए जी का ratio B C divided by DE के रेशियो से मैच होना चाहिए। तो ए एफ आपका कितना है बेटा एल, ए जी आपका कितना हो जाएगा थ्री एल, ठीक है। बी सी की बात करें तो डी, और ये मान लेते हैं डी डैश। तो अगर आप देखेंगे तो D dash is equal to three times of D, इतना डिस्टेंस आपको रहेगा। देखो ज्योमेट्रिकल optics कहते हैं, थोड़ी सी ज्योमेट्रिक आपको ध्यान रखना है। तो three D fourth option that is going to be your answer. Clear? Very good, love you बेटा। अगला सवाल जरा सारे बच्चे इसका बताना, ये एग्जाम में जिस दिन आएगा बच्चे खराब कर देंगे। इसमें नंबर ऑफ इमेजेस क्या होनी चाहिए, सोचिए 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 सोचिए। नंबर ऑफ इमेजेस हमारे पास कितनी होनी चाहिए? कोई बच्चे कहेंगे सर ये तो प्लेन मिरर है, इन्फिनाइट इमेजेस होनी चाहिए सर। दो क्वेश्चन को स्टार मार्क करके रखिएगा, ये सवाल कहीं आएगा तो खराब कर दोगे, ठीक है। कुछ बच्चे इन्फिनाइट बोलेंगे, ध्यान सुनना, जो भी लाइट आपकी इधर गई वो इधर चली जाएगी, जो भी लाइट आपकी इधर गई वो इधर चली जाएगी। तो एक्चुअली में एक इमेज तो यहां पर आपकी बन गई। समझना, जो ये लाइट है ना कभी भी दूसरे वाले मिरर पर टकराएगी ही नहीं। जो भी यहां से लाइट निकल रही है, ध्यान से सुनना बेटा, जो भी यहां से लाइट निकल रही है वो कभी भी दूसरे शीशे पर टकराएंगी नहीं, तो मल्टीपल इमेजेस नहीं बनने वाली। यहां से जो लाइट गई वो वापस आई, यहां से जो लाइट गई वो ऐसे जाएगी बेटा। अगर आप इनकी इमेजेस की बात करेंगे तो यहां आपको आई टू मिल जाएगा। क्लियर? ये वाली रेज जो भी जाएंगी वो भी ऐसे चली जाएंगी, अगर आप देखेंगे आई टू मिल जाएगा। ये वाली रेस कभी इस शीशे पर नहीं टकराएंगी, ये वाली रेस कभी इस शीशे पर नहीं टकराएंगी। तो जो मल्टीपल इमेजेस चल रही थी वो कभी नहीं बनेंगी। इसका आंसर आपका रहेगा फर्स्ट ऑप्शन that is to. याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जनरली बच्चों से एग्जाम में गलती हो जाती है। सर इन्फिनाइट इमेजेस कब रहेंगी? जब इसकी रेज इस पर टकरा पाए, पैरेलल है ऑब्जेक्ट आपका कहीं पर भी है, तब आपकी इन्फिनाइट इमेजेस रहेंगी। क्लियर? लव यू बेटा। ऐसे ही आपका ये सवाल जरा इसमें देख लेते हैं, अगर पोल में जीरो, हाँ आगे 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 आ गया, स्टार्ट पोल। चलिए लिखिए लिखिए लिखिए, find the number of images formed. Option आपको वन टू थ्री फोर लिखना है, ये नंबर नहीं लिखना है, ठीक है। हाँ पोल आ चुका है, अब स्टार्ट करते हैं। लिखिए लिखिए लिखिए, अब कई बच्चे देखेंगे सर ये दोनों शीशे तो परपेंडिकुलर है, ध्यान से सुनना, ये वाला केस और ये वाला केस बहुत अलग है। कैसे सर? जरा ध्यान से देखना। अगर आपका यहां ऑब्जेक्ट है, ये लाइट रेज की अगर आप बात करते हैं तो ये ऐसे आया ऐसे गया, ये ऐसे आया ऐसे गया, तो एक इमेज इस मिरर ने बनाई अपनी यहां। जैसे मिरर टू है मान लीजिए, ये मिरर आपका वन है, तो ये मिरर टू ने बनाई हुई इमेज है, ठीक है, वेरी गुड। ये आपकी लाइट गई इधर तो ये वापस आई, ये लाइट गई इधर तो ये इससे जाएगी, तो यहां पर जो आपकी इमेज बनेगी दैट इज आई वन, ठीक है, या आई बाय मिरर वन, ये मिरर वन ने अपनी इमेज बनाई। क्लियर सर? इसमें तो नंबर ऑफ इमेजेस का फॉर्मूला, नंबर ऑफ इमेजेस का फॉर्मूला अगर आप देखें तो थ्री आता था सर, दो ही इमेज है। एक्चुअली में जो ये वाला पोर्शन है, लाइट यहां से जाती है, टकराती है, फिर ऐसे चली जाती है, इसके इंटरसेक्शन से आप देखते हैं तो यहां पर आपकी थर्ड इमेज बनती है। इसके इंटरसेक्शन से आपकी थर्ड, ये थर्ड इमेज जो है, ये image mirror one and mirror two combined बनाते हैं। जब दोनों पर रिफ्लेक्शन हो रही है, ये आपस में जब रिफ्लेक्शन होती है तब थर्ड इमेज बनती है, तब ये फॉर्मूला थ्री आता था। लेकिन मेरे एंटरपंटर अगर आप यहां पर देखेंगे लाइट ऐसे गई और ऐसे चली जाएगी, लाइट ऐसे गई ऐसे चली जाएगी, तो एक इमेज तो आपको यहां मिल जाएगी, this is by M two. Light आपकी यहां पर बात करेंगे बेटा, ऐसे गई और ऐसे चली जाएगी, लाइट ऐसे गई और ऐसे चली जाएगी, एक इमेज आपको यहां मिलेगी बाय मिरर वन, क्योंकि बीच की लाइट्स कभी आपस में रिफ्लेक्ट नहीं होंगी तो थर्ड इमेज नहीं मिलेगी। तो आंसर आपका आएगा फर्स्ट ऑप्शन, आंसर आपका आएगा फर्स्ट ऑप्शन बेटा। अबे यार पोल कोई नहीं, first option that is going to be your answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन सारे बच्चे, ठीक है, नहीं आ रहा तो अब हम क्या करें भाई। चलिए, Two object A and B are placed at a distance 15 centimeter and 25 centimeter from pole in front of a concave mirror. ठीक है, सारे बच्चे कंसंट्रेशन रखना है कि क्या आप अप्रोच सोच पा रहे हैं लास्ट मोमेंट पर। दो ऑब्जेक्ट्स हैं ए और बी, कॉन्केव मिरर है हैविंग रेडियस 40 सेंटीमीटर। सारे बच्चे दिल बनाना तो फोकस हो जाएगा सर 20 सेंटीमीटर, तो यहां मैं एफ मान लेता हूं, यहां सी मान लेता हूं। दो ऑब्जेक्ट्स हैं, एक 15 सेंटीमीटर पर तो कहीं ना कहीं ए यहां होगा, और एक है 25 सेंटीमीटर पर तो बी आपका यहां होगा। ठीक है, the distance between the images formed by the mirror is, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा? कौन कौन ये समझ पा रहा है? ए के लिए आपको अलग से सॉल्व करना पड़ेगा पॉजिटिव डायरेक्शन, तो u की वैल्यू अगर आप देखें ए का अलग से सॉल्व करना पड़ेगा, that is minus fifteen, F की वैल्यू माइनस ट्वेंटी, तो one upon F is equal to one upon V plus one upon U. तो आपको यहां करना पड़ेगा minus one by twenty is equal to one upon V और माइनस वन बाय फिफ्टीन। तो आपके लिए one by V is equal to हमारे पास वन बाय फिफ्टीन, ठीक है, माइनस वन बाय ट्वेंटी हमारे पास आएगा। तो v आपको a का अलग मिलेगा। कंसेप्ट बताना दिल बना के। और सर b के लिए अलग से सॉल्व कर लेते हैं, b अपनी इमेज कहां बनाएगा, तो b के लिए u अगर आप देखें तो माइनस ट्वेंटी फाइव, फोकस आपका माइनस ट्वेंटी, तो one upon F is equal to one upon V plus one upon U आप देखेंगे। हाँ या ना? कंसेप्ट कौन कौन पकड़ पा रहा है भाई? ए की अलग इमेज बना लो, बी की अलग इमेज बना लो और उनके बीच का डिस्टेंस नाप लेंगे। तो यहां पर मैं साइन रख रहा हूं, आपको सॉल्व करना है बेटा, दिस इज योर होमवर्क, ठीक है। माइनस वन बाय ट्वेंटी फाइव हमारे पास, तो one by twenty plus one by twenty five is equal to one by V. आप इसको वी भी सॉल्व करेंगे और फिर इनके बीच का डिस्टेंस निकाल लेंगे। यस और नो? हाँ या ना? यस और नो? क्या आप सारे बच्चे देखे कि JEE Main में 2023 का सवाल क्या है? भाई 10वीं क्लास के दो क्वेश्चन को मर्ज करके एक सवाल बना दिया है, इसकी अलग इमेज बनाइए, उसकी अलग इमेज बनाइए, सॉल्व कर लीजिए। क्लियर? अगला सवाल जरा देखिए, अगला सवाल, a square ABCD of side 1 millimetre, इसका एक स्क्वायर है एबीसीडी, इसका जो साइड है that is 1 millimetre, is kept at a distance 15 centimetre in front of a concave mirror. बेटा सारे बच्चे, हाँ ये भी बताते चलना कि क्या आप कंसेप्ट हिट कर पा रहे हैं। कॉन्केव मिरर में आपने रखा है जिसका फोकल लेंथ कितना दे दिया है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। The length of the perimeter of the image will be approximately. चलिए अब बताइए कंसेप्ट क्या लगाएंगे। आंसर तो आप सभी लोग बता रहे हैं, कंसेप्ट क्या लगाएंगे सारे बच्चे मेरे को बताएं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपका एक कॉन्केव मिरर है बेटा, ठीक है, आपका एक कॉन्केव मिरर है, मैंने यहां पे एक छोटा सा स्क्वायर रख दिया है 15 सेंटीमीटर की दूरी पर, ठीक है, फोकल लेंथ है आपका 10 सेंटीमीटर का, तो पेरीमीटर का लेंथ बताना है, कंसेप्ट क्या लगाएंगे? मैग्निफिकेशंस।
वेरी गुड वेरी गुड सारे बच्चे जरा ये देखना, अगर आप यहां पे बात करें ये वन मिलीमीटर का था ना, तो मैं कहता हूं इसके लिए u की वैल्यू माइनस फिफ्टीन है बेटा, f की वैल्यू माइनस टेन है, तो one upon f is equal to one upon v plus one upon u, तो ये आ जाएगा बेटा माइनस वन बाय टेन, ये plus one by fifteen is equal to one by v, और अगर आप एलसीएम लेंगे तो बेटा थर्टी आ जाएगा, तो minus three plus two, v की वैल्यू आ रही है माइनस थर्टी, है ना। V की वैल्यू, पेरीमीटर पूछा है ध्यान से, v की वैल्यू ये आई, तो आप लेटरल मैग्निफिकेशन की अगर आप बात करेंगे तो ये height of image by height of object होता है, तो minus of v by u है, तो मैंने कहा height of image is equal to v है आपका थर्टी, वैल्यू चाहिए मेरे को तो, और u की वैल्यू है फिफ्टीन इंटू वन एम एम, तो टू एम एम की तो हाइट हो गई। इसका जो भी इमेज बना होगा ध्यान समझना, दो एम एम की तो इसकी हाइट आ रही है, चौड़ाई कितनी आएगी, तो लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन, तो ये होता है sir thickness of image by thickness of object minus of v square by u square. Minus से मतलब नहीं है क्योंकि वो ओरिएंटेशन बताएगा, तो मैंने कहा तो ये आ जाएगा thickness of image will be four into one M M, तो जो चौड़ाई आ रही है that is four M M, that is four M M. सारे बच्चे हाँ या ना, ये गलती हो जाती है भाई, ध्यान से सुनना, इसकी हाइट भी वन एम एम की होगी, तो मैंने कहा लेटरल मैग्निफिकेशन से हाइट निकाल लूंगा, इसकी चौड़ाई भी वन एम एम की होगी तो लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन से थिकनेस निकाल लूंगा। तो चार और छह बारह, पेरीमीटर की अगर आप बात करेंगे तो ये बारह एम एम का आपका पेरीमीटर का आंसर आएगा। तो कौन सा ऑप्शन हमारे पास आ रहा है, थर्ड ऑप्शन। बोलिए भाई क्लियर है क्या? 12 mm is going to be the answer. Sir square का रेक्टेंगल होगा नहीं, ट्रिपीजियम बनेगा, लेकिन थिकनेस इतना छोटा है मिलीमीटर में आप अप्रोक्सीमेट उसको स्क्वायर या रेक्टेंगल मान सकते हैं। क्लियर, वेरी गुड। अगला सवाल बेटा, ठीक है, अगला सवाल सारे बच्चे जरा ये देखना, क्वेश्चन क्या कह रहा है पहले ये देखिए, two plane mirrors M1 and M2, ठीक है, एक मिनट सर आप ट्राई करिए एक बार, बस मिनिमाइज मत करना, ड्रैग करना नीचे, ठीक है। चलिए बेटा इसको जरा हम लोग ऐसे कर लेते हैं एक बार, स्टार्ट पोल, ठीक है, Two plane mirrors M1 and M2, ठीक है, मैंने ऐसे कर दिया। Two plane mirrors M1 and M2 are right angle to each other as shown. A point source P is placed at a distance A and 2A. A and 2A इस तरीके से meters away from mirror M1 and M2. The shortest distance between the images, इसमें बोनस मिला था क्योंकि क्वेश्चन इनकम्प्लीट था, लेकिन मैंने कंप्लीट कर दिया आंसर के हिसाब से, ठीक है। The shortest distance between the images thus formed individually by each mirror is, ठीक है, क्वेश्चन इनकम्प्लीट था तो इसमें बोनस था। जरा देखना, अगर मैं यहां पर बात करूं तो इसने अपनी एक इमेज बनाई होगी ए डिस्टेंस पर, तीन इमेजेस बनती हैं, और इसने अपनी इमेज बनाई होगी टू ए डिस्टेंस पर, यस। और अगर आप यहां पर बात करें, ठीक है, अगर आप यहां पर बात करें इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा, तो मैं पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकता हूं, जो आपका यहां पर डिस्टेंस आएगा that will be under root में, ये डिस्टेंस हो गया बेटा फोर ए, ठीक है, and this is your two A. तो फोर ए का स्क्वायर प्लस टू ए का आपका स्क्वायर करके आपका ये फोर पॉइंट थ्री ए के आसपास का आपका डिस्टेंस आता है, ठीक है। एक तो यार ये पोल को कहां कहां घुमाए, ठीक है। तो क्या आपको कंसेप्ट समझ आ रहा है बेटा? ठीक है, हमारे पास third option that is going to be your answer. हम्म, अब आ गया पोल, ठीक है, इसको यहां रखते हैं, ठीक है, क्लियर। क्वेश्चन समझना हमारे पास क्या है, इन दोनों ने जो भी अपनी इमेजेस बनाए उनके बीच का डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस तो यही होगा, ठीक है। तो ये आपका फोर ए है, ये आपका टू ए है। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस की अगर आप बात करेंगे तो पाइथागोरस थ्योरम से आपने निकाल लिया, answer will be C option. Very good. अगला सवाल बेटा, ठीक है, अगला सवाल न्यू पोल मैं दे रहा हूं, चलिए जरा देखा जाए। Variation of v with u, v और u का ग्राफ है। For a mirror as shown in the figure, the curve is hyperbola, a straight line of unit slope. Unit slope मतलब 45 डिग्री पर आपने लाइन बना दी है। Intersect the hyperbola at point A if the focal length is 20 centimetre. अगर इसका फोकल लेंथ आपका कितना है 20 सेंटीमीटर का, तो इस ए का कोऑर्डिनेट बता दीजिए, इस ए का कोऑर्डिनेट बता दीजिए। अब ये ग्राफ याद भी तो होना चाहिए, अगर नहीं भी याद है कॉमन सेंस लगाओ। ये y इक्वल टू एक्स की लाइन है, है ना, y इक्वल टू एक्स की लाइन है। एक ऐसा पॉइंट जरा सोचना, when v is equal to u, image distance object distance के बराबर कब होता है? When object is at c, when object at c हमारे पास होता है। तो u की वैल्यू आपके लिए 20 सेंटीमीटर होगी, वो 40 सेंटीमीटर होगी, तो v की वैल्यू भी 40 सेंटीमीटर होगी क्योंकि स्लोप आपका वन है। तो अगर आप देखें तो अरे रे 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 टू होगा, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन आपका आंसर रहेगा, बी ऑप्शन या second option that is going to be your answer. Very good, फैल गए रायता, फैल गया, ठीक है। ध्यान से सुनिए, y equal to x line, v और u बराबर हुए। V और u बराबर कब होते हैं? जब ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे हो, है ना। अगर ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे हो तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होगा? टू एफ फोर्टी, तो v भी फोर्टी हुआ, यही कोऑर्डिनेट हुआ। क्लियर? अगला सवाल मेरे अंटर पंटर, ऐसा सवाल ऑल्दो JEE ने नहीं पूछा है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप अच्छे से इसको सॉल्व करें, ठीक है। तो मैं स्टार्ट कर रहा हूं, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। स्टार्ट पोल, क्लियर? चलिए लेट्स सी भाई, इसमें ध्यान से सुनना। In three dimensional coordinate system O X Y Z, ये अच्छे लेवल का सवाल है। A concave mirror of radius 40 centimetre, तो फोकल लेंथ आपका आ, हमारे पास रेडियस ऑफ कर्वेचर, तो फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर ये हुआ। An object placed at origin gives a given a velocity इतना, find out the magnitude of velocity of image. इस सवाल में पोल नहीं आएगा बेटा, कमेंट चैट में आप कमेंट करेंगे, ठीक है, चैट में कमेंट करेंगे, वो अपने आप डिटेक्ट करेगा। सारे बच्चे पहले तो इस सवाल को बहुत तमीज से देख लीजिए। इस पार्टिकल के पास नाइन आई कैप है, सिक्स जे कैप है और थ्री के कैप है। मैं आप सभी लोगों से पूछना चाहूंगा कि ऑब्वियस सी बात है सर, वेलोसिटी मैग्निफिकेशन का सवाल है, क्या आप मेरे को यह बता सकते हैं इसमें आप कौन सी मैग्निफिकेशन यूज करेंगे, लेटरल या लॉन्गिट्यूडनल? पहले यह सवाल बताइए। बोलिए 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 मेरे एंटरपेंटर। हम्म, सारे बच्चे पहले बताना। देखो यार, ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी दे रखी है, इमेज की वेलोसिटी के वैल्यू पूछिए, तो पहले तो मुझे ये पता होना चाहिए ये मैग्निफिकेशन वाला सवाल है। तो हाँ, अब ये चीज याद रखनी, यही इसकी प्रिंसिपल एक्सिस थी बेटा। नौ वाले के लिए हाँ कौन सा मैग्निफिकेशन, लेटरल या लॉन्गिट्यूडनल, अब ये समझ आनी चाहिए। इसके लिए आप एम लॉन्गिट्यूडनल यूज करेंगे, इसके लिए आप लॉन्गिट्यूडनल, जो प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग चलता है तो लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन होती है। प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर हमारे पास लेटरल मैग्निफिकेशन आपकी यूज होती है। याद रखना था ये पहली बात।
Clear? Principal axis के along longitudinal, perpendicular to principal axis lateral. ये लेंसेज में भी चलेगा। तो अब सबसे पहले तो यार देखो लॉन्गिट्यूडनल और लेटरल तो तभी निकालूंगा जब v पता लगेगा। U की बात करें तो माइनस एट्टी, फोकस की बात करें तो माइनस ट्वेंटी, तो one upon F is equal to one upon V plus one upon U. ध्यान से देखना बेटा, माइनस वन बाई ट्वेंटी ये plus one by eighty is equal to one by V आपका आ रहा है, एलसीएम आपका एट्टी आ जाएगा, तो माइनस फोर प्लस वन, तो v की अगर आप बात करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस एट्टी बाई थ्री। हाँ या ना? सारे बच्चे पहले तो थम्स अप करिए कि क्या आपका ये चीज आया। सर v की वैल्यू ये आई तो मैं लेटरल मैग्निफिकेशन निकालूंगा, तो सर ये होता था minus of v by U, मैंने कहा यस, तो सर माइनस ऑफ v आया है माइनस एट्टी बाई थ्री और u था सर आपका माइनस एट्टी, तो ये तो चला गया सर माइनस वन बाई थ्री आया। और m लॉन्गिट्यूडनल तो इसी का स्क्वायर होता है माइनस ऑफ m लेटरल का स्क्वायर, तो अगर आप देखें तो ये आ जाएगा minus of one by nine. Love you बेटा। पहला तो भैया दसवीं क्लास का सवाल था, यहां तक तो दसवीं चल रही है भाई, जिनका थम्स डाउन आ रहा है यहां तक तो दसवीं है। फिर मैंने दोनों मैग्निफिकेशन निकाल ली, लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल। अब सवाल हो जाएगा, ध्यान सुनना, कंसेप्ट ये था कि velocity of image parallel to principal axis is nothing but longitudinal times of velocity of object parallel to principal axis. तो अलोंग एक्स जरा देखना, अलोंग एक्स एक्सिस की अगर मैं बात करूं तो वेलोसिटी ऑफ इमेज क्या आएगी, minus one by nine into nine I cap, तो ये आ जाएगा माइनस आई कैप। क्लियर? जरा देखना, velocity of image perpendicular to principal axis में आप लेटरल मैग्निफिकेशन यूज करते थे तो velocity of object perpendicular to principal axis, तो अलोंग वाई एक्सिस जरा देखना वेलोसिटी ऑफ इमेज क्या होगी, ये वाली magnification into velocity of object along Y कितनी है, सिक्स जे कैप, तो ये आती माइनस टू आई कैप, वो minus two J cap. Clear बेटा? प्लीज कंसेप्ट को हिट करना, मैं देख रहा हूं स्टार्टिंग से बच्चे टिके पड़े हैं, सारे कंसेप्ट रिवाइज होंगे। अलोंग जेड एक्सिस की अगर मैं बात करूं बेटा, ठीक है, तो ये भी परपेंडिकुलर है प्रिंसिपल के, है ना, तो लेटरल मैग्निफिकेशन यूज होएगी तो माइनस वन बाई थ्री, ठीक है, minus one by three, Z के अलोंग वेलोसिटी कितनी थी बेटा आपकी, थ्री के कैप।
minus k cap. अगर आपसे कोई सवाल पूछता वेलोसिटी ऑफ इमेज कितनी है, तो मैं कहता minus i cap minus two j cap minus k cap. Relative velocity का सवाल होता तो मैं रिलेटिव वेलोसिटी लगा देता। मेरे से तो मैग्नीट्यूड पूछा गया है मेरे अंडरपेंटर, तो ये आ जाएगा अंडर रूट में one plus four plus one root of six, that is going to be your answer. तो B option that is going to be your answer. बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है, वेरी गुड। तमीज से करोगे तो सारे सीखते हुए चले जाओगे, यही चीजें आपकी लेंसेज में भी चलेंगी। इसके बाद मैंने आपको होमवर्क दिए हैं भाई, जो फर्जी सवाल थे मुझे लग रहा था ये आप लोग खुद से करेंगे, तो ये आपके होमवर्क है, प्लीज आप इसको ट्राई करिएगा, ठीक है, प्लीज आप इसको ट्राई करिएगा। वेलोसिटी वेलोसिटी के आपके ये सारे सवाल हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग जाएंगे रिफ्रैक्शन। मैं आपको ब्रेक कब दूंगा मैं आपको पहले ही बता देता हूं, ठीक है, सो that उससे पहले आपके अंदर ये नहीं होना चाहिए। रिफ्रैक्शन प्रिज्म से पहले टीआईआर और रिफ्रैक्शन की कुछ बातें करेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद मैं प्रिज्म से पहले आपको ब्रेक दूंगा, फिर प्रिज्म एंड लेंसेज वाला पार्ट करके हम लोग खत्म करेंगे, ठीक है। उससे पहले अगर पांच दस मिनट का ब्रेक और चाहिए होगा तो वो मैं आपको दूंगा, ध्यान से सुनना, क्लियर। अभी देख लेते हैं लीडर कौन है भाई हमारे पास। हाँ, क्योंकि हमारे पोल्स कुछ हुए नहीं, पंद्रह सवाल थे उसमें से छह सात सवाल नहीं हुए, लेकिन अभी तक सात सवालों में मेलोडी, इतनी मेलोडी क्यों है? <laughs> ठीक है, तो ये बच्चे ने बहुत सही दिया। अरे हमारा पहला वाला टॉपर कहां गया? ए बेटा कहां गए? यही होता है कंसिस्टेंसी। अभी देखते हैं हम, पता लगे आखिरी तक मेलोडी भी बचे कि ना बचे। तो अरिहन जैन की रैंक बड़ी है भैया, वेरी गुड। रैंक अप में कुछ बताते हैं, चलिए। सिंटू चौहान की भी रैंक बड़ी है, अच्छा है बेटा, आगे और सवाल है, कोशिश करना कि आप ऊपर ही जाए, ठीक है। तो प्राची माजे, मनदीप सिंह की रैंक, कई सारे बच्चों की रैंक बढ़ी है, आई थिंक इनकी रैंक गिरी है, विकास शर्मा, ठीक है, या हो सकता है हाँ गिरी होगी। ये जितने भी बच्चे हैं बेटा सभी का आता है, आपको लग रहा हो आपका नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है, ठीक है, ये सभी बच्चों का आएगा। जितने बच्चे जवाब देते रहेंगे, अरे बाप रे बाप, मिनिमाइज, हाँ ठीक है, हम्म ठीक है, यस। तो बहुत सारे आ, बच्चे जवाब दे रहे हैं, लेकिन जो हमारे टॉपर बच्चे हैं, ठीक है, तो वो मेलोडी है, अरिहंत है और सिंटू चौहान है। रिफ्लेक्शन पार्ट तक मेलोडी ने बिल्कुल अच्छे से करा है, ठीक है। एक सवाल हो सकता है मेरी वजह से ही खराब हो गया, ऐसे ही इधर उधर कर दिया होगा, ठीक है, चलता, ठीक है। अगले, हम्म, सारे बच्चे मेरे को ये बताना, अब हमारे पास आने वाले हैं, अगर पोल सही से चला तो हमारे पास एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, इसमें से कुछ सब्जेक्टिव भी हैं, मैं मान के चल रहा हूं सात क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं। देखते हैं कितने बच्चे टॉप टेन में आते हैं, ठीक है। चलिए जरा देखा जाए। हाँ सारे बच्चे अब तमीज से पढ़ना। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, देखो भाई जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, ठीक है, तो हमेशा लाइट का रास्ता बेंड हो जाता है। याद क्या क्या रखना है, पहले मैं एक बार लिख लूंगा तो मैं आपको बोलूंगा हैशटैग वो अपना नोट्स का लिखना, तभी आपका वो पॉइंट सेव हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं पहले लिख लेता हूं, जब मैं बोलूं बेटा मैंने लिख लिया है इस पूरे उस पर, फिर आप उसको सेव करना, ठीक है। देखो जो भी हमारे पास फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट होती है, फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट ये हमेशा किस पर डिपेंड करती है बेटा, ये आपके सोर्स डिपेंडेंट होती है, ठीक है। ये कभी चेंज नहीं करती, नेवर चेंजेस, ठीक है, नेवर चेंजेस, कभी भी ये चेंज नहीं करती। एक बार अगर एक सोर्स ने फ्रीक्वेंसी सेट कर दी, ठीक है। हाँ सर सेव कैसे करना है, सेव अगर आपको करना है बेटा तो आप करेंगे ऐसे और नोट्स लिख देंगे चैट में, इन चैट, चैट में अगर आप ये करेंगे तो ये आपका सेव हो जाएगा। कहां होगा मैं आखिरी में आपको और बता दूंगा, unity dot P W dot live पर जाएंगे तो ये लेक्चर के आपकी जितने भी शॉर्ट चीजें हैं सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। अच्छा और क्या था, एक था डाउट वाला भी देख लेते हैं, कई बच्चों ने डाउट पूछा होगा। देखो हम्म what if an angle is, देखो अब मैं ये भी बता, कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं ना, मैं देख रहा हूं सिर्फ ये लिख रहे हैं डाउट, तो बेटा ये लिखने से डाउट नहीं आएगा, इसके आगे तो अपना सवाल लिख, क्वेश्चन क्या है वो लिखेगा तो आएगा, ठीक है। तो बेटा अगर ऑब्जेक्ट आपका देखो इवन वाला है तो एंगल बाइसेक्टर पे हो या ना हो फर्क नहीं पड़ता, 360 sixty by theta minus one images रहेंगी। जब ये ऑड आता है तो सिमेट्रिक में आपके लिए रहेगा 360 बाई थीटा माइनस वन, मतलब एंगल बाइसेक्टर पे, और अगर नहीं है एंगल बाइसेक्टर पे तो 360 बाई थीटा, ठीक है। ये देखो, इसीलिए मैं इसको खोल नहीं रहा था, ठीक है। ऑल्दो मेरे को टेक वालों ने बोला था सर वीडियो, हाँ देखो यही दिक्कत है, उन्होंने कहा था वीडियो अभी चलेगी नहीं, काश इसमें पापा का इसका नंबर फीडेड होता कॉल करते। मैं इसीलिए, पता है बच्चे लिख रहे हैं डाउट, मैं इसलिए चाहता हूं आप चैट में डाउट लिख लो। आज वैसी स्पैमिंग नहीं हो रही है, मैं भगवान से बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं कि वैसे वाले बच्चे ज्यादा तंग नहीं कर रहे हैं जो नॉर्मली यूट्यूब पे तंग करते हैं। मुझे बहुत अच्छे से लग रहा है, ऐसा लग रहा है मैं नॉर्मल बैच में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ये चीज तो मेरे को बेनिफिट लग रही है। मैं इसको इसलिए नहीं खोल रहा हूं क्योंकि मेरे को पता है ये क्या है। हाँ मुझे ये बात पता है कि बच्चे यहां पर क्या कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए मैं उसको नहीं खोल रहा हूं। जो भी आपके डाउट है मैं यहां से उठा के बोल देता हूं, ठीक है।
वो तो शुक्र मनाइए कि अभी उसने किसी को प्रपोज करा है। हदें पार हो सकती हैं, ठीक है, हदें पार हो सकती हैं। यस दिनकर सर अगर आप सुन रहे हैं तो एक हमारे पास पुलिस बनाइए, पुलिस नाम से, ठीक है। मैं आपको, क्योंकि सैलरी तो जस्टिफाई करना ही पड़ेगा, कितना टेक्नोलॉजी वाल कर लेंगे, तो पुलिस नाम का एक वो बनाइए जिसमें क्या है, जो हमारे ऐप पे बकैती करते हैं ना, हरासमेंट बेसिकली, तो पुलिस उसको पकड़े, ठीक है। कुछ टेक्नोलॉजी में इसमें सोचिए, क्योंकि देखिए स्पैमिंग रुकवाने का एक यही तरीका है। तो पुलिस एक ऐसा प्रोजेक्ट बनाइए, तीन चार टेक्नो गाइस को जोड़िए और काम स्टार्ट करिए। हाँ, क्योंकि ऐसे लोगों के घर तक पहुंच के इनको मारना बहुत जरूरी है। ये बाद में जाके कभी कोई उल्ट पुल्ट केस कर देगा सोसाइटी में तो पापा जी का नाम खराब होगा, इनको पहले पकड़ लिया जाए। यस, आइए। तो लाइट बेटा जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, ठीक है, हम्म, हाँ, जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी हमेशा सेम रहती है। क्या चीज चेंज होती है बेटा, सारे बच्चे जरा ध्यान से लिखना, velocity and wavelength of the light changes, velocity and wavelength of light जो होती है बेटा वो हमारे पास चेंज करती है। Velocity and wavelength of the light changes. तो इसीलिए हम लोगों का एक टर्म होता था, अगर आपको याद आ रहा हो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अभी पहले उस डायग्राम पर जाएंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसको आप म्यू से डिनोट करते थे। ये दो प्रकार के होते हैं बेटा, एक होता है एब्सोल्यूट और एक होता है रिलेटिव। ध्यान सुनना, refractive index is the ratio of speed of light in medium to the speed of light in vacuum to the speed of light in medium. इसको आप कहते हैं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये जो म्यू की वैल्यू है that is always greater than one, ये हमेशा ही वन से बड़ी होती है। सारे बच्चे प्लीज अभी नोट मत करना, जब मैं बोलूं मैंने इस पे पूरा लिख लिया तब आप इसको नोट डाउन करिएगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। हमारे पास क्या है, रिलेटिव होता है जब लाइट एक मीडियम और दूसरे मीडियम की बात हो, ठीक है। तो इसको हम लोग बात करते हैं जैसे वन और टू। जब लाइट फर्स्ट मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही हो तो आप लिखते हैं mu one two. This is the ratio of refract, uh, refractive index of two with respect to one. तो ये होता है c by V two into c by V one, तो ये आ जाता है V one by V two, ठीक है। ये आपका आ जाता है बेटा V one by V two. याद रखना रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मे और may not be, may not be greater than one.
ये वन से बड़ा भी हो सकता है और वन से छोटा भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है। Absolute refractive index is always greater than one. दूसरी बात, इसी फॉर्मूले में मैं एक और चीज चेंज कर देता हूं, वेवलेंथ का भी मैं टर्म डाल देता हूं। जो आपका एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था that is C by V equal to frequency कभी चेंज नहीं होती तो frequency into wavelength in vacuum divide by frequency into wavelength in medium, तो ये रेशियो होता है lambda naught by lambda medium का भी। इसके ऊपर भी सवाल आपके आए हुए हैं। Mu is always greater than one. Clear बेटा? जितने बच्चे हैं प्लीज फोकस रखिएगा। जब भी लाइट एक मीडियम से जब आती है तो this is your incident ray, ये वाला एंगल है एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जब भी लाइट जाती है तो ये हमेशा अपनी डायरेक्शन से बेंड हो जाती है। जानी इधर चाहिए थी, लेकिन ये टुवर्ड्स द नॉर्मल भी हो सकती है, अवे फ्रॉम नॉर्मल भी हमारे पास हो सकती है। ठीक है, तो जो बेंडिंग ऑफ लाइट हुई है, this is your refracted ray and this is your angle of refraction. This bending of light phenomena, ठीक है, phenomena of bending of light, of bending of light, इसी को आप क्या कहते हैं, अपना रिफ्रैक्शन। तो एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहां का म्यू वन ले लीजिए। जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होता है तो लाइट हमारे पास अपने रास्ते से बेंड कर जाती है। This phenomena is called refraction. अब सारे बच्चे एक्सक्लेमेटरी मार्क्स नोट्स करके लिख लेंगे तो यहां पर आपका टाइम स्टैंप सेव हो जाएगा। क्लियर? क्लियर? इसके बाद की कहानी जरा ये चीज समझना। हमारे लिए लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन क्या है? लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन की अगर आप बात करें तो पहली बात, अभी रुक जाना बेटा फिर इसका भी बताऊंगा। पहली बात, incident ray, normal and refracted ray all lies in same plane, all lies in same plane. ये हमेशा सेम प्लेन में ही लाई करते हैं। दूसरा, कई बच्चों को बहुत इरिटेटिंग लगता है, मेरे को खुद बहुत ज्यादा इरिटेटिंग लगता था स्नेल्स लॉ। तो जरा इसको याद करने का तरीका है आसान सा। मान लीजिए इधर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, इधर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू। जब भी मैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज कर रहा हूं दैट मींस मीडियम हमारे पास चेंज हो रहा है। लाइट अगर एक मीडियम से आ रही है, this is your angle of incidence, तो लाइट हमारे पास जब दूसरे मीडियम में जाती है, this is your angle of refraction. तो स्नेल्स लॉ हमारे पास क्या कहता है, ठीक है, जब भी रिफ्रैक्शन होगा आप हमेशा लगाएंगे, स्नेल्स लॉ कहेगा इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, mu one into sine i, यही वाला एंगल इज इक्वल टू इसका refractive index into sine r हमेशा कांस्टेंट रहता है। सारे बच्चे दिल बनाइए, क्या आपको ये बात समझ आई? The product of refractive index, very good, to the sine of angle, sine of angle made with the normal is always constant. Sir course कब एंड होगा? ये तो बच्चा भाई साहब कभी नहीं होगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। जब हम मर जाएंगे, तुम मर जाओगे, ये चलता रहेगा, ये, ये, ये लाइफ कभी खत्म ही नहीं होगा, ये चलता रहेगा, चलता रहेगा, पागल इंसान। ठीक है, याद रखना mu into sine of angle, ठीक है, sine theta is constant, this is your Snell's law. समझना, जहां पर म्यू ज्यादा होगा वहां पर थीटा कम होगा, जहां पर म्यू कम होगा वहां पर थीटा ज्यादा होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि आप लोगों ने दसवीं क्लास में ये चीज देखी होगी। जब भी हमारे पास लाइट रेयरर टू डेंसर जाती है, जब भी लाइट रेयरर टू डेंसर जाती है तो जहां रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ रहा है एंगल कम हो जाएगा, तो टुवर्ड्स नॉर्मल शिफ्ट हो जाती है। और जब भी लाइट डेंसर टू रेयरर जाती है, याद करिए, ठीक है, जब भी लाइट आपकी डेंसर टू रेयरर जाती है तो जहां रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो रहा है वहां एंगल बढ़ जाएगा, तो शिफ्ट अवे फ्रॉम नॉर्मल कुछ ऐसा आपका हो जाता है। सारे बच्चे दिल बनाइएगा, फिर इसका श-, आ, फोटो लेना, rarer to denser shift towards normal, ठीक है, और denser to rarer shift away from normal. अब सारे बच्चे इसकी फोटो ले लीजिए। अरे भाई कौन है यहां पर? ये क्या हो गया, लाइव खत्म हो गई है? पेज कैसे स्नैप कर रहा है भाई? बहुत फ्लक्चुएशन आ रहा है क्लास में, वो वाईफाई का।
और पर मैम का भी मैम का भी कहना होता है।
हाँ हाँ बेटा, आप लोगों के पास आ रहा है लेक्चर? हम्म, या गर्म पानी के लिए बोल देना, गुनगुना पानी बोलना भाई। हम्म। हाँ आपके पास आ रहा है, ठीक है। मेरे सामने से वो लेक्चर उड़ गया, मुझे लगा कहीं बंद ना हो गया। ठीक है, एक बार तो मन में भी आया अरे छुट्टी हो गई, ये अगले दिन पढ़ा लेंगे इसके बाद का, लेकिन दूसरा चल गया दोबारा। हाँ कोई नहीं, चल रहा था आप में। अरे यार कोई नहीं कोई नहीं, बिल्कुल हाँ मोटिवेशन हमारा बिल्कुल भी डाउन नहीं है। एक बार बस अचानक से लालच आया था। <laughs> हम आपसे काही झूठ बोले, ठीक है। एक बार तो मुझे भी लगा ससरा बंद हो गया क्या, चलिए चला जाए घर। हाँ कल का कल देखा जाएगा मर्तबा। दो दिन दो दिन तो वैसे एक्स्ट्रा दे दिया है आंटी, कल पढ़ा देंगे और का। लेकिन अचानक से वहां के रिफ्रेश दबाया तो आ गया सब। हाँ, चलिए कोई नहीं, यस ठीक है। तो सबसे पहले आपके सिलेबस में आता है स्लैब। यस ठीक है, सबसे पहले आपके सिलेबस में आता है स्लैब। स्लैब का काम कुछ नहीं है, सिर्फ शिफ्ट करा सकता है, सिर्फ शिफ्ट कराता है। ध्यान से सुनना, दो बार आएगा शिफ्ट कराएगा, कराता है। इसके अब्बू भी हैं, ठीक है, अब्बू ऑफ द स्लैब्स। कईयों को मजा आता है, दिखा देते हैं। हम क्लास में मजाक करते हैं तो बच्चा लोग कहता है इसे क्या है कर रहा है, ठीक है। कहाँ गया जी अब्बू ऑफ द स्लैब? 2021 में आ भी गया। ये स्लैब हैं, अब्बू ऑफ द स्लैब्स हैं, अब्बू आ रहे हैं, आ गए भैया, JEE Main में भी आ गए। क्लास में जब पढ़ाते हैं ना तो बच्चा लोग मजाक करता है अब्बू अब्बू कर कर, तो आ जाता है एग्जाम में तो कहता है हु इज द अब्बू नाउ, ठीक है। तो ये डायलॉग आपको बैकग्राउंड में सुनाई देगा। वैसे तो स्लैब सिर्फ शिफ्ट करा सकता है, ठीक है, लेकिन कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस पावर भी हो सकती है अगर आप प्लेनो कॉन्केव और प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को मर्ज करा के अब्बू ऑफ द स्लैब्स बना लें तो आपको दिखेगा, ठीक है। हाँ तो भाई देखो जरा यहां से लेटरल शिफ्ट, डेरिवेशन आपके लिए नहीं है, ठीक है। अगर आपकी कोई भी स्लैब है जिसका थिकनेस इज टी, ध्यान से सुनना, पहले तो मैं रे डायग्राम समझा देता हूं, ठीक है, डेरिवेशन नहीं है लेकिन रे डायग्राम की हम लोग बात कर लेते हैं। मान लीजिए कि मेरे पास एक स्लैब है, ग्लास स्लैब, जिसका ये वाला thickness is T, refractive index is mu, ठीक है, हम्म ठीक है। अब जरा यहां पर ध्यान से देखना, जब भी आपकी लाइट, सर रे डायग्राम बनाना है, बिल्कुल बनाइए, ठीक है, जितना आप हाथ से बनाएंगे चीजें उतनी ही ज्यादा रिकॉल कर पाएंगे। ये आपकी एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये लाइट हमारे पास आई, तो लाइट कभी भी रेयरर टू डेंसर जाती है तो टुवर्ड्स ही नॉर्मल शिफ्ट हो जाएगी, ये कुछ ऐसे रहेगी बेटा। लाइट को जाना किधर चाहिए था, जाना ये इधर चाहिए था। This is initial direction of IR, initial direction of incident rays. लेकिन लाइट जैसी हमारे पास यहां पर पड़ती है बेटा, ध्यान से देखना, तो लाइट जब यहां से इमर्ज करती है तो इसके बिल्कुल पैरेलली हमारे पास निकलती है, ठीक है। This is your emergent ray, This is your angle of emergence E, ये है आपका आर, ये है आपका आर। ध्यान से देखना। अबे हैशटैग नोट्स नोट्स, अबे रुक जा बे, पूरा बनाने तो दे, पता लगे तू जाके लेक्चर देख रहा है, इतने सारे नोट्स बना लिए, पूरा चैप्टर पूरा वीडियो चल रहा है। जब इंपॉर्टेंट चीज आए तब उसको नोट कर, ये नहीं बिल्कुल दर आलसी बैठ गए हैं। दिनकर सर हटा दीजिए इस ऑप्शन को, देख रहे हो तब से हैशटैग नोट लगाए पड़े हैं। ये पूरी वीडियो चलेगी बाद में, जब बच्चा नोट्स पे क्लिक करेगा तो हर बार राजवंश सर ऐसे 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 बस दिख रहे हैं और कुछ नहीं हो रहा है। भाई ये हैशटैग नोट या एक्सक्लेमेटरी मार्क नोट्स तब लगाना कुछ इंपॉर्टेंट दिखे। अब ये भी बात आपकी सही है, हर चीज ही इंपॉर्टेंट है, पहले पढ़े ही नहीं ससुरा कुछ, है ना। हाँ तो बेटा रुक जा, थम जा, थम जा, ठीक है। हम्म। इतना हैशटैग नोट दबा दिया वहाँ वेबसाइट डाउन हो जाएगी भाई। सर कम से कम पाँच ही दीजिए। दिनकर सर सुनिए मेरी बात, इनको दस टॉपिक हैं तो दस नोट्स के लिए बस, इससे ज्यादा मत दीजिए, नहीं तो ये तो भैया आपका काम बढ़ा देंगे, वहाँ क्रैश करवा देंगे, फिर पैसा लगवा देंगे और फिर बोलेंगे फ्री में भी काम ढंग से नहीं कर रहे हैं pw वाले। हाँ ठीक है, आ जाओ। तो जो ये इमर्जेंट रे है और इनिशियल डायरेक्शन ये आपस में शिफ्टेड होती हैं, this is called lateral shift, ठीक है, दिस इज कॉल्ड <laughs> हाँ आठ हजार करोड़ गिना देंगे, ठीक है, कि कहाँ जा रहा है हमारा पैसा, ठीक है। तो लेटरल शिफ्ट हमारे पास ये होती है। जरा ये समझना, अगर आप यहाँ पर स्नेल्स लॉ लगाते तो आप कहते one into sine I is equal to mu into sine R कहते बेटा। यहाँ अगर आप स्नेल्स लॉ लगाते तो वही कहते म्यू इंटू साइन आर, और अगर यहाँ का मीडियम और यहाँ का मीडियम सेम है, ध्यान सुनना, इधर का मीडियम और इधर का मीडियम सेम है, तो ये आपका वन इंटू साइन ई आपका होता, ध्यान समझना, I is equal to E. बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अगर दोनों साइड के मीडियम आपके सेम है, इधर का मीडियम और इधर का मीडियम सेम है, तो angle of incidence is equal to angle of emergence, और ये लाइट हमारे पास लेटरली शिफ्टेड होती है, ठीक है, ये लाइट हमारे पास लेटरली शिफ्टेड होती है। पी के दिखा भाई तू इसको, बेटा ग-, गरारा नहीं करना मेरे को, ये फिर से गर्म पानी वैसे लेके आया है, ठीक है। तो जो आपका लेटरल शिफ्ट होता है उसका फॉर्मूला, जो भी बोर्ड्स वाले बच्चे होंगे उन्होंने पढ़ा होगा डेरिवेशन के साथ, T into sine of I minus R divided by cos R. अब मैं अपने बच्चों को बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ, जब मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ तब इनके अंदर से आ रहा होगा सर प्लीज डेरिवेशन से बताइए, from basics, B A double S C, basics की स्पेलिंग नहीं आती लेकिन फ्रॉम बेसिक बताइए।
जब स्कूल में डेरिवेशन करा रहे थे तब कहते सर आप प्लीज क्वेश्चन से हमको थोड़ा सा समझा सकते हैं, derivation is too theoretical sir, we have experimental mind. ठीक है, तो जो आपकी लेटरल शिफ्ट होती है that is T into sine of I minus R. T आपका थिकनेस है, I angle of incidence, and हमारे पास angle of refraction R upon cos R. एक होता है दोगुला सांप, दो मुंहा सांप, जिसके दो, दो मुंह होते हैं, ठीक है। और एक कृष्ण भगवान के पीछे, विष्णु भगवान के पीछे एक सांप होते हैं, उनका नाम मैं भूल रहा हूं। हमारे बच्चे ना स्पिरिचुअलिटी में इतना आ चुके हैं, अब वो सीधे वैसे फुंकार रखना चाहते हैं। हाँ, जिनको कृष्ण भगवान ने पानी में मारा था, याद नहीं आ रहा, शेषनाग। हाँ, बच्चों के इतने दोगुले मुंह होते हैं ना भाई साहब पढ़ाते समय, शेषनाग। हाँ, जब डेरिवेशन कराओ तो सर क्वेश्चन कराइए, क्वेश्चन कराओ तो सर डेरिवेशन बताइए, टीचर को वहीं मार दियो। यस, हाँ, तो जरा अब यहां पर ध्यान से समझना। तो ये आपका रिफ्रैक्शन का स्लैब का अभी इतना ही काम है, हमारे पास एक और नॉर्मल शिफ्ट की बात करेंगे आगे चल के, ठीक है। स्लैब का अभी इतना ही काम। Next important topic is T I R, total internal reflection, ठीक है। हम्म, शेषनाग भी आपको देख के बोले अरे अरे इतना मुंह कहां से हो गया इस बच्चे का। रावण भी बोले भैया हम तो दशानन थे, तुम तो सोनानन हो, सौ मुंह है तुम्हारे। हर जगह अलग बात कर रहा है बच्चा। हम्म, यस, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ध्यान समझना, whenever light goes from denser to rarer, हमेशा इसकी एक कंडीशन है भैया, लाइट जब भी आपकी डेंसर से रेयरर साइड में जाती है तो हम लोगों ने पाया है कि एक पर्टिकुलर एंगल के बाद, ठीक है, हंस क्या रहे हो, जब हंसी तभी आती है ना जब आप सही में उस चीज को फील कर पा रहे हो। तो एक्चुअली मैं, मैं आपके ऊपर व्यंग कस रहा हूं, और आपके ऊपर जब मैं व्यंग कस रहा हूं तो आपको वो पता लग रहा है कि बात तो सही है, है ना। हाँ, जब भी लाइट, बेटा इसके क्वेश्चंस करेंगे फिर ब्रेक मिलेगा, ठीक है, सारे बच्चे ध्यान से देखो पहले। जब भी लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम में जाती है तो it shift away from the normal, ये आपको पता है। तो सारे बच्चे जरा यहां पर ध्यान से देखना, मान लीजिए कि मेरी लाइट ऐसे गई, ये लाइट ऐसे थी, तो इस केस में एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, सारे बच्चे बताना, सारे बच्चे जल्दी से बताइए, अगर लाइट हमारे पास इस प्रकार से आ रही है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, 90 डिग्री। हे प्रभु, हे जगन्नाथ, उठा ले रे देवा <laughs> वो वाला मीम नहीं है, हे प्रभु हे जगन्नाथ, 90 डिग्री बोल रहा है भैया, इनको आईआईटी में पहुंचाना है हमें। तेरे को देख के तो मुझे डिमोटिवेशन हो रही है।
हम्म, हम्म, नब्बे डिग्री। चलिए भैया थोड़ी देर के बाद आप मेल डालिएगा, राजवंश सर बिल्कुल खच्चर टीचर हैं, हम उसको अप्रूव करेंगे, ठीक है, हम उसको अप्रूव करेंगे। हाँ हम हैं, हम नहीं पढ़ा सकते एंगल ऑफ इंसिडेंस यहां नब्बे डिग्री है, हम खच्चर ही सही। बोलिए बढ़िया आगे। भाई नॉर्मल से एंगल नापा जाता है, ठीक है, नॉर्मल से एंगल नापा जाता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो है यहां पर, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी आपका जीरो रहेगा, लाइट ऐसे ही चली जाएगी। टेढ़ा बना दिया वो हाथ थोड़ा सा वैसे हो गया, ठीक है, लेकिन जाएगी लाइट ऐसे ही, ठीक है। ये हमारे पास लाइट कुछ इस प्रकार से चली गई। तो मैं यहां पे लिख देता हूं इसके बारे में। पहला केस आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी जीरो, इसी को नॉर्मल इंसिडेंस भी कहते हैं, ठीक है, इसको हम कहते हैं नॉर्मल इंसिडेंस। ध्यान से देखना। अब जैसे ही लाइट, जैसे ही लाइट आपने किसी एंगल पर लाइट को भेजा, तो आपको पता है लाइट डेंसर टू रेयरर जा रही है, तो shift away from the normal, तो जानी इधर चाहिए थी, लेकिन लाइट क्या होगी, कहीं ना कहीं ऐसे चली जाएगी। मैंने क्या करा, एंगल ऑफ इंसिडेंस को और बढ़ाया, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन और बढ़ेगा। क्या आपको ये बात समझ आ रही है? एक पर्टिकुलर ऐसा एंगल आपको मिलेगा जब लाइट इस पर सरफेस से ऐसे पार कर रही होगी, हाँ या ना, यस और नो। इसमें जो ये वाला एंगल है, this is called critical angle, ये है critical condition, this is your critical condition. जो लाइट का एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, this is 90 degree. Light surface को जस्ट टच करके निकल रही होती है, this is called the critical condition. अगर मान लीजिए मैंने इससे लाइट का angle of incidence critical angle से ज्यादा कर दिया, ये क्रिटिकल एंगल का नोटेशन है, ये आपका थीटा सी है बेटा, तो मैंने angle of incidence is greater than critical angle, तो लाइट क्या होती है, इसी सरफेस में रिफ्लेक्ट बैक कर जाती है, ठीक है, इसी सरफेस में completely reflected back, completely reflected back, ये कंप्लीटली रिफ्लेक्ट बैक कर जाती है इन डेंसर मीडियम, ठीक है, इसी को आप कहते हैं T I R, total internal reflection. क्या आपको ये बात समझ आई? सारे बच्चे एक बार दिल बनाइए, हाँ या ना। देखिए भाई कंडीशन को जरा चीज समझिए, अगर नॉर्मल इंसिडेंस था तो लाइट ऐसे निकल गई, मैंने अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस यहां पर बढ़ाया तो आपको भी पता है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आपका ये रहेगा, मैं जैसे जैसे एंगल बढ़ाऊंगा, सर इतना दूर क्यों हो रहा है, लाइट डेंसर टू रेयरर जाती है, shift away from the normal. जैसे ही मैंने एंगल बढ़ाया तो ये रिफ्रैक्शन हुआ। एक पर्टिकुलर एंगल आएगा जब लाइट यहां सरफेस से टच करते हुए जाएगी, यहां एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना है, 90 डिग्री है बेटा, ठीक है। यहां आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना है, 90 डिग्री। तो इस एंगल को हम कहते हैं क्रिटिकल एंगल। अगर आपका angle is greater than critical angle होता है तभी आपकी लाइट टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कर पाती है, लाइट अंदर ही मीडियम में रह जाती है। This phenomena is called, sir I mean when will Manzil 2024 will end? ये लगा पड़ा एक सवाल भाई, सुन ध्यान से, आज या कल में हो सकता है जितने भी हम लोगों ने टॉपिक पढ़ाए हैं वहां तक पढ़ाएंगे, कुछ मैराथन्स होंगी, ठीक है, फुल जो भी टॉपिक छूट गए हैं वो मैराथन से PYQ से हम लोग कराएंगे, फिर JEE Mains 1 के बाद मिलेंगे, जो टॉपिक छूटे हुए हैं, पेंडिंग है, मोर PYQs हैं, फिर चलेगा ये JEE Mains 2 तक सिलसिला चलता रहेगा। प्रभु अब चले जाइए, क्लियर? तो ये है हमारे पास TIR। तो अब बात आती है क्रिटिकल एंगल हम लोग निकालते कैसे हैं। तो भाई ध्यान समझना, हमारे पास एट क्रिटिकल एंगल, ठीक है, एट क्रिटिकल एंगल अगर आप बात करें, ठीक है, तो आप स्नेल्स लॉ तो लगा ही सकते हैं, रिफ्रैक्शन तो अभी भी हो रहा है ना भाई। तो कंडीशन ऑफ क्रिटिकल एंगल हमारे पास, कैलकुलेशन ऑफ क्रिटिकल है, तो ये रेयरर मीडियम मानिए, जरूरी नहीं है एयर होगा, और ये आप डेंसर मीडियम मानिए। तो क्रिटिकल एंगल आपको कभी भी निकालना है तो लाइट आपकी जाएगी बेटा डेंसर टू रेयरर, पहली बात। और स्नेल्स लॉ तो आप हमेशा लगा सकते हैं, तो स्नेल्स लॉ अगर आप लगाएंगे mu d into sine theta C, सारे बच्चे एक बार दिल बनाना कि आपको समझ आया, mu d into sine theta C equal to mu rarer into sine 90, आप यहां पे कहेंगे बेटा साइन 90 इज 1, तो थीटा सी की अगर आप बात करें तो क्रिटिकल एंगल आपका आता है sine inverse of mu r by mu d बेटा। जनरली आपके सवाल में अगर एयर है रेयरर मीडियम तो आपने ये सवाल पढ़ा होगा, critical angle is sine inverse of 1 by mu, आपने ये पढ़ा होगा, हाँ या ना। अब आपको इसको नोट डाउन करना है, नोट डाउन कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हाँ या ना, यस और no, clear. Sine inverse of mu r by mu d, जिनको फॉर्मूले में ये कंफ्यूजन रहता है ना हमेशा कि sir mu r by mu d था, mu d by mu r, अरे भाई स्नेल्स लॉ लगा ले एक बार, बस खत्म।
Clear? Love you all. अब बस इतनी सी कहानी पर ही हम लोग सवाल करेंगे। सर ये तो बहुत छोटी सी कहानी थी, तो अब क्या करें, जबरदस्ती से कहानी पे कहानी जोड़ेगा हे मर्दवा। चलिए 60 हमारे पास सेकंड्स का मैं आपको पोल दे रहा हूं। मैं जरा तब तक ये देख लेता हूं कोई आंसर लिखा तो नहीं हुआ है, आप क्वेश्चन करिए। हाँ यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए अगले अगले क्वेश्चन से पहले मैं आंसर छुपा लूंगा, नहीं तो भाई साहब बड़ा तेज बच्चा है। चलिए, light propagate 2 centimetre distance in a glass of refractive index 1.5, ठीक है। पोल आज, ओ यार मैंने मिनिमाइज कर दिया, पता नहीं पोल आया होगा या नहीं, मैं एक बार चेक कर लेता हूं, ठीक है यार, लेकिन बच्चों का वो खराब हो जाएगा फिर। चलो देखते हैं, ठीक है, मिनिमाइज करने से गड़बड़ हो रहा था, चलिए देखते हैं। लाइट प्रोपेगेट्स 2 सेंटीमीटर बेटा, एक मीडियम में है जिसका of glass refractive index is three by two in time T naught. तो यार देखो speed is equal to distance upon time होता है बेटा, है ना। तो जब भी आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा तो याद करिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला क्या बताता था, this is c by v in medium. इस मीडियम में वेलोसिटी आपकी कितनी होगी, that is c by mu. तो क्या मैं कह सकता हूं this will be c divide by mu की बात है three by two is equal to distance है two point five divide by T naught मैं कह सकता हूं। In the same time T naught light propagates at distance of 2.25। एक दूसरा मीडियम है बेटा, इसमें लेंथ चला है 2.25, तो नाइन बाय फोर सेंटीमीटर मैं यहां पे कह देता हूं, ठीक है। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मेरे को म्यू पता है, मतलब म्यू नहीं पता है, टाइम इसको टी नॉट लगा है। तो इसमें भी अगर मैं स्पीड की बात करूं तो स्पीड आपका हो जाएगा c divided by mu is equal to distance है nine by four T naught, ये आ गया है ना। क्वेश्चन ने जो बोला है वही मैंने किया है। किसी भी मीडियम में जब जाओगे तो भाई स्पीड चेंज हो जाएगा, तो यहां पर आपकी स्पीड क्या होगी, सी बाय म्यू। तो मैंने कहा सी बाय म्यू की वैल्यू थ्री बाय टू है, तो टू थ्री, इसको भी सेंटीमीटर में ही रख रहे हैं, ये भी सेंटीमीटर में रेशियो ले लेंगे तो पंगा नहीं आएगा, ठीक है। तो two point five by T naught, यहां पर भी टी नॉट है, तो अगर मैं इन दोनों का रेशियो ले लूं तो ये आ जाएगा टू सी बाई थ्री, ठीक है, टू सी बाई थ्री, और ये आ जाएगा बेटा c by mu is equal to five by two, two point five है तो मैं इसको, अरे ये टू पॉइंट फाइव कहां से क्या है, टू पॉइंट फाइव कहां से आया, ये तो टू सेंटीमीटर है, two divided by T naught है ना, two divided by T naught, हाँ ठीक है, तो two divided by T naught है बेटा यहां पर, और इसका आ जाएगा nine divide by four T naught. तो अब काटा पीटी कर लेते हैं बेटा, हमारे पास सी से सी चला गया, टी नॉट से टू नॉट, टी नॉट चला गया, ये टू और टू चला गया, ये हमारे पास थ्री हो गया। म्यू की वैल्यू आपके आ रही होगी फोर बाय थ्री। म्यू की वैल्यू आपकी ए ऑप्शन आ रहा होगा, हाँ या ना? ए ऑप्शन, आई होप, हे भगवान हे प्रभु, हाँ very good very good, A option that is going to be your answer. अच्छा तो इसमें भाई आंसर मार्क्ड है, ठीक है, पहले तो उसको मैं मिटा देता हूं, यहीं रहते हैं, ठीक है, हाँ नहीं तो बच्चा बहुत सातिर है, यस, ठीक है, हाँ। इस प्रकार का सवाल है इंटीजर टाइप में मेरे अंटर पंटर, ठीक है, तो मैं आपको टाइम दे देता हूं 90 सेकेंड्स का, ठीक है, स्टार्ट करें। अरे यार मिनिमाइज कर दिया मैंने, आई होप खराब ना हो, चलो ठीक है, चलिए, हाँ चलिए चलिए चलिए। An observer can see through a small hole, ठीक है, on the side of a jar of radius 15 centimeter at a point of a height 15 centimeter. ये एक रॉड है, ये डायरेक्टली एक होल से देख रहा है, तो 15 सेंटीमीटर का रेडियस है, 15 सेंटीमीटर की हाइट पर ये आसानी से देख पा रहा है। From the bottom see figure, the hole is at a distance of 45 centimetre. ये कितने डिस्टेंस पर है बेटा? 45 सेंटीमीटर की हाइट पर था ये, ठीक है। When the jar is filled with a liquid up to a height of 30 centimeter, आपने 15 सेंटीमीटर यहां है तो 30 सेंटीमीटर तक जब ये पानी भर दिया या कोई भी लिक्विड भर दिया है, ठीक है, the same observer can see the edge of the bottom of the jar, मतलब वो नीचे वाली लाइट, मतलब बॉटम को देख पा रहा है। अगर 30 सेंटीमीटर आपने क्या भर दिया है, filled with a liquid, the refractive index of the liquid is n by hundred, value of n integer में आपको बताना है, ठीक है। चलिए लेट्स सी, सारे बच्चे जितने ईमानदार बच्चे हैं, किन किन को ये क्वेश्चन में दिक्कत हो रही है आप मेरे को बता सकते हैं, क्योंकि यहां पर कुछ है छपोड़े, आप बिल्कुल मत घबराइएगा बेटा, ठीक है, आप आराम से लर्न करिए क्योंकि आपका लर्निंग ग्राफ इंपॉर्टेंट है। 15 सेंटीमीटर यहां पर इन्होंने पानी भर दिया है, तो दिस इज अगेन 15 सेंटीमीटर, या पानी या लिक्विड जो भी है, और यहां से 15 सेंटीमीटर और ऊपर से आप चीजों को देख रहे हैं, ध्यान से देखना, ठीक है। सारे बच्चे जरा ये चीज देखना, आप यहीं से चीजों को देख रहे थे, तो इन्होंने क्या बोला कि आप बॉटम वाली लाइट को, ठीक है, कुछ ऐसा है, समझना, ठीक है। सारे बच्चे जो ईमानदार हैं, जिनको दिक्कत आ रही है, मैं आपको मदद करूंगा। यहां से कोई व्यक्ति देख रहा था, इन्होंने कहा कि जब आपने 30 सेंटीमीटर तक, ठीक है, जब आपने 30 सेंटीमीटर तक कोई लिक्विड को भर दिया है तो आप इसका बॉटम तक देख पा रहे हैं। ऐसा क्यों होगा, जरा ये समझना। जब भी लाइट, पहले हमारे पास क्या था, डायरेक्टली था, लेकिन जैसे आपने लिक्विड से भरा तो रेयरर टू डेंसर जाती light, shift from the, shift towards the normal, ये और नीचे तक जा रही होगी। तो एक्चुअली में ये कहानी हमारे पास आ रही है, हाँ या ना? यस। कई बच्चों का जवाब आते हुए इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं यूं मान लेता हूं, और मैंने डायग्राम ऐसे बनाया है, लेकिन मैं रफ बनाता हूं, ठीक है, क्योंकि आपको समझ आए। इसका जो ये वाला लेंथ है that is 15 centimetre, this is 15 centimetre. पहले लाइट आपकी डायरेक्टली आ रही थी, जैसे आपने लिक्विड से भरा तो ये यहां तक देख पा रहा है, क्योंकि rarer to denser shift towards the normal हमारे पास हो पा रही है। तो मैं इसको ऐसे बनाता हूं बेटा, कुछ ऐसे, ठीक है। देखो टू दी स्केल तो नहीं है, लेकिन यस आपको थोड़ा सा मदद करेगा। सारे बच्चे अब जरा देखना, ठीक है, यस और नो में आप जवाब बताना। यार हमारे लिए ये 15 सेंटीमीटर उसका रेडियस था, तो ये वाला लेंथ भी 15 सेंटीमीटर है, ये वाला लेंथ भी 15 सेंटीमीटर है, तो मैं कह सकता हूं तो यार ये वाला तो 45 डिग्री हुआ होगा, है ना। ये वाला लेंथ आपका टोटल 30 सेंटीमीटर है और ये वाला लेंथ आपका 15 सेंटीमीटर है, तो ये वाला एंगल मैं आर निकाल सकता हूं। अगर मैं स्नेल्स लॉ यहां पर लगा दूं, इधर मैं अगर स्नेल्स लॉ लगा दूं तो ऊपर एयर है 1 into sine forty five is equal to mu into sine of R. हाँ या ना? सारे बच्चे थम्स अप करिए, हाँ या ना। क्या आप ये बात कह सकते हैं कि यार ये वाली जो लाइट आ रही थी सर ये 45 डिग्री कैसे आया, 15 ये, 15 ये रेडियस और ये हाइट, क्योंकि ये वाली हाइट थी 45, 15 15 15, तो 15 एंड 15 तो 45 डिग्री पर आई। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आपका हो गया और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, लाइट आपके बिल्कुल बॉटम तक जा रही है, तो ये आपकी लाइट हुई, तो 15 ये 30 ये। वेरी गुड, लव यू बेटा। तो ये आ जाएगा आपका साइन 45 इज इक्वल टू म्यू आपको चाहिए। सर साइन आर कैसे निकालें? मैंने कहा इस ट्राइंगल को अगर आप देखें तो ये 90 डिग्री, ये आपका आर, ये आपका 15, ये आपका 30। तो आप पाइथागोरस थ्योरम से आप यहाँ पे 30 का स्क्वायर एंड 15 का स्क्वायर आप करके ये कर सकते हैं। और sine is perpendicular over hypotenuse, तो ये आपका आ जाएगा 15 डिवाइडेड बाय अंडर रूट में 30 का स्क्वायर एंड 15 का स्क्वायर। ठीक है, यहां से आपको म्यू की वैल्यू मिलेगी और म्यू की वैल्यू आपको कितनी मिल रही है एक बार चेक कर लेते हैं। ठीक है, म्यू की वैल्यू, अरे ये आ रहा है 1.58। ठीक है, ये आपको मिलेगा 1.58। आंसर जो इन्होंने बोला था this is n by hundred, तो n की वैल्यू आपको यहां से मिल जाएगी 158। क्लियर? जो आपको सारे बच्चे ध्यान समझना, इन्होंने कहा है जो भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है that is n by hundred. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो दिस इज 1.58 और आप अगर n की बात करेंगे तो बेटा 158 आपको जवाब आएगा। ठीक है, 158 आपका यहां पर जवाब आएगा। ओह, 28 स्टूडेंट्स ने ही कलेक्टिवली सही जवाब दिया है, वेरी गुड। लेकिन इतने सारे जवाब दे रहे थे, मैंने टाइप तो गलत नहीं करा क्या है? मैंने 158 ही है ना ये, मैंने तो इतने सारे 158 दे रहे तो लिखा क्यों नहीं उसने? हम्म, 800 बच्चे गायब हो चुके हैं। ओहो, ओ कुछ बच्चों ने 1.58 लिखा है, ओ ये पकड़े गए। ठीक है, अगला सवाल बेटा इंटीजर टाइप में है। I think, uh, 90 seconds will be more than enough for you. ठीक है, चलिए भैया, हाँ अच्छा 128 डाल दिया था <laughs> टाइपिंग एरर। हाँ, अगला सवाल सारे बच्चे, ये ऐसे सवाल आपको क्लास में मिलते हैं। Light ray enters a solid glass sphere, आपका एक सॉलिड ग्लास, ऊ ये सॉलिड ग्लास स्फीयर है, of refractive index is root three, ठीक है, at an angle of incidence 60 degree. जरा देखो यार, आप जो भी एंगल नापते हैं वो हमेशा नॉर्मल से नापते हैं, तो ये आपकी लाइट आई है 60 डिग्री पर कहीं ना कहीं ऐसे। The ray is both reflected and refracted at the further surface of this sphere. ये लाइट आपकी ऐसे गई और यहां पर इन्होंने कहा कि रिफ्लेक्ट भी हुई है और रिफ्रैक्ट भी हुई है। The angle between refracted and reflected is, कई बच्चे जवाब देते हुए very good very good very good. जरा ध्यान से समझना, जो सवाल ने बोला वही मैंने बनाया। यहां मैं स्नेल्स लॉ लगा सकता हूं क्योंकि मेरे को ये एंगल मिल जाएगा। फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है तो आप यहां पे कहेंगे one into sine sixty is equal to root three into sine R, मेरे अंटर पंटर ये है root three by two is equal to root three sine R. R की वैल्यू आ रही है 30 डिग्री की, यस, अगर ये 30 है, देखो यार दोनों नॉर्मल तो सेंटर से ही पास करेंगे, ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बनेगा, रेडियस है, तो ये अगर 30 डिग्री है मेरे अंटर पंटर, तो ये भी 30 डिग्री आएगा ना जी, ये रिफ्लेक्शन हुआ है 30 डिग्री आएगा ना जी, दोनों साइड का मीडियम सेम है, फिर से स्नेल्स लॉ लगाएंगे 60 डिग्री आएगा ना जी, हो तो गया ससुरा सवाल, ये तो 90 डिग्री हुआ और यही तो आंसर हुआ। ए मर्दवा 90 डिग्री, ठीक है। I hope बच्चों ने सही टाइप किया हो। हाँ इस बार देखो <laughs> हाँ 90% बच्चा 90 लिखा है, वेरी गुड, ठीक है। अगला सवाल मेरे एंटरप्रेन्योर, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। ये A light beam travels at a speed of 1.94 into 10 to the power, जो वेलोसिटी इन मीडियम आपको दे रही है 1.94 into 10 की power 8। The wavelength found in the quartz, wavelength in medium आपको जो दे रखी है that is 355 nanometre, तो ये हो जाएगा 10 raised to power minus nine. The wavelength of light in the air will be, air में वेवलेंथ कितनी होगी? तो ये कैसे सोचोगे यार, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेलोसिटी और वेवलेंथ को रिलेट करता है। ये c by v है, this is wavelength in vacuum by wavelength in medium, ये होगा। तो जरा देखना वेवलेंथ इन मीडियम की अगर आप बात करेंगे तो ये आ जाएगा लैम्डा नॉट इंटू we. अच्छा हमें wavelength of light in air चाहिए, ठीक है, तो ये हो जाएगा c by v into lambda m is equal to lambda naught, right. तो ये लैम्डा नॉट मेरे अंटर पंटर कितना आएगा, थ्री इंटू टेन की power eight into lambda M three fifty five into ten के power nine minus nine upon B one point nine four into ten की पावर एट। ये तो चला ही गया, कैलकुलेटर यूज करेंगे, ठीक है। तो three, three into three five five divided by one point nine four, that is five forty eight, हाँ five forty eight point nine into ten की पावर माइनस नाइन। तो ये आपको नैनोमीटर में सेकंड ऑप्शन आंसर आ रहा होगा, बी ऑप्शन, हाँ बी ऑप्शन आपका आंसर आ रहा होगा। चौ <laughs> रैंक बिगड़ते हुए लगता है मेलोडी क्लियर बनने वाला। अगला सवाल मेरे अंटरपंटर, ठीक है, अगला सवाल मेरे अंटरपंटर जरा देखा जाए, मुझे यह देखना है कि मेलोडी जिंदा है कि मर गए, ठीक है, जीवित है पहले रैंक पे या नहीं।
The ratio of refractive index of red light to the blue light in air is, ये क्या कह रहे हैं? The ratio of refractive index, sir refractive index red light blue light, जो आपका कलर है violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, याद करिए इनका वेवलेंथ सेम नहीं होता। This is your white light बेटा, तो वेवलेंथ का ऑर्डर आपका ये रहता है। और अगर आप देखें तो refractive index is inversely proportional to wavelength, although Cauchy's relation है, लेकिन ये समझिए वेवलेंथ बढ़ेगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स घटेगा, ठीक है। एक कॉचीज रिलेशन होता है, आप याद रखना, लैम्डा बढ़ेगा वेवलेंथ घटेगा। तो ये तो ये आ गया। क्वेश्चन में क्या पूछा है? The ratio of refractive index of red light to refractive index of blue light. तो भाई ध्यान से देखना, ब्लू लाइट का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है is more than refractive index of red light, तो this ratio will be less than 1। तो ए ऑप्शन आपका यहां पर आंसर होगा। ए ऑप्शन मेरे अंटर पंटर यहां पर आपका आंसर होगा। वेरी गुड। हम्म, बच्चे लोग बिल्कुल जोश में है। ये अब आपका दो तीन सब्जेक्टिव सवाल है, फिर ऑब्जेक्टिव पर जाएंगे, ठीक है। इसको सारे बच्चे जब मैं सॉल्व कर लूंगा तो इसको नोट्स में सेव कर लेना। स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन फॉर्मूला है, ध्यान से। A ray of light is incident on a parallel slab of thickness T. आपका जो एक स्लैब है, ठीक है, जिसकी थिकनेस कितनी दे रखी है बेटा T, and refractive index mu. If the angle of incidence is theta, ये डायरेक्टली आपको सवाल मिल सकता है। अगर आपका angle of incidence is theta, for small theta show that lateral displacement of the ray will be this. ये फॉर्मूला डायरेक्ट भी आपको याद होना चाहिए, लेकिन अभी हम लोग डिराइव कर लेंगे इसको, ठीक है। सारे बच्चे देखना, अगर ये थीटा स्मॉल है तो जानी लाइट इधर चाहिए थी, तो लाइट हमारे पास जब जाएगी तो ये जो शिफ्ट का फॉर्मूला आपने पढ़ा था, delta which is T into sine of I minus R divided by cos R, वो कह रहे हैं ऐसा होता है। ईमानदारी, अब यहां पर आप लोगों की ईमानदारी, हाउ टू वोट, वोट करने के लिए चैट में लिखना है बेटा, बस वोट करने के लिए बस चैट में लिखना है, वो अपने आप कर लेगा जो करना है। यार देखो स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन में फॉर स्मॉल एंगल्स जब आपका थीटा स्मॉल है तो आर भी तो स्मॉल होगा। एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर आपका जीरो की तरफ होता है तो रिफ्लेक्स एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी जीरो की तरफ होता है। तो आपको पता होगा साइन थीटा की बात हो या टेन थीटा की बात हो, इसको आप थीटा ले सकते हैं, और कॉस थीटा की अगर आपकी बात है तो इसको आप वन ले सकते हैं बेटा। तो मैं इसको लिख लेता हूं T into I minus R divided by cos, ये वन हो जाएगा, दिस इज डेल्टा।
अब क्या करें, मुझे तो थीटा और म्यू के टर्म्स में चाहिए, तो सारे बच्चे जरा ये देखना, मैं स्नेल्स लॉ यहां लगा सकता हूं क्योंकि मुझे आर हटाना है। तो अगर मैं स्नेल्स लॉ लगाऊंगा, one into sine theta is equal to mu into sine R, small angle में theta equal to mu R, R की बात करोगे थीटा बाय म्यू। ईमानदारी से बताना कितनों का मैच हो गया। ये आ गया theta minus theta by mu, तो ये आपका आ जाएगा T into theta into mu minus one by mu. ईमानदारी से बेटा मैं आप सभी से पूछूंगा कि किस किस का ये आंसर आ गया, हाँ या ना? बेटा नोट्स में तो डालना ही, लेकिन ईमानदारी से बताइए किस किस ने खुद से सॉल्व कर लिया था। कि आपने कहा कि सर लेटरल शिफ्ट का फॉर्मूला ये है, अगर मेरे को स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन लगाना पड़े, मैच्ड, लव you बेटा। हम्म, क्योंकि आप लोगों की दिक्कत पता है नो क्यों लिख रहे हो, क्योंकि आप नोट्स छापने में लगे पड़े हो, हम्म, आप लोगों को मजा आ रहा है हैशटैग नोट्स लिखने से, जिससे सेव हो जाएगा। अरे गधे, बाद में तो तेरे को ही पढ़ना है ना, ये तुम्हें खुद से सॉल्व करना चाहिए था कि भाई स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन में सर ये वन हो जाएगा, ये आई माइनस are है। अब सवाल में ये डायरेक्ट फॉर्मूला क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होता तो सॉल्व करते ना गधे। हाँ अभी भी लगे पड़े हैं यार नोट्स नोट्स। अरे दिनकर सर देख लीजिए प्रॉब्लम क्या हो रही है इससे, इनको ये ऑप्शन ही मत दो इतना ज्यादा। हाँ अरे छपोड़े इंसान क्या करेगा तू, फिजिकल नोट्स तो तू तब भी बेच लेगा पैसे कमाने के लिए, हैं? राजवंश सर नोट्स भाई सौ रुपए में दे दूंगा तो चल ठीक है बिक गए। ऑनलाइन के नोट्स का क्या करेगा, वो तेरे को पढ़ने हैं। अरे बाप रे बाप, ये तो अभी भी नोट्स लिख रहे हैं। चल भाई छाप छाप छाप, मजा आ रहा है तेरे को, आजा मस्त छाप, हाँ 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 दबाते जा दबाते जा लिखते जा। हाँ बेटा इसको हम कहते हैं ब्रीविस्टर्स लॉ, ये दो तीन बार सवाल आया हुआ है, ठीक है। हाँ हाँ भेज देना नोट्स, तू ऐप फोन के साथ भेज देना, ठीक है। लिख ले लिख ले भाई। Monochromatic light falls at an angle of incidence I on a slab of transparent material. Refractive index of the material is mu. ये आपने कई बार देखा होगा, ठीक है। इसको हम कहते हैं ब्रीविस्टर्स लॉ, याद रखना ब्रीविस्टर्स लॉ, ठीक है। आपकी लाइट यहां पर आई किसी एंगल ऑफ इंसिडेंस आई पर, तो इन्होंने कहा है कि what is the relation between I and mu, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और आई के बीच में क्या रिलेशन होना चाहिए, such that reflected and refracted rays are mutually perpendicular. तो यहां से लाइट आपकी बाउंस बैक करेगी और रेयरर टू डेंसर लाइट ऐसी जाएगी, राइट। इन्होंने कहा है कि इनके बीच में ऐसा क्या रिलेशन होना चाहिए कि ये दोनों आपस में 90 डिग्री पर हों। तो मैंने कहा यार अगर ये आई है तो ये भी आई हो, ये 90 है तो ये आपका हो जाएगा 90 माइनस आई।
हाँ या ना? क्योंकि लीनियर पेयर बेटा 180 होना चाहिए, तो 90 ये है तो ये आई है तो ये 90 माइनस आई। मैं स्नेल्स लॉ लगा सकता हूं, इस क्वेश्चन को स्टार मार्क करना है, बहुत बार आ चुका है, ठीक है। तो ये आपका आएगा 1 into sine I is equal to mu into sine of 90 minus I बेटा। तो sine I is equal to mu of cos I, तो tan I equal to mu, this is your Brewster's angle. इसी आई को आप कहते हैं ब्रीविस्टर्स एंगल। याद रखना, कभी नाम से डायरेक्टली आ जाए तो पोलराइजेशन टॉपिक में, हाँ वेरी गुड मन्नत बेटा, ठीक है, tan I is equal to mu, ठीक है। तो ब्रीविस्टर्स एंगल आपका आता है पोलराइजेशन के टॉपिक में, जब आपकी लाइट इस प्रकार से रिफ्लेक्ट होती है और रिफ्लेक्ट होती है कि उनके बीच का एंगल अगर 90 डिग्री है तब आपकी लाइट, आ, पार्शियली पोलराइज, ये वाली partially polarise and this is fully polarise light आपकी हो जाती है। इसका oscillation perpendicular to the plane रहता है, ठीक है। इस एंगल को हम ब्रीविस्टर्स एंगल कहते थे। हाँ, पोलराइज्ड लाइट के टॉपिक में था बेटा, रिवाइज रखना, तो ये सवाल कई बार आपको आया है। Next, this is NCERT based question और ये आपको अपने PYQs में भी मिल जाएगा, ठीक है। हम्म। ये आपको अपने PYQs में भी मिल जाएगा। I think मैंने इसको होमवर्क में रखा है क्या? नहीं रखा है, चलो कोई नहीं, आपको अपने PYQs में भी मिलेगा। सारे बच्चे इसको इंपॉर्टेंट है लिख लीजिएगा, लेकिन याद रखना है टॉपिक क्या है, this is called area of illuminance, ठीक है। इसको आप क्या कहते हैं बेटा? एरिया ऑफ इल्यूमिनेंस, ठीक है। कई लोगों ने पढ़ा है। A point source of light is placed directly below the surface of the lake at a distance h from the source. Find the area on the water from which the light will come out from the water. Area of illuminance, ठीक है। पावर का क्वेश्चन अभी तक नहीं आया है, लेकिन चलिए पहले तो एरिया ऑफ इल्यूमिनेंस की बात करते हैं। पावर का सॉलिड एंगल का कंसेप्ट आधे बच्चे दिमाग की दही कर देंगे, कोई नहीं। अभी ये देखिए, मान लीजिए इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज म्यू और यहां पर आपका है एयर। आपने एक बल्ब को या एक पॉइंट सोर्स को यहां रख दिया है जो एच डिस्टेंस, एच डिस्टेंस नीचे है। हाँ चलो मैं बता देता हूं, जो भी लाइट बेटा आपकी यहां गई होगी नॉर्मल इंसिडेंस वो तो ऐसे चली जाएगी, राइट। जो भी लाइट आपकी यहां गई होगी डेंसर टू रेयरर, आपको पता है sir away from the normal ऐसे हो जाएगी। एक पर्टिकुलर ऐसा यहां पर पॉइंट होगा जहां क्रिटिकल एंगल पे ये हिट कर रही होगी और लाइट ऐसे जा रही होगी। सारे बच्चे हां या ना में मेरे को बताना, इसके बियॉन्ड जो भी लाइट गई होगी वो तो टीआईआर कर गई होगी, क्योंकि angle of incidence will be greater than critical angle, तो सर लाइट टीआईआर कर जाएगी। कहने का मतलब यह है कि एक रीजन आपके सरफेस पर कहीं ना कहीं ऐसा होगा एक रीजन आपके सरफेस पे कहीं ना कहीं ऐसा होगा जिसमें से लाइट बाहर आ पा रही होगी, हाँ या ना? यस, वेरी गुड। तो जो ये सर्कल है ना, जैसे बल्ब है, इसमें से लाइट हमारे पास निकलेगी, सरफेस से चली जाएगी, निकलेगी सरफेस से चली जाएगी, निकलेगी सरफेस से चली जाएगी। क्या आपको समझ आ रहा है कौन टाइप का बनेगा जिसमें से लाइट बाहर जा पा रही है? हाँ या ना? यस, वेरी गुड। इस सर्कल को आप कहते हैं अपना एरिया ऑफ इल्यूमिनेंस। इस सर्कल को आप कहते हैं अपना एरिया ऑफ इल्यूमिनेंस। तो आपका इसका एरिया, रेडियस निकालना, एरिया निकालने के ऊपर सवाल हो सकते हैं। सारे बच्चे जरा यहां पर देखना। अब मैं न्यूमेरिकली इसको सवाल करता हूं। ये आपका सोर्स था बेटा, ये आपका एच डेप्थ था, जो भी आपकी लाइट यहां पर जा रही है क्रिटिकल कंडीशन बना रही थी वो ऐसे थी, this is your theta C, है ना। ये एयर है, ये मीडियम है, म्यू मान लेते हैं। तो आपको पता है साइन थीटा सी की वैल्यू तो सर वन बाय म्यू होती है। मैंने कहा ओके, तो ये भी थीटा सी हुआ ऑल्टरनेट अपोजिट। सारे बच्चे दिल बनाना इस बात पे कि सर अगर आपको रेडियस चाहिए तो टेन, टेन थीटा सी लगा दो, तो ये होगा परपेंडिकुलर ओवर बेस, तो perpendicular is R, base is H, तो एच टेन थीटा सी, ओ वीरे, ये आ जाएगा, ठीक है। तो सर टेन थीटा सी कैसे निकाला? अरे साइन थीटा तेरे को पता लग रहा है तो टेन थीटा क्यों नहीं निकाल सकता? परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज, यही तो आएगा। तो टेन थीटा आपका क्या आ जाएगा? H divided by under root में mu square minus one, this is radius, radius of area of illuminance. जिस रेडियस में से लाइट निकल रही, जिस, आ, एरिया में से लाइट निकल रही होगी उसका रेडियस क्या है, ये आया। अगर आपसे कोई बोले एरिया कितना होगा तो आप पाई आर स्क्वायर करेंगे, तो जैसे ही स्क्वायर करेंगे pi H square divided by mu square minus one. सारे बच्चे मेरे को बताना, ये तो सारी चीजें डेटा दे रखी होंगी, कितने डेप्थ में है और किस लिक्विड में है, हो तो गया। दिल बनाइए सारे बच्चे, हाँ ये आपके नोट्स में होना चाहिए। तो आपसे एरिया ऑफ इल्यूमिनेंस पूछ सकते हैं, रेडियस पूछ सकते हैं। और जिन बच्चों ने सॉलिड एंगल का कंसेप्ट पढ़ा होगा तो कितना पावर इफेक्टिव है, ठीक है, तो आपको सॉलिड एंगल से निकालना पड़ेगा, छोड़ो उसको, कई बच्चे फालतू में तंग करेंगे। हाँ क्लियर, वेरी गुड।
यस, तो ये था आपका एरिया ऑफ इल्यूमिनेंस। अगला सवाल भाई, इसमें मौत आती है हर बार समझाने को, इसमें मैं समय आपको 90 सेकंड या 120 सेकंड देता हूं क्योंकि मुझे समझाने में इसमें टाइम लगेगा, क्योंकि इसमें कई बच्चे खून पी जाते हैं। चलिए, अब बीम ऑफ व्हाइट लाइट, कहीं पर भी व्हाइट लाइट मिल जाए समझ जाना violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये है। Is incident on a glass air interface, ये ग्लास है, ये एयर है। To such that green light just suffers total internal reflection. इसका मतलब समझ पा रहे हो, इन्होंने बोला है ग्रीन लाइट है वो जस्ट सफर्स, मतलब ये जो एंगल है this is the critical angle of green, this is the critical angle of green. Green के क्रिटिकल एंगल पर भेजिए जिससे लाइट जस्ट इसका टीआईआर का कंडीशन बना है। The colour of light which will come out to the air is. सब रट्टू तोते बैठे हैं यहां पर, कौन सा कलर बाहर निकल के आएगा? ठीक है भाई, JEE Advanced तक में ये इस टाइप के सवाल आपको बहुत मिलेंगे, ध्यान से समझना। जो सीरियस बच्चा है उसके लिए इन्होंने क्या बात बोली है बेटा, ध्यान सुनना, कि आपने यहां से व्हाइट लाइट को भेजा, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये आपने भेजा। इन्होंने बोला है कि यहां पर ना, ठीक है, यहां पर आपकी ग्रीन वाली लाइट ऐसे जा रही है, सिर्फ ग्रीन वाली लाइट ऐसे जा रही है, तो मतलब ग्रीन का क्रिटिकल कंडीशन हुआ है, तो this is theta of green. समझना सारे बच्चे पूरा कंसंट्रेशन के साथ, ऐसे सवाल आपको बहुत मिलेंगे। क्या आपको यह बात पता थी violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red में वेवलेंथ का ऑर्डर ये है? तो वेवलेंथ का अगर ऑर्डर ये है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का ऑर्डर ये हुआ, और sine theta C is equal to one by mu, ये इसका भी उल्टा है, क्रिटिकल एंगल का ऑर्डर ये हुआ। यस, अब समझना, मुझे ये पता लग गया कि सारे कलर्स, सारे कलर्स का एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है that is critical angle of green है। सारे कलर्स का जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो ग्रीन वाला क्रिटिकल एंगल है। तो मैं मान लेता हूं ग्रीन का एंगल मान लो 45 डिग्री है, for example I am saying, just एक वैल्यू ले लेता हूं जिससे आसानी रहती है, क्योंकि एट द एंड मेरे को इसी पर आके समझाना पड़ता है, वैल्यू से ही समझाना पड़ता है, तो वैसे ही समझाऊंगा, ठीक है। तो क्या आप ये समझ पा रहे हैं येलो ऑरेंज रेड का जो क्रिटिकल एंगल है वो तो ग्रीन से ज्यादा है, मतलब हो सकता है इनका जो क्रिटिकल एंगल होगा वो 45 डिग्री से ज्यादा होगा। मान लेता हूं 50, 60, 70 एग्जाम्पल। तो येलो ऑरेंज रेड को जरा देखना, येलो ऑरेंज रेड के लिए एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है? 45 डिग्री। इनके क्रिटिकल एंगल क्या थे? 50, 60, 70 एग्जाम्पल के तौर पर। तो क्या आप समझ पा रहे हैं, angle of incidence is less than critical angle इनके, तो दैट मींस नो टीआईआर, इनके कोई टीआईआर नहीं होगी। तो यहां से आपको क्या मिलेगा? येलो बाहर निकल आएगा, ऑरेंज और रेड। जरा इनको समझना, वॉयलेट इंडिगो एंड ब्लू, इनका क्रिटिकल एंगल 45 से कम है, तो मैं मान लेता हूं, आ, 40, 30 एंड 20। सारे बच्चे दिल बनाना इस बात पर, वॉयलेट इंडिगो ब्लू का एंगल ऑफ इंसिडेंस आपने कितना दिया? 45। क्यों? क्योंकि ग्रीन का एंगल ऑफ जो क्रिटिकल एंगल था वही इनके लिए था, तो 45 अगर मैं इसको मान रहा हूं तो वॉयलेट इंडिगो ब्लू के लिए भी 45 degree of angle of incidence है। इनका क्रिटिकल एंगल आपका है 20, 30, 40। यार आप देखिए angle of incidence is greater than critical angle, तो टीआईआर हो जाएगा बेटा। टीआईआर अगर हो गया तो यहां पर वॉयलेट इंडिगो ब्लू तो आपको अंदर मिलेंगे, ग्रीन यहां मिलेगा, येलो ऑरेंज रेड आपको बाहर मिलेंगे। तो इन्होंने पूछा था कि कौन सा कलर बाहर आ जाएगा, that will be yellow orange red, third option that is going to be your answer. हाँ या ना, सी ऑप्शन आपका आंसर होगा। ओए पोल का नहीं आया वीरे, कोई नहीं, हम्म, पोल भी बीच बीच में वैसे ही धोखा दे रहा है जैसे आप देते हैं। ये आपका एडवांस में आया हुआ सवाल है, आसान सवाल है, ध्यान से देखना। ऐसे सवाल आपको JEE Main में मिल सकते हैं। A light beam is traveling from a region 1 to region 4, 1, 2, 3 and 4. ठीक है, मैं पोल दे देता हूं, फिर से इनिशिएट कर देता हूं। ठीक है, from region 1 to region 4, the refractive index in the region 1, 2, 3, 4 are N naught, N naught by 2, N naught by 6, N naught by 8. क्या आप समझ पा रहे हैं? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिक्रीज कर रहा है तो ये डेंसर है, ये हमारे पास रेयरर है। जैसे जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा तो हमारे पास डेंसर टू रेयरर जा रहे हैं। इन्होंने क्या बोला है, the angle of incidence theta for which the beam just misses entering region 4।
ऐसा मैं एंगल यहां पर क्या थीटा लूं कि लाइट जस्ट फोर वाले में ना घुस पाए। तो ये तो डेंसर टू रेयरर जा रही है, तो टीआईआर की कंडीशन मैं बोल सकता हूं। तो जरा इसको सॉल्व करते हैं, जरा समझना। ये आपका रीजन वन है एन नॉट, रीजन टू है N naught by two I think, by two six eight, N naught by two, N naught by six और एन नॉट बाई एट। सारे बच्चे जरा देखना, इन्होंने ये बात बोली कि यहां पर जो आपकी लाइट आ रही है ये ऐसा एंगल क्या थीटा हो कि हमारे पास denser to rarer away from the normal, denser to rarer away from the normal, ये ऐसा हो कि बेटा ये जस्ट मिस कर जाए। दिल बनाना इस बात पर। क्या आपको ये बात समझ आई? सर जस्ट मिसिंग का कंसेप्ट क्या है कि ये क्रिटिकली हमारे पास यहां जा रही है, इसके बाद ये टीआईआर हमारे पास हो जाए। जस्ट मिसिंग का कंसेप्ट यही है कि ये जस्ट ग्रेज कर रही है, उसके अंदर एंटर नहीं कर पा रही है। Yes very good, love you बेटा। तो यार हर जगह स्नेल्स लॉ तो लगा ही सकते हो ना, 90 डिग्री, तो हर जगह रिफ्रैक्शन हो रहा है, यहां, यहां और यहां स्नेल्स लॉ लगा लेते हैं। तो N naught into sine theta is equal to हमारे पास ये आ जाएगा आ, हमारे पास N naught by two into sine R, यहां पर भी वही आएगा N naught by six into sine R one, फिर N naught by eight into sine of 90। Very good very good. हमें तो थीटा चाहिए था, तो मैं इन दोनों को इक्वेट कर देता हूं बेटा। तो एन नॉट और एन नॉट गया, साइन 90 इज 1, तो theta is equal to sine inverse of one by eight. तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन आ रहा है? सेकंड ऑप्शन बेटा आपका यहां पर आंसर आ रहा है, ठीक है। हाँ अब चला पोल, ठीक है, very good. And last question जो हमारे पास है, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, ये भी आपका एडवांस में ही आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। इस प्रकार के सवाल आपको JEE Main में मिल सकते हैं, easy and medium category. A light ray travelling in a glass medium is incident on glass air interface, ठीक है। पोल मैंने आई थिंक इनिशिएट कर दिया है, ठीक है। चलिए ये क्या कह रहे हैं, light ray travelling in a glass medium, ये ग्लास मीडियम में लाइट रे जा रही है, incident on a glass air interface, glass और एयर का इंटरफेस है, at an angle of incidence theta, the reflected ray and transmitted refracted ray, transmitted कहने का मतलब refracted ray Intensity is both as a function of theta are plotted. हाँ, यहां पर गलती होगी, ध्यान से ग्राफ रीड कर लेना यार। देखो, अगर हमारे पास कोई भी एंगल ऑफ इंसिडेंस है तो रिफ्रैक्शन भी होगा, रिफ्लेक्शन भी होगा, ठीक है। ध्यान सुनना, जब थीटा की वैल्यू जीरो है तो रिफ-, आ, आपका रिफ्लेक्शन भी होगा और रिफ्रैक्शन भी होगा। इसकी ज्यादा तादाद होगी, मोर रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्लेक्शन कम होगा। आप एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ाते बढ़ाते जैसे ही आपका एंगल क्रिटिकल एंगल पर होगा, या क्रिटिकल एंगल से मैं यहां पे कह देता हूं theta is more than critical angle, तो टीआईआर हो जाता था, याद करिए। टीआईआर में आपका रिफ्रैक्शन जीरो हो जाएगा और हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन होगा। सारे बच्चे पहले तो थम्स अप करें इस कंसेप्ट पे। क्या आपको यह बात पता है? जब आप नॉर्मल इंसिडेंस की बात करते थे, सरफेस पे लाइट जैसी जाएगी तो ट्रांसमिट हो जाती है, तो मेजॉरिटी लाइट ट्रांसमिट हो गई, कुछ पोर्शन रिफ्लेक्ट भी करती है। जैसे जैसे मैं एंगल को बढ़ाता जाऊंगा तो हमारे पास क्या होगा, रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन हमेशा रहेगा, रिफ्लेक्शन की तादाद बढ़ती जाती है, एक क्रिटिकल एंगल के बाद सारी लाइट हमारे पास रिफ्लेक्टेड होती है, ट्रांसमिटेड होती ही नहीं। ये क्या कह रहे हैं, आपका एंगल बढ़ रहा है तो जो ट्रांसमिशन है वो कम होते होते जब आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस नब्बे डिग्री होगा तब जाके ट्रांसमिशन जीरो होगा, ये तो गलत। ये क्या कह रहे हैं कि हमारे पास, हमारे पास हंड्रेड परसेंट के आसपास के ये है, हमारे पास ये कम होगा कम होगा, एक एंगल पर एक खटाक से जीरो हो गया, इसके बाद कुछ है ही नहीं। रिफ्लेक्शन वाला आपका बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है और एक के बाद हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन आपका हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एंगल आपका क्रिटिकल एंगल है। Third option that is going to be your answer. D option कुछ बच्चे कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं भाई, क्रिटिकल एंगल के बाद भी एक पर्टिकुलर ऐसा एंगल आ रहा है जहां पर हमारे पास ट्रांसमिशन रिफ्रैक्टेड लाइट, जो लाइट बाहर निकल रही थी वो कम हुई और फिर और कम हो रही है, ऐसा नहीं है। क्रिटिकल एंगल के बाद टीआईआर क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, गधा है इंसान, ठीक है। क्रिटिकल एंगल के बाद सारी की सारी लाइट अंदर ही रह जाती है, नो ट्रांसमिशन, रिफ्रैक्शन जीरो हो जाता है बेटा। इन्होंने कहा है कि रिफ्रैक्शन अभी भी हो रहा है, गलत है ये। सर इन्होंने क्या कहा है, ये अजीब सी लाइन, इन्होंने पता नहीं क्या बनाया, ट्रांसमिशन घट गया लेकिन सौ परसेंट से ऊपर लाइट कभी नहीं जा सकती। तो आपको ये याद रखना है कि यहां पर तो हंड्रेड परसेंट से ऊपर जा रही है चीजें, ये तो वैसे ही गलत है। Third option that is going to be your answer. देखते हैं कितने प्रतिशत भारतीय, अरे नारुतो, हमारे पर नारुतो भी आया है, अरे नारुतो आ रे हमारा मेलोडी कहां गए, जेम्स बन गए क्या?
नरुतो है, हाँ अच्छा ये तो व्यू लीडर बोर्ड इसका है, new poll final leader board, view leader board, हाँ ये फाइनल आ रहा है, नरुतो इसमें जीते थे। ओ है मेलोडी रैंक अप कैसे हो रहा है? ये तो फर्स्ट था पिछली बार, हो सकता है इस क्वेश्चन का कुछ होगा। नितिन कुमार ने भाई पिछाड़ दिया है मेलोडी को, ठीक है। मेलोडी बेटा गिव अप नहीं करना, अभी अग-, अगला सेट आ रहा है उसमें, हाँ ईवा पांडे भी आए हैं। और यह देखो भाई ध्यान में तो यही नाम रहेंगे, ठीक है, मतलब टॉप थ्री के नाम ही रहेंगे, ठीक है। तो मेलोडी जीत रहे हैं, हमारे पास कुछ अंटर पंटर और भी होंगे जिनका जवाब लप्पाबाजी में पांच, चार, correct answer four, correct answer three, correct answer two, zero वाले होंगे फिर बहुत सारे, टू, करेक्ट आंसर टू, टू वाले बहुत हैं, हम्म, टू ही वाले ससुरे भरे पड़े। हाँ भाई साहब मजा आ रहा है, मजा आ रहा है लीडर बोर्ड में हमारे पास। मेलोडी मुझे लग रहा है, हाँ मेलोडी मेलोडी ही है। <laughs> हाँ बेटा मेलोडी बेटा देखो अभी ना फ्यूचर में हम लोग अगले साल तक इसमें वीडियो भी रखेंगे, तो जो जीतेगा उसको वीडियो पे बुलाया जाएगा, यूट्यूब पे, यूट्यूब पे, ठीक है। अच्छा कर रहे हो, तीन बच्चे हैं, Nitin Kumar, Melody and Eva Pandey. Let's see इनमें से कौन अगले सेट के बाद भी यहां पर जीवित रहता है टॉप थ्री में, ठीक है। हाँ अगला सेट हमारे पास आता है प्रिज्म का, ठीक है। हाँ इसमें भी हमारे पास कुछ क्वेश्चंस है, तो काम हम क्या करेंगे, ठीक है, खाने वाने का टाइम देख, अरे यार है ब्रेक चाहिए ए मर्दवा, ब्रेक प्रिज्म, ब्रेक प्रिज्म है, आओगे ही नहीं वापस। चलो ठीक है, मेरे को तो वैसे भी ये देखना है कि हमारे अच्छे बच्चे, टॉपर बच्चे कहां तक पहुंचते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम ब्रेक दे देते हैं, ठीक है। हाँ डिनर ब्रेक। अब फिर उसमें बच्चे कहते हैं डिनर बना ही नहीं, क्या खाएं, हमारा भेजा खाइए, ज्यादा स्वादिष्ट लगेगा। बयालीस सौ फ्री फंड का है ना। हाँ ब्रेक दे देते हैं, ठीक है। अभी बीस मिनट का आपको दे देता हूं break till nine ten P M, ठीक है। इसके बाद अभी हमारे टॉपिक्स रह रहे हैं जी, भगिएगा मत, ठीक है। हमारे पास इसके बाद हम लोग करेंगे prism, spherical surface, plane surface, ठीक है, एंड थिन लेंसेज, ठीक है, तो आखिरी वाला टॉपिक ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब क्या कर सकते हैं भैया, आप लोग जो भी हैं, ये चैप्टर ऐसा है, रंगीन चैप्टर है, आखिरी में जाके इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है जो जब तक भाग जाओगे तो रिफ्लेक्शन पढ़ पढ़ के बुढ़ापा आ गया है, थिन लेंसेज वाला पार्ट छूट जाता है हर बार। तो वेट करिएगा बस, मैं तो यही बोलूंगा। ब्रेक तो देने का मन इसलिए नहीं करता कि बच्चा भाग जाता है फिर। जाइए भैया, खा पी के आइए। हाँ आइए आइए आइए।
हेलो हेलो हेलो, आवाज आ रही? हेलो हेलो हेलो, हाँ कहाँ गए जी? भग गए, हो गया ठाटा फीस। हाँ यस, कहाँ गए भैया इंटरपेंटस? आज ही आज ही, अभी तीन मिनट है, तीन मिनट है। हाँ हाँ पता है, पता है, नहीं पढ़ा रहे हैं, नहीं पढ़ा रहे हैं, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। इनको पढ़ना भी है और नहीं भी पढ़ना है। <laughs> गजब हमारा अंटर पंटर है जी यार, गजब हमारा अंटर पंटर है, का ही बताएं भैया, का ही बताएं। हाँ इनको पढ़ना भी बिल्कुल फ्रॉम द बेसिक है, B A double S C, और नहीं भी पढ़ना, अरे कहाँ जा रहा है, हाँ नहीं भी पढ़ना है, बड़ा दिक्कत है भैया मर्दबा, बड़ा दिक्कत बा। हाँ यस, हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई, आ रहे आ रहे हैं। अभी अभी भी लोग, कुछ लोग खा पी रहे हैं, खा लो खा लो खा लो, आराम से खा लो, ठीक है। हम्म यस, तो हमारे पास जो टॉपर हैं, नितिन था ना नाम, नितिन, नितिन था या क्या नाम था, हाँ नितिन था, मेलोडी था और ईवा पांडे थे, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही चल रहा है मामला, बिल्कुल टाइट मामला है, ठीक है। यस, optical instruments अलग से होएगा भाई, हाँ ये चैप्टर वैसे ही इतना बड़ा है, फिर बाद में वही बात हो जाती है, लास्ट को दो थप्पड़ मारो या पांच, लास्ट तो लास्ट है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता, उसको अलग से पढ़िएगा, ठीक है। आज हम लोग थिन लेंसेज तक बात करेंगे। हम्म। सर नीट वाले देख सकते हैं क्या भाई? तुम्हें क्या समझाएं हैं, तुम कैसे नीट क्रैक करोगे जब तुम्हें यही नहीं पता है कि देखने के लिए आंख चाहिए होता है, रेटिना चाहिए होता है, ऑप्टिक नर्व चाहिए होता है, खोपड़ी चाहिए होता है। वो तो at least I I am expecting that you might be having all these things, yes right. तो अगर आपके पास ये सारी चीजें हैं तो दिख तो रहा ही होगा। देखना चाहें, अब इंटेंट की बात है, देखना चाहें तो देखिए, नहीं देखना चाहें तो अब क्या ही कर सकता है ना। खोपड़िया के सामने आगे वर्चुअल रियलिटी के जैसे तो चिपकाए नहीं है, देखना है देखिए, नहीं देखना है मत देखिए, है ना। हाँ yes yes, I am very much fluent in English, but the only thing is I don't want to work in English wallah. Yes, so generally whenever they ask me, sir, are you comfortable in teaching in English? I say, क्या कह रहा है, हमको समझ भी ना आ रही। तो कहते हैं, ओहो, this guy can only speak in Hindi and cannot even write in Hindi. थोड़ा बहुत काम कर सकता है तो इसको ऐसे ही पढ़ाए थे। तो जब समझिएगा, जब आ, काम दिया जाता है कंपनी में तो थोड़ा सा काम चोरी भी करना जरूरी है, ठीक है। एक बहुत बड़े महापुरुष ने बोला था कि जब भी कंपनी का सैलरी इंक्रीमेंट होता है तो जनवरी फरवरी मार्च में होता है। मैंने कहा हाँ होता तो इसी समय है, काहे होता कभी सोचे? हाँ मैंने कहा नहीं, आप ही बता दीजिए, इतने ज्ञानी है तो। कहते सर्दी में रेवड़ी खाने का मजा आता है। मैंने कहा हाँ। कहते वैसे ही रेवड़ी मिलता है इंक्रीमेंट में तो उसी समय दिया जाता है। गर्मी में वैसे ही बन, इंसान बनना जाता है गर्मी से, अगर इंक्रीमेंट ढंग से नहीं हुआ तो गुस्सा आएगा, तो सर्दी में रेवड़ी और यही सब मिलता। <laughs> यस, मैंने कहा बहुत सही, तुम्हें रेवड़ी और वो मिलता होगा, हम पूरा गज्जक लेके खाते हैं। <laughs> हाँ यस, हाँ तुम्हारे यहाँ पे रेवड़ी दिया जाता होगा, हमारे यहाँ गज्जक मिलता, ठीक है। हम्म यस, आइए आइए आइए, हाँ आ जाओ भाई, आ गए सारे, कहाँ गए? हाँ आ रहे आ रहे आ रहे, जुड़ रहे जुड़ रहे जुड़ रहे।
यस, अरे एक मिनट एक्स्ट्रा हो गए भाई, रह गए हमारे कई सारे एंटर पंटर वहीं पे। अरे भैया गोंद के जैसे रह जाते हैं, थाली पर, थाली पर चिपक जाते हैं। यस, हम्म, चलिए भाई, हाँ हम तो आगे की कारवां स्टार्ट किया जाए। हम्म, हमारी सैलरी से क्या करेगा तू, हैं? क्या कर लेगा तू मेरी सैलरी से, ये बता। अभी तू नीट का सवाल पूछ रहा था, फिर अब तू सैलरी का सवाल पूछ रहा है। बेटा नीट हो जाओगे, N E A T, rank नहीं दिखेगी, ठीक है, बिल्कुल सपाट छोड़ के आओगे पेपर, नीट। हम्म, यस, आ जाओ भाई। हम्म, इनको दूसरों की सैलरी में बड़ा इंटरेस्ट है कि दूसरा कितना कमा रहा है, दूसरा कितना क्या। अरे तुम अपने पे मेहनत करो यार। हाँ यस, सैलरी में एस आता है भाई, सैलरी में सी लिखा हुआ है इसने। <laughs> इनको सैलरी मिले। <laughs> हाँ यस, इनको जब सैलरी का चेक मिलेगा ना तो वो कहेंगे सर ये रहा आपका चेक। तो कई दिन तक परेशान रहेगा, यार पैसा तो आया नहीं, पैसा तो आया नहीं। वो कहेंगे हमने आपको चेक क्यू वाला तो दिया ही नहीं, हमने चेक लिखा है बस, जाओ। <laughs> बेटा ऐसे ही मिलेगा, थोड़ा सा अंग्रेजी सुधार ले, ठीक है। हाँ सैलरी में सी लिखा हुआ है, मिलेगा मिलेगा, अच्छे से <laughs> मिलेगा तुम्हें। हाँ हाँ, आइए आइए आइए, यस यस, चलिए भाई स्टार्ट किया जाए। हाँ हमारे जेनजी जनरेशन की दिक्कत यह है कि वो करोड़ों से नीचे बात नहीं करते, ठीक है। इनको सीधे घर पे मिलता है सौ रुपए, दो सौ रुपए, ज्यादा से ज्यादा पांच सौ रुपए महीने का, मान लो हजार रुपए महीने का। इसके बाद इन्होंने लाख तो सुना ही नहीं है, लाख भी बीच में आता है, सीधे करोड़। हाँ कितने की जॉब चाहिए? सीधे करोड़, लाख वाख तो कुछ नहीं सर। हाँ जेब में कितना है सर? अभी तो जेब में है ही नहीं। <laughs> सीधे करोड़ों की बात चलती है हमारे जेनजी जनरेशन में। यस, अगर इनको जॉब भी चाहिए तो सीधे करोड़ों में चाहिए। आइए आइए आइए, चलिए भैया, हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो अब हम लोग जो नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, that is prism, spherical surface and plane, ठीक है। इसके बाद एक बार लास्ट डिटेक्शन, डिटेक्शन टेस्ट किया जाएगा, लास्ट, लास्ट डिटेक्शन टेस्ट है ना, थप्पड़ मार के चेक किया जाएगा, ए जिंदा है तू, ए अभी तो टॉपिक बचा है। <laughs> तो अगर लगा कि भैया बच्चा लोग ज्यादा लाश में बन रहा है तो बनने से पहले पहले हम थिन लेंसेज भी करा देंगे, और अगर लगा कि नहीं जीवित है तो एक ब्रेक यहां पर पॉसिबल है, ठीक है। अगर नहीं हुआ, लग रहा है कि मर रहा है, तो उसी समय इसको साथ में कराएंगे, अदरवाइज ब्रेक देके हम लोग इसको और करेंगे, ठीक है। तो चलिए भाई सबसे पहले हम लोग प्रिज्म के बारे में बात करते हैं, ठीक है। हाँ यस, अब सारे बच्चे सीरियस रहना, हाँ हैशटैग अपना चलाते रहना <laughs> जो आप स्टार्टिंग से कर रहे हो। भाई जरा ध्यान समझना, प्रिज्म हमारे पास है क्या, ठीक है। प्रिज्म अगर आप बात करें, ठीक है, प्रिज्म की अगर आप बात करेंगे तो ये एक रिफ्रैक्टिंग मीडियम है, ठीक है, this is a refracting medium, ध्यान से सुनना, ठीक है, this is a refracting medium bounded by two polygons, bounded by two polygons, इसके अंदर दो पॉलीगन्स होते हैं बेटा, ठीक है, एंड रेक्टेंगुलर मैट सरफेसेस, ठीक है, रेक्टेंगुलर मैट सरफेसेस, ध्यान से सुनना बेटा, अब सारे बच्चे सीरियस रहना, ठीक है, rectangular matte surfaces. Sir matte surfaces क्या होते हैं? जिन सरफेसेस के अबाउट आपका रिफ्रैक्शन हो रहा होता है उसको आप मैट सरफेसेस कहते हैं। हमारे सिलेबस में अगर आप देखें तो पॉलीगन अगर आपको लेना है तो आपने एक ट्रायंगल ले लिया, ठीक है, आपने क्या करा, यहां पर ट्रायंगल ले लिया, दो पॉलीगन ले लिए और इनको आपने ज्वाइन कर दिया है रेक्टेंगुलर मैट सरफेसेस से, ये आपका बन जाता है prism. This is called trihedral prism, ठीक है, this is called trihedral prism, ठीक है। अगर आप अपना पॉलीगन स्क्वायर करना चाहते हैं या रेक्टेंगल करना चाहते हैं तो दैट इज ऑल्सो पॉसिबल, ठीक है, दैट इज ऑल्सो पॉसिबल। आपने अपना पॉलीगन ये ले लिया और फिर ये आपके रेक्टेंगुलर मैट सरफेसेस हो गए बेटा, तो दिस इज रेक्टेंगुलर प्रिज्म, जिसको आप स्लैब भी कहते हैं, रेक्टेंगुलर प्रिज्म, इसको आप अपना स्लैब भी कह देते हैं। बात यह है सर हमारे पास इससे ऊपर भी अगर हम लोग चले जाएं तो हाँ कुछ मजा आ रहा है, ठीक है, तो पेंटाहेड्रल प्रिज्म भी आपका होता है, लेकिन ये हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। तो आपका कुछ इस प्रकार से, ठीक है, this is your pentahedral prism, ठीक है। तो हमारे पास ये प्रिज्म्स रहते हैं, पेंटाहेड्रल प्रिज्म। तो जरा यहां पर ध्यान समझना, दो आपके पॉलीगन रहते हैं, दो आपके पॉलीगन रहते हैं और बाकी आपके रेक्टेंगुलर मैट सरफेसेस होते हैं। जो भी लाइट आपकी रिफ्रेक्ट कर रही होती है वो इन मैट सरफेसेस पे, लाइट इस सरफेस पे जाएगी और इस सरफेस से निकल जाएगी, तो ये दोनों मैट सरफेसेस हमारे पास यूज हो रहे होते हैं, ठीक है। ये जो दोनों साइड के सरफेसेस हैं, these are your matte surfaces. नीचे वाला भी मैट है, लेकिन जो भी आपका रिफ्लेक्शन होता है वो मैट सरफेसेस के अबाउट ही होता है। अब बात आती है सबसे पहली जो चीज हमें ध्यान रखनी है, that is called angle of prism. कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर प्रिज्म में तो तीन एंगल हैं, तो इनमें से हमें कौन सा एंगल लेना है, ठीक है। तो angle between two matte surfaces, angle between two matte surfaces, आप उन दो मैट सरफेसेस की बात करेंगे about which refraction is occurring, about which refraction जो है हमारे पास अकर कर रहा है, about which refraction is occurring. ध्यान से सुनना, अगर मान लीजिए कि मेरे पास जो भी लाइट आ रही है वो इधर आई, फिर इधर गई, फिर इधर चली गई, तो ये आपका एंगल ऑफ प्रिज्म कहलाता है। इधर वाले एंगल से कोई लेना देना नहीं है। अगर मान लीजिए लाइट मेरी इधर आई, इधर गई, इधर चली गई, तो ये दोनों सरफेसेस के बीच का angle is your angle of prism. मान लीजिए कि मेरे पास लाइट यहां से आई, ऐसे और ऐसे चली गई, तो इन दोनों सरफेसेस का जो भी आपका इंटरसेक्शन होगा ये will be your angle of prism. सारे बच्चे थम्स अप करके बताएं कि आपको समझ आया। लाइट आपकी इधर आई, इधर हुई, फिर इधर चली गई, तो ये वाला जो आपका एंगल होगा this is your angle of prism. सारे बच्चे एक बार थम्स अप करके बताएं। लाइट हमारे पास मान लीजिए इधर आई, फिर इधर गई, फिर इधर चली गई, तो इन दोनों सरफेसेस का बीच का angle is your angle of prism. Light मान लीजिए सर इधर आई, इधर गई और फिर इधर चली गई, तो इन दोनों सरफेसेस के बीच का angle is angle of prism. Clear है क्या? जो भी दो सरफेसेस, वेरी गुड, जो भी दो सरफेसेस हमारे पास यूज हो रहे हैं रिफ्रैक्शन में, अगर आप उनको एक्सटेंड करें या फिर जरूरत नहीं भी है अगर एक्सटेंड करने की, उन दोनों सरफेसेस के बीच का एंगल ही हमारे पास एंगल ऑफ प्रिज्म है। वेरी गुड। अब बात आती है हमारे सिलेबस में ट्राईहेड्रल प्रिज्म है, इसमें इक्विलेटरल भी हो सकता है, स्मॉल एंगल भी हो सकता है, जो भी है। सारे बच्चे इस चीज के प्रोसेस को ध्यान रखें, क्योंकि प्रिज्म के सवाल में छोटी-छोटी चीजें बहुत मैटर करती हैं और सवाल अच्छे खासे आए हैं। मान लीजिए कि हमारे पास एक सरफेस पर लाइट यहां पर आके एंटर करती है, this is your angle of incidence I, तो ये इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू। तो सारे बच्चे मेरे को बताएं, जब भी लाइट यहां से रेयरर से डेंसर जाएगी, हां या ना में, तो टुवर्ड्स नॉर्मल शिफ्ट हो जाएगी। लाइट को जाना कहीं ना कहीं यहां चाहिए था, this is the direction of light, लेकिन ये टुवर्ड्स the normal हमारे पास कहीं ना कहीं ये से शिफ्ट हो जाएगी, हां या ना? सारे बच्चे प्लीज फोकस रखना बेटा, प्लीज इधर फोकस रखना, ठीक है। यस, हमारे पास ये यहां पर होएगा आपका R one. Yes, very good. अब लाइट दूसरे सरफेस पर जाके हमारे पास हिट करती है, तो ये हमारे पास नॉर्मल आया बेटा, ठीक है। और लाइट जब भी डेंसर टू रेयरर जाती है, जानी इधर चाहिए, तो ये shift away from the normal ये हो जाएगा, this is your angle of emergence E. तो ये दूसरे सरफेस पे जब जाती है तो this is your angle R two. ये दोनों सरफेसेस के बीच में हमारे पास this is your angle of emergence, angle of prism A. बेटा सारे बच्चे, इट्स माय रिक्वेस्ट, आप अगर यहां पर हैं तो एटलीस्ट अपने समय को ढंग से यूटिलाइज कर लीजिए। दस बारह दिन बचे हुए हैं आपके पास।
फिर आपको ना भगवान भी आपकी मेहनत को देख के ही रिजल्ट देता है। फिर आप आखिरी में ये मत रोना यार मेरे पास मौका था और फिर मैंने करा नहीं सर, अब मैं क्या कर सकता हूँ। तो उसमें ना ही कुछ टीचर करेगा ना ही कुछ पेरेंट्स कर पाएंगे, ठीक है। करना एट द एंड आप ही को है। तो अगर आप यहां पर जग, अगर देखो आपको नहीं पढ़ना है आप जा सकते हैं, ठीक है, एटलीस्ट आप कोई गलत चीज कर रहे हैं तो उसको ढंग से कर लीजिए, ठीक है। ये बीच वाला हिस्सा मेरे को नहीं समझ आता है और फिर मैं इन बीच वाले हिस्से के बच्चों को ना समझा भी नहीं पाता हूं कि एक्चुअली में लाइफ जीनी कैसे है, क्योंकि आपका हमेशा एटीट्यूड ये रहता है। अगर आप यहां पर हैं तो पूरे कंसंट्रेशन के साथ सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखना है, ठीक है। और जो मैं चीज पूछ रहा हूं बेटा प्लीज उस पर ध्यान रखना है, ठीक है। इनिशियल डायरेक्शन ये थी, लाइट एक्चुअली में अगर आप देखें जा इधर रही है, this is your emergent ray, तो ये जो आपका एंगल हुआ है बेटा, this is your angle of deviation delta. Clear? अब इसमें नोट्स बनाने से पहले जरा कुछ पॉइंट्स को देखना। देखो यहां पर एक आपका स्नेल्स लॉ लगाया जा सकता है, यहां पर आपका स्नेल्स लॉ लगाया जा सकता है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या है? सबसे पहला अगर आप देखें इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप स्नेल्स लॉ लगा सकते हैं, one into sine E is equal to mu into sine R one आप लगा सकते हैं। सेकेंड पॉइंट पर भी सर स्नेल्स लॉ लगा सकते हैं, mu into sine R two is equal to one into sine E. ये हमारे पास दो इक्वेशंस तो आपके स्नेल्स लॉ की हो गई। अभी रुक जाओ बेटा, नोट्स में अभी नहीं डालना। दो इक्वेशंस आप कभी भी स्नेल्स लॉ की यहां पर लगा सकते हैं। क्लियर? कभी भी आप स्नेल्स लॉ की यहां पर लगा सकते हैं। अगर आप देखें तो ये वाला नॉर्मल 90 डिग्री पर है, ये वाला नॉर्मल 90 डिग्री पर है, तो आपका A प्लस ये वाला अगर एंगल मैं O कह दूं, ध्यान समझना, angle A plus angle O दोनों का समेशन थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका है, angle A plus angle O ये हमारे पास 180 डिग्री होता है, ठीक है। और अगर आप उस ट्रायंगल में बात करें R1 plus R2 plus angle O भी आपका 180 डिग्री है। जब आप इन दोनों के हिसाब से वन, इन दोनों को इक्वेट करेंगे तो A की वैल्यू आपके लिए हमेशा आएगी R1 plus R2। ध्यान से देखिए, एंगल ऑफ इंसिडेंस से कोई लेना देना यहां पर नहीं है। कभी भी आपका कोई भी एंगल ऑफ इंसिडेंस हो, ये R1 plus R2 की वैल्यू हमेशा ही A के बराबर हमारे पास रहती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, फोर्थ हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो लाइट में डिविएशन क्रिएट हुआ है, प्रिज्म ने जो लाइट को बेंड करा है, डिविएशन की अगर आप बात करें तो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से आप इस सवाल को लगाते हैं। वैसे ये वाला एंगल इसका और इसका समेशन आएगा, तो देखना ये एंगल आई है तो ये पूरा एंगल आई होगा, this is I minus R one, this is E minus R two. तो डेल्टा की अगर आप बात करें तो I minus R one plus E minus R two के हिसाब से एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आता है I plus E minus A.
ये आपका हमारे पास फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। क्लियर? ये हमारे पास फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास यहां पर होता है। तो प्रिज्म ने एक लाइट को कितना एंगल बेंड करा, अगर आपको निकालना है तो angle of incidence plus angle of emergence minus prism angle जो भी है हमारे पास उससे निकाला जाता है। सारे बच्चे अब नोट्स लिख लीजिए, ये पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? वेरी गुड, लव यू बेटा। Next is minimum deviation and maximum deviation. एक प्रिज्म में से कब मिनिमम डिविएशन होता है तो उसकी क्या-क्या कंडीशंस हैं आपको पता होना चाहिए। ग्राफ की तो बात हम करेंगे अभी, ठीक है। सारे बच्चे देखना, पहले मैं मिनिमम डिविएशन की कंडीशंस लिखता हूं, ठीक है। Condition for minimum deviation for delta minimum. मुझे पता है आप में से कई बच्चों को याद आ रहा होगा। सबसे पहली कंडीशन है कि अगर angle of incidence is equal to angle of emergence है देन डिविएशन इज मिनिमम। और जब डिविएशन आपका मिनिमम होता है बेटा तो याद रखना डेल्टा मिन की वैल्यू आएगी टू आई माइनस ए, ये आपका रहता है। नेक्स्ट, अगर आपका आई और ई बराबर हो जाए बेटा, अगर आपका आई और ई बराबर हो जाए तो R1 और R2 बराबर हो जाएंगे, ध्यान रखना। Next important condition is R1 is equal to R2 and this is equal to A by two आपका यहां पर हो जाता है। यस, थिन प्रिज्म पर आ रहे हैं sir. What is the meaning of delta? Delta is the representation of, this is the representation of deviation. Light कितना बेंड हो चुकी है अपने ओरिजिनल डायरेक्शन से, this is called deviation. Delta is the representation of deviation, ठीक है। क्योंकि लाइट को जाना इधर चाहिए था, ध्यान से देखना, लाइट को जाना इधर चाहिए था, this is your initial direction of IR, और लाइट गई कहां पर है, this is your emergent ray. तो कितना एंगल बेंड हो गया, that is your deviation angle. Clear? Very good. तो हमारे पास ये कंडीशन आती है। अगर आप यहां पर स्नेल्स लॉ को ध्यान से देखें, ये वाला है हमारे पास म्यू इंटू साइन, यहां पर आई आएगा, ठीक है। यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर वन इंटू साइन आई, ठीक है, वन इंटू साइन आई ये होगा बेटा, ठीक है। तो अगर आप यहां पर देखें तो स्नेल्स लॉ वाली में तो one into sine I is equal to हमारे पास म्यू इंटू साइन ऑफ, आप यहां पे लिख सकते हैं आर की जगह ए बाई टू लिख सकते हैं, और आई की वैल्यू अगर आप निकालें तो sine of delta min plus A by two divided by sine of A by two. सारे बच्चे एक बार दिल बनाएं कि आपको ये याद है, that is equal to mu. Minimum deviation के कंडीशन पर आप refractive index of the slab, uh, prism आप निकालते थे, तो ये ये कंडीशंस हमारे पास रहती हैं। और इसी कंडीशन में अगर आप नोटिस करें तो जो प्रिज्म होता है, लाइट हमारे पास सिमेट्रिकली आती है, सिमेट्रिकली चली जाती है, ठीक है। तो ये R R reflect refracted ray parallel to base होती है। सारे बच्चे एक बार दिल बनाए, पैरेलल टू बेस हमारे पास होती है। यस और नो? एक बार दिल बनाइए बेटा। जितने भी बच्चे यहां पर बचे हैं, मेरे को पता है, मैं इसीलिए ब्रेक नहीं दे रहा था क्योंकि कुछ बच्चे क्या होते हैं ना, बस जाने का बहाना ढूंढते हैं, और मैं जितनी भी बुरी इंटेंशन से भी पढ़ाऊं तो मैं चाहता हूं कि कुछ बच्चे सीख के ही जाएं, इसीलिए मैं ब्रेक देना से हिचक रहा था, तुम देख सकते हो, ठीक है। चलिए कोई नहीं, अब जो पढ़ने वाला बच्चा होता है ना, जब सिलेक्शन होता है ना, फिर वो बच्चे दूसरे की कहानी देखते हैं और कहते हैं यार ये बच्चा कैसे कर गया, ये बच्चा उसी कंटेंट से पढ़ के निकला है बेटा, उसी मेहनत से करके निकला है टीचर के साथ। लेकिन बस वही बात है, जो आप में और आपके कंपटीशन में डिफरेंस है ना, जो आपके साथ जो पढ़ रहा है उसमें जो डिफरेंस है वही आपकी रैंक पीछे कर रहा है, और कुछ भी नहीं है। इनपुट सभी का सेम है, ठीक है। अब आपको लगता है कि टीचर में कोई ऐसी खास बात हो जिससे आपका इंप्रूवमेंट हो जाएगा, वो होता ही नहीं है। समझ लीजिए इस बात को, टीचर एक लेवल तक आपको इंपैक्ट करता है, उसके बाद आप कितना इनपुट डाल रहे हैं सारी चीजें उस पर आ जाती हैं, और आप अपने कंपटीशन को कभी देखते ही नहीं है कि भाई वो कितनी मेहनत कर रहा है, वो क्या कर रहा है, वो कैसे फोकस बना रहा है। आपको सिर्फ अपने से मतलब है। और फिर जब आपके मार्क्स नहीं आते, आप घूम के आ जाते हैं टीचर पर कि भाई टीचर ने ऐसा क्या चीज नहीं कराई जिससे मेरे मार्क्स नहीं आए। समझिएगा ये चीज, इनपुट सभी स्टूडेंट को सेम मिल रहा है, उसके बाद वो बच्चा उस कंटेंट के साथ क्या कर रहा है, अगर वो जस्टिफाई कर रहा है उस कंटेंट के साथ, मेहनत कर रहा है, तो आप उससे पीछे ही होंगे। उसी कंटेंट को आप मेहनत कर लीजिए, आप कई लोगों से आगे निकल जाएंगे। सीधी बात है, कड़वी बात लग रही होगी, लेकिन रियलिटी है कि आप अपने कंपटीशन को समझ नहीं पा रहे हैं आखिरी के दस बारह दिन से पहले भी, ठीक है। चलिए कोई नहीं, अगर मैं इसका डिविएशन का ग्राफ बनाऊं, ध्यान से समझना, ठीक है, तो याद रखना जो आपका deviation versus angle of incidence का ग्राफ होता है, तो ये कुछ बच्चे कहते हैं पैराबोलिक ग्राफ है, नहीं भैया, ये हमारे पास पैराबोलिक ग्राफ नहीं होता है, ठीक है। ये हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स ग्राफ है, असिमेट्रिकल ग्राफ है, ये हमारे पास असिमेट्रिकल ग्राफ है। एग्जाम में कहीं पर भी आप पैराबोला, हाइपरबोला कुछ मत बोलना, इसका कोई नाम नहीं है, असिमेट्रिकल ग्राफ है। ये ग्राफ हमारे पास अगर आप देखें, जब angle of incidence equal to angle of emergence होता है, तब इसका डिविएशन मिनिमम आता है, that is equal to two I minus A.
क्या आपको याद आ रहा है मेरे एंटरप्रेन्योर्स की एक पर्टिकुलर एंगल पर डेविएशन मैक्सिमम होता है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होता है? सारे बच्चे very good. Arihant Jain, I think आपका नाम मैंने वहां पर भी पढ़ा था, आप सही से जवाब दे रहे हैं, वेरी गुड। बेटा जब आपका angle of incidence is equal to pi by two, कई बच्चे मिनिमम डेविएशन पढ़ के जाते हैं, मैक्सिमम की बात ही नहीं करते। When angle of incidence is equal to pi by two, then deviation is maximum. Sir ये होगा कितना? आपका डिविएशन होता है i plus E minus A, तो आप i की वैल्यू पाई बाय टू रखेंगे। सर e कितना होगा? वो तो बेटा आपका स्नेल्स लॉ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, बहुत सारी चीजें से निकालने के बाद पता लगेगा। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जब आपका angle of incidence is pi by two तब आपका डिविएशन मैक्सिमम होता है। कुछ कहानी ऐसी सी है। ये जो आपका प्रिज्म है ध्यान से देखना, ठीक है। जब आपकी लाइट यहां पर पाई बाय टू पर आ रही है तो ये आपका आर वन हुआ, ये आपका are to हुआ, और लाइट आपकी यहां से निकल रही है ऐसे। तो मैक्सिमम डिविएशन आपको कब मिलता है? मैक्सिमम डिविएशन आपको यहां पर मिलता है बेटा, डेल्टा मैक्स आपको तब मिलता है जब angle of incidence is equal to pi by two. जब आपका angle of incidence pi by two होता है तब आपका डिविएशन मैक्सिमम होगा। होगा कितना वो आपको निकालना पड़ेगा। एंगल ऑफ इमरजेंस तो बेटा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर डिपेंड करेगा, तो आपको कैलकुलेट आउट करना पड़ सकता है। क्लियर? आप कैलकुलेट आउट कर सकते हैं। अब बात आई सर इसी ग्राफ को अगर आप नोटिस करें तो मैक्सिमम डेविएशन तो सर दो एंगल के लिए हमारे पास आ रहा है, है ना। कौन कौन मेरे को बताएगा ये दूसरा एंगल कौन सा होता था? सारे बच्चे मेरे को बताना ये दूसरा एंगल कौन सा होता था। टीआईआर की बात करेंगे बेटा, ठीक है। दूसरा एंगल हमारे पास देखो, दो एंगल्स के लिए डेल्टा मैक्स आपका आ रहा है, that is pi by two plus E minus A, लेकिन दूसरा एंगल कौन सा होता है? कौन सा? रिवर्स कर दीजिए सर, वेरी गुड बेटा। अगर आपकी यही वाली लाइट, ध्यान सुनना, अगर ऐसे आई होती, ये इंसिडेंट होती, ये ऐसे जाती, ये ऐसे चली गई होती, तब आपका डेविएशन एंगल ये निकाल रहे होते। तो नोटिस करिए, ध्यान से सुनना, अगर आपने लाइट को रिवर्स कर दिया, वेरी गुड, अगर आपने लाइट को रिवर्स कर दिया तो ये ऐसे ही चली जाएगी। तो इनिशियल डायरेक्शन ये थी, जा इधर रही है, डेविएशन मैक्सिमम। ये वर्टिकली अपोजिट है बेटा, तो याद रखना इस जब आपका angle of incidence is equal to pi by two, Whatever will be angle of emergence, whatever will be angle of emergence in this case, in this case is the second angle, is the second angle, ये दूसरा एंगल है at which, at which deviation is maximum. क्या आपको ये बात समझ आई? दिल बनाइए, यस और नो, यस और नो। हाँ, लॉ ऑफ रिवर्सिबिलिटी, लाइट को अगर आप इधर से भेजेंगे तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। यही एंगल जो था, मान लीजिए 30 डिग्री था, तो 30 डिग्री पर लाइट ऐसे जाएगी तो डिविएशन वर्टिकली अपोजिट है बेटा, तो ये दूसरा एंगल होगा जहां पर डिविएशन एक पाई बाई टू होता है, और इस पाई बाई टू के हिसाब से जो भी दूसरा एंगल आएगा वही आपका दूसरा एंगल मिलेगा जहां पर डिविएशन मैक्सिमम है। Very good, very good, love you बेटा। अब एक बच्चे ने बोला था सर एक प्रिज्म में टीआईआर की कंडीशन क्या है, ध्यान से समझना। मान लीजिए कि मेरे पास एक प्रिज्म है, ठीक है, मेरे पास एक प्रिज्म है। क्वेश्चन के फॉर्म में अगर मैं बोलूं what is the condition, what is the condition, ठीक है, for which light is always, light is always reflected from, uh, reflected from other matte surfaces, ठीक है, light is always reflected from second matte surface. Light कभी भी पार ना कर पाए, लाइट कभी भी इसको पार ना कर पाए, उसकी क्या कंडीशन थी? वेरी गुड, कई सारे बच्चे इसको बता पा रहे हैं। समझना, मैंने क्या बोला कि लाइट कभी भी पार ना कर पाए, तो let's do one thing, light का एंगल ऑफ इंसिडेंस मैं कर देता हूं 90 डिग्री। सर इससे क्या होगा, लाइट एंटर करेगी क्रिटिकल एंगल पर, और दूसरे साइड पर, ध्यान से समझना, दूसरे साइड पर जो आपका ये वाला एंगल होगा, this is A minus theta C. मेरे वर्ड्स को ध्यान से सुनना मेरे एंटरप्रेन्योर। मैंने कहा, क्यों कहा उसका रीजन मैं आपको एक और बार समझाऊंगा, सेकंड लेयर में वो समझाऊंगा। मैंने कहा कि अगर लाइट एंगल ऑफ इंसिडेंस 90 पर आ रही है तो लाइट क्रिटिकल एंगल पर एंटर करेगी। आप कहोगे सर क्यों? अरे भाई जब लाइट क्रिटिकल एंगल पर हिट करती थी तभी तो ऐसे निकलती थी, तो उसका रिवर्स कर दिया मैंने, कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो लाइट हमारे पास आई, क्रिटिकल एंगल पर हिट हुई। Are to की वैल्यू क्या होगी? A is equal to theta C plus R two, R two की वैल्यू होगी A minus थीटा C। मैंने कहा डेंसर से रेयरर जब भी लाइट जाएगी तभी टीआईआर की कंडीशन बनेगी। लव यू बेटा, कई बच्चे रिवाइज करके आए हैं, लव यू। तो मैं कहूंगा अगर आपका R2 का एंगल इज ग्रेटर देन और equal to theta C, TIR total internal reflection हो जाएगा। और R2 की वैल्यू क्या है? A minus theta C is greater than और equal to theta C, A is greater than और equal to twice of theta C, A is greater than और equal to twice of sine inverse of one by one by mu. अगर आपका ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, लाइट का टीआईआर हो ही जाएगा, लाइट कभी भी इस सरफेस से पार नहीं हो पाएगी। अब दूसरा सवाल ये आता है जिनके अंदर ये आया कि सर आपने ये क्यों लिया? मैंने ये इसलिए लिया, मेरे वर्ड्स को अगर आप ध्यान से सुनोगे तभी समझ पाओगे। मैंने ये इसलिए लिया बेटा, इन्होंने कहा है कि कभी भी लाइट बाहर नहीं निकलनी चाहिए। मेरे हिसाब से अगर 90 डिग्री पर लाइट बाहर नहीं निकली तो अगर आपने एंगल यहां पर कम किया, 60 डिग्री करा, तो ये क्रिटिकल एंगल से कम पर हिट करेगी। यहां कम हुआ तो यहां पर एंगल क्रिटिकल से ज्यादा हो जाएगा, तो लाइट तो हमेशा ही टीआईआर करेगी। दिल बनाइएगा मेरी बात पर, 90 डिग्री पर अगर टीआईआर हो रहा है तो किसी भी एंगल पर टीआईआर होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि 90 डिग्री से अगर आपने एंगल कम किया, आई कम हुआ तो आर कम होगा, आर कम हुआ तो दूसरी साइड क्रिटिकल एंगल से ज्यादा पर ही हिट होगा, इसकी श्योरिटी हो गई, तो ये हमेशा ही टीआईआर कर रहा होगा। बोलिए भैया क्लियर हुआ क्या? हाँ या ना? वेरी गुड। तो टीआईआर इन प्रिज्म की हमारी ये कहानी थी, ठीक है। नेक्स्ट, इसके बाद आता है हमारे पास स्मॉल एंगल प्रिज्म। इसी में डिस्पर्जन हमारे पास देखना है, ठीक है। स्मॉल एंगल प्रिज्म हमारे पास क्या होते हैं? एक ऐसे प्रिज्म्स, ठीक है, जिनका angle of prism is less than, angle of prism आपका लेस देन 5 डिग्री है। जनरली बुक्स में 5 डिग्री लिखा जाता है, कुछ बुक्स में 10 डिग्री भी है, ठीक है। सेफर साइड पर कर देते नहीं तो बच्चे खून पी जाएंगे। 10 डिग्री लेस देन अगर 10 डिग्री है, वैसे तो एक्चुअली में 5 होता है, लेकिन कुछ बुक्स में 7 8 भी लिखा होता है, कईयों में 10 भी होता है। JEE में क्वेश्चन है, एक बार देख लेता हूं, उन्होंने 6 डिग्री या कितना दिया हुआ है हमारे पास। एंगल ऑफ प्रिज्म 6 डिग्री है, हाँ तो 6 डिग्री वही उसी के आसपास आपको मिल जाए। जब आपका angle of prism is less than 10 degree, इसको आप कहते हैं थिन प्रिज्म। अब दिक्कत क्या होती है, कई बच्चों को ये लगता है सर एक ट्रायंगल में, एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का समेशन 180 है, अगर एक एंगल इतना छोटा है तो दो एंगल तो बड़े होंगे। बात आपकी बिल्कुल सही है। तो सर हम उसको थिन एंगल प्रिज्म क्यों कह रहे हैं? इसलिए कह रहे हो बेटा क्योंकि लाइट जिन सरफेसेस से आपकी हिट करती है, ठीक है, उन सरफेसेस के बीच का एंगल स्मॉल होना चाहिए। लाइट अगर आपकी ऐसे गई तो ये आपका थिन प्रिज्म नहीं है, लाइट अगर आपकी ऐसे गई तो ये आपका थिन प्रिज्म नहीं है। जिन दो सरफेसेस के, वेरी गुड, जिन दो सरफेसेस के बीच में रिफ्रैक्शन हो रहा है उनके बीच का एंगल 5 या 10 डिग्री से कम है, तब आप थिन प्रिज्म इसको कहते हैं। समझिए, आपका अगर ए स्मॉल है तो ऑब्वियस सी बात है which is R one plus R two, ये भी R one and R two ये भी स्मॉल हुए, और अगर आपके R one R two small हुए तो आपका आई एंड ई ये भी स्मॉल होंगे। तो आपका हर जगह स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन लगता है, स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशंस आपके यहां पर वैलिड हो जाते हैं। तो जो भी लाइट आपकी जा रही है इसका जो डिविएशन आता है, deviation is equal to mu minus one into A करके आता है, फिक्स होता है। ध्यान सुनना, आपका एंगल ऑफ प्रिज्म फिक्स है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू फिक्स है। तो समझना, एक थिन प्रिज्म का जो डिविएशन है, thin deviation by thin prism is fix, deviation by thin prism जो होता है बेटा वो हमेशा क्या होता है, फिक्स होता है। सारे बच्चे इसको नोट्स में लिखिए और सारे बच्चे बताइए हाँ या ना, यस और नो। डिराइव कर सकते हो इस फॉर्मूले को, कोई जरूरत नहीं है, लेकिन सीधी सी बात है, आप I plus E minus A जो हमारे पास था, स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन लगाएंगे स्नेल्स लॉ में, डिराइव हो जाएगा, इसमें कोई बात नहीं है, लेकिन ये याद रखना बहुत जरूरी है। Yes, mu minus one into A, mu fix है, ए फिक्स है, तो इसका डिविएशन एक फिक्स क्वांटिटी होती है। वेरी गुड। अब जरा ये चीज समझना, ठीक है, जरा ये चीज समझना कि अगर मान लीजिए मेरे पास एक थिन प्रिज्म है, ठीक है, अगर मेरे पास एक थिन प्रिज्म है जिसका एंगल ऑफ प्रिज्म जो आप यहां पे ले रहे हैं दैट इज ए, मैंने इस पर लाइट डाली है, ठीक है, मैंने इस पर लाइट डाली है violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, which is white light. सारे बच्चे इस चीज को समझना, तो जानी लाइट इधर चाहिए थी, है ना, इस फिनोमिना को हम कहेंगे आगे डिस्पर्जन। देखो भाई, रिवाइज करने का इससे बेटर ऑप्शन नहीं होता कि आप टीचर के साथ मेन मेन पॉइंट्स रिकॉल करते चले जाएं, खुद से पढ़ोगे कई घंटे लगा दोगे, ठीक है। व्हाइट लाइट को भेजा, जानी इधर चाहिए थी, लेकिन होता क्या है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red की बात करोगे तो वेवलेंथ का ऑर्डर ये है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का ऑर्डर ये है, और अगर आप डिविएशन की बात करें तो इसका डिविएशन होता है mu minus one into A.
कई बच्चे सर ए का यूनिट आप डिग्री या रेडियंस दोनों में कहीं पर रख सकते हैं, ऑप्शन के हिसाब से आप देख लेंगे, ठीक है। सर अभी तो आप कह रहे थे कि सर डिविएशन फिक्स होता है, अब आप कह रहे हो डिविएशन वेरी करने वाला है, क्यों? मोनोक्रोमेटिक लाइट, ठीक है, इसमें याद रखना फिक्स है फॉर मोनोक्रोमेटिक। जब आपकी सिंगल वेवलेंथ है, जब आपकी सिंगल वेवलेंथ है तो इसका डिविएशन फिक्स होता है। लेकिन अगर आपकी मोनोक्रोमेटिक लाइट नहीं है, विबग्योर मतलब व्हाइट लाइट है जिसमें सारे कलर्स हैं, तो समझना डिविएशन का ऑर्डर भी ऐसा होता है, जिसका म्यू ज्यादा उसका डिविएशन ज्यादा। तो अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको रेड कलर यहां मिलेगा और वॉयलेट कलर ज्यादा डिविएट होके यहां मिलेगा। तो ये कुछ ऐसे कलर स्प्रेड आउट हो जाते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, ठीक है, यहां पे लिख देता हूं violet, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ऐसे हो जाते हैं। क्लियर? ये डेल्टा ऑफ रेड है, that will be mu of red minus one into A, इसका म्यू अलग है। डेल्टा ऑफ वॉयलेट आपका अलग होता है बेटा, mu of violet minus one into A. हाँ या ना बेटा? प्लीज इट्स माय रिक्वेस्ट, जो स्टार्टिंग में आप लोग डिसिप्लिन दिखा रहे थे, मैं आप सभी लोगों से वही रिक्वायर करूंगा कि भैया एटलीस्ट उतना शो करिएगा। ये सारे कलर्स इस एंगल में डिस्पर्स हुए हैं, ध्यान सुनना। ये जितने भी आपके कलर्स हैं ना बेटा, सभी का वेवलेंथ अलग था, वेवलेंथ अलग हुआ तो म्यू अलग है, म्यू अलग हुआ तो डिविएशन अलग है। रेड का अलग डिविएशन, ऑरेंज का अलग, yellow, green, blue, indigo, violet, सबका अलग अलग डिविएशन आएगा। तो एक टर्म होता है, this is called angle of dispersion, this is called angle of dispersion. This is nothing but delta violet minus delta red. ध्यान से देखिए कितने एंगल में लाइट हमारे पास स्प्लिट हुई है, कितने एंगल में लाइट हमारे पास स्प्लिट हुई है, this is called angle of dispersion. तो अगर आप यहां पे निकालेंगे तो थीटा की वैल्यू आएगी mu of violet minus mu of red into A. Value डालेंगे तो थीटा की वैल्यू आपके पास ये आती है। हाँ या ना सारे बच्चे? यस। अब मैं आप सभी लोगों से पूछूंगा इनमें से कौन से कलर का मीन वेवलेंथ होता है, मीन कलर कौन सा है, ठीक है, या फिर मीन वेवलेंथ किसका होता है। जरा देखा जाए कौन कौन रिवाइज करके बैठा है और सही में इंटेंट उसका रिवीजन का है इस लेक्चर में। Very good. Yellow colour is called mean colour, इसलिए नहीं कि ये मतलबी है, इसलिए क्योंकि इसका वेवलेंथ होता है 4000 के आसपास, इसका वेवलेंथ होता है 8000 के आसपास, और जब आप एवरेज लोगे तो 6000 के आसपास आएगा, और येलो कलर का जो वेवलेंथ है वो 6000 के आसपास आता है, इसीलिए हमारे पास ये मीन वेवलेंथ कहलाता है या मीन कलर कहलाता है। एक टर्म होता है dispersive power, जिसको आप ओमेगा से लिखते हैं। डिस्पर्सिव पावर हमारे पास किसी भी प्रिज्म का क्या होता है, कितना डिस्पर्स करा, angular dispersion divided by mean deviation. तो अगर आप देखेंगे तो mu violet minus mu red divided by mu of yellow minus one, ये आपका होता है डिस्पर्सिव पावर। सारे बच्चे इसको नोट डाउन करें और बहुत इंपॉर्टेंट चीजों को अभी हम लोग क्वेश्चन के फॉर्म में देखेंगे। प्लीज सारे किस किस को ये सारे पॉइंट्स रिकॉल हो रहे थे एक बार दिल बना देना, क्योंकि मुझे चाहिए, क्योंकि देखो प्रिज्म के सवाल जिन बच्चों के अटकते हैं ना, उनका रीजन ही एक है कि आपको छोटी छोटी चीजें रिकॉल नहीं हो रही। दिल एक बार बना दीजिए, साइड से मेरे को दिख रहे हैं दिल आते हुए कि आपको ये छोटी छोटी चीजें याद थी। और देखना अभी हम लोग जब PYQs करेंगे तो ये छोटी छोटी चीजें कितनी मैटर करती हैं। वेरी गुड। एक हमारे पास होता है कॉम्बिनेशन ऑफ प्रिज्म, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ प्रिज्म, ठीक है, दो प्रिज्म का कॉम्बिनेशन है। अगर वो कले, कहे कि deviation without dispersion, deviation without dispersion, दो प्रिज्म को ऐसे जोड़िए कि डिविएशन हो रहा है, ठीक है, डिविएशन तो हो रहा है लेकिन डिस्पर्जन नहीं हो रहा। कहने का मतलब कुछ ऐसा सा होता है, ठीक है, थोड़ा सा डायग्राम बनाना टफ होता है लेकिन कुछ ऐसा सा है। दो प्रिज्म आपने लिए, व्हाइट लाइट आपकी जा रही है, ठीक है, तो जानी इधर चाहिए थी विदाउट डिस्पर्जन, तो ये कुछ ऐसा हो जाता है कि red light, red, violet, violet, ठीक है, और हमारे पास, ठीक है, कुछ ऐसा हो जाता है कि डिविएशन तो हो, ठीक है, ये बिल्कुल ऐसे ही आ रहा है यार, ओहो, कुछ हमारे पास यहां पर आपको डिविएशन मिल जाए लेकिन डिस्पर्जन ना हो, ये पूरी आपकी व्हाइट लाइट हो जाए, वापस रिकंबाइन कर जाए, इसकी क्या कंडीशन है, ठीक है, ये हमारे पास डेल्टा आपके पास रहे, ठीक है, सारे बच्चे ध्यान से देखना, वेरी गुड। ये कह रहे हैं डिविएशन तो हो लेकिन डिस्पर्जन ना हो, तो यार अगर डिस्पर्जन ना हो तो theta of prism one must plus theta of prism two, दोनों का समेशन आपका क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, कि एंगुलर डिस्पर्जन ना हो इनके बीच में, कलर स्प्रेड आउट ना करें। तो आप यहां पे क्या कंडीशन बनाते हैं, mu violet of one minus mu red of one into A one plus mu violet of two minus mu red of two into A two का जो समेशन है वो जीरो हो जाए। तो आप A2 की वैल्यू जब आप निकालते हैं तो ये आता है minus of mu violet one minus mu red one into A one divided by mu of violet two minus mu of red two. ये कंडीशन आती है। इसको याद करने की जरूरत नहीं है मेरे एंटरप्रेन्योर्स, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, बस कंडीशन याद रखना। वो कह रहे हैं कि विदाउट डिस्पर्जन, नो डिस्पर्जन, और अगर आपका डिस्पर्जन नहीं हो रहा है तो जिस एंगल में लाइट निकली थी पहले प्रिज्म से उतना ही रिकंबाइन कर जाए, तो दोनों का एंगुलर डिस्पर्जन का समेशन जीरो हो जाए। क्लियर? अब एक और कंडीशन है, उन्होंने बोला डिस्पर्जन विदाउट डिविएशन, डिस्पर्जन तो हो जाए, ठीक है, विदाउट डिविएशन, डिविएशन ना हो। तो ये कैसा होता है बेटा, दो प्रिज्म्स का कॉम्बिनेशन की आप बात करते हैं, ठीक है, कि आपकी व्हाइट लाइट यहां थी, ठीक है, और कुछ ऐसा सा हो जाए कि रेड यहां पर गया, फिर रेड यहां पर गया, ठीक है, हमारे पास रेड यहां पर गया, वॉयलेट आपका यहां पर है, ठीक है, और वॉयलेट आपका यहां पर है, इन दोनों का जाने का रास्ता कुछ ऐसा हो, ठीक है, कि डिविएशन नहीं हुआ, हमारे पास डिविएशन नहीं हुआ, उसकी बात हो रही है। तो डिविएशन टोटल आप जीरो कर दो, तो आप कहेंगे हमारे पास mu one minus one of A one plus mu two minus one of A two का जीरो। तो ए टू की वैल्यू आपके लिए कितनी आएगी बेटा, minus of mu one minus one into A divided by mu two minus one. आप इन दोनों का एंगुलर डिविएशन को जीरो कर दीजिए जोड़ के, आपका डेल्टा नेट जीरो हो जाए। बस डिस्पर्जन की बात हो तो थीटा जीरो कर दीजिए, डिविएशन विदाउट डिविएशन की बात होगी, लाइट डिविएट नहीं कर रही, स्कैटर कर चुकी है लेकिन जा उधर ही रही है, तो डिविएशन जीरो कर दीजिए, आपका सवाल हो जाएगा। क्लियर? क्लियर? Very good. तो चलिए जरा इतने सारी चीजों पर अब हम लोग सवाल करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए देखा जाए पहला सवाल बेटा, ओए होए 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 होए, हाँ पहला सवाल हमारे पास, चलिए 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 भाई देखो, अगर वो कह रहे हैं कि डिस्पर्जन नहीं होना चाहिए तो दो प्रिज्म चाहिए, एक प्रिज्म से कभी भी आप ऐसा नहीं कह सकते कि यार डिस्पर्जन भी ना हो डिविएशन भी ना हो। अगर आपको डिस्पर्जन नहीं चाहिए तो थीटा दोनों का निकाल के जोड़ के जीरो कर दो, और अगर आपको डिविएशन नहीं चाहिए, डिस्पर लाइट स्कैटर कर जाए कोई दिक्कत नहीं, डिविएट नहीं होनी चाहिए, तो डिविएशन दोनों का जोड़ करके जीरो कर दो।
Refracting angle of the prism is A and refractive index of the material of the prism is cot A by 2, then angle of minimum deviation is. तो अगर आप देखें तो mu is equal to sine of A plus delta min by 2 upon sine of A by 2 कह सकता हूं। म्यू की वैल्यू दे दी है cot A by 2, तो ये हो जाएगा cos of A by 2 divided by sine of A by 2 is equal to बेटा sine of A plus delta min by 2 divided by sine of A by 2 आप कह सकते हैं, है ना। तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा, और यहां कॉस है तो इसको मैं pi by 2 minus A by 2 is equal to A by 2 plus delta min by 2 लिख सकता हूं, है ना। इसको साइन में कन्वर्ट करोगे तो sine pi by 2 minus this, तो ये आपका पूरा उड़ जाएगा बेटा, ठीक है। तो 180 delta min is equal to 180 minus 2a आपका मिनिमम डिविएशन यहां पर आ रहा होगा। First option that is going to be your answer. हाँ, फर्स्ट ऑप्शन आप सभी लोगों का यहां पर आंसर आ रहा होगा। वेरी गुड, हम्म, ठीक है। अगला सवाल हमारे पास, ठीक है, अगला सवाल हमारे पास ये है 2023 का है, बिल्कुल गर्मा गर्म question. A thin prism P1 with an angle 6 degree and made up of glass of refractive index 1.54। ये 6 डिग्री का है बेटा, इसका refractive index is 1.54 is combined with another prism P2 made up of glass of refractive index 1.72 to produce dispersion without average deviation, मतलब डेल्टा नेट जीरो हो, है ना, दोनों का डेल्टा नेट जीरो हो। तो मैं यहां पे क्या कहूंगा, एक दूसरे प्रिज्म को लगा दीजिए। ए की वैल्यू आप देखिए नेगेटिव आ रही थी, नेगेटिव मतलब इन्वर्टेड प्रिज्म होना चाहिए, ठीक है। तो मैं ए डैश मान लेता हूं। तो डेल्टा नेट जीरो मींस आप कहेंगे mu one minus one into A one plus हमारे पास mu two minus one into A two equal to zero. Yes, तो अगर आप देखें तो हमारे लिए ए टू की वैल्यू अगर आप देखें तो minus of mu one minus one into A one divided by mu two minus one, तो यह आ जाएगा point five four into six degree divided by हमारे पास आ, ये कितना था 1.72, तो 0.72 कितना आ रहा है मेरे अंटर पंटर, कितना आ रहा है, ठीक है। तो ये आ रहा है point five four into six divided by point seven two, that is 4.5 के पास।
क्लियर? तो कौन सा ऑप्शन मेरे अंटर पंटर? बी ऑप्शन आपका आंसर आ रहा है। भाई देखो, अगर वो बोले कि डेविएशन जीरो होना चाहिए तो दोनों का डेविएशन सम करके जीरो कर दो। सर माइनस कहां गया ये भी बता दें। ये माइनस बता रहा है second prism should be inverted, second prism आपका इन्वर्टेड होना चाहिए। क्लियर? उल्टा रखना है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है? Second option, that is going to be your answer. Very good, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। अगला सवाल जरा देखा जाए हमारे पास, ठीक है, सिंगल चॉइस में है हमारे पास, ठीक है। चलिए जरा इसका जवाब बताइए। हम्म, A prism of refractive index mu and angle of prism is A. इसका म्यू है, एंगल ऑफ प्रिज्म हमारे पास ए है। Is placed in a position of a minimum angle of deviation delta min. If minimum deviation is also delta min की वैल्यू भी आपके लिए ए ही है, then in terms of refractive index value of A is, delta min भी आपको यही दे दिया है। तो मैं कहता यार mu is equal to sine of delta min plus A by two is equal upon sine of A by two. Yes, अगर मैं देखूं डेल्टा मिन भी ए ही है तो ये आ जाएगा sine of A by A divide by sine of A by two. बेटा इसको मैं twice of sine A by two cos A by two लिख लूं तो हमारा काम और भी आसान हो जाएगा, हाँ या ना? ये गया, तो आप लिख सकते हैं mu by two is equal to cos of A by two, ठीक है। तो ए की वैल्यू आएगी twice of cos inverse of mu by two, ये आपका आंसर आ रहा होगा, ठीक है। तो twice of cos inverse of first option that is going to be your answer. Very good मेरे अंटरपंटर, first option that is going to be your answer. Very good, very good मेरे अंटरपंटर, ठीक है। अगला सवाल देखो, छोटी छोटी चीजों से आपका सवाल बनाया गया है, ठीक है। अगला सवाल 2021 का है, the expected graphical representation of variation of, ये तो भाई मुझे लगता नहीं, ठीक है, इसमें टाइम भी देना चाहिए था। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर डेविएशन का तो भैया ग्राफ यही है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो ये आपका फोर्थ ऑप्शन आंसर रहेगा, है ना। कुछ बच्चे वो उल्टा बना रहे हैं, वेरी गुड, ए ऑप्शन भी कह रहे हैं गधे, ठीक है। हमारे पास D option that is going to be your answer. ए वाले भी हैं हमारे पास, अभी अभी गर्मा गर्म पढ़ाया है, ठीक है, अभी गर्मा गर्म पढ़ाया है। अगला सवाल हमारे पास, ठीक है, चलिए क्या कह रहा है, the angle of deviation through a prism is minimum, ठीक है, incident ray and emergent ray are symmetric to the prism, बिल्कुल सही। The refracted ray inside the prism become parallel to the base, बिल्कुल सही। The angle of incidence is equal to angle of emergence, बिल्कुल सही। When angle of emergence is double of, गलत। तो हमारे पास कौन कौन से, only statement A and B are true, B and C, A B C, third option that is going to be your answer. क्या है आंसर? डी कह रहा है एक बच्चा, एक बच्चा, अच्छा हो सकता है पिछले वाले का बता रहा हूं बेटा, समय के साथ चलो, समय के साथ, ठीक है। हाँ, 78% भारतीय बिल्कुल सही चल रहा है। अगला क्वेश्चन बेटा हमारे पास, ठीक है, हम्म, चलिए 90 सेकंड्स दे देता हूं। चलिए, अरे यार मिनिमाइज नहीं करते भैया, पता लगे पंगा हो जाए। हाँ, अब monochromatic light is incident at a certain angle on an equilateral triangular prism. आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्रिज्म है, तो ये ए की वैल्यू 60 डिग्री है, ठीक है, and suffer minimum deviation if refractive index of the material is 3 root three, तो हमारे पास एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको यहां पर बताना है। <clears throat> Angle of incidence minimum deviation की कंडीशन में एंगल ऑफ इंसिडेंस, तो सर वो तो I इक्वल टू ई होता है, मैंने कहा बिल्कुल सही, लेकिन R one plus R two A होता था, याद करिए डेल्टा जब आपका मिनिमम है तो आर की वैल्यू तो ए बाई टू होएगी। तो क्या मैं यहां पे कह सकता हूं जब भी लाइट आपकी आई, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, तो ये वाला एंगल आपका 30 डिग्री का होगा। तो स्नेल्स लॉ लगा दो यार, तो ये आ जाएगा 1 into sine I is equal to root three into sine R, that is 30 degree. तो आई की वैल्यू तो आपके 60 डिग्री आ रही है, रूट थ्री बाई टू। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है? First option that is going to be our answer. छोटी छोटी चीजों से आपके जवाब आ रहे हैं। First option that is going to be your answer. ले भैया, सी ऑप्शन पर भी है। चलो यहां पर तो ए ऑप्शन दिख रहा है भाई। मिनिमम डेविएशन पे आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 30 डिग्री। यहां स्नेल्स लॉ लगा दो, खत्म। अगला सवाल बेटा हमारे पास, ठीक है, अगला सवाल हमारे पास, A ray of light is incident at an angle 60 degree on one of the face of a prism of angle 30 degree.
ये 30 डिग्री है, ये 60 डिग्री पर लाइट हमारे पास इंसिडेंट हुई है, ये उन्होंने बोला, ठीक है। The emergent ray of the light makes an angle 30 degree with the incident ray. कोई बता सकता है ये क्या दिया है? कोई बता सकता है ये क्या दिया हुआ है कि लाइट ऐसे और ऐसे गई, ये आपकी इमरजेंट रे है। ये जो इमरजेंट रे है ये इंसिडेंट रे के साथ कितना एंगल बना रही है? डेविएशन एंगल ही 30 डिग्री दे दिया है, डेविएशन था, वेरी गुड। स्टेटमेंट वाइज दे दिया with the incident ray, the angle made by the emergent ray with the second face of the prism, delta की वैल्यू है <clears throat> delta is equal to I plus E minus A. Delta है आपका 30, आई है 60, ई माइनस 30, ठीक है, ई की वैल्यू 0 आ रही है, यहां गड़बड़ होने वाली है। दैट मींस, दैट मींस मेरे अंटर पंटर 10वीं क्लास की गलती ना हो जाए। ये कुछ सवाल ऐसा था कि लाइट जाए, ठीक है, लाइट हमारे पास कहीं ना कहीं ऐसे गई है, हमारे पास लाइट हमारे पास कहीं ना कहीं ऐसे गई है। इन्होंने पूछा है with the face of the prism, A option वाले गए, यही डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा, यही डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। यहां डी हमारे पास थ्री सत्रह परसेंट डिफरेंस यही बना दिया इस सवाल ने, इस सवाल ने डिफरेंस क्रिएट कर दिया। आपने क्वेश्चन रीड ही नहीं किया। क्वेश्चन क्या कह रहा है ध्यान से सुनिए। इन्होंने ए दे दिया, आई, मतलब इस फॉर्मूला वाइज कुछ नहीं, वो एंड मोमेंट आपका गलत कराया, और इससे रैंक अब देखना जो हो सकता है ग्या-, 12 या 13 सवाल सही कर रहा था, अब वो 12 पे आ जाएगा, सीधे कितना बड़ा डिफरेंस हो जाएगा। यही होता है, हर चीज को ध्यान से सुनो। ए दे दिया, आई दे दिया, डिविजन दे दिया, इमरजेंस की बात कर रहा है, तो मैंने कहा ई निकाल लिया, जीरो आया। यार angle of emergence with normal zero है, पागल, विद नॉर्मल ये जीरो बना रहा है, दैट मींस अलोंग नॉर्मल निकलेगा। अगर ये अलोंग नॉर्मल निकल रहा है बेटा, सरफेस से तो 90 डिग्री बनाएगा ना। उन्होंने इस क्वेश्चन में पूछा है with the face of prism, surface से कितना एंगल, दैट इज 90 डिग्री हो गया। हाँ, इसके बाद हमारे पास ये वाला लास्ट क्वेश्चन है, लेट्स सी इसको कौन कर देता है, ठीक है। अब डिफरेंस तो क्रिएट हो चुका है, सच बताऊं तो, ठीक है। चलिए डिफरेंस तो क्रिएट हो गया एक सवाल की वजह से, और यही रियल इंपैक्ट है। जब आप JEE Main में करते हैं ना, एक सवाल आपने जो सबने सही करना चाहिए था, ध्यान सुनना, जो सबने सही करना चाहिए था और सभी वहाँ गलत कर देते हैं और किसी ने ध्यान से कर लिया, बहुत चार मार्क का डिफरेंस छोटा नहीं होता भाई, आप एक माइनस और ले रहे, पाँच मार्क का डिफरेंस होता है। The variation of refractive index of a crown glass, sir crown glass क्या है, छोड़ दो, एक ग्लास है, टाइप का फ्लिंट ग्लास होता है, क्राउन ग्लास होता है। Thin prism with deviation, uh, with wavelength of the incident light as shown, which of the following graph correctly depicts the deviation with minimum, uh, of, uh, is the angle of minimum deviation. भाई देखो डिविएशन जो है हमारे पास, ठीक है, अगर आप बात करें तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू, देखो इन्होंने किस किस का हमारे पास ग्राफ दे रखा है। चलो पहले तो मैं आपसे पूछता हूं आप कैसे करते हैं इसको, जवाब तो आप दे रहे हैं। हम्म, सारे बच्चे मेरे को ये बताना आप कैसे इस चीज का सवाल को बात करेंगे। हाँ कैसे, आपके पास ऐसा कौन सा रिलेशन है जो वेवलेंथ और डिविएशन को रिलेट करे? वेवलेंथ कहीं ना कहीं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को इंपैक्ट करेगा और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहीं ना कहीं डिविएशन को इंपैक्ट करेगा। हाँ या ना, यस और नो? सोचिए। अगर वेवलेंथ और डिविएशन की बात हो रही है तो आप ये कह सकते हैं थिन प्रिज्म का लेना हो थिन प्रिज्म का ले लीजिए, या फिर आप वैसे भी mu into sine A by two is equal to sine A plus delta mean by two, वहाँ से भी आप एनालाइज कर सकते हैं। अगर आपका वेवलेंथ बढ़ेगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हुआ तो डिविएशन आपका कम होगा, ठीक है, और ये कम ही होता रहेगा वेवलेंथ अगर आपका बढ़ रहा है, ठीक है। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन आपका यहां पर आंसर है, हाँ या ना, ठीक है, एक ही ऑप्शन आपका यहां पर आंसर है। वेरी गुड, ठीक है, very good, very good Nitin Kumar, गलतियाँ बड़ी है लेकिन ठीक है। मेलोडी बच्चा कहां गया? ओहो मेलोडी बच्चा सातवें पर पहुँच चुका है। अरिहंत जैन, जिसका मैंने कमेंट देखा था, मैंने आपका नाम पहले भी यहाँ पर देखा था, बहुत अच्छा आप कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चन ये पहले से भी जवाब दे रहा है, लेकिन चलिए ठीक है। हाँ आपके पास चांसेस ज्यादा थे as compare to Nitin Kumar, लेकिन स्टिल कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। सोनू कुमार आ चुके हैं भैया, ठीक है। लेट्स सी अगले पार्ट में हमारे कौन कौन से अंटर पंटर। अब मेरे ख्याल आई थिंक इस वाले पार्ट पर ज्यादा न्यूमेरिकल नहीं आए हुए हैं, तो सब्जेक्टिव सवाल मैं कराऊँगा सो that आपके कंसेप्ट बिल्ड हो जाएँ। इसके बाद अब आपका न्यूमेरिकल वाला वो ऑब्जेक्टिव वाला फ्रंट स्टार्ट होगा थिन लेंसेज में। तो अब ध्यान से सुनना, आप सब्जेक्टिव सवाल हैं जिससे आपके कंसेप्ट और थोड़े से स्ट्रांग होंगे, ठीक है। सारे बच्चे क्लियर? हाँ, कौन कौन टारगेट कर रहा है कि भाई आखिरी तक आते आते आप अपनी रैंक और इंप्रूव करना चाहते हैं? भाई देखो दो तीन ढाई हजार बच्चे हैं ऑफलाइन में, ढाई हजार बच्चे का टेस्ट लेना और ये टेस्ट लेना बात एक ही है। एटलीस्ट आप कंपीट तो कर पा रहे हैं, सामने दिख रहा है ढाई हजार बच्चे हैं भाई, सामने आपको दिख रहा है ढाई हजार बच्चे, और इंप्रूव करना है तो अभी कुछ सब्जेक्टिव सवाल रहेंगे, फिर हम लोग ऑब्जेक्टिव पर जाएंगे, ठीक है। हाँ हाँ, कुछ लोग फाइट मारना चाहते हैं, वेरी गुड, लव यू बेटा, हम्म, कम से कम आप ढाई हजार में तो फाइट मारिए, ठीक है। आइए चलिए, हाँ मुझे नेगेटिव लाना है नितिन कुमार को, देखो एक और दूसरा है, आएगा आएगा आएगा। भगवान जब आप पूरे दिल से मांगते हैं तो भगवान देता है, और ऐसी चीज तो आपको बहुत जल्दी देगा। आइए सबसे पहले आपके स्फेरिकल सरफेसेस, ठीक है। जब भी आपकी लाइट किसी एक, ध्यान से अब आपको सुनना है, ठीक है, ध्यान से आपको सुनना है, आपके स्फेरिकल सरफेसेस कुछ भी हो सकते हैं ऐसे, यहां पर रेयरर हो सकता है, यहां पर डेंसर हो सकता है, यहां पर रेयरर हो सकता है, यहां पर डेंसर हो सकता है, ध्यान सुनना, ठीक है। ऑब्जेक्ट आपका यहां हो सकता है, यहां हो सकता है, कहीं पर भी। तो अब आपको बहुत ध्यान से सुनना है। इसका मान लीजिए इस वाले सरफेस को हम कहते हैं कॉन्वेक्स सरफेस। सर कॉन्वेक्स क्यों कहते हैं? अगर आप देखें ये बल्जिंग है, ठीक है, सरफेस ये बल्जिंग है तो इसको आप कॉन्वेक्स सरफेस कहते हैं। और इस वाले सरफेस को आप कहते हैं बेटा कॉन्केव सरफेस, ठीक है। अब सारे बच्चे ध्यान से सुनना, ये वाला आखिरी पार्ट हमारा स्टार्ट हो चुका है, and this last part is going to decide your optics. Sir पहले वाले पार्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट। आप देखिए सवाल तो वहां से भी आ रहे हैं, अब ज्यादा सवाल कहां से पूछे जाते हैं वो इस वाले पार्ट से। तो इधर क्योंकि अब देखो काफी सारे बच्चे भाग चुके हैं जो भागने वाले थे, अब फोकस वाले बच्चे बचते हैं आखिरी में। यहां से दो ढाई घंटा बहुत क्रिटिकल रहेगा, आपने कितना सुना और कितना इसके बाद एनालाइज किया, ठीक है। हमारे पास कॉन्केव सरफेस, कई बच्चों ने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, mu two by V minus mu one by U is equal to mu two minus mu one by R. मैं आप सभी लोगों को डील करते हुए बता रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि जो मैं बता रहा हूं वही इकलौता सही है। आपने जैसे पढ़ा है, टीचर ने जैसे उसको इंटरप्रेट करके आपको बताया है, अगर आप अपने टीचर को फॉलो करेंगे डेफिनेटली आपको सही जवाब मिलेगा, जो टीचर ने बोला अगर आप उसको फॉलो करें। अब कई लोग उसको वहां पर अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट करते हैं, तो यहां पर जो फॉर्मूला आने वाला है वो सबका इंटरप्रिटेशन अलग है, फॉर्मूला सबका सेम है। मेरा कहने का मतलब यह होता है कि कभी भी अगर आपका कोई भी स्फेरिकल सरफेस से लाइट पास करे, ये आपका स्फेरिकल है, ये आपका स्फेरिकल है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीजों को ध्यान से समझना। लाइट हो सकती है आपकी इधर से इधर जाए और लाइट हो सकती है आपकी इधर से इधर जाए, मुझे नहीं पता कहां से कहां जाएगी, ठीक है। लाइट हो सकता है इधर से इधर जाए और लाइट हो सकता है इधर से इधर जाए, कोई सा भी केस हो सकता है। याद आपको क्या रखना है, पहली इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, ऑब्जेक्ट आपका क्या होता था, that is the intersection of IRs. Incident ray का जो इंटरसेक्शन है वही आपका ऑब्जेक्ट है, और इमेज आपका क्या होता है बेटा, that is intersection of RRs. क्या आप सभी लोगों के लिए पॉइंट वन क्लियर है? अभी फोकस रखना, अभी कुछ भी नोट्स में टैग मत करना, मैं बता दूंगा जब पूरा लिख दूंगा। <clears throat> सारे बच्चे मेरे को बस पहले ही बताइए, क्या आपके दिमाग में ये क्लियर है? इस सरफेस पर जहां से लाइट आ रही होगी, इंसिडेंट रेस का जो इंटरसेक्शन है वो ऑब्जेक्ट है, जहां पर लाइट मीट करेगी that intersection point will be your image. क्या इतना पॉइंट क्लियर है पहले? हाँ या ना? Yes, yes, very good. First point is this. Second point, जहां पर जब भी लाइट एक कर्व्ड सरफेस से रिफ्रैक्ट करती है, तो इसका डेरिवेशन स्कूलों में आपने बहुत करे होंगे, गंदे गंदे डेरिवेशन होते हैं, बच्चे परेशान होते हैं। यहां पर आपका रिफ्रैक्शन फॉर्मूला बनता था। रिफ्रैक्शन फॉर्मूला आपका होता है एक स्फेरिकल सरफेस से जब भी लाइट रिफ्रैक्ट करती है, रिफ्रैक्ट करती है उसके लिए, तो मैं बताऊंगा mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial by r. ध्यान सुनना, इस फॉर्मूले को हम कहते हैं बेटा अपना रिफ्रैक्शन फॉर्मूला। इसको हम क्या कहते हैं? रिफ्रैक्शन फॉर्मूला। कब लगाया जाता है? याद रखना, जब भी लाइट एक स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्ट करती है। अभी तक कहीं पर भी लाइट हमारे स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्ट नहीं करी है। कभी भी लाइट स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्ट करती है तब आप ये फॉर्मूला लगाते हैं। अब म्यू फाइनल क्या है इसको समझिए। जहां पर लाइट जा रही है, जा रही है, जैसे लाइट इधर गई तो ये फाइनल हो जाएगा, लाइट आई कहां से, म्यू इनिशियल। लाइट अगर ऐसे जा रही है तो फाइनल ये हो जाएगा, इनिशियल ये हो जाएगा, सीधी सी बात। म्यू इनिशियल कहां है? आ रही है, जहां से लाइट आ रही है। क्लियर? सर इसमें यू क्या है? U is your intersection of incident rays, V क्या है? Intersection of RRs.
क्लियर? एंड आर क्या है? This is radii of curvature. जो भी आपका ये स्फेरिकल सरफेस है उसका रेडियस, उसका रेडियस, जैसे ये सर्कल है बेटा, इसका रेडियस आप यहां नापेंगे। जैसे ये सर्कल है, सर्कल बनाओगे तो ऐसे बनेगा, तो इसका रेडियस आप यहां नापेंगे। क्लियर है क्या? सारे बच्चे दिल बना दीजिए। पैरेक्सियल रेस के लिए ही हमारा ये सिलेबस में है। अगर आपने इसकी डेरिवेशन करी होगी तो स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशंस आपने लगाए होंगे, and that is because of the paraxial rays. हाँ या ना? क्रिटिकल पार्ट यहां से स्टार्ट होगा। मुझे पता है आपके दिमाग अब भरना स्टार्ट हो जाएगा। मैं इसलिए चाहता था कि हम लोग चार पांच घंटे में इस पार्ट पर आ जाए, अदरवाइज बच्चा इसको छोड़ देगा, और यही मेन है। यस, इसमें ध्यान से समझना, same sign same sign convention रहेगी, सेम साइन कन्वेंशन आपकी यहां रहती है, ठीक है। ऑल डिस्टेंसेस, जैसे आपका ये वाला सरफेस है बेटा, और अगर आपका ये वाला सरफेस है, कॉन्केव है या कॉन्वेक्स है, सारे डिस्टेंसेस को आप कहां से नापेंगे? All distances will be measured from O. याद रखना, all distance measured from O, सारे डिस्टेंसेस को आप ओ से ही नापेंगे। सेम साइन कन्वेंशन, कुछ भी चेंज नहीं होगा, इवन लेंसेज में भी चेंज नहीं होगा। जो भी इंसिडेंट रे की डायरेक्शन है वही पॉजिटिव, उस डायरेक्शन में अगर कोई चीज नापी पॉजिटिव, अगेंस्ट नापी नेगेटिव, ऊपर नापी पॉजिटिव, नीचे नापी नेगेटिव, सीधी बात। यहां पर भी मैग्निफिकेशन दो प्रकार की होती है, यहां पर भी आपकी मैग्निफिकेशन दो प्रकार की होती है। एक होती है बेटा एम लेटरल, लेटरल मैग्निफिकेशन हमेशा हाइट को रिलेट करेगी बेटा, height of image by height of object. इसमें होता है mu initial by mu final v by u, clear. और दूसरी मैग्निफिकेशन होती है longitudinal magnification, mu initial by mu final v square by u square. Same वैसे ही लग रहा है, बस mu initial mu final. Exam में कई बार ये कंफ्यूजन होती है, सर म्यू इनिशियल ऊपर था या म्यू फाइनल? याद रखना इस फॉर्मूले को। यहां पर आप पहले क्या लिख रहे हो, mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial by r. पहले किसको लिखा? फाइनल। मैग्निफिकेशन में आप किसको लिखते हैं? मैग्निफिकेशन में आप लिखते हैं अपने इनिशियल वाले को ऊपर। क्लियर? सारे बच्चे एक बार दिल बनाइए इस बात पर।
प्लीज बेटा सारे बच्चे सीरियस रहना। क्या आपको ये बात क्लियर हुई? यहां पर भी मैग्निफिकेशन, ये वाली मैग्निफिकेशन आपकी स्मॉल के लिए ही है, ठीक है, ये वाली मैग्निफिकेशन आपके लिए स्मॉल के लिए, ये thickness of image by thickness of object. इसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मैं फिर भी कराऊंगा सो that आपको सवाल में कॉन्फिडेंस आए। Very good. Velocity of image, same concept, velocity of image parallel to principal axis, that will be m longitudinal times velocity of object parallel to principal axis. Velocity of image perpendicular to principal axis is m lateral times velocity of object perpendicular to principal axis. कुछ भी कहानी चेंज नहीं है, बस आपको समराइज मैं कर रहा हूं। कभी भी कोई लाइट एक स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्ट करती है तो आप फॉर्मूला यूज करते हैं mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial by r. ये फॉर्मूला याद कर लीजिए पहले। फाइनल क्या है सर? जहां लाइट जा रही है उस सरफेस पे देखना, लाइट यहां से यहां गई तो फाइनल ये है, इनिशियल ये है, ठीक है। तो उस सरफेस पे जहां लाइट जा रही है दैट इज फाइनल, जहां से आ रही है दैट इज इनिशियल, सीधी सी बात, ठीक है। यू क्या है? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, v क्या है? इमेज डिस्टेंस, r क्या है? रेडियस ऑफ कर्वेचर। सारी चीजें आप कहां से नापेंगे? O से, विद सेम साइन कन्वेंशन, कुछ डिफरेंस ही नहीं है, तो कोई कंफ्यूजन नहीं। मैग्निफिकेशन दो प्रकार की है, यहां पर भी हाइट और थिकनेस की मैग्निफिकेशन है, तो हाइट के लिए होती है lateral, that is mu initial by mu final v by u, और लॉन्गिट्यूडनल में mu initial by mu final v square by u square small thicknesses के लिए। क्लियर? वेलोसिटी के लिए सेम कंसेप्ट। अब क्वेश्चन आपको सिखाएगा, इसके ऊपर एक सवाल आया है, मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है। ये मैंने आपको होमवर्क दे दिया है, ये वाला आपको JEE 2021 में ये सवाल आया है, ठीक है। तो अब जरा इस क्वेश्चन से आप जरा समझना, इसमें एच सी वर्मा के सवाल हैं, ठीक है, तो आपको अच्छे से ये चीज समझा पाएंगे। जिनको ब्रेक चाहिए आप ले सकते हैं, कोई ब्रेक नहीं मिलने वाला अभी, ठीक है। सारे बच्चे जरा यहां पर ध्यान से देखना। Figure show a glass sphere of radius 10 centimetre, ध्यान से समझना। Along its diameter AB from one side, इस diameter AB from one side, parallel beam of paraxial rays incident on it, what should be the refractive index mu की वैल्यू ऐसी क्या होनी चाहिए of the glass so that after refraction they converge at B. मैं आप सारे बच्चों का यहां पर कंसंट्रेशन डिमांड करूंगा, ठीक है, क्योंकि देखो अगर आप लोग मेहनत नहीं करना चाहेंगे तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम होते चले जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो मैं चाहता हूं आपका फुल कंसंट्रेशन हो। सबसे पहली बात मैंने देखा यार, एक तो स्फेरिकल सरफेस पर रिफ्रैक्शन हुआ, और ये कह रहे हैं बी पर कन्वर्ज हो जाए। तो स्फेरिकल सरफेस पे जब भी रिफ्रैक्शन होगा तो mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial by r होता है। सारे बच्चे बस इसको मैच कर लेना, कैलकुलेशन आसान है, इसको मैच कर लेना। म्यू फाइनल क्या होगा, म्यू इनिशियल क्या होगा, यू वी एन आर। और दिल बनाना अगर आपका ये मैच हो रहा है। मैंने कहा लाइट यहां से यहां गई तो फाइनल है म्यू, इनिशियल आई कहां से है, एयर से, यू क्या है, माइनस इंफिनिटी, इंसिडेंट रेस यहां से आप नापेंगे सारी चीजें, देखना ये है ओ, तो इंसिडेंट रेस को नापने के लिए आप इधर जाना पड़ेगा माइनस इंफिनिटी, ऑब्जेक्ट आपका यहां है, वी क्या होगा, प्लस टू आर। क्यों सर? यही डायरेक्शन आपकी पॉजिटिव डायरेक्शन है बेटा। इमेज जहां बनी होगी तो आपको नापने के लिए इधर जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, इधर तक जाएंगे, तो यही पॉजिटिव डायरेक्शन है। और लेंथ कितना गए, टू आर, रेडियस कितना होगा, प्लस आर. किस किस का ये मैच हो गया, दिल बना दो, फॉर्मूले में डालना, आंसर पाना, हो गया क्वेश्चन। हाँ सारे बच्चे टू आर, आर की वैल्यू टेन आप लिखना चाहते हैं रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो टू आर या आप इसको टू प्लस ट्वेंटी कह दीजिए और प्लस टेन कह दीजिए, बिल्कुल क्लियर। वैल्यू डालिए, म्यू निकालिए, दैट्स इट। इतना आसान है, लेकिन बच्चे इसको पढ़ते नहीं है, पता नहीं क्यों, ठीक है। अगला सवाल जरा देखिए, ऐसे ही सवाल आपका JEE Main में आया हुआ है। A spherical surface S <clears throat> separates two media one and two, एक मीडियम वन मीडियम टू, यहां रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर बाई थ्री, यहां three by two shown in the figure. Find where an object O, ये आपका x क्या होना चाहिए, placed in the medium one so that light rays from the object after refraction becomes parallel to the optic axis. सवाल सुनना कि लाइट यहां से जाए और इसके पैरेलल हो जाए, सवाल ये आया। तो मैं अगर यहां पर बात करूं तो फिर से स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्शन हुआ है, सारे बच्चे दिल बनाएंगे अगर आपकी वैल्यू मैच हो रही है, mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial बटे आर। सारे बच्चे very good. Sir two R कैसे, क्वेश्चन रीड कर बेटा, उन्होंने बोला है so that after refraction all rays converge at opposite point B. यहां से लेके यहां पर कन्वर्ज हो जाए तो रिफ्रैक्टेड रेस का इंटरसेक्शन यहां हो जाए, तो इमेज यहां की बात हो रही है, यहां से यहां तेरे को डिस्टेंस नहीं पता लग रहा है ट्वेंटी होगा, कैसी बात कर रहा है यार। सारे बच्चे जरा देखना, mu final, mu initial, u, v और आर।
फाइनल की बात करें तो थ्री बाई टू, इनिशियल की बात करें तो फोर बाई थ्री, है ना। Very good. You object distance आप कहां से नापेंगे बेटा? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आप नापेंगे यहां से ओ, तो इधर नापना पड़ेगा। तो ऑब्वियस सी बात है पॉजिटिव डायरेक्शन ये है, तो मैं नापूंगा तो यहां पर आएगा माइनस एक्स। We की वैल्यू और आर की value, v is equal to infinity, Shivam बेटा आई थिंक कह रहा है, वेरी गुड, ठीक है। फैजान, फैजान बेटा कह रहा है, very good. Rays parallel to optic axis मतलब इंफिनिटी पर मीट करें तो प्लस इंफिनिटी, आर क्या होगा सर, पॉजिटिव या नेगेटिव? अगर आप आर नापने के लिए जाएंगे तो किधर जाएंगे, इधर जाएंगे, पॉजिटिव डायरेक्शन में गए तो प्लस थर्टी आपका आर होगा। किस किस का ये मैच हो गया भैया, दिल बना देना, यहां से सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा। हाँ या ना? जिन्होंने पहले से नेगेटिव लिया है उनका आंसर पॉजिटिव आएगा, जो पॉजिटिव लेके चलेंगे उनका आंसर नेगेटिव आएगा। वेरी गुड, वेरी गुड। अगला सवाल मेरे अंटर पंटर, जरा ये देखना, ठीक है। ऐसे सवाल आपको JEE Main में मिलेंगे। Figure shows a small object M of length 1 millimetre. एक ऑब्जेक्ट है जिसका लेंथ है 1 millimetre, lies along the diametrical line of the glass sphere of radius 10 centimeter and refractive index 3 by 2. Viewed by an observer as shown, find the size of the object as seen by the observer. Concept में सारे बच्चे मेरे को बताएं कि मुझे कौन सी मैग्निफिकेशन यूज करनी है, पहले तो ये प-, पता करिए। सारे बच्चे मेरे को ये बताना, हम्म, कौन सी magnification. Hmm, very good, very good sir, longitudinal magnification आने वाली है। मैं यहां पे बोलूंगा thickness of image by thickness of object is mu initial by mu final v square by u square. Very good, क्योंकि ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस पर है तो thickness of image is equal to mu initial by mu final v square by u square into thickness of object. Concept आपका बहुत सिंपल हो गया। मेरे को जो चीज नहीं पता है बस उसको सोचना है। देखो थिकनेस ऑफ ऑब्जेक्ट आपको दे रखा है 1 mm, mu initial mu final कैसे करेंगे? लाइट यहां से यहां जाएगी तभी तो इसको दिखाई देगा, है ना। तो म्यू इनिशियल आपका क्या होगा, ध्यान समझना, म्यू इनिशियल होगा three by two, mu final होगा आपका 1। यू, वी और आर, मेरे को वी नहीं पता है, मैं प्लस मान लेता हूं। यू और आर की वैल्यू सारे अंटर पंटर बताएं। यू और आर की वैल्यू, वेरी गुड, अनीश राज ने बहुत सही बोला है। वी को पॉजिटिव ले लीजिए, अपने आप साइन के साथ आएगा। हाँ, फैजान ने बिल्कुल सही बोला, प्लेस करके एक बच्चा है उसने सही बोला। भाई देखो सारी चीजें आप कहां से नापोगे, यहां से। ऑब्जेक्ट के लिए आपको कितना चलना पड़ेगा, इधर इतना चलना पड़ेगा। This is your positive direction. तो 10 सेंटीमीटर ये, 5 ये, माइनस फिफ्टीन। वेरी गुड। हाँ, आर की वैल्यू, सेंटर तो यहां है भाई, तो रेडियस आप नापेंगे तो इधर ही नापेंगे मेरे एंटर पंटर, माइनस टेन। हो गया सवाल यार। Mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial by r. मेरे को क्या क्या सारी चीजें तो पता है, म्यू फाइनल पता है, mu initial u mu final, ये यहां से v निकालिए, यहां से v निकाल के आप यहां पर डाल दीजिए। U पता है, ये पता है, ये पता है, आंसर हो जाएगा। दिल बनाइए। देखो थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा, इसके ऊपर ज्यादा सवाल नहीं है, लेकिन एचसी वर्मा में जो भी कुछ सवाल है उनके बेसिस पर मैं आपको बता रहा हूं, कंसेप्ट आसान है, हाँ या ना? यस, आपने पहले v निकाल लिया क्योंकि थिकनेस इमेज की निकालने के लिए म्यू इनिशियल पता है, यस, म्यू फाइनल पता है, यस, सर v नहीं पता, मैंने कहा निकाल लूंगा। U क्या है sir, minus fifteen. Sir thickness of object question में दे रखा हो तो क्या सवाल यार, हाँ या ना? सर रेडियस नेगेटिव कैसे भाई, तू किस डायरेक्शन में भाई, 10वीं क्लास पास कर लेता कोविडियन पीवीएन बनने से पहले। भाई इस डायरेक्शन में इंसिडेंट रे जा रही है, पॉजिटिव ये है, तेरा सेंटर कहां, रेडियस नापने के लिए सेंटर तक जाएगा ना, नापना यहां से है तो तू नापेगा यहां से, ऑल डिस्टेंस बहरा है, है? All distances are measured from O, centre तक जाएगा तभी रेडियस मिलेगा। किधर जाना पड़ेगा इस डायरेक्शन में, लाइट किधर आ रही है इस डायरेक्शन में, एंटी पैरेलल नापेगा, नेगेटिव है, गधे। हाँ प्रूफ दे के जाना है कि सर हम गधे ही हैं। अगला सवाल, अगला सवाल, ठीक है। The figure shows a fish ball of radius 10 centimetre. एक मछली है, रेडियस है आपका 10 सेंटीमीटर, ध्यान से देखना। Along a diametrical line a fish F is moving at a speed 2 millimeter per second. ये fish along the diametrical line move कर रही है 2 मिलीमीटर पर सेकेंड से। Find the speed of the fish as observed by the observer outside the along, ये ऑब्जर्वर है एट अ डिस्टेंस 5, ये फिश है यहां से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर, तो इसको इसकी स्पीड कैसे दिखाई देगी? सारे बच्चे मुझे पहले कंसेप्ट बताइए, सारे बच्चे पहले मुझे कंसेप्ट बताइए। ये मछली चल रही है अलोंग प्रिंसिपल एक्सिस, तो जब भी अलोंग प्रिंसिपल एक्सिस होता था तो velocity of image parallel to principal axis निकालना है तो मुझे m longitudinal into velocity of object parallel to principal axis होता था।
लव यू बेटा, लॉन्गिट्यूडनल रहेगा। सर अगर मछली ऊपर जाती तो लेटरल रहता, और क्या है सर? एंगल पर जाती दोनों रहता, और क्या है? वेरी गुड। तो सर ये तो होता है mu initial by mu final into V square by U square, और ये हो जाएगा 2 मिलीमीटर पर सेकेंड। मैंने कहा हाँ, कंसेप्ट तो ये है। अब सर लाइट कहां से कहां जा रही है? मैंने कहा लाइट यहां से यहां जाएगी, ठीक है, पानी ऊपर तक भरा हुआ मान लेना, ठीक है, लाइट यहां से यहां जा रही है। हो तो गया मेरे अंटर पंटर। म्यू इनिशियल इज हमारे पास water four by three, mu final is one, U की बात फिर से करेंगे तो माइनस पंद्रह, आर की बात करोगे माइनस टेन, वी निकालोगे प्लस वी ले लेना। कैसे निकाले सर? अरे भैया ए मर्दवा बुढ़ा गई नी, बताए बताए बुढ़ा गई नी, सब पता है यहां पर, ध्यान से देखिए, फाइनल पता है, इनिशियल पता है, यू पता है, ये पता है, ये पता है, ये पता है, वी निकालेंगे, वी निकालेंगे। हाँ सर म्यू फाइनल वन कैसे? जहां लाइट जाए गधे, देखने के लिए लाइट तेरी आंखों पे गिरेगी ना, देखने के लिए लाइट तेरी आंखों पे गिरेगी, तो लाइट मछली से निकली है तेरे आंखों पे जाएगी, तो फाइनल तो तेरा एयर में है ना, तू हवा में रहता है या पानी में रहता है? मछली हवा में तैरती है, हैं? तू तो हवा में है, मछली पानी में है। कुछ बच्चे कहेंगे सर फोर बाई थ्री कैसे? अरे भैया वाटर है, इनिशियल यहां से लाइट आई है, तो म्यू इनिशियल तेरा फोर बाई थ्री पानी का धरेगा ना जी। हाँ अब हो गया, म्यू इनिशियल पता है, म्यू फाइनल पता है, यू पता है, वी प... हो तो गया क्वेश्चन। दिल बनाइए हाँ या ना? हम्म हम्म क्लियर। याद रखना है पहले से दो टाइप की magnification, lateral and longitudinal. Lateral height के लिए है, लॉन्गिट्यूडनल थिकनेस के लिए है। We square by U square small thickness के लिए होता था। यहां पे mu initial by mu final का पैरामीटर और आता है। वेलोसिटी के सवाल में मैग्निफिकेशन ही यूज होती है। क्लियर? ये हुई ना बात, ठीक है। अब जरा इस सवाल की बात करते हैं, ये JEE Main Advanced में आया हुआ सवाल है, ये JEE में आपका एडवांस में आया हुआ सवाल है, ठीक है। जरा इस सवाल की बात करते हैं, इसमें कई बच्चे खराब करते हैं। अ क्वार्टर सिलेंडर, सिलेंडर का वन फोर्थ हिस्सा of radius r and refractive index 1.5 is placed on the table. A point object P is kept at a distance mr from it, दिखा भी रखा है। Find the value of m for which the rays from P will emerge parallel to the table as shown in the figure.
हम्म, अब सारे बच्चे पहले मेरे को ये बताना, क्या आपको ये बात समझ आ रही है कि लाइट यहां से जाएगी, एक बार प्लेन सरफेस पर रिफ्रैक्शन होगा, फिर लाइट यहां से यहां जाएगी, ठीक है, ऐसे मान लो लाइट यहां से यहां गई, फिर स्फेरिकल सरफेस पर रिफ्रैक्शन होगा, और फिर ये कह रहे हैं लाइट पैरेलल हो जाए। दो बार फॉर्मूला लगेगा, हां या ना? वेरी गुड, ये आपका JEE Advanced का सवाल है बेटा, तमीज से करिएगा, ठीक है, ये आपका पेशेंस डिमांड करेगा। पहला ऐसा सरफेस, ठीक है, पहला आपका ऐसा सरफेस है, ये आपका ऑब्जेक्ट है पी, लाइट पे ये डिस्टेंस आपको दे रखा है एम आर, ध्यान से देखना, लाइट आपकी गई यहां से यहां सबसे पहले, दो बार refraction formula. Very good Vaibhav Verma. Sir plane surface तो आपने पढ़ाया ही नहीं। अरे पगले, नहीं भी पढ़ाएंगे तो कम से कम इतना तो इज्जत रख ले मैथ्स की। आर की value infinity for plane surface, लगा दे फॉर्मूला। सर यहीं से नापेंगे, मैंने कहा यस, ओ से नापेंगे। तो पहले प्लेन सरफेस के लिए फॉर्मूला लगाए सारे बच्चे, तो ये कहेंगे sir mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial by r. मैंने कहा यस सर, प्लेन सरफेस के लिए तो आर की वैल्यू इंफिनिटी जीरो हो जाएगा। मैंने कहा यस। फाइनल थ्री बाई टू था, ये एयर है, तो three by two v minus one by minus M R equal to zero. Yes, अगर आप देखें पॉजिटिव हो जाएगा, दूसरी साइड जाएंगे तो three by two v is equal to minus one by M R. तो अगर आप v की बात करेंगे यहां से, तो v की वैल्यू आ रही है minus three by two M R. हाँ या ना मेरे अंटर पंटर, किसका यहां तक पहुंच गया दिल बना देना बेटा प्लीज यार। देखो चलो ठीक है, आप लोग अपनी जिद पर हैं तो चलिए, वैसे Advanced का सवाल क्या ही करना है, मेंस का सवाल था, ये आपका होमवर्क है, आइए हम इस पे बात करते हैं। चलिए ठीक है, आप लोगों को इधर उधर की बात करनी है तो हमें भी इतना समय क्यों देना भाई, हम भी अपने शरीर को क्यों खराब करें। यस लेट इट बी, वो Advanced का सवाल है, आपको पढ़ना ही नहीं है, आपके यहां पर मेरे को दिख रहा है पढ़ना ही नहीं है। क्यों, मतलब क्यों टीचर आखिरी में भाई साहब गला खराब है, ठीक है, फिर भी लगा रहे हैं। ये तो अपने आप को जबरदस्ती उस चीज के लिए हम लोग पुश कर रहे हैं जिससे हम ही पागल घोषित हो जाएंगे ना बाद में। दुनिया तो बोलती भी है कि यहां से पढ़ने से कोई फायदा नहीं होता है, है ना, तो उनको प्रूफ करने वाली बात हो जाएगी फिर तो।
भाई जितने भी बच्चे यहां पर फालतू की बकवास कर रहे हैं, it's my request, please चले जाओ, क्योंकि मेरे बोलने से तो कुछ बिगड़ेगा नहीं तुम्हारा, मेरे को पता है, लेकिन ऊपर वाला देख रहा है भाई। और अगर मैंने आपको अभी बोला था, ठीक है, कि जब आप कुछ चीज गलत करते हो ना तो घूम के गलत आता है, आज नहीं तो कल आएगा, और जिस दिन आएगा ना उस दिन आपको कोई बचा नहीं पाएगा, ठीक है। तो it's my request, it's my request बेटा, अपने करियर के लिए प्लीज लास्ट मोमेंट पे बेटा, जितने भी बच्चे मेरे को अभी सुन पा रहे हैं ना, कभी कभार आप मेरे को देखते हो मैं गुस्सा होकर धमकाता हूं जब बच्चे अपनी प्रॉब्लम बताते हैं, पता है क्यों क्यों मैं गुस्सा हो जाता हूं? मुझे एक्चुअली में ये मोमेंट्स याद आते हैं। मुझे ऐसा लगता है सीरियस बच्चे को तो एक बार बोल दो ना तो वो सुन लेता है, और जो बार बार प्रॉब्लम लेके आ रहा है ना वो यही बच्चे होते हैं। और जब भी तुम मेरे को देखते हो ना कि मैं धमकाने लग जाता हूं कि भाई कि you deserve this, वो किस लिए आ रहा होता है? क्योंकि उनके कान कभी ना खुलते ही नहीं है कि टीचर कब क्या बोल रहा है। और जब चीजें खराब देखना, ये दस बारह तारीख, ये दस दिन के बाद देखना इनकी हालत, ये वही बच्चे होंगे जो नीचे ना स्पैम करेंगे, सर प्रयास बैच लॉन्च कर दो, होंगे ये। फिर से आएगा ये, मैं बता रहा हूं, फिर से आएगा, सर मेरे को ना मेरा ड्रॉप खत्म हो गया, सर मेरे को कॉलेज कौन सा मिलेगा, सर मेरे को ड्रॉप करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये आने वाले अभी इनके सवाल। और फिर तुम बोलोगे कि हम बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी है कि उनको फिर समझाना पड़ेगा, नहीं भाई पढ़ने के लिए आज अब तो तैयार हो गया है, हाँ सर अब हम पढ़ेंगे, तो ठीक है भाई पढ़ ले। फिर इनको लगता है कि अरे कैपिटलिज्म हो गया है दुनिया में, लोग बिजनेस कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं। अरे भाई जब पढ़ाया गया था तब तू क्या कर रहा था? क्या मैंने तेरे को हाथ पकड़ा? क्या मैंने तेरे कान में बोला कि नहीं भाई पढ़ने नहीं है, ऐसी सिलेक्शन होता है? बता भाई। फिर तुम हमें दोषी बनाते हो, टीचर्स को दोषी बनाते हो, सिस्टम को दोषी बनाते हो, अगर नहीं सुनी जाती। सर टॉपर्स को तो सुन रहे हैं, आज तो टॉपर के साथ फोटो खिंचा रहे हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ। अरे भाई मेहनत तो सबके साथ करी ना हम लोगों ने, सबके साथ करी। आज अगर वो डिजर्व कर रहा है तो क्या मैं खुश ना हूं अपने स्टूडेंट के लिए? ये मैं इतना सैडिस्ट तो नहीं हूं ना भाई, पांच मिनट उसके लिए भी खुश हूंगा, पूरे साल तेरे लिए मेहनत भी करूंगा फिर से, लेकिन जब मैं मेहनत कर रहा हूं तब तेरे को उसकी कदर करनी पड़ेगी। और ये सारे टीचर्स के साथ का है बेटा, जितना आप गलत करेंगे अपने सब्जेक्ट के साथ ना, वापस आता है ये। कोई टीचर कोई पेरेंट रोक नहीं पाएगा उस चीज को, समझ जाइए इस चीज को, क्लियर? तो पहला जो रिफ्रैक्शन हुआ वो तो प्लेन सरफेस पे हुआ। सर ये माइनस क्या बता रहा है? अरे भाई डिस्टेंस बताएगा। ये पॉजिटिव डायरेक्शन आपने लिया था तो पॉजिटिव डायरेक्शन में नहीं, नेगेटिव डायरेक्शन में three by two M R पर।
देखिए लाइट अगर कभी रेयरर टू डेंसर जाती है तो आपको भी पता है टुवर्ड्स दी नॉर्मल शिफ्ट हो जाएगी ये। तो टुवर्ड्स दी नॉर्मल अगर आप शिफ्ट करेंगे तो ये आपकी इमेज यहां कहीं है। This length is 1.5 times of MR, ये डिस्टेंस यहां से आपने नापा। Clear? Negative means opposite direction में। इस सरफेस की तो कोई बात ही नहीं हुई, अभी तो इस सरफेस की बात चल रही है हमारी। अब बात आती है सेकंड सरफेस, यही लाइट जाके दूसरे सरफेस पे टकराएगी। अब सर स्फेरिकल सरफेस, और इन्होंने बोला है पैरेलल हो जानी चाहिए, मैंने कहा ठीक है। अब सेकंड सरफेस की कहानी जरा सुनना, सेकंड सरफेस की सारे बच्चे जरा कहानी सुनना। तो आप कहते कि सर ये वाला सरफेस है ना, मैंने कहा यस। मुझे ये बताएंगे सारे बच्चे, ठीक है, कि म्यू इनिशियल क्या है, म्यू फाइनल, यू, वी और आर। यहां गलतियां होंगी तो ध्यान से सुनना, क्या आपका मैच होता है या नहीं होता है। म्यू इनिशियल क्या लेंगे, लाइट इस सरफेस से आ रही है तो थ्री बाई टू आपका म्यू इनिशियल है, फाइनल एयर में जा रही है वन है। सर यू क्या लूंगा, मैंने कहा था इंसिडेंट रेज जहां इंटरसेक्ट करेंगी वो है तेरा यू। सर इससे पहले तो हवा फिर से आ जाएगी, उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा। स्फेरिकल सरफेस पर जब लाइट यहां पर रिफ्लेक्ट कर रही है, उसको इससे मतलब नहीं है यहां हवा है, उसके लिए लाइट यहां से आ रही है, उसको क्या लगेगा यार ये था ऑब्जेक्ट और ये ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पर था, ध्यान से समझना। आपने ये कहा है 1.5 एमआर या थ्री बाई टू आपका एमआर ये था, कहां से ये गलती होती है, यहां से, और ये वाला डिस्टेंस आपको आर और जोड़ना पड़ेगा क्योंकि अब आप डिस्टेंस कहां से नापेंगे, इधर से। हाँ, यू की वैल्यू आपके लिए देखो पॉजिटिव डायरेक्शन ये है। अब स्फेरिकल सरफेस का सारे डिस्टेंस यहां से नापोगे, इस डायरेक्शन में जाओगे तो minus of three by two M R plus R. V क्या रखना है, उन्होंने कहा पैरेलल हो जाना चाहिए प्लस इंफिनिटी, और रेडियस की बात करोगे तो इसी डायरेक्शन में आओगे माइनस आर. किस किस के मैच हो गए दिल बना दो सारे बच्चे, सारे बच्चे। We negative कैसे आया? अरे भाई इस डायरेक्शन में पॉजिटिव है, तू सारी चीजें यहां से नापेगा तो 1.5 टाइम्स ऑफ एमआर, एमआर अगर ये है तो 1.5 टाइम्स ये होगा। लाइट रेयरर टू डेंसर जा रही है टुवर्ड्स नॉर्मल, टुवर्ड्स नॉर्मल खींचेगा तो इधर ही तो आएगी, इसीलिए नेगेटिव आ रहा है, वो तो कैलकुलेशन बता रही है। हो तो गया सवाल।
Mu final by V minus mu initial by U is equal to mu final minus mu initial बटे आर. सारी वैल्यूज डालिए, आंसर निकाल लीजिए, खत्म। आपको म्यू फाइनल पता है, म्यू इनिशियल पता है, यू आप, वी आपको पता है, ठीक है, म्यू फाइनल ये और आर आपको पता है, यू की वैल्यू आप यहां पर डालिए और एम की वैल्यू आप यहां से निकाल लीजिएगा। आई थिंक हाफ आती है, आई थिंक सो, नहीं फोर बाई थ्री शायद कुछ ऐसा आता है, फोर बाई थ्री आती है। यार अब तो सॉल्व करना पड़ेगा, कुछ बच्चे अलग अलग सा जवाब दे रहे हैं। फोर बाई थ्री या टू बाई फाइव कुछ ऐसे ही आता है, एक बार चेक करना। वैल्यूज जरा ध्यान से डाल दीजिएगा, ठीक है, वैल्यू जरा ध्यान से डाल दीजिएगा। Four by three, yes, clear. हाँ, तो बस ये आपका सवाल था, दो बार आपने फॉर्मूला लगाया। इसका अगला सवाल है, ये आपको मैं होमवर्क दूंगा। एन ऑब्जेक्ट ओ स्ट्रक, बिल्कुल जैसे पिछला सवाल था उसके जैसे ही है, ऑब्जेक्ट यहां पर है, रिफ्रैक्शन इस पे हो रहा है, ठीक है। तो आपको बताना है कि object O struck on the transparent solid sphere, radius दे दिया है, find refractive index of the sphere. Mu की ऐसी क्या वैल्यू होनी चाहिए कि लाइट रेज पैरेलल हो जाए। तो एक आपको ये होमवर्क ट्राई करना है, ठीक है, आसान है। और ये आपका JEE Main में आया हुआ सवाल है, ये आपका होमवर्क है। ये बेटा इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है mu one one point two five, mu two one point four, ठीक है। ऑब्जेक्ट और ये सारी चीजें आपको दे रखी हैं, आपको सॉल्व करना है। क्लियर? यस। हाँ, तो नेक्स्ट है ये वाला पार्ट, सारे बच्चे ध्यान से सुनना, ठीक है। कई बच्चे एपरेंट डेप्थ और एपरेंट शिफ्ट को पहले पढ़ते हैं, और मैं पर्सनली जब पहली बार पढ़ा था optics तो ये वाला पार्ट पहले पढ़ा देते थे, तो मेरे को बड़ा कंफ्यूजन होता था, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना, ठीक है। इसको मैं बाद में पर्सनली इसलिए पढ़ाता हूं क्योंकि अगर आपने कर्व्ड सरफेस पे ध्यान से सीख लिया, प्लेन सरफेस पे कुछ नहीं करना, आर की वैल्यू इंफिनिटी करनी है। क्योंकि कई बार दिमाग में आ जाता था mu rarer by mu denser था, mu denser by mu rarer था, कंफ्यूजन होती है सर, ठीक है। तो दो केसेस हैं हमारे पास, ऑब्जेक्ट अगर डेंसर मीडियम में है, ऑब्जेक्ट अगर रेरर मीडियम में है, और इसी से ही आपके स्लैब के भी सवाल हो जाते हैं। तो जरा ध्यान से सुनना ये, ठीक है। क्लियर? स्टार्ट किया जाए, हाँ या ना? हाँ या ना? सारे बच्चे स्टार्ट किया जाए, यस और नो? एक मिनट रुक जाना बेटा। वरदान, शादाब एक बार ना स्पैमिंग का देखते रहना, जो भी फालतू लिखे प्लीज हटा देना, अदरवाइज क्लास मैं बीच में ही एंड कर दूंगा, बहुत इरिटेशन होती है ऐसे।
हाँ क्लियर? जो सीरियस बच्चे हैं ध्यान से सुनते रहिएगा, ठीक है। पहले तो रे डायग्राम से मैं आपको समझाता हूं, फिर आप आराम से फॉर्मूला लिखना, ठीक है। आप लोगों से मैं फॉर्मूला डिराइव करवाऊंगा। अगर object is in denser medium, मान लीजिए ये रेयरर है, ये डेंसर है, ठीक है। ऑब्जेक्ट अगर आपका डेंसर में है ऐसे, आपने कभी भी सिक्का पानी में डाला होगा, ऊपर से देखा होगा तो सिक्का ऊपर दिखाई देता है। There is a shift and apparent depth. Actual depth सिक्के की पानी में कुछ और है, आपको दिखता कहीं और है, तो एक एपरेंट डेप्थ आता है, शिफ्ट आता है, राइट। समझ लीजिए कि ये डी डिस्टेंस नीचे था, पहले रे डायग्राम की बात करते हैं। तो जो भी लाइट आपकी यहां जाएगी, denser to rarer, away from the normal हो जाएगी, तो ये कहीं ना कहीं आपको यहां दिखाई देगा इमेज, है ना। जो भी लाइट आपकी यहां से गई, ये ऐसे चली जाएगी, तो आपका कहीं ना कहीं ये वाला जो लेंथ होता है, this is called D apparent, और ये कहते हैं शिफ्ट, इसको आप कहते हैं shift. This is mu rarer and this is mu denser. Clear? हाँ या ना? हाँ या ना? सारे बच्चे जरा ये चीज देखना कि जो भी लाइट आपकी डेंसर से रेयरर जाती है, अवे हो जाती है। ऑब्जेक्ट एक्चुअली में ये था, this is your actual depth, D actual या डी नॉट, ये आपकी एक्चुअल डेप्थ थी। तो लाइट आपकी इधर गई, तो अगर आप इंटरसेक्ट करेंगे तो इमेज आपकी यहां बन रही है, तो this is your D apparent बेटा। ये आपको दिखाई कहां पर देगा ये, and this is your shift. Yes, very good, very good. अब जरा देखना, प्लेन सरफेस पर रिफ्रैक्शन हो रहा है, तो वही फॉर्मूला लगाएं, mu final, mu initial, U, V and R. Final आपका है रेयरर, इनिशियल है डेंसर। यू की वैल्यू सारे बच्चे देखना, लाइट ऊपर जा रही है मेरे अंटर पंटर, तो लाइट अगर ऊपर जाएगी तो पॉजिटिव डायरेक्शन आप ऊपर नापेंगे, नीचे नापना है तो नेगेटिव। तो जरा देखना, यू की वैल्यू की बात करेंगे minus D naught, actual depth आएगा माइनस डी नॉट, और वी की बात कर रहे हैं तो माइनस डी एपरेंट, यही आया, और आर की बात करेंगे तो इंफिनिटी। बस आप साइन के साथ चुपचाप वैल्यूज डाल दीजिए, अपने आप आ जाएगा बेटा mu final by V minus mu initial by U is equal to mu final minus mu initial by R. ये आर की वैल्यू इंफिनिटी करते ही जीरो। फाइनल की बात करेंगे mu R by V V V minus D A plus हमारे पास ये हो जाएगा mu D divided by D naught, ठीक है, इक्वल टू जीरो। तो अगर आप डी एपरेंट की बात करेंगे ये उधर जाएगा तो ये आ जाएगा mu R into D naught divided by mu D. ध्यान सुनना, if mu R equal to one air मान रहे हैं तो डी एपरेंट आपका क्या आता है, ये आप सभी लोगों ने पढ़ा है, actual depth divided by mu. ध्यान से देखना, तीन फॉर्मूले, एक ये, एक ये। डी एपरेंट का फॉर्मूला आता है आपका डी एक्चुअल बाय म्यू, और अगर कोई बोले कि शिफ्ट कितना है तो ये हो जाएगा आपका D naught minus D naught by mu, तो ये आता है D naught into one minus one by mu. सारे बच्चे जरा बताइए, क्या आपको ये बात समझ आई, हाँ या ना? कई बच्चों को ये फॉर्मूले याद करने में दिक्कत होती है, तो आप डिराइव एक दो लाइन से आप डिराइव कर सकते हैं, बस आपको आर की वैल्यू इंफिनिटी रखनी है, अपने आप आपका सवाल हो जाएगा। यस और नो? मैं पर्सनली जब स्टूडेंट था मेरे को ये फॉर्मूले बहुत ज्यादा इरिटेट करते थे। अगर मेरे को उस समय पता होता आर की वैल्यू इसी फॉर्मूले में इन्फिनाइट करके चुपचाप साइन कन्वेंशन से डालो आंसर आ जाएगा, मैं शायद फॉर द टाइमिंग फॉर्मूला याद नहीं करके क्वेश्चन लगाता और धीरे धीरे फॉर्मूला याद कर लेता। क्लियर? Very good. इसका सेकंड केस हमारे पास क्या है, अगर आपका ऑब्जेक्ट रेयरर में है, ध्यान सुनना, ये आपका रेयरर है, ये आपका डेंसर है। मान लीजिए आपका ऑब्जेक्ट किसी हाइट एच नॉट पर है, ठीक है, तो जो भी आपकी लाइट जाएगी, ध्यान से देखना, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्ट था, तो जो भी लाइट हमारे पास इधर जाएगी एक ऐसे होएगी और एक ऐसे होएगी, क्योंकि जब भी light dense rarer to denser जाती है टुवर्ड्स नॉर्मल शिफ्ट होती है, इमेज आपको कहीं ना कहीं यहां मिलेगी। हाँ या ना सारे बच्चे, हाँ या ना? इस बार आपकी ध्यान सुनना, this is your actual height H naught, this is your apparent height H apparent, ये और ज्यादा हाइट पर दिखाई देता है, यस राइट। तो हमारे पास एच एपरेंट, तो यहां पर भी आपका शिफ्ट आता है, दिस इज योर शिफ्ट। तो जरा देखना सारे बच्चे, क्वेश्चंस अगर आपको निकालना है तो मैं कहूंगा mu initial, mu final, U, V and R. Light आपकी कहां से गई है, रेयरर से डेंसर में। लाइट आपकी नीचे जा रही थी तो पॉजिटिव डायरेक्शन आपका नीचे माना जाएगा। यहां से आप ऊपर की डायरेक्शन में नापें तो object distance minus H naught, image distance minus H apparent, R की वैल्यू इंफिनिटी। यस और नो? यस और नो? क्लियर?
Yes, तो अगर आप देखें तो mu final by v minus mu initial by u is equal to mu final minus mu initial by r बेटा। आर की वैल्यू जैसी आप इंफिनिटी रखेंगे ये तो जीरो हो गया बेटा, बस वैल्यू डाल देना mu d by v v v v v minus H A apparent, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus mu r divided by u की वैल्यू बात करें H naught equal to zero. तो एच एपरेंट की अगर आप बात करेंगे तो that is equal to H naught या mu d into H naught divided by mu r. सबसे इंपॉर्टेंट चीजें यही है, जिनको mu d by mu r, mu r by mu d में दिक्कत है, आप एक बार तमीज से सॉल्व कर लीजिए, दिक्कत ही नहीं आएगी। और अगर आपका म्यू आर की वैल्यू वन है बेटा, रेयरर मान रहा हूं, तो H apparent that is equal to mu times of H होता है। और अगर आप शिफ्ट की बात निकालना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं mu h minus h is equal to mu minus one into h, ये आपका शिफ्ट आ जाता है। क्लियर? सारे बच्चे एक बार दिल बनाइए। ये फॉर्मूले आपको याद भी होने चाहिए। मैं सच बताऊं, डिराइव करते हो कोई दिक्कत नहीं है, गड़बड़ कुछ भी नहीं आएगा, एक दो स्टेप्स, दो ही स्टेप्स बढ़ते हैं, लेकिन अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आपकी स्पीड और बढ़ जाती है। यस और नो? यस और नो? क्लियर? अब जो स्लैब वाला है, मैं यहां पर तीन केसेस हैं, मैं स्लैब को एक साथ समराइज करके आपको बताऊंगा सो that आपके दिमाग में चीजें रहें, ठीक है। Shift by slab, shift by slab, ध्यान से देखना। क्लियर? लव यू बेटा, थैंक यू सो मच, ठीक है। शिफ्ट बाय स्लैब, अगर मान लीजिए बेटा मेरे पास एक स्लैब है टी थिकनेस का, ध्यान से देखना, टी थिकनेस का, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है और एक ऑब्जेक्ट आपका यहां रखा है, तो आप ये बिल्कुल वैसे ही मान सकते हैं कि ऑब्जेक्ट का एक्चुअल डेप्थ टी है, तो जो भी आपकी लाइट रेज निकलेंगी बेटा ऐसे डेंसर टू रेयरर हमारे पास लाइट जाएगी तो अवे, इसको आप एक्सटेंड करेंगे इमेज। तो स्लैब ने भी वही काम किया जो हम लोग पहले पढ़ रहे थे, सेम रे डायग्राम है। तो अगर आपसे कोई बोले कि इसका डी एपरेंट क्या होगा या फिर शिफ्ट क्या होगा, अगर आपसे ये चीजें पूछी जाए तो कुछ भी गलत थोड़ा ना है, बिल्कुल सेम है। D apparent will be D actual by mu तो ये आ जाएगा टी बाई म्यू है। और इसके अगर आप शिफ्ट की बात करें तो शिफ्ट आ जाएगा T minus T by mu, तो स्लैब की जो शिफ्ट होती है वो ये रहती है। हाँ या ना? ये तो सेम ही चीज है ना यार, पहले जैसी। सारे बच्चे मेरे को बताइए हाँ या ना। स्लैब का सर एक शिफ्ट हमने पहले पढ़ा था T into sine I minus R divide by cos R, वो लेटरल शिफ्ट था। अगर आपका स्लैब ऐसे है, आप साइडवेज देख रहे हैं, लाइट इधर आएगी तो ये शिफ्ट होके ऐसे निकलेगी, इनमें जो शिफ्ट हुआ है, साइडवेज शिफ्ट हुआ है, that is lateral shift. Normal shift क्या है, अगर आप स्लैब को ऐसे रख के किसी चीज को देखेंगे वो ऊपर दिखाई देगा, तो वो कितना शिफ्ट कर देगा, T into one minus one by mu. Clear हो गया सवाल? पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये वही चीज है बेटा, स्लैब ने वही शिफ्ट किया। अब दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, अगर इस स्लैब से, इस स्लैब से ये थिकनेस है टी, ध्यान सुनना, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू, एक ऑब्जेक्ट है ओ जो यहां पर डी डिस्टेंस से दूर था, पहले तो यहीं पे था, अब डी डिस्टेंस की दूरी पर है। तो याद रखना, shift of the slab is independent, shift by the slab, इसको प्रूव नहीं कर रहा हूं, याद रखना है, इस स्लैब की औकात फिक्स है, इस स्लैब की औकात, स्लैब का काम ही शिफ्ट कराने का है, इसकी औकात फिक्स है। Shift by the slab is T into one minus one by mu, independent of D, D से कोई लेना देना नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये वाली चीज। आपका जो ऑब्जेक्ट है स्लैब से कितनी भी दूरी पर हो, स्लैब से कितनी भी दूरी पर हो, स्लैब एक ही चीज करेगा, shift, that is T into one minus one by mu. सीधी सी बात, ये दो सेंटीमीटर की दूरी पर हो, पांच, छह, दस, हजार, कोई फर्क नहीं पड़ता, इंडिपेंडेंट ऑफ डी। क्लियर है क्या? हाँ या ना? यस, वेरी गुड। और लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर मेरे पास मल्टीपल स्लैब्स हो गई, ठीक है, मान लीजिए कि मेरे पास एक स्लैब ये है, ठीक है, एक स्लैब ये है, डायग्राम वैसे मेरे पास बना हुआ है, I think so, multiple slabs का, यस, ठीक है। अगर मान लीजिए मेरे पास मल्टीपल स्लैब्स हैं और ऑब्जेक्ट आपका ये था डी डिस्टेंस पर, तो समझ जाना अगर आपकी मल्टीपल स्लैब्स हैं तो टोटल शिफ्ट आपका क्या होगा? Total shift will be sum of individual shifts.
हर स्लैब इंडिविजुअल जितनी जितनी शिफ्ट करा सकता था वो सारी individual. Very good Fahim Arif बेटा, लव यू बेटा, thank you so much. Individual shifts को ऐड करना है तो ये वाली स्लैब की अपनी एक फिक्स औकात है, T one into one minus one by mu one, ये अपना शिफ्ट करा देगा। इस वाली शिफ्ट, इसकी अपनी एक औकात है तो T two into one minus one by mu two, इसकी अपनी एक कैपेसिटी है T three into one minus one by mu three. तो इनकी जो शिफ्ट्स होंगी टोटल शिफ्ट, वो इनका सबका समेशन होगा, ठीक है, इन सब का समेशन होगा। क्लियर है क्या? यस। हम्म, जिनको खत्म करने के लिए पढ़ना है बेटा, तो मैं, आप लोग शायद जानते नहीं है मुझे, ठीक है, पहचानते हैं लेकिन जानते नहीं है। एक बार बैच की बात बता रहा हूं, प्रयास या लक्ष्य में से किसी बैच में एक बच्चे ने बोला कि सर जल्दी पढ़ाइए, टॉपिक कहीं ना कहीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का था और प्रयास का था, हाँ प्रयास 2.0 इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चल रहा था। किसी बच्चे ने कहा जल्दी पढ़ा दीजिए, आधे घंटे के अंदर थ्योरी पूरी लिख के क्वेश्चन के साथ करा दिया था, आधे घंटे में, ठीक है। हम्म, उसमें एलसी ऑसिलेशन भी था, टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड भी था, आरएलसी और एलसी सर्किट भी था, सब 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 mutual induction, induction, time varying में सब पढ़ा दिया था आधे घंटे में। और मैंने बोला था कि दो बजे तक खत्म हो, एक बजे तक खत्म हो जाएगा, और एग्जैक्टली एक बजे से एक मिनट पहले ही खत्म कर दिया था, ठीक है। तो अगर आपके अंदर यह है कि खत्म कब होगा, तो खत्म तो मेरे को टाइम नहीं लगता है, ठीक है। लेकिन वही है, अच्छे बच्चे होते हैं, उनके लिए ससुर ने दोबारा मेहनत करवा दी, फिर आराम से पढ़ाना पड़ा, रिकॉर्ड करके देना पड़ा। गुस्सा तो आ गया था उस बात पर, उनको लग रहा कि मैं धीरे कर रहा हूं, नहीं भैया मैं तो बहुत तेजी से पढ़ा सकता हूं, और एक भी टॉपिक नहीं छोड़ा था, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा था भाई, ठीक है, हम्म, सब पढ़ा दिया था। तो हाँ, तो ये चीज मत बोलना कि भाई कि सर पढ़ा दो, तो पढ़ाने के अगर उस पर आ जाएंगे ना स्पीड में, तो बहुत जल्दी से पढ़ा सकते हैं, ठीक है। वो तो अच्छे बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं, वो भी रात तक मेहनत कर रहे हैं, तो इनके लिए आराम आराम से। अगर आपको बहुत ज्यादा जल्दी है, ठीक है, तो आप जा सकते हैं, क्योंकि आपके हिसाब से नहीं होगा, ठीक है। आइए भैया सारे बच्चे अभी सब्जेक्टिव सवाल चलेंगे, फिर हम लोग थिन लेंसेज की बात करेंगे, फिर क्वेश्चंस आपके ऑब्जेक्टिव आएंगे, फिर फाइनल लीडर देखा जाएगा लीडर बोर्ड पे कौन है, ठीक है। मेरा मन तो वैसे है कि मेलोडी आ जाए वापस, ठीक है, बेचारा पीछे चला गया था या बेचारी पीछे चली गई थी, ठीक है। मैं चाहता तो हूं कि मेलोडी ऊपर आ जाए, क्योंकि मेलोडी नाम अच्छा है, कुछ समझ नहीं आया था। हाँ बात तो यही है, वो तो ऑब्वियस ही बात है ना।
देखो भाई, सिर्फ पढ़ाने की बात है तो पढ़ाया जा सकता है कम से कम टाइम में, लेकिन समझाने की बात है तो समझने में समय लगता है। आपको ये स्टेटमेंट भी समझने के लिए दो साल लग चुके हैं, क्योंकि आपकी तरफ से ही तो स्टेटमेंट आती, जल्दी पढ़ा दो, क्योंकि आप अभी तक ये स्टेटमेंट को नहीं समझ पाए कि पढ़ाने के बाद समझने में समय लगता है, उसको आपको दो तीन साल निकल चुके हैं। आपको ये नहीं समझ आ रहा कि समय देना पड़ेगा सब्जेक्ट को, टीचर के पढ़ाने के बाद अचानक चीजें नहीं आती, समय देना पड़ेगा, यही नहीं समझ पा रहे हो ना। आइए, यस, सारे बच्चे जरा इन कंसेप्ट्स के बारे में बात करेंगे, जरा देखना। Find the apparent depth of an object O placed at the bottom of the beaker as shown in figure. दो लिक्विड्स हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी है, H1 H2 भी है। देखिए भाई, अब तो ये दो स्लैब के जैसा हो गया, सारे बच्चे दिल बनाएंगे। हमारे पास टू स्लैब्स हो गए, हाँ या ना? ये हमारे पास दो स्लैब का काम हो गया। तो मैं ये कह सकता हूं भाई कि जो टोटल शिफ्ट होगी, जैसे आपके सवाल में टोटल शिफ्ट भी पूछा जा सकता था, आप एपरेंट डेप्थ को भी जोड़ सकते हैं, वैसे मैं पूरा बता देता हूं। टोटल शिफ्ट्स की बात करें तो आप कहेंगे ये मान लीजिए that will be H one into one minus one by mu one plus H two into दो स्लैब्स मान लीजिए भैया, दोनों ने कितना शिफ्ट कराया ये आ गया। एक्चुअल डेप्थ आपका कितना होगा, सारे बच्चे कंसेप्ट्स को देखेंगे, एक्चुअल डेप्थ आपका होगा that is H one plus H two, ये आ जाएगा, दैट इज 25 प्लस 15 आपका होगा 40 सेंटीमीटर आपका एक्चुअल डेप्थ होगा बेटा। अगर आपसे कोई पूछे एपरेंट डेप्थ, आप इंडिविजुअली भी जोड़ सकते हैं, लेकिन अगर आप एपरेंट डेप्थ की बात करेंगे तो आप कहेंगे डी एक्चुअल माइनस शिफ्ट, है ना। तो आपको यहां पर क्या करना है, 40 सेंटीमीटर्स में से इस शिफ्ट को माइनस करना है। सारे बच्चे दिल बनाए, क्या आप कंसेप्ट समझ पा रहे हैं? क्योंकि concept is very important rather than the numerical value of the answer. आपको ये समझ आना चाहिए कि मैं इसको एक स्लैब मान लूं, इसको एक स्लैब मान लूं, ये वाला स्लैब अपना शिफ्ट कराएगा, ये वाला स्लैब अपना शिफ्ट का इस डी डिस्टेंस से कोई लेना देना नहीं, तो इन्होंने कहीं ना कहीं यहां तक कराया, तो टोटल शिफ्ट निकाल ली और यही फाइनल इमेज होएगी, तो टोटल में से शिफ्ट घटा दोगे तो एक्चुअल डेप्थ आपका एपरेंट डेप्थ कितना होगा वो मिल जाएगा। यस और नो, क्लियर? Very good. अगला सवाल बेटा, अगला सवाल सारे बच्चे जरा देखना। A converging beam of light rays incident on a glass air interface as shown. Find where these rays will meet after refraction. Plane surface पर हो रहा है सर, अब कौन सा फॉर्मूला लगाएं? डी एपरेंट का डी एक्चुअल का, कंफ्यूज हो रहे हो, बेसिक से चले जाओ भाई। देखिए प्लेन सरफेस पे रिफ्रैक्शन हुआ है, आर की वैल्यू इंफिनिटी। सारे बच्चे देखना, mu initial, mu final, U, V and R. पहले वैल्यूज लिख लीजिए सारे बच्चे, फिर बताना कि क्या आपका मैच हुआ या नहीं। जो भी लाइट आ रही है सर ये तो प्लेन सरफेस पे रिफ्रैक्ट हो रही है, अब मेरे को इमेज इमेज बताना है, तो मैंने कहा म्यू इनिशियल एयर से म्यू फाइनल ग्लास में, यही हुआ। यू की बात, याद करिए यू होता था intersection of IRs, incident rays का इंटरसेक्शन होता है बेटा। तो इंसिडेंट रेज कहां मीट कर रही हैं? पॉजिटिव डायरेक्शन। तो इंसिडेंट रेज आपकी यहां मीट कर रही है बेटा, 20 centimetre plus 20, very good very good. V तो हमें पता ही नहीं, जाइए था ये तो, आर की वैल्यू इंफिनिटी हो तो गया सवाल। ए मर्दवा, म्यू फाइनल बटा वी माइनस म्यू इनिशियल बटा u equal to mu final minus mu initial बटा आर। रेडियस की वैल्यू इन्फिनाइट करी जीरो, म्यू फाइनल है आपका three by two v minus mu initial that is equal to one by U की बात करेंगे तो plus twenty equal to zero बेटा, ठीक है। तो वी की वैल्यू आपकी आ रही होगी प्लस थर्टी सेंटीमीटर, हाँ या ना? Very good very good. Sir thirty क्यों आ रही है? अरे भाई रेयरर टू डेंसर लाइट जाएगी तो टुवर्ड्स नॉर्मल और नीचे चली जाएगी ना, तो यहां से ये 30 सेंटीमीटर आपका आंसर आ रहा है। क्लियर है क्या? हाँ या ना? हो तो गया, यस और नो? Very good. अगला सवाल मेरे एंटरप्रेन्योर एच सी वर्मा का बहुत प्यारा सवाल है, बहुत प्यारा सवाल है। ऐसे सवाल आपको JEE Main में मिल सकते हैं। Figure shows a concave mirror of focal length F. एक कॉन्केव मिरर है, इसके अंदर आपने पानी भर दिया with its principal axis vertical. A mirror a transparent fluid डाल दिया, refractive index mu is filled up to the height D. आपने डी हाइट तक इसमें लिक्विड भर दिया है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको दे दिया है mu. Find where on the axis of the mirror a pin should be placed so that image will be formed on itself. Very good. कुछ बच्चे इसका कंसेप्ट लिख रहे हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। ऐसे कई सवाल JEE Mains एंड Advanced में आए हैं। कंसेप्ट ऐसे सवालों का एक बारी में बता रहा हूं। Whenever image has to be formed, has to be formed on object, on object, पिछले साल के Advanced में भी इसका एक पार्ट है। Whenever image has to be formed on object itself, retract the light. Light को वापस भेज दीजिए और जैसी लाइट वापस जाएगी वो सारी जैसे जैसे आई है वैसे वैसे रिट्रैक्ट करके वहीं पहुंच जाएगी, तो ऑब्जेक्ट पर ही पहुंच गई। रिफ्लेक्टेड रेस का इंटरसेक्शन या रिफ्रैक्टेड रेस का इंटरसेक्शन इमेज होती है, तो अगर ये वापस चली गई उसी रास्ते पर तो जहां ऑब्जेक्ट था वहीं इमेज बन जाएगी। हम्म, एक बच्चा है मंजिल सीरीज छोड़ो सिंगेज करो। <laughs> ठीक है बेटा, ठीक है।
सिंगेज में हजारों सवाल है और आपके पास दस दिन है, ठीक है, तो सारे सब्जेक्ट्स की लगाइए, सिर्फ physics का मत लगाइएगा, सभी सब्जेक्ट्स का लगाइएगा, हर चैप्टर का लगाइएगा। आप बहुत तेज है बेटा, ठीक है। आइए अब इस सवाल की बात करते हैं। देखना बेटा, पहले तो सबसे पहली लाइट जो आपकी आएगी, और जब तू सिंगेज लगाएगा उसमें भी यही सवाल होंगे, फिर तेरे को आंसू आएगा, क्योंकि JEE Main का सवाल तो तेरे से तब भी नहीं बनेगा, ठीक है। यस, करो करो करो, आराम से करो, और दस दिन के बाद मत लगाना, इसी दस दिन में लगाना, ठीक है। खराब कर रहे हो तो अच्छे से करो, जो मैं हमेशा कहता हूं, कोई चीज अगर आप खराब कर रहे हो तो अच्छे से करो। दो साल लगाने के लिए जब टीचर बोलता था तब तो नहीं लगाया, ये दस दिन तो जरूर लगाना है। हाँ, मॉक टेस्ट मत देना, रिवीजन मत करना, पहले ये कर लेना, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए, एच हाइट थी, सारे बच्चे मेरे को बताना, ठीक है, कि यहां पर अगर मान लीजिए मेरा एच हाइट पर ऑब्जेक्ट है, तो रे डायग्राम से तो आपको पता ही है ना कि जो भी लाइट यहां जाएगी टुवर्ड्स द नॉर्मल शिफ्ट हो जाएगी, और ये कहां से आ रही होगी, this will be coming from at a distance of mu into h. Clear? हाँ या ना? यस और नो? सबसे पहले तो प्लेन सरफेस पर रिफ्रैक्शन हुआ, तो light I towards the normal shift हो गई, तो ये आती कहां से थी, म्यू इंटू एच। अब मेरे अंडर पंटर सारे बताना, यहां पर है आपका कॉन्केव मिरर। अब रे डायग्राम दसवीं क्लास के हमारे सारे टॉपर्स 105% परसेंटेज लाने वाले बच्चे, जरा ये बताना, कॉन्केव मिरर में जब लाइट इंसिडेंट होती थी, ऐसा कौन सी कंडीशन में ऐसा होता था कि लाइट आई और वापस चली गई? बता दो। हाँ बताइए बताइए, हाँ बताइए। हाँ, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये चलो कम से कम हमारा एक कोविडियन है जो पढ़ा था दसवीं क्लास में, ठीक है। याद करिए कि जब आपकी लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर से आती थी तो ये नॉर्मल इंसिडेंस होता था, angle of incidence is zero in this case, light वापस चली जाती थी। यस, अगर मेरे को लाइट को वापस भेजना है तो आप ये मान लीजिए कि इस शीशे के लिए ये वाला डिस्टेंस ये सेंटर ऑफ कर्वेचर हो जाए। अगर ये वाला पॉइंट सेंटर ऑफ कर्वेचर हुआ तो इस शीशे को क्या लगेगा, लाइट ऐसे आ रही है सेंटर से, तो ये वापस भेजेगी तो लाइट यहीं जाके यहीं पर इमेज बना देगी फिर से। तो मैं क्या कह सकता हूं, म्यू एच प्लस डी, ध्यान से देखना, म्यू एच प्लस डी आपका रेडियस के बराबर होना चाहिए, या फिर mu H plus D is equal to two F के बराबर होना चाहिए।
अरे बोलिए भाई, क्वेश्चन तो यही हो गया। इन्होंने बोला है कि find where on the axis a mirror pin should be placed. H की ऐसी क्या वैल्यू होनी चाहिए कि वो वहीं पर बन जाए। तो मैंने कहा भाई देखो ये लाइट आएगी तो एच है, इस शीशे पर टकराने से पहले ये यहां से आ रही होगी, तो अगर ये शीशे के लिए D plus mu H R के बराबर हो गया तो वहीं चला जाएगा। तो ये आ जाएगा mu H is equal to two F minus D, H की बात करोगे two F minus D divided by mu. भाई देखो एच सी वर्मा की किताब से बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो JEE Main ने डायरेक्टली उठाए हैं। हाँ, जो JEE Main ने डायरेक्टली उठाए हैं, तो आपको ऐसे सवाल जरूरत है नहीं, थोड़ा सा गर्म। Clear, very good very good. ये ऐसा सवाल आपको दिख सकता है। जरा इस सवाल की बात करते हैं, ये भी सवाल आपको दिख सकता है और इस सवाल में बहुत बच्चे गलत करते हैं। How much water should be filled in a container of height 21 centimetre. अब यहां पर तो समझाने में हमें भी मौत आती है कई बच्चों को, क्योंकि अंग्रेजी में खत्म होते हैं। एक कंटेनर है 21 सेंटीमीटर का, इसमें मैं कितना पानी भरूं कि ये हाफ फिल लगे हो ना। physics आपकी बहुत तेज है, बहुत तेज है, ठीक है, आप बस मार इंग्लिश में खा रहे हैं। भाई देखो अगर इसमें होता how much water should be filled so that glass is half filled, glass आधी भर जाए तो साढ़े दस सेंटीमीटर का आपको पानी भरना पड़ेगा। ग्लास आधी भरी होनी चाहिए तो साढ़े दस सेंटीमीटर, लेकिन भर नहीं रहे। वो कह रहे हैं हमें महसूस हो, हमें महसूस हो कि ये आधी भर चुकी है। समझना, अगर मान लीजिए मैंने इसमें पानी भर दिया और आप यहां से गुफ्तगू करने की कोशिश कर रहे हैं, हाँ या ना? यस, जिनका जवाब है सर साढ़े दस सेंटीमीटर होना चाहिए, गधे आधा एग्जैक्टली भरना नहीं है, हमें लगना चाहिए। अंग्रेजी में खत्म इंसान अपीयर। जैसे बचपन में कार्टून देखते थे, रेगिस्तान में एक बंदे को ओएसिस टाइप का दिखता था कि पानी है, है ना, फिर कार्टून में दिखाते थे, वो कार्टून दौड़ा, फिर अचानक से मिट्टी में डुबकी मारी और फिर मुंह से ऐसे पानी निकाल रहा है, एंजॉय कर रहा है। तो थोड़ी देर के बाद उसको रियलाइजेशन होता था, अरे वो पानी मिट्टी में कन्वर्ट हो जाता था। ऐसा सीन आपने कहीं ना कहीं कार्टून में देखा ही होगा, हाँ या ना? बताइए भैया। हम्म, यस, हम्म, कार्टून में ये चलता है मिराज वाला, है ना। हाँ, उसको महसूस होता था कि वहां पानी है, लेकिन पानी नहीं था। महसूस होना और होने में डिफरेंस है। जैसे यहां पर कई है आराम से सो रहे हैं और उनको महसूस हो रहा है कि वो ए I R one है, क्योंकि उन्होंने दो साल ए I R one की सीट ली है। देखो भाई, जो भी ए I R आता, ए I R rank आती है ना, तो वो एक साल के लिए वैलिड होती है, क्योंकि अगले बार पेपर होगा तो चेंज हो जाएगा। लेकिन हमारे पास कई सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको ऐसा महसूस होता था और वो JEE में 11th class में ही उन्होंने अपनी A I R one I T Bombay C S C दो करोड़ का पैकेज लेके गूगल में चार साल का वर्क एक्सपीरियंस भी ले रखा है। महसूस होता है, लेकिन रियलिटी में तो बैठे तो वो वहीं पर है, हैं? बैठे तो वो वहीं पर है, कुछ नहीं मिला। तो महसूस होना और होने में बहुत डिफरेंस है। हम्म, यस। तो जो ये व्यक्ति, देखो इसको आधा कब लगेगा, आधा ये लगेगा कि भाई जितना इसमें एयर है, जितना एयर का लेंथ है, देखो ये वाली जो सरफेस है ये तो इसको कहीं ऊपर दिखाई देगा, ये डी एपरेंट क्या होगा, डी बाई, मान लो तो यह है कि हम लोगों ने पानी कितना भरा है एक्स, तो जब आप ऊपर से देखोगे तो ये इतना एक्स डेप्थ थोड़ा ना दिखाई देगा आपको, तो एक्स बाई म्यू दिखाई देगा। और एयर आपका कितना, लेंथ ऑफ एयर आपका कितना है 21 माइनस एक्स। इस इंसान को आधा भरा हुआ कब महसूस होगा, जब वो बोलेगा length of air column, length of air column, जितना मेरे को हवा दिखाई दे रहा है equal to length of water column, length of water column है, जितना मेरे लिए हवा है उतना ही मेरे लिए पानी है, तो आधा भर गया होगा। तो वो कहेगा 21 minus x is equal to x by mu अगर हो जाए तो हाफ फिल महसूस होगा। ये वाला लेंथ कितना होता था भैया, एक्स बाय म्यू। ये जमीन इसको कहां दिखाई देगी, ये अगर मैं इसको ऐसा कर दूं, ध्यान से देखना, ठीक है, अगर मैं इसको अब ऐसा कर दूं, इस व्यक्ति को तो यही दिखाई देगा ना, इस व्यक्ति को तो यही दिखाई देगी, जमीन थोड़ा ना दिखाई देगी। ये वाला लेंथ और ये वाला लेंथ बराबर दिखेगा तब वो कहेगा हाफ फिल हो चुका है भाई, बस हो गया क्वेश्चन। तो आपको x की वैल्यू तो पानी के लिए पता ही है, फोर बाई थ्री है, twenty one minus x is equal to x divide by four by three, x की वैल्यू यहां से निकाल लेना, बारह सेंटीमीटर, वेरी गुड। तो बारह सेंटीमीटर जब भरोगे तो एक्चुअली में हाफ फिल नहीं है, हाफ फिल से ज्यादा है, लेकिन महसूस होगा अगर आप ऊपर से देखोगे, देखो भाई ये हाफ फिल नहीं है, राइट। अगर मैं नीचे ऐसे देखूंगा तो ये मेरे को इतना डेप्थ नहीं दिखाई देगा, मेरे को इससे कम दिखाई देगा। अगर जितना हवा है उतना ही पानी होगा, मैं कहूंगा यार आधा भर चुका है, तो उसके लिए बारह सेंटीमीटर करना पड़ेगा। क्लियर?
हाँ यस, ये वाला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, बिल्कुल वो JEE Advanced के सवाल के जैसा है। सारे बच्चे दिल बनाना अगर आप इस बात को समझ पा रहे हैं। ऑब्जेक्ट इधर, इमेज इधर, तो पहले प्लेन सरफेस, बिल्कुल एडवांस का सवाल, फिर आपका स्फेरिकल सरफेस और इमेज आपको बतानी है। क्या आप कर ले जाएंगे, हाँ या ना? बिल्कुल एडवांस के सवाल के जैसा है, सब्जेक्टिव है, ठीक है। पहला प्लेन सरफेस, फिर स्फेरिकल सरफेस, फिर हमें बताना है find location of the final image after two refractions, दोनों। तो पहले आर की वैल्यू इंफिनिटी रख के सवाल करेंगे, फिर स्फेरिकल सरफेस के लिए refraction formula. Yes, very good, clear. इसके बाद मेरे अंटरपंटर अब आता है हमारा last part which is thin lenses, ठीक है, which is thin lenses, clear. Hmm, yes. अब ये वाला पार्ट आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम्म, ये थिक लेंस है बेटा, और इस थिक लेंस में अगर मैं बात करूं, ठीक है, ये जो आपका है वो थिक लेंस है। इस थिक लेंस में लेंस फॉर्मूला या मिर-, आ, जो लेंस मेकर फॉर्मूला है वो नहीं लगता, ठीक है। यस बेटा, इस वाले पार्ट में आपके नंबर ऑफ PYQ कम है, ठीक है, इसलिए मैं सब्जेक्टिव लेके आया हूं, ठीक है। इसके बाद मैं आपको 15 मिनट का ब्रेक देता हूं, ठीक है। जो कमजोर कड़ी है वो यही टूट जाएंगे, मेरे को पता है। ब्रेक फॉर 15 मिनट्स, और मैं चाहता भी हूं कि कमजोर कड़ियां यहीं टूट जाएं, ठीक है, क्योंकि मैं बिल्कुल सीरियस बच्चों को ही आखिरी में पढ़ाना चाहता हूं, ठीक है। हम लोग मिलेंगे 11:30 पर, ठीक है, 11:30 पीएम। और यहां से अभी अप्रोक्सीमेटली हम लोगों का ड्यूरेशन रहेगा अभी 1 आवर 30 मिनट्स, क्योंकि मेरे को आपको फुल कंसंट्रेशन चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको ब्रेक दे रहा हूं, आराम से सोच के आएंगे, ठीक है, आराम से आप सभी लोग सोच के आइए। जितनी भी कमजोर कड़ियां हैं, मैं आपको पहले ही कह रहा हूं कि मत आइएगा, ठीक है, क्योंकि जो अब हम लोग बात करेंगे थिन लेंसेज का, इसमें आपको बहुत स्ट्रांगली चीजों को सोचना है। लेंस मेकर फॉर्मूला है और यहां पर मॉडिफिकेशंस हैं। क्वेश्चंस मैं आपको यहां पर ज्यादा होमवर्क दूंगा, कुछ कुछ क्वेश्चन के कंसेप्ट बताऊंगा, आप देखना जो मैं थ्योरी पढ़ा रहा हूं उसी से ही रिलेटेड आपको सवाल मिल रहे हैं। तो आपको थ्योरी पढ़ते समय फुल कंसंट्रेशन रखनी पड़ेगी। क्वेश्चन में कंसेप्ट डिस्कस करेंगे और कुछ क्वेश्चंस मैं आपको यहां पर होमवर्क दूंगा, ठीक है। तो चलिए बेटा, मिलते हैं हम लोग 15 मिनट के बाद।
हेलो हेलो हेलो, हाँ भाई कहाँ गए? आ जाओ आ जाओ आ जाओ। लास्ट पार्ट हमारे पास बचा है optical instruments के, मैं, मैंने बता दिया बेटा, अलग से हम लोग वहां पर चीजों को करेंगे, ठीक है। यस, तो मॉडिफिकेशंस हमारे पास बहुत सारी हैं, फिर क्वेश्चंस हमारे पास बहुत सारे हैं, और फिर होमवर्क है, ठीक है। तो लास्ट पार्ट है हमारे पास, दैट इज थिन लेंसेज। आ जाओ आ जाओ आ जाओ भाई। हाँ अभी तो चार मिनट हैं। अच्छा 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 अच्छा, हाँ बेटा आराम से कर लो, कोई नहीं, मैं पढ़ा नहीं रहा हूं, ठीक है। हाँ ब्रेक का चार मिनट तो भैया, हाँ तो बारह दिन के बाद आप कहेंगे अरे चार मिनट और दे दीजिए ना। हाँ आने वाला है, आने वाला है। अच्छा आप में से कई सारे बच्चे बारहवीं के होंगे, जो लोग बारहवीं के हैं बारहवीं लिख दीजिए, और जो लोग ड्रॉपर्स हैं वो ड्रॉपर्स लिख दीजिए या थर्टीन लिख दीजिए, मुझे एक बार पता तो लगे, क्योंकि यहाँ पर कोई बच्चे कह रहे मैं इलेवन से भी हूँ, तो बेटा आप इलेवन से नहीं, आप ड्रॉपर से हैं, ठीक है। तो जो बच्चे, हाँ जो बच्चे अगर इलेवेंथ के हों, टेंथ के हों या नाइन्थ के हों, तो मैं आपको सीधे बता रहा हूं, आप सीधे थर्टींथ लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि जो आपकी हरकतें हैं वो सीधे थर्टीन में जाने की हैं। यस, यहाँ पे हाँ नर्सरी पर्सरी जो भी है ये सारे थर्टीन वाले हैं, ठीक है। Yes, very good very good. ना ना ना, आप अर्जुना के नहीं है, आप आप प्रयास के हैं बेटा। <laughs> हाँ आप प्रयास के हैं, ठीक है। आपको शायद अभी ऐसा लग रहा हो कि यार मेरे पास तो अभी एक साल है, नहीं नहीं, भगवान ने आपको दो साल दिए हैं बेटा, ठीक है। आप थोड़ा जल्दी मांग रहे हैं चीजों को।
Very good, love you lot Lakshya बेटा। मोस्ट प्रोबेबली मैं कल, कल लक्ष्य में आऊंगा, ठीक है। तो जितने भी लक्ष्य के बच्चे हैं, कल मैं लक्ष्य में जाऊंगा, फिर परसों मैं प्रयास में जाऊंगा। तो कल मैं आपके पास लाइव आऊंगा, तो कुछ चीजें आप लोगों से डिस्कस करनी है। बहुत दिन हो गए हैं, मुझे पता है आप लोग घबरा रहे होंगे, ठीक है, तो ऐसा बिल्कुल मत फील करिएगा, मैं हूं यहां पर, ठीक है। तो हम लोग कल मिलेंगे शाम को मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। आपका रिवीजन लेक्चर, अब देखो रात को जाने के बाद नींद तो इतनी जल्दी आती नहीं है, ठीक है, क्योंकि कॉफी इतनी पी ली है, तीन बजे सोएंगे, सुबह देखते हैं कब रिकॉर्डिंग होगा। आपको कल रिकॉर्डिंग मिलेगा और फिर उसके बाद आप लोगों के साथ लाइव इंटरेक्ट करेंगे, कुछ कुछ चीजें आप लोगों के बारे में बताएंगे, ठीक है। जितने भी अर्जुना के बच्चे, बेटा प्रयास लिखो ना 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 अर्जुना टू पॉइंट ओ वन पॉइंट ना ना ना, ऐसे मत करो यार। हाँ आप प्रयास के बच्चे हैं, सीधे ड्रॉपर जाएंगे, हाँ सीधे। अगर आपके पेरेंट्स कहीं सुन रहे हैं तो मैम एंड सर, आपका बच्चा बहुत तेज है, ये इतना तेज है कि कॉलेज में जाने से जाने का रास्ता थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है, तो ऐसे जाना होता है, पेपर देना होता है, फिर कॉलेज में जाना होता है। ये इतना तेजी से दौड़ रहा है, आपका बच्चा इतना तेज है कि क्या ही बताएं, है ना। ये इतना तेजी से दौड़ रहा है कि बारहवीं के बाद एक कदम ड्रापर में चला जाएगा इसका, ठीक है। तो अभी रोकिए इसको, हाँ यस। जितने भी लक्ष्य के बच्चे हैं, lots and lots of love to you बेटा, ठीक है। आप सभी लोगों ने यही सारी चीजें आई थिंक 18 या 19 लेक्चर में पढ़ी हैं, इस पे और नो डाउट और भी ज्यादा क्वेश्चंस हम लोगों ने करे हैं, लेकिन उसको कम से कम टाइम में स्क्वीज करके बताने का जो ये प्रयास है, आई होप आप सभी लोगों को जल्द से जल्द रिवाइज कराने में मदद करेगा, ठीक है। यस हाँ आइए, पता नहीं कितने लेक्चर, अठारह, अठारह लेक्चर के आसपास तो optics गया था मुझे जहां तक लग रहा है, सत्रह अठारह तो हो गई है ना, या बीस था, इक्कीस था, इक्कीस था। <laughs> हाँ optics टुक टाइम, ठीक है, क्योंकि आपके लिए क्या होता है ना, वहां पे डेरिवेशंस भी बहुत सारी थी, सारी चीजें बतानी थी, ठीक है। यस, तो अब रिवाइज करने में कौन कौन सी चीजें हमारे लिए मेन है, वो सारी चीजें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करें, एंड आई होप आप सभी लोगों को इस चीज का बेनिफिट भी मिलेगा, ठीक है। तो चलिए बेटा, हम सभी लोगों का टाइम हो चुका है। यस हाँ बेटा, जो ये लक्ष्यन लक्ष्यन की स्पेलिंग में एल यू एक्स लिख रहा है ना बेटा, बाद में साबुन बेचेगा, ठीक है, बैच को इज्जत दे ले, ठीक है। हाँ आ जाओ भाई, स्टार्ट किया जाता है आखिरी पड़ाव को, ठीक है। जो लोग optical instruments की बात कर रहे हैं बेटा, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट अलग से करेंगे जब भी हमारे पास स्क्रू गॉज और वर्नियर कैलिपर वाला इंस्ट्रूमेंट वाला पार्ट होगा, तो वहीं पर optical instruments को भी साथ में लेके ही खत्म कराएंगे, ठीक है। क्योंकि यहां पर देखो ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर इसके बाद भी होता तो आप आधे बच्चे इधर से ही भाग जाते। लास्ट पार्ट है, फुल फोकस के साथ इसको सुनिएगा। इसके ऊपर मैं आपको दिखा देता हूं कि जो बच्चे कहते हैं सर इससे पिछले वाले पार्ट के PYQ आपको भी कम मिलेंगे, सच बता रहा हूं आपको भी कम मिलेंगे। जनरली जो jee है, यहां से मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है, यहां से आपके क्वेश्चन स्टार्ट होंगे। कहां गया वो? हाँ, यहां से आपके क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। ये सारे आपके PYQs हैं, कुछ मैं PYQs आपको होमवर्क दे दूंगा, ठीक है, जिनके कंसेप्ट मैं बता चुका हूं, ठीक है, या फिर उसके बारे में हम डिस्कस कर लेंगे, वो मैं आपको PYQ होमवर्क में दूंगा। अब ध्यान से आप सभी लोगों को सुनना है, ठीक है। हाफ एन आवर के आसपास या 45 मिनट्स के आसपास थ्योरी ही चलेगी। और जिन बच्चों को लग रहा है कि वो सिर्फ और सिर्फ थ्योरी है, तो ये आपकी बहुत बड़ी भूल होने वाली है, ठीक है। अगर देखा जाए इसकी थ्योरी में तो फॉर्मूला वॉर्मूला 15-20 मिनट में फॉर्मूले वॉर्मूले तो मेन सारी चीजें हो जाती हैं। मैं उनपे कुछ ना कुछ छोटे-छोटे एग्जांपल्स लेता चलूंगा, क्योंकि मैं आपको JEE Mains के कुछ ऐसे सवाल भी दिखाना चाहता हूं जो बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड है। तो अगर आपको ये लगता है ना सर मैं बहुत ज्यादा हाई लेवल नहीं सोच पाता हूं, तो एटलीस्ट आप क्या करिए, फॉर्मूले को तमीज से लगाना सीख लीजिए, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे थिन लेंसेज की। सर क्या थिक लेंसेज भी होते हैं? बिल्कुल होते हैं। जैसे ये मैंने आपको जो होमवर्क दिया है, this is an example of thick lens. इसमें जरा ये देखना, हमारे पास इसका रेडियस 10 सेंटीमीटर स्फेयर है, ये 10 सेंटीमीटर है भाई, और 10 सेंटीमीटर है, इसकी चौड़ाई बहुत ज्यादा है। तो आपका जो थिक लेंस है, कई बच्चे इसको प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस बोल के लेंस मेकर फॉर्मूला लगा देंगे। भूल कर भी ये गलती मत कर देना कि आप कहें sir this is the plano convex, बिल्कुल आपकी बात सही है, एक प्लेन है एक कॉन्वेक्स है। तो क्या आप प्लेनो कॉन्वेक्स के लिए सर आप लेंस मेकर फॉर्मूला लगाते थे, तो क्या मैं यहां पर भी लगा दूं? नहीं लगा सकते। जो आपका लेंस मेकर फॉर्मूला है that is only applicable for thin lenses. Thick lenses के सवाल ऐसा कोई थ्योरी है ही नहीं। जो आपका थिक लेंस है, जो मैंने आपको एक एडवांस का सवाल कराया था एमआर वाला, ठीक है, उसमें अगर आप देखें तो सेपरेटली दो सरफेसेस को आपको अलग-अलग से सॉल्व करना होता है। तो कभी भी अगर आपका थिक लेंस आ जाए जिसमें इसकी चौड़ाई आपके पास मेंशन्ड है या फिर आपको दिख रहा है कि बहुत मोटा है, तो आपको अलग-अलग से सॉल्व करना पड़ता है। लेकिन हमारे पास कुछ थिन लेंसेज भी होते हैं और उन थिन लेंसेज को आपको ध्यान से समझना है। क्लियर? सारे बच्चे अब नोट डाउन करने से पहले इसको सुनिए, ठीक है। हमारे पास थिन लेंसेज दो प्रकार के होते हैं, एक कॉन्वेक्स होते हैं और आई थिंक यहां पर कॉन्केव में भी यहां पर कॉन्वेक्स ही मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया है, ठीक है, तो मैं इसको कॉन्केव कर दूंगा अभी, ठीक है। कॉन्केव लेंसेज होते हैं, ठीक है, और कॉन्वेक्स लेंसेज होते हैं। तो जरा यहां पर ध्यान से सुनना, ये हमारे पास दो स्फेरिकल सरफेसेस के इंटरसेक्शन से बनते हैं, ठीक है, ये इंटरसेक्टिंग स्फेरिकल सरफेसेस से होते हैं। जैसे अगर आप नोटिस करें, एक स्फेरिकल सरफेस ये, और जिनको लग रहा है ना ये छोटी चीज बता रहा हूं, लिटरली बता रहा हूं, ये आपके पूरे बेसिक्स को खराब कर देगा अगर आपने ध्यान से नहीं सुना। अगर आपने दो सरफेसेस का इंटरसेक्शन लिया तो आपको यहां पर क्या मिल रहा है, एक ऐसा रीजन। इस रीजन में आपने एक लिक्विड को मेल्ट करके रख दिया, तो जैसे ये ठंडा होगा तो आपको एक लेंस मिलेगा। This is your biconvex lens.
सर बाय कॉन्वेक्स क्यों कह रहे हैं? दोनों ही बल्जिंग सरफेस हैं, ठीक है। This is called biconvex lens. ध्यान समझना, अगर आप इस सरफेस को फर्स्ट सरफेस कह रहे हैं तो इसका सेंटर आप यहां पर नापेंगे, this is your R one. और अगर आप इस सरफेस को सेकंड सरफेस कह रहे हैं तो इसका सेंटर आप यहां से नापेंगे आर टू। ध्यान से देखना, ठीक है। If R one is equal to R two, अगर ये दोनों रेडियस आपके सेम हो जाएं तो इसको हम कहते हैं इक्वी कॉन्वेक्स लेंस। इनको हम क्या कहते हैं बेटा? इक्वी कॉन्वेक्स। अगर दोनों रेडियस हमारे पास सेम हो जाते हैं that is called equi convex lens. अब आता है कॉन्केवो कॉन्वेक्स, और कॉन्वेक्सो कॉन्केव में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो जरा ध्यान समझना, इंटरसेक्टिंग होने चाहिए। एक स्फेयर आपका ये है और दूसरा स्फेयर आपका ये है, तो इन दोनों के बीच में जो भी ये इंटरसेक्टिंग रीजन है, आपने यहां पे ग्लास को मेल्ट करके डाला और सॉलिडिफाई होने दिया, तो जो आपको एक काजू के जैसा दिखाई दे रहा है, दिस इज कॉल्ड हमारे पास कॉन्केवो कॉन्वेक्स। बाद में कॉन्वेक्स आ रहा है, याद रखना कॉन्वेक्स लेंस बीच से मोटा होता है, बीच से मोटा होता है, ठीक है। तो आपको यहीं से पता लग जाएगा अगर ये बीच से मोटा है तो ये कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। ये हमारे पास कॉन्केवो कॉन्वेक्स है। जरा ये समझना, हमारे पास जो आ, अगर आप इसको फर्स्ट सरफेस कह रहे हैं तो इसका सेंटर आप यहां नापेंगे आर वन, और अगर आप इसको सेकंड सरफेस कह रहे हैं तो इसका सेंटर भी यहीं पर है, ये आपका आएगा R two. Clear? This is called concavo convex. Plano convex lens कैसा बनता है कि आपने एक स्फीयर को ले लिया बेटा और एक प्लेन सरफेस को आपने इसके साथ इंटरसेक्ट करा दिया, तो आपको ये वाले रीजन में अगर आपने लिक्विड ग्लास को रखा और सॉलिडिफाई होने दिया तो जो आपको ये वाला ग्लास मिलेगा, ये वाला लेंस मिलेगा, दिस इज कॉल्ड प्लेनो कॉन्वेक्स। एक सरफेस, ध्यान से देखना, एक सरफेस अगर आप इसकी बात कर रहे हैं तो ये रेडियस इन्फिनाइट होगा, और जो आपका सेकंड सरफेस अगर आप इसकी बात कर रहे हैं तो इसका सेंटर आपको यहां पर मिलेगा। क्लियर है क्या? सारे बच्चे थम्स अप करें। ये तीन प्रकार के आपके कॉन्वेक्स लेंस हैं, याद रखना, ठीक है। ये तीन प्रकार के आपके कॉन्वेक्स लेंस हैं। क्लियर? दसवीं क्लास में ये चीज सिखा दी जाती है, convex lens are converging lens, भूल कर भी ये मार्क मत कर देना, ठीक है। दसवीं क्लास की कहानी अलग है, दसवीं में ही छोड़ दो। ये कॉन्वेक्स लेंस आपका कन्वर्जिंग एंड डाइवर्जिंग दोनों हो सकते हैं, लेंसेज में ये दोनों बिहेवियर रख सकता है। क्लियर? लव यू बेटा। अगला है आपके कॉन्केव लेंस। तो पहला हम लोग पढ़ेंगे बेटा बाय कॉन्केव लेंस, ठीक है, bi concave lens, convexo concave lens, ठीक है, और प्लेनो कॉन्केव लेंस।
इनको हम कैसे बनाते हैं सर? क्या इनका बनाना जरूरी है? बिल्कुल, क्योंकि आप यहां पर साइन कन्वेंशन यूज करेंगे लेंस मेकर फॉर्मूला में तो गलती ना हो। ये नॉन इंटरसेक्टिंग सरफेस से बनते हैं। जैसे मान लीजिए एक स्फेयर ये है और एक स्फेयर हमारे पास ये है, इन दोनों के बीच में आपने लिक्विड ग्लास को रखा और सॉलिडिफाई होने दिया तो ये आपको एक लेंस मिलेगा। This is called biconcave. दोनों साइड कॉन्केव सरफेस हैं, इसलिए हम लोग इसको कहते हैं बाय कॉन्केव। अगर आप फर्स्ट सरफेस को ये मान रहे हैं तो आपका आर वन ये होगा, अगर आप सेकंड सरफेस को ये मान रहे हैं तो आपका are to यहां होगा। Clear? If R one is equal to R two तो आप इसको कहेंगे इक्वी कॉन्केव लेंस। जिन बच्चों ने optics नहीं पढ़ी है, मैं कह रहा हूं अगर आपने मेरे को डेढ़ घंटा दिया तो मैं आपका डर खत्म कर सकता हूं। प्रैक्टिस के साथ आप और इंप्रूव कर जाएंगे, लेकिन एटलीस्ट डर खत्म होना यहां से हो जाएगा। ठीक है, तो ये इक्वी कॉन्केव लेंस होता है। सर कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस कैसे होता है? ठीक है, देख रहा जो बाद में है वैसा होना चाहिए। कॉन्केव लेंस बीच से पतला होता है, बीच से पतला होता है। ठीक है, तो देख के ही आपको पता लग जाएगा कि कॉन्वेक्सो कॉन्केव है या कॉन्केवो कॉन्वेक्स। एक सरफेस ये और एक सरफेस हमारे पास ये, इंटरसेक्टिंग नहीं होते। ठीक है, तो अगर आप यहां पर ग्लास को भरेंगे तो ग्लास आपको कुछ ऐसा मिलेगा, ये बीच से आपको कंपैरेटिवली पतला मिलेगा। पहला सरफेस अगर आप इसको मान रहे हैं तो रेडियस आपका आर वन है, सेकंड सरफेस अगर आप इसको मान रहे हैं तो सेकंड सरफेस are to आपको यहां मिलेगा, राइट। प्लेनो कॉन्केव कैसा होता है? एक स्फेयर आपका ये है, एक प्लेन सरफेस ये है, इन दोनों के बीच में आपने लिक्विड लेंस को रखा, लिक्विड मटेरियल को रखा और सॉलिडिफाई होने दिया तो आपको प्लेनो कॉन्केव लेंस इस प्रकार से मिलेगा। फर्स्ट सरफेस की अगर आप बात करें, इसको मान रहे हैं तो इसका रेडियस आपको यहां मिलेगा, और अगर आप सेकंड सरफेस यहां मान रहे हैं बेटा तो सेकंड सरफेस आपको इन्फिनाइट मिलेगा। This is your plano concave lens. Clear है क्या? हाँ या ना? सबसे पहले आपको देखना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आपकी साइन कन्वेंशन खराब हो जाती है। क्लियर? क्लियर? यस। अगला बात, ठीक है, अगली बात हमारे पास रे डायग्राम्स। वैसे तो आपको ये रे डायग्राम्स पता ही होंगे, I don't think ये विजिबल है, लेकिन आपको रे डायग्राम्स पता ही होंगे। ठीक है, इसके ऊपर हम लोग अभी आते हैं। ठीक है, पहले लेंस मेकर फॉर्मूले की बात करेंगे। रे डायग्राम्स से ऊपर हम लोग lens maker formula, lens formula, फिर रे डायग्राम्स पे चलेंगे। ठीक है, अब समझना।
ध्यान से पूरा कंसंट्रेशन चाहिए इस चीज पर, पूरा कंसंट्रेशन चाहिए, ठीक है। यार देखो, अगर मैं आपको कोई भी एक लेंस दे दूं, इसका रेडियस अगर आर वन है, इसका रेडियस आर टू है, इस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इस लेंस का म्यू एल है, तो इसका क्या फोकल लेंथ होगा उसको निकालने के लिए ये हमें डिराइव कराता है, derive focal length of thin lens, focal length of thin lens, पतले लेंसेज के लिए ही। अब जिसने मेरी ये बात अधूरी पड़ी वो उस वाले Advanced के सवाल को गलत कर देगा। जिसने मेरी ये बात अधूरी पड़ी कि सर थिन लेंसेज के लिए ही एप्लीकेबल है, यस, अगर आपने थिक लेंस में लगा दिया तो इवन Advanced तक में सवाल आया वो भी आपसे गलत हो जाएंगे, ठीक है। ये आपके सिर्फ और सिर्फ थिन लेंसेज के लिए ही एप्लीकेबल है, ठीक है। ये क्या बताता है, कोई सा भी और एनी लेंस, और एनी लेंस, तो इसका जो भी फोकल लेंथ है one upon F is equal to mu of lens by mu of surrounding. कई बच्चों ने ये सराउंडिंग वाला टर्म छोड़ देते हैं, उससे भी क्वेश्चन खराब होते हैं, into one by R one minus one by R two. ये जो फॉर्मूला है बेटा, this is your lens maker formula. इसको आप क्या कहते हैं बेटा, लेंस मेकर फॉर्मूला। अब मैं पहले अपने डाउट बता रहा हूं, ठीक है, जो मैं जब पहली बार optics पढ़ा था तो मेरे को क्या डाउट आते थे, ठीक है, मेरे को क्या डाउट आते थे सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये चैप्टर मैं जब छोड़ के गया था तो मेरी बहुत पैथेटिक हालत थी, मेरे को सही में कुछ नहीं आ रहा था optics में, तो मेरे जो डाउट्स थे वो मुझे लगता है कि बहुत मेजॉरिटी कैटेगरी को शायद वो समझा जाएंगे, ठीक है। मेरे को सबसे पहले डाउट होता था ये कि यार पहले उसको समझते हैं फिर इन पॉइंट्स को समझना बेटा। अगर मान लो यहां आर वन है, जैसे 20 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, और ये म्यू एल की वैल्यू है three by two. I am just taking an example. मेरे को क्या लगता था, सारे बच्चे प्लीज ध्यान से सुनना, मेरे को ये लगता था यार अगर रेडियस अलग-अलग होंगे ना तो यहां पर फोकल लेंथ अलग-अलग आएंगे, एफ वन की वैल्यू अलग होगी, एफ टू की, दोनों साइड के फोकस अलग-अलग होंगे। मेरे को सबसे पहले दिमाग में ये उ-, उगा कहां से, यहां से। मुझे कहा यार इधर का रेडियस अलग है, इधर का रेडियस अलग है, तो फोकस अलग-अलग होंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थिन लेंसेज में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान से सुनना, focus will be same on both side of the lens even if radius is different. पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट।
जब मैं थिन लेंसेज की बात कर रहा हूं, ठीक है, जब मैं थिन लेंसेज की बात कर रहा हूं ना बेटा, इधर हमारे पास रेडियस दोनों सेम हो या अलग हो, आपने एक बार लेंस मेकर फॉर्मूला यहां लगा दिया, ध्यान सुनना, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं कि अगर मैं इधर लेंस मेकर फॉर्मूला लगाता one upon F is equal to mu of lens three by two minus one, sir R one R two क्या लेना है उसको भी बात करता हूं। लाइट आप कहीं से भी इंसिडेंट करा लो, ये पॉजिटिव डायरेक्शन मान ली, तो पहला सरफेस आपका ये आएगा, तो इसका सेंटर किधर होगा, इधर, तो आप यहां पे कहेंगे पहले surface plus one by plus twenty minus second surface आपका ये आएगा, इसका सेंटर होगा इधर माइनस थर्टी। एक बार आपने यहां पर फोकल लेंथ निकाल लिया, ठीक है, ये आपका एलसीएम आ जाएगा बेटा सिक्सटी, तो थ्री प्लस वन फोर, तो one upon F is equal to या focal length is equal to thirty centimetre आपका यहां पर आएगा, है ना, यही आ रहा है ना। तो ये आ जाएगा वन बाई टू और यहां पर प्लस हो जाएगा, ये एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी, तो थ्री प्लस टू, ठीक है, फाइव आ जाएगा बेटा, ठीक है, यहां पर आपका फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो one twenty F is equal to ये आपका ट्वेल्व, तो फोकस की वैल्यू ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर आपकी आ जाएगी। क्लियर? ये एक बार आपका आ गया ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि यहां रेडियस अलग-अलग है तो अलग-अलग होगा। ये जो आपका लेंस है इसमें रेडियस आपका आर वन ये कितना दे रखा है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ध्यान से सुनना, R two that is thirty centimetre. In radius के डिफरेंट होने से भी कोई फर्क नहीं पड़ता। थिन थिक लेंस में पड़ेगा लेकिन थिन लेंस में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक बार चौबीस सेंटीमीटर आ गया तो यहां पर भी फोकस चौबीस सेंटीमीटर पर होगा, यहां पर भी आपका फोकस चौबीस सेंटीमीटर पर ही होगा। थिन लेंसेज में आपके दोनों साइड के फोकस सेम ही लेंथ के होते हैं। क्लियर? हाँ या ना? तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको क्या बताया कि हमारे लिए यहां पर focus will be same on both side of the lens even if the radius is different और सेम। सेम होंगे तब भी, डिफरेंट होंगे तब भी। अब calculation of focal length using lens maker formula is independent of direction of incident ray. अब कई बच्चों को यह लगता होगा कि सर जो आप साइन कन्वेंशन यूज कर रहे हो, मैं लाइट को इधर से डालूंगा तो आंसर अलग आ जाएगा क्या? किस किस को यह लगता है? थम्स अप। क्योंकि जिन्होंने पहले पढ़ लिया है, इन पॉइंट्स को ध्यान से देख लिया है तो डाउट्स नहीं होंगे, लेकिन मैं मानता हूं कि कुछ बच्चे शायद जिन्होंने इस चीज पर ध्यान नहीं दिया है, हो सकता है डाउट हो कि सर आपने इधर से पॉजिटिव माना है, व्हाट इफ कि मैं इसी सवाल को उल्टी डायरेक्शन से करना स्टार्ट कर दूं, मैं यहां से पॉजिटिव मानूं तो क्या फर्क पड़ेगा सर?
कईयों को लगता है। और ये चीज एक बार अगर आप कलम चला लोगे तो आपका ये डर खत्म हो जाएगा। तो ये भी डाउट खत्म कर लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये था आपका 20 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप यहां पे कहते हैं one upon F is equal to, ध्यान से देखना, three by two minus one बेटा, लाइट जिस पर पहले गिर रही है दैट इज आर वन, मैं यहां पे लिख देता हूं, ठीक है। आर वन आपके लिए क्या है, फर्स्ट सरफेस जिस पर light is incident, first surface on which light is incident. तो आप लेफ्ट साइड से लाइट डालो या राइट साइड से लाइट डालो, फर्क नहीं पड़ता है। ये मेरा डाउट था जिसकी वजह से कलम ही नहीं चलाता था। ये सेकंड सरफेस जिस पर लाइट इज इंसिडेंट। तो जिनको ये है कि सर लाइट इधर से आएगी तो अलग आएगा, उधर से आएगी तो अलग आ जाएगा क्या, जरा देखते हैं। देखना, लाइट इधर से आई तो फर्स्ट सरफेस ये है, तो आर वन आपका ये हुआ, तो दिस इज थर्टी, इधर ही नापोगे, सेंटर तो इधर आएगा ना बेटा, तो वन अपॉन प्लस थर्टी, ठीक है। और अगर आप यहां पर बात करेंगे, ये वाला सेकंड सरफेस बनेगा, तो इसका रेडियस है ट्वेंटी, इसका सेंटर कहां नापोगे, इधर, तो नेगेटिव आएगा माइनस ट्वेंटी। अगर आप देखें तो one upon F is equal to one by two into, अगर आप एलसीएम लेंगे फिर से sixty by five, focal length फिर से आपका ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर ही आ रहा है। क्लियर है क्या? हाँ या ना? दिल चाहिए भाई इस बात पर। ये छोटी छोटी सी चीजें हैं जिसकी वजह से मेरी optics खराब हुई थी, तो इस वाले पार्ट को मैं पूरे फोकस से पढ़ाना चाहता हूं, प्लीज इधर उधर की बात मत करना। कैलकुलेशन ऑफ फोकल लेंथ, ठीक है, हमारे पास calculation of focal length using lens maker formula is independent of direction of incident ray. इधर से लाइट आए या इधर से लाइट आए फर्क नहीं पड़ता। इसमें क्या होगा आपको ध्यान रखना है, आ, मैं यहां पे स्टार मार्क कर रहा हूं, R1 एंड R2 पर फोकस, फोकस ऑन, या फिर प्लीज, ठीक है, please take time to consider R1 and R2। आपका R1 R2 कौन है वो चीज का अगर आपने ध्यान दे दिया तो आपको गलत नहीं होगा। R1 वो है जिस पर पहले सरफेस पे लाइट गिरी, जैसे लाइट यहां से आ रही थी बेटा, तो फर्स्ट सरफेस आपका ये है, सेकंड ये है, तो फर्स्ट सरफेस ये था, तो इसका सेंटर आप इधर नापेंगे तो प्लस ट्वेंटी मैंने लिया। सेकंड सरफेस आप इधर नापेंगे क्योंकि सर्कल का सेंटर इधर होगा, इधर नापेंगे तो माइनस थर्टी मैंने यहां पर लिया है। देखिए यहां पर फर्स्ट सरफेस ये है तो प्लस थर्टी लूंगा और माइनस ट्वेंटी, आपको आंसर वही मिलेगा। क्लियर? यस, ये हो गया हमारे पास second point. Third point, we have to use the same sign convention used before. जो पहले आप यूज कर रहे हैं वैसे ही है। Light incident on first surface will be considered for first surface. अब R1 किसको लेना है, R2 किसको लेना है, जिस पर लाइट पहले गिरेगी आपके हिसाब से वो आपका फर्स्ट सरफेस कहलाएगा, जिस पर लाइट बाद में गिरेगी वो आपका सेकंड सरफेस कहलाएगा। बस इसका ध्यान रखना है। For thick lenses we have to use refraction formula, हमें रिफ्रैक्शन फॉर्मूला सेपरेटली यूज करना है for two surface keeping in consideration of the thickness. Clear है क्या? हाँ या ना? अगर आपका लेंस थिक है, मोटा है, तो आपको रिफ्रैक्शन फॉर्मूला ट्वाइस, दो बार यूज करना पड़ेगा और उसकी थिकनेस को कंसीडर करना पड़ेगा, क्योंकि पहला सरफेस जब इमेज बनाएगा, दूसरे सरफेस की जब आप इमेजिंग की बात करेंगे तो थिकनेस को आपको कंसीडर करना पड़ेगा। क्या ये वाली बात क्लियर हुई? हाँ या ना? यस और नो? यस और नो? राइट, तो ये वाली बात है। लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास क्या है, ठीक है, after lens maker formula, after lens maker formula, ध्यान सुनना, आफ्टर लेंस मेकर फॉर्मूला, अगर आपका फोकल लेंथ पॉजिटिव आ गया या अगर आपका फोकल लेंथ नेगेटिव आ गया तो समझ जाना फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा कन्वर्जिंग लेंस का, तो लेंस आपका कन्वर्जिंग बिहेव करेगा, और अगर नेगेटिव आ गया तो ये डाइवर्जिंग आपका बिहेव करने वाला है। ठीक है, समझ जाना। कोई भी लेंस जैसे ये है सर प्लेनो कॉन्वेक्स है या फिर हमारे पास कॉन्केवो कॉन्वेक्स है, ठीक है, कॉन्केवो कॉन्वेक्स है। आपने अपना फोकल लेंथ निकाला फॉर्मूले से तो आपको एफ मिला, एफ मिला, दोनों साइड एफ मिलेगा, एफ मिला, एफ मिला, भले इनमें से प्लेन ही क्यों ना हो जाए, एफ मिला और एफ मिला। ध्यान समझना, पॉजिटिव अगर आया तो लाइट अगर इधर आ रही है तो ये वाला फोकस से जाएगा, लाइट अगर आ रही है ये वाले फोकस से जाएगा, लाइट अगर इधर से आ रही है ये वाले फोकस से जाएगा, ये कन्वर्जिंग बिहेव करेंगे। ठीक है, अगर मान लीजिए मेरा लेंस ऐसा है, ठीक है, और हमारे पास ऐसा है, ये तीनों लेंस में अगर आप अपना लेंस मेकर लगाएंगे तो फोकस इधर, फोकस इधर, फोकस इधर, फोकस इधर, फोकस इधर, फोकस इधर। अभी वैल्यू के साथ भी मैं आपको कन्वीनियंट करूंगा बेटा, प्लीज थोड़ा सा वेट करना है। जब आप इसका फोकल लेंथ निकालते हो तो नेगेटिव आता है, दैट मींस लाइट अगर आ रही है तो ये वाला फोकस काम करेगा तो ये डाइवर्ज करेगा, लाइट अगर आ रही है तो ये वाले फोकस काम करेगा, डाइवर्ज करेगा, लाइट अगर इधर आ रही है तो ये वाला फोकस काम करेगा, डाइवर्ज करेगा। क्लियर? क्या आपको ये बात समझ आई? अगर फोकस पॉजिटिव हुआ, मेन फोकस कौन सा होगा? Main focus in direction of IR.
In direction of incident ray. वही आपका प्राइमरी फोकस होगा। मेन फोकस आपका कौन सा होगा? In opposite direction of IR. Clear है क्या? हाँ या ना, यस और नो। मैं कुछ वैल्यूज ले लेता हूं, ठीक है, कुछ एग्जांपल ले लेता हूं। सर प्लेनो कॉन्वेक्स की बात करें या प्ले उसकी बात करें, क्या होगा, जरा इसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। सारे बच्चे देखो यार, फिर से वही बात हो रही है, चलिए कोई नहीं, मैं अच्छे बच्चों को कंसीडर करके मैं बात कर लेता हूं, ठीक है, कि मैं मान लेता हूं कि कुछ अच्छे बच्चे अभी भी सुन रहे हैं। चलिए मान लीजिए मेरे पास ये वाला लेंस है, ठीक है, थर्टी सेंटीमीटर, ट्वेंटी सेंटीमीटर और म्यू की वैल्यू थ्री बाई टू, ठीक है। एक मेरे पास ये वाला लेंस है, ठीक है, ट्वेंटी सेंटीमीटर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू, ठीक है। मेरे पास एक ये वाला लेंस है, ठीक है, हमारे पास ये हमारे पास है ten centimetre, twenty centimetre, refractive index mu की वैल्यू इज फोर या थ्री, ठीक है। मैं सिंपल सिंपल एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है। और हमारे पास प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है ऐसे, और इसका रेडियस है ten centimetre, refractive index is two. मुझे इन सबके फोकल लेंथ बताने हैं, ठीक है, मुझे इन सबके फोकल लेंथ बताने हैं। तो आपको डायरेक्टली सवाल भी दे रखा है, मैं आपको JEE Main के सवाल दिखाऊंगा, वैल्यूज दे रखी हैं, डायरेक्टली फोकल लेंथ निकालने के ऊपर भी सवाल है। जिनको पहला डाउट आता है कि सर लाइट किधर से डालूं, अरे कहीं से भी डाल लो, मुझे पता है आप इधर से डाल रहे हो, मैं उल्टा करता हूं। मान लो ये पॉजिटिव है, मुझे पता है जनरली बच्चा इधर से करता है, लेकिन चलो मैं उल्टा लेके चलता हूं, आपके साथ मैच होएगा। One upon F is equal to sir three by two minus one. Sir R one किसको लूंगा, इसको आर वन लूंगा, इसको आर टू लूंगा। देखना इसका सेंटर किधर लोगे, इधर है ना, सर्कल इधर बनेगा, तो आर वन की वैल्यू आपकी आएगी माइनस ट्वेंटी और are to की वैल्यू अगर आप देखें सेंटर इधर लेंगे, are to same direction में है प्लस थर्टी, तो अगर आप देखें तो ये आ जाएगा one upon minus twenty minus one upon thirty. क्या आपका भी यही आ रहा है, हाँ या ना? सारे बच्चे मेरे को बताना, क्या आपका भी यही आ रहा है, हाँ या ना? नेगेटिव में यस। सारे बच्चे क्या आपका भी यही आ रहा है, हाँ या ना?
ये सुनो, यही आ रहा है। आप उधर से लाइट ले रहे थे तब भी आ रहा है। आप सारे बच्चे क्या करें, आप लेफ्ट साइड से लीजिए, मैं राइट साइड से लेके आपको बताता हूं, ठीक है। अगर आपका फोकस माइनस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर आ रहा है, जैसे हमारे पास था, ठीक है, जैसे हमारे पास यहां पर था, तो समझना मैं क्या कह रहा हूं, इस लेंस के दो फोकस होंगे, इस लेंस के दो फोकस होंगे, एफ एंड एफ। अगर मेरी लाइट यहां से आ रही है तो ये इस फोकस के हिसाब से ये प्राइमरी फोकस होगा, मैं इस फोकस को ही मानूंगा। अगर आपकी लाइट इधर आ रही है तो आप इस फोकस को मानेंगे, दैट्स इट। Very good. जरा इसकी बात करते हैं सर, इसमें one upon F, sir light किधर से डालनी है, आप इधर से करिए, मैं इधर से करता हूं, ये पॉजिटिव, ठीक है। ये आपका देखो फोकल लेंथ नेगेटिव आ रहा है, ये डाइवर्जिंग लेंस होगा बेटा, this will be diverging lens. अगर मैं इधर से लाइट को डालूंगा तो ये आएगा three minus one into, sir first surface किसको लूंगा, जिस पर लाइट पहले गिर रही है, R one and R two, ठीक है, R one and R two, दोनों का सेंटर इधर ही आएगा, ये वाले का भी इधर आएगा, इस वाले का भी इधर आएगा, दोनों के सेंटर आपको इधर ही मिलेंगे। तो आर वन की वैल्यू भी आपकी प्लस टेन होएगी, आर टू की वैल्यू भी आपकी प्लस टेन हो, प्लस ट्वेंटी होगी। तो आपका one by R one plus ten minus one by plus twenty, क्या आपको ये जवाब आ रहा है? फोकल लेंथ आपका पॉजिटिव आ रहा होगा, हाँ या ना? सारे बच्चे एक बार प्लीज मेरे को ये बता दीजिए, क्या आपका फोकल लेंथ ये आपका टू बनेगा तो हमारे पास टेन सेंटीमीटर आ रहा होगा, plus ten, yes, that means ये वाला जो आपका लेंस है ना, ये वाला जो आपका लेंस है, इसके दो फोकस है, एक ये एक ये। मैं इस डायरेक्शन से अगर लाइट को मान रहा हूं पॉजिटिव, तो ये ये वाले फोकस से पास कराएगा, तो मेरे लिए फोकस ये होगा, ये कन्वर्जिंग है। आपका भी प्लस एफ ही आ रहा होगा, प्लस टेन आपके लिए ये फोकस हो जाएगा, नथिंग एल्स। क्लियर? अब इसकी बात करते हैं, ठीक है सर। लाइट आप इधर से करना, मैं इधर से कर रहा हूं, तो ये मेरी लाइट गिरी, तो ये मेरा फर्स्ट सरफेस, ये मेरा सेकंड सरफेस। देखिए कॉन्केव लेंस है, कॉन्केव लेंस हवा में डाइवर्जिंग होता है, फोकल लेंथ नेगेटिव आना चाहिए। तो मैं कहूंगा one upon F is equal to two minus one into first surface, circle तो इधर बनेगा ना बेटा, तो नापना इधर पड़ेगा। आर वन की वैल्यू आएगी माइनस ट्वेंटी और आर टू की वैल्यू तो आपकी इंफिनिटी है, तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी माइनस इंफिनिटी, तो ये आपका फोकल लेंथ की वैल्यू आएगी माइनस बीस।
यही आ रहा है, वेरी गुड, लव यू बेटा। That means plano concave lens है, ये डाइवर्जिंग का काम कर रहा है, इसके दोनों फोकस है, इधर और इधर। लेकिन मैं किस फोकस की बात करूंगा? अगर मेरी लाइट इधर से आ रही है तो नेगेटिव वाला फोकस काम करेगा, तो ये ऐसे हमारे पास होगा। क्लियर? Very good. अगर आप यहां पर ध्यान से देखें सर प्लेनो कॉन्केव है, तो प्लेनो कॉन्केव में आप लाइट इधर से करना बेटा, मैं इधर से कर रहा हूं, पॉजिटिव मैंने ये माना, फर्स्ट सरफेस ये है, सेकंड सरफेस ये है। फर्स्ट सरफेस का अगर आप सेंटर देखेंगे तो इधर ही मिलेगा। आर वन की वैल्यू मेरे को प्लस टेन लेनी पड़ेगी, आर टू की वैल्यू बेटा इंफिनिटी लेनी पड़ेगी। तो one upon F is equal to two minus one into one by R one, one by ten minus one by infinity. Focal length आपकी आ रही होगी plus ten centimetre. That means हमारे पास ये कन्वर्जिंग लेंस के जैसे काम कर रहा होगा। क्लियर? इसी लेंस के अगर आप बात करें तो दो फोकस हमारे पास रहेंगे, एक एफ एक एफ, और अगर मेरी लाइट यहां से आ रही है तो ये इस वाले से पास करेगी। हो गया? तो ये डाउट आपके खत्म हो जाने चाहिए, हाँ या ना? अब आपके अंदर के ये सारे डाउट खत्म हो जाने चाहिए कि सर इधर से लाइट आएगी, उधर से आएगी, आर वन क्या है, are to क्या है, ये सारी चीजें खत्म। याद रखना फॉर थिन लेंसेज, ये भी मेरे अंदर डाउट था, मेरे को अभी पढ़ाते पढ़ाते याद आया, ये केस, ये केस अगर आपका ऑब्जेक्ट यहां है और ये केस सेम ही है। किस किस को ये भी डाउट होता था जरा बता देना, क्योंकि मुझे लग रहा है कि मेरे जैसे तो कई सारे बच्चे होंगे जिनको ये डाउट होगा। ट्वेंटी, इंफिनिटी और म्यू की वैल्यू टू, किस किस को ये लगता है ये दोनों अलग-अलग है? मुझे ऐसा लगता था। थिन लेंसेज में ऐसा नहीं है, both are same, both are same, क्योंकि focal length is independent of orientation. मेरे को पर्सनली ऐसा लगता था, पता नहीं आप लोगों के अंदर ये बात है या नहीं है, मैं अपने डाउट्स के हिसाब से पढ़ा रहा हूं इस चीज को। मुझे ऐसा लगता था यार ऑब्जेक्ट तो यहां है ना, तो पहले प्लेन सरफेस आ रहा है फिर कर्व आ रहा है, तो फॉर्मूला अलग होगा, यहां पहले कर्व पे गिरेगा फिर प्लेन पे गिरेगा, फॉर्मूला अलग होगा। भाई ये थिक लेंस में बिल्कुल आपकी बात सही है, थिक लेंस में बिल्कुल आपकी बात सही है, लेकिन F is independent of orientation of thin lenses. Thin lenses में कोई फर्क नहीं पड़ता।
मैं इतना कंफ्यूज होता था इस बात को लेके कि यार ऑब्जेक्ट ये है, प्लेनो कॉनकेव ऐसा है, मैं कलम ही नहीं चलाता था डर के मारे कि यार पहले प्लेन आ गया। अरे कुछ नहीं, आप फॉर्मूला निकाले, आपका जो लेंस का फोकल लेंथ आया आप उसी के हिसाब से सॉल्व करें। पहले प्लेन पर गिर रहा है या कर्व पे गिर रहा है, doesn't create any difference for thin lens, doesn't create. Light पहले कर्व पे गिरे, लाइट पहले प्लेन पर गिरे या कर्व पर, कोई डिफरेंस नहीं है, कोई डिफरेंस नहीं होता भाई। वाई क्या करके देख लो ना, करके देखिए दोनों का फोकल लेंथ सेम आएगा। आप ऐसे रखे या ऐसे रखे, ओरिएंटेशन से कोई लेना देना ही नहीं है, दोनों का फोकल लेंथ। आपको जब मैंने यहां पे बता दिया कि भाई यहां पर कर्व, आप लाइट इधर से लें या इधर से लें, फोकल लेंथ जब दोनों साइड का सेम आता है तो कोई डिफरेंस नहीं है, लाइट इधर से गिरे या इधर से गिरे, ये बात समझ लीजिए। देखो आ गया ना डाउट, सर एफ तो अलग आएगा ना, करके देख ले भाई, क्या तू पागल इंसान है? मैं अभी तेरे को क्या प्रूफ करा रहा था कि तुम लाइट इधर से डालो, पहले प्लेन सरफेस पे डालो, मैं लाइट को पहले कर्व सरफेस पे डाल रहा हूं, क्या दोनों का फोकल लेंथ सेम आएगा? आपने कहा हाँ आएगा। तो मैंने कहा यार इसी चीज को क्वेश्चन में भी याद रखना कि अगर आपका ऑब्जेक्ट है, आपको अगर थिन लेंस दिख रहा है, पहले प्लेन सरफेस दिखे तो इससे घबराना मत कि सर पहले प्लेन आ गया और इस वाले सवाल में पहले कर्व आ गया। डजंट क्रिएट एनी डिफरेंस बेटा, ये थिन लेंस है, एक बार फोकल लेंथ निकाल लिया, आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, फोकल लेंथ है, इमेज डिस्टेंस निकालिए, चुपचाप आंसर सॉल्व करिए, कोई ज्यादा लोड लेने वाली बात नहीं है। क्लियर? क्लियर? थिक लेंस में नो डाउट फर्क पड़ता है, थिक लेंस में नो डाउट यहां पर फर्क पड़ता है, ठीक है। तो अगर आपके पास एक बार लेंस का फोकल लेंथ आ गया, ध्यान सुनिएगा, for any lens, for any lens जो आपका फोकल लेंथ होता है वो ये रहता है। किसी भी लेंस की बात करेंगे तो आपका फोकल लेंथ आप अलग से निकाल सकते हैं, this is by lens maker formula. ध्यान से सुनना बेटा, लेंस मेकर फॉर्मूला। अब आपने इस लेंस के, इस लेंस के, ये भले ही प्लेनो कॉन्केव हो, दिमाग से ये चीज हटा दीजिए, रेडियस अलग होंगे तो फोकल लेंथ अलग होगा, कुछ नहीं होता, सेम आता है। प्लेन सरफेस के साथ ऑब्जेक्ट है या कर्व सरफेस, कुछ नहीं होता, सब सेम आता है। अगर इसका फोकल लेंथ एफ है, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपका यू है, तो इमेज कहां बनेगी? लेंस फॉर्मूला हमारे पास होता है, सारे बच्चे याद रखेंगे, lens formula one upon F is equal to one upon V minus one upon U. ये है आपका लेंस फॉर्मूला। ये किसके बीच का है? ऑब्जेक्ट अगर रखा है, फोकल लेंथ अगर है, तो इमेज कहां बनेगी उसके बारे में होता है lens formula. Same sign convention जो अभी तक ली है, same sign convention, sign convention पूरे सिलेबस में कहीं भी चेंज नहीं है। साइन, हाँ, सफिशिएंट फॉर JEE Mains और नॉट, ओके ठीक है, थैंक यू बेटा। सेम साइन कन्वेंशन हम लोग यूज करते हैं, क्लियर। यू है आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ठीक है, वी है आपका इमेज डिस्टेंस और एफ है आपका फोकल लेंथ। ध्यान से सुनना, कई बार क्या होता है सवाल में फोकल लेंथ डायरेक्टली होगा, कई बार निकालना पड़ेगा, तो आपको यह भी यूज करना आना चाहिए, ठीक है। या, या इसके हिसाब से मैग्निफिकेशंस की बात करें तो मैग्निफिकेशंस दो प्रकार की होती है। अगर आप मैग्निफिकेशंस की बात करें, फिर से वही कहानी आती है। वन है एम लेटरल, जो हाइट को रिलेट करती है बेटा, याद रखना, और पहले नेगेटिव, यहां नेगेटिव है तो यहां पॉजिटिव we by you, और एक एम लॉन्गिट्यूडनल जो हमारे पास होती है जो थिकनेस को रिलेट करती है। अगर आपका ऑब्जेक्ट का साइज छोटा है तो ये V square by U square का फॉर्मूला रहता है। सारे बच्चे एक बार दिल बना दीजिए कि आपको ये बात फिर से याद आ गई। और वेलोसिटी की भी बात कर लेते हैं, सेम चीज है बेटा, कोई डिफरेंस ही नहीं है। Velocity of image parallel to principal axis, longitudinal magnification into velocity of object parallel to principal axis, same चीजें चलती हैं। Velocity of image perpendicular to principal axis is m lateral times velocity of object perpendicular to principal axis. सारी चीजें सेम है यार। इसकी वजह से आप इस चीज को क्यों नहीं करते, मेरे को ये नहीं समझ आता है। ऐसे देखा जाए तो मैं भी अपने टाइम में नहीं कर रहा था, ठीक है, अब तो ज्ञान दे रहा हूं। <laughs> हाँ, एक्चुअली में टीचर इन सारी बातों को बताता है। अब मैंने फोकस करके बताई है, जिन्होंने सुना होगा कुछ ना कुछ बेनिफिट जरूर मिलेगा, कुछ ना कुछ बेनिफिट आपको जरूर मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, अपने टाइम पे तो खुद नहीं सुन रहा था, कंपस चुबा रहा था मैं। <laughs> ठीक है, तो रे डायग्राम्स आप सभी लोगों को यहां पर पता होंगे, इसमें तो मैं जान ही रहा हूं। रे डायग्राम्स आप सभी लोगों को, ये दसवीं क्लास का है, ये रे डायग्राम वाला पार्ट मैं आप सभी लोगों को छोड़ देता हूं। ये एक बार देखिए, अब आता है इसको यूज करना। ये आपको लग रहा होगा कि थ्योरी चलेंगी, नहीं भैया, ये क्वेश्चंस हैं, हर पार्ट पे मैं आपको सवाल कराता हुआ चलूंगा, फिर कुछ PYQs को डिस्कस करेंगे।
ठीक है। हाँ ये भी बात है यार, जब से टीचर बन गए हैं ना तब से ऐसा लगता है अरे ये इतनी बेकार सी बात कैसे नहीं समझ आ रही, और खुद कॉपी लेके घूमते थे सर डाउट है ये यहाँ पे प्लस की जगह माइनस कैसे आ रहा है, बेटा लपड़ पे लपड़ पड़ते थे हमें। आज मेरे को समझ आ रहा है कि हाँ पढ़ाते पढ़ाते आदत हो गई ना, तो आज ज्ञान देते हैं, ए, क्या बात कर रहा है यार, रे डायग्राम तेरे को नहीं आते हैं, और खुद को कुछ नहीं समझ आ रहा था। यस होता है, ऐसा होता है, होता है, ठीक है। हाँ लेकिन कोई नहीं, कोई नहीं, मैं कोशिश कर रहा हूं कि भाई देखो जो मेरे को नहीं समझ आया था वो एटलीस्ट मैं बता दूं। अब आगे की जनरेशन आप है, आपको बहुत सारी चीजें नहीं समझ आ रही तो आप आगे और समझाना। हम्म, ज्ञान देना बड़ा आसान है, आसान है टॉपिक, सारे क्वेश्चन ऐसे ही लगा दोगे, हैं? अपना टाइम याद करो। <laughs> हाँ खुद चीटिंग कर रहे था टीचर। कभी कभार आप लोग देखो हमें ना टीचर के लिबास में देखते हो तो आपको ऐसा लगता होगा यार ये टीचर तो बहुत तेज है यार, अपने टाइम पे गधे थे हम, वो तो समय ने सिखा दिया भाई लात घूसे मार मार के। हाँ यही मास्टर चीटिंग करता था। सोचो तुम, तुम इमेजिन करके भी ना तुम्हें बहुत बुरा सा फील होगा यार ये टीचर कैसे चीटिंग कर सकता है। <laughs> हाँ तुम इमेजिन करो कि जितने भी तुम्हारे टीचर है, वैसे दूसरों को मत इमेजिन करो, मेरे को ही करो, नहीं तो लोग कहेंगे यार कैसी कैसी चीजें बच्चों के दिमाग में डाल रहा है। <laughs> तुम ये सोचो कि भाई साहब मुर्गा बना पड़ा है तुम्हारे टीचर <laughs> स्टूडेंट टाइम में। <laughs> हाँ भाई साहब हाथ खड़े कर रखे टीचर ने, होमवर्क नहीं करा, कॉपी गंदी सी हो रखी है, मार्क्स कम आए, भाई साहब ऐसे करके दीवार की साइड एक घंटे तक खड़ा है तुम्हारा टीचर। ये सारी कहानी हुई है, बताता कोई नहीं, ठीक है। हाँ बताता कोई नहीं है। किसी बार पीटीआई जो, जो स्पोर्ट्स खिलाता था भाई साहब, वो तो रंग तरीके से मारते हैं, है ना, ऐसे थोड़ा ना मारते हैं ऐसे करके, ना ना ऐसे होता है। तो तुम एक बार इमेजिन करो, मुझे और किसी को नहीं, भले ही मैं आपको बोल रहा हूं किसी और को नहीं, ठीक है। आज हम लोगों का रौला है, लेकिन इमेजिन करो भाई साहब बाल पकड़ के भाई साहब राजवंश सर को नीचे घुसे के भाई साहब दह दह दह, हाँ, और फिर राजवंश सर उठे क्लास में चुपचाप बैठे, आठ की आठ क्लास बिल्कुल शांति से निकाली होंगी राजवंश सर ने भी अपने टाइम पर, है ना। तो सोचने के साथ घिन मच रही होगी तुम्हें, हाँ या ना? यस। अरे भाई तुम्हें क्या लगता है कि आज हम लोग पढ़ा पा रहे हैं तो इसका मतलब ये थोड़ा हम बहुत तेज है, हमें भी नहीं समझ आता होगा ना कई बार तो टीचर हमें देख के ऐसे कहता है यार कैसी सी शक्ल है इसकी, मारने का और मन कर रहा है ना। हाँ यस, तो ये होता है, ठीक है। जब हम टीचर बन जाते हैं तो हमें अंदर लगता है इतनी छोटी सी बात कैसे नहीं समझ आ रही, लेकिन अपना टाइम भूल जाते हैं हम उस मोमेंट के लिए। हाँ इमेजिन नहीं हो रहा। <laughs> मैं वही कह रहा हूँ, या तो घिन लगेगी कि यार ऐसी बातें मत करो सर, हम आपको एक पर्टिकुलर वे में देखते हैं, हमें ये इमेजिन ही नहीं हो रहा कि एग्जाम में आपकी हालत टाइट है और आप चीटिंग करने की कोशिश कर रहे हो।
या फिर हाफ ईयरली के टीचर टेस्ट लेके आया है और आपकी हालत खराब है, भाई साहब पापा से साइन कैसे करवाऊंगा, ये तो पेपर बहुत खराब आ रहा है। आपको टी, टीचर को डर लग रहा है फेल होने से पहले, हैं? हाँ, तो ये सारी कहानी हमारे साथ भी हुई है भाई। अब कोई बोले या ना बोले, लेकिन मैं तो आपको बता ही देता हूं। देखो भाई, जो इंसान खुद का मजाक उड़ा सकता है ना, तभी वो मजाक का मजा ले सकता है। ये बात सीधी सी बात है, ठीक है। लोगों को दूसरे के मजाक पे तो बहुत मजा आता है, जब खुद का पर्सनल हो जाता है ना तो बहुत दुख होता है। तो अगर आपको सही में मजाक को एंजॉय करना है तो आपको अपना भी मजाक उड़वाना आना चाहिए। सच बात तो ये है। यस, आ जाओ भाई। हाँ, ये देखो सारे बच्चे कितने तेज हैं। हम्म, चलिए अब जरा देखना, एक hollow convex equi convex lens है, इसका क्या काम है जरा देखना। ये किसी काम का नहीं होता वैसे, ये आपके जैसा है, खोखला, ठीक है। अगर आपको हॉलो इक्वी कॉन्वेक्स लेंस मिल जाए तो समझ जाना ये किसी काम का नहीं, एक सवाल है ये। अभी इसको सवाल में कन्वर्ट कर दूंगा, देखना बंदर जैसी शक्ल लेके बैठे रहोगे। अगर एक hollow thin hollow equi convex lens है तो इसका एक हिस्से की बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर मैं इसके एक थिन हॉलो इक्वी कॉन्वेक्स लेंस की बात करूं, सारे बच्चे देखना यार, दोनों के रेडियस तो आर और आर ही होंगे, है ना, क्योंकि ये बहुत थिन है। अगर आप थिन की बात करें तो लाइट कहीं से भी आए क्या ही फर्क पड़ता है। मैं लाइट को यहां से डाल देता हूं, मान लीजिए पॉजिटिव, तो आप यहां पे कहते हैं one upon F is equal to mu minus one into दोनों रेडियस एक साइड पॉजिटिव ही नापोगे तो one by R minus one by R. अगर आप नोटिस करें तो one upon F is equal to zero, focal length is infinite. जिसका फोकल लेंथ इन्फानाइट है, याद रखना no convergence and no divergence. इसका कोई भी कन्वर्जेंस और कोई भी डाइवर्जेंस नहीं है बेटा। और ये बड़ी खतरनाक बात है कि अगर इस पर लाइट आए, अगर आपको कहीं पर क्वेश्चन में दिख गया ये, तो दिखते ही समझ जाना है नहीं मिलने वाला कंटेंट। क्यों? लिखने से कुछ हो जाएगा, कंटेंट यहां पर आगे निकल जाएगा, इसके रिलेटेड कंटेंट नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर देखा जाए तो इसमें कोई ही कन्वर्जेंस नहीं, कोई भी डाइवर्जेंस नहीं, तो ये खाली फोकट अगर लाइट आएगी तो लाइट स्ट्रेट पास कर जाएगी। That means इसका एग्जाम में कोई क्वेश्चन में दिख जाए हॉलो लेंस कोई सा भी, हटा देना क्वेश्चन में, किसी काम का नहीं है। अब बच्चों के अंदर क्या होता है ना, उनके अंदर ये होता है कि अच्छा ये किसी काम का नहीं है, तो ये हमेशा इसको किसी काम का ही नहीं मानते हैं। जैसे सवाल देखिए कि मेरे पास एक थिन हॉलो लेंस है, Thin hollow equilens, thin hollow equi convex lens है। मैंने क्या करा, इसमें पानी भर दिया। अब जरा ये देखना, इसका जो रेडियस था दैट इज 20 सेंटीमीटर, इसका रेडियस था 20 सेंटीमीटर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका मान लीजिए 2 है, आई एम जस्ट सेइंग, ठीक है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ऑब्जेक्ट है हमारे पास 30 सेंटीमीटर पर, इमेज लोकेशन बताइए। सवाल आपका ये हो गया, इमेज लोकेशन बताइए। अब जरा देखो क्वेश्चन कहां से कहां चला गया, सारे बच्चे जरा देखना, सर ये क्या हो गया क्वेश्चन में? भाई देखो जो बाहर की इसकी जो खाल है ना वो किसी काम की नहीं थी, उसका तो फोकल लेंथ इन्फिनाइट था, लेकिन जो आपने अंदर पानी भर दिया है अब ये लिक्विड लेंस बन गया है, इसको हम कहेंगे लिक्विड लेंस। तो इस लिक्विड लेंस का अगर आप फोकल लेंथ निकालेंगे तो आप कहेंगे बाहर की खाल किसी काम की नहीं बेटा, अंदर रहेगा two minus one into one by दोनों रेडियस, लाइट इधर से डालेंगे तो ये आपका plus one by twenty minus one by minus twenty, तो ये आ जाएगा, तो ये आएगा one upon F is equal to बेटा हमारे पास two by twenty, focal length आ रहा होगा प्लस टेन, हाँ या ना? सारे बच्चे यस और नो। अरे बोलिए भाई, फोकल लेंथ आपका कितना आ रहा होगा? ट्वेंटी सेंटीमीटर, आ, वो टेन सेंटीमीटर। लाइट अगर आप इधर से डालेंगे तो first surface positive, second surface negative, वही रखा है। हो तो गया क्वेश्चन। अब आपका लेंस क्या है, पानी का ही है भले ही, इसका फोकल लेंथ आपका प्लस टेन, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपका थर्टी सेंटीमीटर। भैया दसवीं क्लास का क्वेश्चन हो गया। U की वैल्यू माइनस थर्टी, एफ की वैल्यू प्लस टेन, तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U. क्या आप v निकाल नहीं लेंगे? अरे दिल बनाइए बेटा, ए दिल बनाइए, क्या अब आपका सवाल नहीं हो गया? हाँ या ना? हाँ या ना? अब आपका v आ गया। V कितना आ रहा है आपका? माइनस पंद्रह, माइनस थोड़ा आएगा, प्लस पंद्रह आ रहा होगा। पंद्रह लिख रहे हो तो पंद्रह मान लेते, सॉल्व करेंगे, v आ गया। अगर मान लो ये ऑब्जेक्ट मूव करने लग जाता, सारे बच्चे इसको क्वेश्चन के फॉर्म में देखना, अगर ये ऑब्जेक्ट मूव करने लग जाता अलोंग प्रिंसिपल एक्सिस तो मैं लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन निकालता और वेलोसिटी मैग्निफिकेशन कर देता। अगर ये object perpendicular to principal axis move कर रहा होता तो मैं लेटरल मैग्निफिकेशन निकालता और वेलोसिटी मैग्निफिकेशन यूज कर लेता। हाँ या ना बोलो यार, यस यस क्लियर हो गया सवाल। इसके बाद के भी सवाल थे, ये चल सकता है तो चलते हुए ले लेंगे, हाँ या ना?
यस, लव यू बेटा। अगला जरा देखना हमारे पास, अगर दो लेंसेज आपके कांटेक्ट में हैं, इसका फोकल लेंथ इज एफ वन, इसका focal length is F two. When two lenses, when two thin lenses are in contact, are in contact, ध्यान से देखना, तो आप इन दोनों को we can replace them, we can replace them with an equi an equivalent lens. आप इन दोनों को हटा करके एक इक्विवेलेंट लेंस रख सकते हैं। One upon F equivalent is equal to one upon F one plus one upon F two से। हाँ या ना? Two thin lenses in contact, F equivalent से रिप्लेस करते हैं, वेरी गुड। याद रखना विद साइन रखोगे, फोकल लेंथ विद साइन रखोगे। अगर आपका एफ इक्विवेलेंट पॉजिटिव आया तो कन्वर्जिंग लेंस से रिप्लेस करूंगा, विल रिप्लेस बोथ, इन दोनों को कन्वर्जिंग लेंस रिप्लेस करेगा। अगर फोकल लेंथ नेगेटिव आया तो डाइवर्जिंग लेंस रिप्लेस करेगा। हाँ या ना? क्लियर? क्लियर? मैं जरा इस पर भी एक सवाल ले लेता हूं, जरा क्वेश्चन देखना। एक है हमारे पास ऐसा, ठीक है, और एक है हमारे पास ऐसा, या चलिए ऐसा ले लेते हैं। दो लेंसेज मैंने ले लिए, ठीक है, दो लेंसेज मैंने ले लिए। ये रेडियस है आपका टेन सेंटीमीटर, ये रेडियस है आपका ट्वेंटी सेंटीमीटर और ये रेडियस है आपका ट्वेंटी सेंटीमीटर। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं थ्री ले रहा हूं, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं फाइव ले रहा हूं। क्वेश्चन में मेरे पास ऑब्जेक्ट यहां पर है, ठीक है, at a distance of thirty centimetre ले लेता हूं। इमेज लोकेशन आपको बतानी है, लोकेशन ऑफ इमेज। अब जरा देखो सर, ये तो क्वेश्चन बहुत लेंदी होगा। यस, ठीक है, मैं मानता हूं, लेकिन अगर आपने इसको बेसिक फॉर्म से करा तो इसके बाद हो सकता है सवाल में आपके F one F two directly दिए हों, आपको लेंस मेकर ना लगाना हो। तो सबसे पहले कॉन्वेक्स लेंस की बात करेंगे, सारे बच्चे फोकल लेंथ बताएं। कॉन्वेक्स लेंस की आप बात करेंगे तो one upon F is equal to refractive index is three minus one into आपका पहला सरफेस, लाइट इधर से डाल लेते हैं, पहला सरफेस आपका ये वाला पड़ेगा तो वन अपॉन प्लस टेन minus second surface minus twenty. तो one upon F is equal to two into ये आपका एलसीएम आ जाएगा ट्वेंटी, टू प्लस वन हमारे पास, तो फोकल लेंथ आपको आ रहा होगा टेन बाई थ्री। किस किस का यही आया बेटा? वेरी गुड बेटा, आखिरी में फुल कंसंट्रेशन चाहिए, फुल कंसंट्रेशन हमारे पास चाहिए, ठीक है। कुछ बच्चे डायरेक्टली कर रहे हैं, देखते हैं आपका आंसर सही है या नहीं। फिर मैं कॉन्केव लेंस की बात करूंगा। कॉन्केव लेंस अगर आप देखें तो यही एक सरफेस हो जाएगा इसका ट्वेंटी और एक ट्वेंटी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइव। तो मैं वन अपॉन एफ टू की बात करूंगा तो फाइव माइनस वन इंटू हमारे पास लाइट अगर मैं इधर से डालूंगा बेटा, लाइट अगर आप इधर से डालेंगे तो पहला आपका नेगेटिव आएगा माइनस ट्वेंटी, दूसरा आपका पॉजिटिव आएगा प्लस ट्वेंटी, ठीक है। तो one upon F two is equal to four into two negative में डिवाइड बाय ट्वेंटी, तो ये आपका आ जाएगा हमारे पास एफ टू की बात करेंगे माइनस फाइव बाई टू। हाँ या ना? यस और नो, ये आ रहा होगा, हाँ या ना? सारे बच्चे भाई इससे डेप्थ में आपका सवाल नहीं आएगा, आपको डायरेक्टली फोकस आएंगे। मैं तो फिर भी लेंस मेकर आपसे बार बार लगवा रहा हूं, एक कन्वर्जिंग है एक डाइवर्जिंग है, यस और नो। सर एक कह रहा है फाइव माइनस थ्री होगा ना? नहीं बेटा, इंडिविजुअल आप अलग अलग से निकालिए फिर कॉन्टेक्ट में रखिए। इंडिविजुअल मतलब एयर में मान के आप सॉल्व करेंगे, यस। तो इन दोनों का आप एफ इक्विवेलेंट की अगर आप बात करेंगे तो आपका एफ इक्विवेलेंट होगा वन अपॉन एफ वन। मैं इन दोनों को हटा के एक लेंस लूंगा। अब वो लेंस कौन सा है तो आप कहेंगे एफ वन था आपका थ्री बाई टेन, ठीक है। एफ टू की बात है तो पॉजिटिव मत रख देना, टू बाय फाइव नेगेटिव के साथ, तो आपका एलसीएम आएगा टेन, तो ये आएगा three minus four, F equivalent is equal to minus ten. मतलब इन दोनों को हटा करके एक लेंस ले लो, ठीक है। क्वेश्चन आपका ये बन गया कि यही आपका ओ था, यही आपका थर्टी सेंटीमीटर था, इन दोनों को हटा करके मैं एक लेंस लूंगा जिसका फोकल लेंथ है <clears throat> माइनस टेन सेंटीमीटर। हो गया सवाल। One upon F is equal to one upon V minus one upon U minus one by ten is equal to one by V minus one by minus thirty. V निकाल लेंगे, वी निकाल लेंगे। अगर हमारे पास हाइट वाइट दी होती तो हाइट निकाल देते, थिकनेस दी होती तो लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन निकाल लेते, अगर ये चलने लग गया होता तो लेटरल एंड लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन से सारी चीजें हो गई होती। हाँ या ना, इतना बोल दो भाई, यस और नो, हाँ या ना।
सारे बच्चे। यस, ऑब्जेक्ट लाइट आपकी यहाँ गिर रही है बेटा, पॉजिटिव डायरेक्शन ये है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस माइनस थर्टी, यू की वैल्यू हमारे पास माइनस थर्टी तो प्लस हो जाएगा ये, फोकल लेंथ माइनस टेन, ठीक तो है, खत्म। ठीक है, तो आपके जब दो लेंसेज कांटेक्ट में होते हैं तो ऐसा चलता है। अब, अब जरा ये समझना, two convex lenses are placed, the gap is, इनके बीच में मैंने एक लिक्विड भर दिया है, समझना कुछ कहानी ऐसे है, दो लेंसेज थे ऐसे और इनके बीच में मैंने क्या करा है, ऐसे भर दिया है। अब इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन के फॉर्म में देखिए, जिनको ये लग रहा है थ्योरी चल रही है बेटा, थ्योरी खत्म हो चुकी है, क्वेश्चन के फॉर्म में अब जरा देखिए, ये आपके दो थिन लेंसेज हैं, ठीक है, मैं इनके रेडियसेस लिख देता हूं, जैसे मान लीजिए 10 centimetre, 10 centimetre, 20 centimetre, 20 centimetre. Mu की वैल्यू 3, म्यू की वैल्यू 5 और म्यू की वैल्यू 2 से हम लोगों ने इनके बीच में भर दिया है। अब क्या करेंगे आप, ऑब्जेक्ट मैंने यहां पर रख दिया है, ऑब्जेक्ट मैंने यहां पर रख दिया है 30 सेंटीमीटर पर, बताइए इमेज कहां बनेगी, सवाल ऐसा है। अब बताइए अब कैसे करोगे सर? मैंने कहा यार मैं 3 थिन लेंसेज इन कॉन्टैक्ट की बात करूंगा, 3 थिन लेंसेज इन कॉन्टैक्ट, मैं सभी का इंडिविजुअल फोकल लेंथ निकालूंगा, एक कंबाइंड लेंस बनाऊंगा और क्वेश्चन सॉल्व करूंगा। समझना, पहला हमारे पास फर्स्ट लेंस, तो मैं वन अपॉन एफ वन की बात करूं तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था three minus one into, light इधर से डाल लेते हैं, फर्स्ट सरफेस पॉजिटिव रहेगा, plus one by ten minus of minus ten. तो वन अपॉन एफ वन की बात करेंगे तो टू इंटू हमारे पास टू बाई टेन, तो ये हमारे पास फाइव बाई टू, ठीक है, five by two, F one की वैल्यू आ जाएगी आपके लिए five by two positive. Concept को समझना है, फाइव बाई टू आई। मैं सेकेंड लेंस इसको मान लूंगा, सेकेंड लेंस मेरे लिए ये हो गया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था 2, इसका एक सरफेस इसके साथ है तो 10 सेंटीमीटर का मान लूंगा, एक सरफेस इसके साथ है 20 सेंटीमीटर का मान लूंगा।
दिल बनाते चलना बेटा। तो अगर आप यहां पे वन अपॉन एफ टू की बात करेंगे तो ये होएगा two minus one into, light किधर से भी डाल सकते हैं, इधर से डालेंगे तो फर्स्ट सरफेस नेगेटिव आएगा minus one by ten, minus second surface positive आएगा minus one by plus twenty. तो ये तो हो गया वन अपॉन एफ टू की बात करेंगे बेटा तो ये आपका ट्वेंटी आएगा, तो ये three minus three by twenty, तो एफ टू की वैल्यू आ रही होगी minus twenty by three. Love you बेटा, ये आया। सर तीसरे लेंस की बात क्या करेंगे? मैंने कहा तीसरा लेंस अलग से ले लो बेटा, ये बीस, ये बीस और हमारे पास इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था फाइव, तो मैं इसका वन अपॉन एफ थ्री की बात करूंगा तो फाइव माइनस वन, लाइट कहां से डालें, कहीं से भी डाल लो, इधर से आएगी तो पहला surface positive one by twenty minus of minus twenty आपको मिलेगा, तो टू बाई ट्वेंटी फोर है, तो one upon F two is equal to four into two by twenty, तो ये आपका फाइव हो जाएगा, तो एफ टू की वैल्यू आ रही होगी five by two. Yes और नो? तीन लेंसेज आ गए। मैंने इन तीनों को हटा करके एक लेंस बनाना है, तो मैं कहूंगा two by five plus two by five minus sign के साथ हमारे पास थ्री बाय ट्वेंटी। क्लियर? और जैसे ही आप यहां पर एफ इक्विवेलेंट की बात करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा बेटा, तो eight plus eight minus three, तो सोलह ट्वेंटी, ये थर्टीन बाय बीस हमारे पास पॉजिटिव आ रहा है, तो एफ इक्विवेलेंट हमारे पास ट्वेंटी बाय थ्री आपको मिलेगा। यही आ रहा है आपका plus twenty by three, love you बेटा, प्लस ट्वेंटी बाय थर्टीन हमारे पास आ रहा है। हो तो गया सवाल। अब पॉजिटिव आ रहा है तो मैं इनको रिप्लेस करूंगा एक लेंस से, ऑब्जेक्ट हो तो गया, इमेज कहां बनेगी, तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U. U की वैल्यू माइनस तीस लूंगा, फोकस की value plus twenty by thirteen लूंगा, वी आ जाएगा। अब मेरे को मैग्निफिकेशन चाहिए, वेलोसिटी चाहिए, इसको चला दोगे तो सारे क्वेश्चन हो गए खत्म यार। हाँ या ना, यस और नो, बोलिए भाई। भाई देखो इन कैलकुलेशंस को मैं आपके लिए क्यों कर रहा हूं, जिससे आपको अप्रोच समझ आए। क्लियर? जिनको क्लास कब तक है ये चाहिए तो बेटा आप वेट करिए, आपके सामने ही चल रहा है। सवाल दूसरा आपका ये बन सकता है, इन दोनों लेंस को उठा करके ही मैंने पानी में डाल दिया, अब कैसे करोगे? कंसेप्ट यहां लिखा हुआ है, आप देख लेना, मैं क्वेश्चन के फॉर्म में आपको सिखा रहा हूं। क्वेश्चन ये है कि मान लीजिए यही था टेन सेंटीमीटर, यही था टेन सेंटीमीटर, एक और लेंस है बेटा, यही था ट्वेंटी सेंटीमीटर, यही था ट्वेंटी सेंटीमीटर।
क्लियर? इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है टू, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है फाइव। मैंने इनको एक ऐसे लिक्विड में डिप कर दिया पूरा, मैंने इनको एक ऐसे लिक्विड में डिप कर दिया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था हमारे पास म्यू की वैल्यू है हमारे पास सराउंडिंग हमारे पास है सपोज थ्री। अब बताओ अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे? अगर मैंने कंप्लीटली ही डिप कर दिया, इनके बीच में नहीं है, इस सवाल और इस सवाल में डिफरेंस है बेटा, जरा ये चीज देखना, इस सवाल और इस सवाल में डिफरेंस है। इस सवाल में इनके बीच में रखा था तो मैंने तीन थिन लेंसेज बनाए, उनको कांटेक्ट बनाया। अब मेरा सवाल ये है बेटा, मेरा जो सवाल है वो ये है, ठीक है, वो ये है। वेरी गुड। तो मैं lens one and lens two की बात करूंगा। लेंस वन को मैं ऐसे निकालूंगा, one upon F one is equal to mu of lens two divided by three minus one. Surrounding three लेके चलूंगा दोनों के लिए, वन बाय सर रेडियस क्या लेंगे, पहला हमारे पास लाइट इधर से डालेंगे तो plus twenty minus of minus twenty, ध्यान से देखना। तो आप कहते sir one upon F one, तो ये तो minus one by three into two by twenty आ रहा है सर। मैंने कहा तो क्या हुआ, तो सर ये तो हमारे पास टेन हो जाएगा, एफ वन की वैल्यू तो माइनस थर्टी हो गई। मैंने कहा नेचर चेंज हो गया, ये डाइवर्जिंग हो जाएगा। इन दोनों को, मेरे वर्ड्स को सुनना, इन दोनों को ही सराउंडिंग मीडियम में मानिए और कांटेक्ट में ले लीजिए, हाँ या ना। ये आपके लिए डाइवर्जिंग हो गया। सेकेंड लेंस की बात करें, लेंस टू, इसको आप सराउंडिंग में ही मान लीजिए, वन अपॉन एफ टू, ये हो जाएगा बेटा five by three minus one into पहला सरफेस आपका, ओए होए ये तो टेन और टेन आएगा बेटा, सॉरी सॉरी सॉरी, यहां पर आपका टेन और टेन रहेगा, ठीक है, मैंने ट्वेंटी ले लिया, इसका रेडियस तो टेन है, ठीक है, तो one upon ten minus ten, तो ये आपका आ जाएगा one upon F one minus one by three into two by ten, तो एफ वन की वैल्यू आएगी माइनस पंद्रह, डाइवर्जिंग। हाँ यस, हाँ, क्योंकि पहले वाले का रेडियस टेन और टेन है, तो आपके लिए ये आ जाएगा, तो माइनस टू हमारे पास माइनस टू बाय टेन, ये आ जाएगा फाइव फिफ्टीन। यस, हाँ, Uday Paul very good. Second के लिए क्या करेंगे बेटा, इसका रेडियस ट्वेंटी और ट्वेंटी था, तो one by plus twenty minus one by twenty, तो ये आ जाएगा वन अपॉन एफ टू की बात करेंगे तो ये आ जाएगा two by three into two by twenty हमारे पास, तो ये टेन हो गया और ये आपका टेन हो गया, या ये आपका टेन हो गया और ये आपका, तो एफ टू की वैल्यू प्लस फिफ्टीन आ रही है। हम्म that means, that means इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है इस लिक्विड में, combination one upon F equivalent की बात करें तो one upon plus fifteen plus one upon minus fifteen, तो सर ये तो जीरो आ रहा है, F equivalent is equal to infinite. किसी काम के नहीं है ये दोनों, किसी काम के नहीं है ये दोनों। हटाओ इस क्वेश्चन को, हाँ या ना? No convergence no divergence, no convergence no divergence, ये किसी काम के नहीं है बेटा, सीधी सी बात, यस और नो, हाँ या ना? हम्म सर लेंस दो ही क्यों माने बेटा, यहां पर भी मीडियम, यहां पर भी मीडियम, यहां पर, तो आपको लेंस कहां बनता दिख रहा है? इस वाले केस में अगर आप बात कर रहे हैं, इस वाले केस में आपको लेंस बनता दिख रहा है, इनके बीच में एक कॉन्केव लेंस होगा, बाय कॉन्केव, एक का रेडियस टेन, एक का ट्वेंटी, तो मैंने तीन लेंसेज को कांटेक्ट में माना और जब आपने कंप्लीटली इसको डिप कर दिया तो दो लेंसेज सराउंडिंग मीडियम में मान के कांटेक्ट में ले लिया। इसको आपको समझना पड़ेगा। यस क्लियर, हाँ या ना? अब जरा इसके बाद की बात देखते हैं। यस, हाँ, जो फोकस वाले बच्चे हैं उनको तो सब समझ आएगा, जो फोकस नहीं कर रहे हैं उनको सब दिक्कत रहेगी। अगर आपने एक लेंस है, मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट है, एक इमेज है, अगर आपने लेंस को नीचे से ब्लैक पेंट कर दिया है तो क्या होगा भाई? क्या इमेज आधी हो जाएगी? आधी इमेज बनेगी सर, ऊपर वाली नहीं बनेगी, नीचे वाली बनेगी, नीचे वाली बनेगी या ऊपर वाली नहीं बनेगी, होगा क्या? ठीक है, कटिंग ऑफ द लेंस की भी बात करेंगे, सारी डिटेलिंग की बात करेंगे भाई। अगर आपने मिरर और मिरर स्लैश लेंस की अगर किसी भी पोर्शन को आपने ब्लैक करा, इमेज कंप्लीट बनेगी, बस ब्राइटनेस कम हो जाएगी। जो इसकी ब्राइटनेस है ना बेटा, वो डिक्रीज कर जाती है, क्योंकि पहले जीते, हाँ, वेरी गुड, इंटेंसिटी या ब्राइटनेस आप कह सकते हैं कम हो जाएगी, क्यों? क्योंकि पहले अगर दस रेज आ रही थी, अब दस से कम आएंगी, तो जितनी कम रेज इमेज बनाएंगी उतनी ही कम ब्राइटनेस आपकी होगी। क्लियर, वेरी गुड। अब जरा समझना, आपको पता है कि व्हाइट लाइट में अब ये सारे कंसेप्ट हैं, आपको देखना, मैं ये सारी चीजें आपको PYQ में दिखाऊंगा। ये क्लास में कराई जाती है, जब क्लास में कराई जाती है ना बच्चों को लगता है ऐसी करा रहा है मास्टर, ठीक है। व्हाइट लाइट की बात है तो violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, आप सभी लोगों को पता है वेवलेंथ का ऑर्डर ये, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का ऑर्डर ये। और अगर आप लेंस मेकर फॉर्मूले की बात करें, one upon F is equal to mu minus one into one by R one minus one by R two होता है। तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वो है। तो अगर आप फोकल लेंथ की बात करें तो फोकस आपको ऐसा मिलेगा, दैट मींस रेड का फोकस ज्यादा होता है वॉयलेट से। तो जब भी व्हाइट लाइट आपकी इंसिडेंट होगी, रेड का फोकस ज्यादा मिलेगा वॉयलेट से, रेड का फोकस ज्यादा मिलेगा वॉयलेट से। इस फिनोमिना को क्या कहते हैं, क्या आपको ये बात पता है? इस फिनोमिना को आप क्या कहते हैं, क्या आपको ये बात पता है? अगर आपकी व्हाइट लाइट किसी भी लेंस पर गिरेगी तो इसके सारे कलर्स डिस्पर्स हो जाएंगे, डिस्पर्जन होएगा। क्यों? क्योंकि सभी का म्यू अलग है, म्यू अलग है तो फोकस अलग आएगा, हर कोई अलग अलग फोकस पर जाएगा। सारे वेरी गुड, साहना बेटा ने बिल्कुल सही बोला, डिस्पर्जन नहीं बोलेंगे इसमें, एक और वर्ड होता है। एमोग बेटा ने बिल्कुल सही बोला, अंकित गुप्ता ने बिल्कुल सही बोला, आदित्य कुमार मिश्रा ने बिल्कुल सही बोला। इसको कहते हैं chromatic aberration. Chromatic means colour, aberration means फैलना। This is called chromatic aberrations. ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, JEE Main में आया हुआ है, क्लास में बताया जाता है, लेकिन बच्चों ने ध्यान नहीं दिया है, ठीक है। क्रोमेटिक एब्रेशंस कहते हैं। अब जरा ये चीज समझना, अगर आपने लेंस को, मैं इसका न्यूमेरिकल भी कराऊंगा, कईयों को लगेगा नहीं थ्योरी पॉइंट है, न्यूमेरिकल भी कराऊंगा, पहले न्यूमेरिकल से देखते हैं, फिर मैं इस पॉइंट पर आता हूं। एग्जाम्पल ये है, मान लीजिए मेरे पास एक लेंस था, इसका ऊपर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू की वैल्यू इज थ्री और नीचे का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू की वैल्यू इज फाइव। ये टेन सेंटीमीटर, ये टेन सेंटीमीटर। सारे बच्चे बताना, अगर मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है तो इमेज कितनी होंगी? पहले तो ये नंबर ऑफ इमेजेस जरा ये बताना। सवाल आपका ये भी आ सकता है, नंबर ऑफ इमेजेस, इमेजेस के बीच का डिस्टेंसेस, उनका चलने के बाद वेलोसिटी, रिलेटिव वेलोसिटी, कुछ भी सवाल बनाया जा सकता है। अगर आपका फंडामेंटल क्लियर है आप इस सवाल को उड़ा देंगे भाई। क्यों बनेंगी दो इमेजेस? भाई देखना, आपका अगर लेंस मेकर की बात करें तो म्यू माइनस वन, मैं ऐसे लिख देता हूं, mu of lens by mu of surrounding minus one into one by R one minus one by R two होगा।
हाँ या ना? जिनको नींद आ रही है आप जा सकते हैं, ठीक है, आप आराम से सो जाइए, ठीक है। ये मेहनत की बात है बेटा, मेहनत तो ऐसी होती है, ठीक है। ये आया सर आर वन और are to तो ऊपर वाला लेंस और नीचे वाले लेंस दोनों के लिए सेम है, ये वाला पार्ट तो दोनों के लिए सेम है, और म्यू डिफरेंट है, म्यू डिफरेंट है तो इसका फोकस अलग, इसका फोकस अलग आएगा, F one and F two, दो फोकस आने वाले हैं, दो फोकस आने वाले हैं, एक ही ऑब्जेक्ट, दो फोकस, दो इमेजेस। कैसे सॉल्व करेंगे सर? चलिए, तो one upon F one is equal to पहले का है three minus one into one by plus ten minus one by minus ten, ये आपको मिलेगा, तो ये टू आएगा, ये आपका one upon F one is equal to two into two by ten आपका आएगा, तो फाइव बाय टू पहले का आ रहा है, है ना सारे बच्चे। जरा देखना, सेकंड की अगर आप बात करेंगे तो वो कैसे करेंगे सर? मैंने कहा कर लो यार, five minus one into one by, इसका हमारे पास रेडियस दोनों के सही वही है, ठीक है, तो वन अपॉन एफ टू की अगर आप बात करेंगे four into two by ten हमारे पास आ जाएगा, तो ये एफ टू की बात करोगे तो फाइव बाय फोर आपको ये मिलेगा। दो फोकस आ रहे हैं, तो सर अब कैसे करेंगे? तो भाई दो फोकस हैं तो ये अपनी अलग इमेज बनाएगा, ये अपनी अलग इमेज बनाएगा, सीधी सी बात। दिल बनाइए अगर आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं बेटा। दोनों की फोकल लेंथ अलग है तो उसके लिए अलग, इसके लिए अलग आपको सॉल्व करना पड़ेगा। जरा समझना, एफ यहां पर एक बार आप कहेंगे u1 की वैल्यू माइनस थर्टी, एफ वन की value plus five by two, तो आपका एक v1 अलग आएगा। U1 की वैल्यू, u2 की वैल्यू माइनस थर्टी, एफ टू की वैल्यू प्लस हमारे पास फाइव बाय फोर, आपका v2 अलग आएगा। सॉल्व करेंगे, दो इमेज डिस्टेंस आ रहे हैं, दो इमेजेस हो जाएंगे, खत्म, सीधा सवाल। हाँ या ना? तो यही कंसेप्ट के फॉर्म में अगर मैं आपको दिखा दूं कि अगर आपके लेंस में बहुत सारे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैं, mu one, mu two, mu three, mu four and mu five, जितने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होंगे उतने ही फोकस होंगे, और उतने ही फोकस होंगे तो number of images is equal to number of refractive index. तो इस केस में नंबर ऑफ इमेजेस अगर मैं आपसे पूछता तो पांच आती।
समझ पाए लॉजिक? क्योंकि रेडियस तो सभी के लिए सेम है, जिस जिसके रिफ्रैक्टिव, ऊपर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग होने की वजह से फोकस अलग, फोकस अलग, फोकस अलग, फोकस अलग, फोकस अलग। आर वन आर टू तो सभी का सेम है, तो जितने फोकस होंगे, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस सेम है, जितने फोकस आएंगे उतने ही इमेजेस आएंगी, उतने ही इमेजेस बनेंगी। क्लियर? Very good. जरा इसी का अब कोई बच्चा कहे कि सर सवाल मेरा ऐसा है, जरा आप देखना, मैं आपको लिए कर देता हूं कि सर मेरे पास एक लेंस था, इसमें मैंने आधा ऐसे अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भरा है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज 2, ठीक है, और आधा यहां वाले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग है। मैंने कहा क्या है, तो सर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इज हमारे पास 3 सपोज, ये वाला radius is 20 centimetre and this radius is 40 centimetre. अब बताओ नंबर, अगर मेरा ऑब्जेक्ट यहां है, नंबर ऑफ इमेजेस कितनी होंगी? सवाल ये आ जाए, अब क्या करोगे? मैं न्यूमेरिकली भी सॉल्व कर रहा हूं उन कंसेप्ट के लिए जिनको लग रहा है ये थ्योरी है, ये क्वेश्चन है भाई। अब आएगा एक, सर आपको कैसे पता? मैंने कहा यार ध्यान से देख, क्या मैं इस क्वेश्चन को two thin lenses in contact कह सकता हूं? Two thin lenses in contact कह सकता हूं? आप कहेंगे यस सर, एक ये वाला लेंस ले लीजिए सर, है ना, तो one upon F is equal to two minus one into पहला रेडियस आपका पॉजिटिव ही आएगा, plus one by plus twenty minus one by infinity, तो ये आपका 1 फोकल लेंथ आ रहा है प्लस ट्वेंटी। यस, इस वाले का अलग से निकाल लिया, प्लस एक और लेंस है आपका ऐसा, इसका फोकल लेंथ निकाल लीजिए फाइव माइनस वन इंटू पहला है आपका इंफिनिटी, दूसरा सरफेस आएगा माइनस ऑफ माइनस फोर्टी, ये आया। तो वन अपॉन एफ टू की अगर आप बात करें तो ये आपका, या एफ टू की बात करें तो टेन सेंटीमीटर आ जाएगा। दिल बनाना यार, मैं ओरली भी बता सकता था लेकिन मैं क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूं कि सो that PYQs अब आप लोग लगा पाए। दो फोकस आ गए ना बेटा, ठीक है, तो मैं इन दोनों को कांटेक्ट में मान सकता हूं बेटा, और जैसे ही मैं इन दोनों को कांटेक्ट में मानूंगा, one upon F equivalent is equal to one by twenty plus one by ten, तो ये आ जाएगा बेटा थ्री बाई ट्वेंटी, एफ इक्विवेलेंट आ गया आपका ट्वेंटी बाई थ्री, एक ही फोकस आया।
अगर एक ही फोकस आया तो क्वेश्चन आपका u की वैल्यू मैं कहूँगा मान लीजिए थर्टी सेंटीमीटर थी एग्जाम्पल में, ठीक है, माइनस थर्टी, एफ की वैल्यू आपकी plus twenty by three, v निकालूँगा एक ही आएगा। तो पहली बात इमेज कहां बनेगी, number of images will be one. हाँ बोलिए भाई, यहां कहीं कैलकुलेशन में अगर दिक्कत है, ठीक है, तो हमारे पास ट्वेंटी बाई थ्री कहां गड़बड़ आ रही है, हाँ कहां कहां कहां, टू माइनस वन, अच्छा ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री है, इसको पांच ले ले, ठीक है, अब कर दिया, इसको चेंज कर दो, हाँ ले, ठीक है पांच कर दियो, क्या दिक्कत है, यहां चेंज करेंगे वहां थोड़ा ना करेंगे, इतना कर लिया है, हाँ क्लियर, ये हो गया। तो क्या आपको अब ये समझ आ रहा है कि कंसेप्ट क्या है? अगर आपके लेंस में बहुत सारे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही क्यों ना हो जाए, इधर कुछ और, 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 सबके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग ही हो जाए, mu one, mu two, mu three, mu four, mu five, क्या फर्क पड़ रहा है? ये सारे लेंसेज कंबाइन होने के बाद एक एफ इक्विवेलेंट आएगा, एफ इक्विवेलेंट हमारे पास आ जाएगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपका है, तो नंबर ऑफ इमेज तो वन ही बनेंगी, हाँ या ना? नंबर ऑफ इमेज तो वन ही बनेंगी, इसके अंदर और भी लेयर हो तो कैलकुलेशन टफ हो जाएगी। सर कैसे करेंगे, जरूरत नहीं है, आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपको ये समझना और भी अगर होंगी तो बहुत सारे थिन लेंसेज इन कांटेक्ट करके वन एफ इक्विवेलेंट आएगा, वन एफ इक्विवेलेंट आया, एक ही ऑब्जेक्ट, एक ही लेंस, एक ही इमेज यार। क्लियर? ये आपका कंसेप्ट हो गया। अब बात आती है हमारे पास, याद रखना, कई बच्चों को ये दसवीं क्लास में याद रहता है कि कॉन्वेक्स लेंस हमेशा कन्वर्जिंग है और हमारे लिए कॉन्केव लेंस हमेशा डाइवर्जिंग है। अब आपको मैं एक चीज दिखाता हूं, आपके आंखों के सामने से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज गई जो आपने ध्यान नहीं दी। ये आपके आंखों के सामने से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज निकल गई, कई बच्चों ने शायद ध्यान नहीं दी। ये कॉन्वेक्स लेंस है, ये भी कॉन्वेक्स है। सर दसवीं में तो हमने पढ़ा था कि कॉन्वेक्स, दिया था आपने ध्यान, लव यू बेटा, ठीक है, नॉट ऑलवेज, ये दोनों ही कॉन्वेक्स लेंस है बेटा, है ना। एक का फोकल लेंथ आ रहा है डाइवर्जिंग मतलब नेगेटिव, एक का आ रहा है पॉजिटिव कन्वर्जिंग। सर दसवीं में तो हमें ये सिखाया था कि कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग होता है, भैया भूल के भी मत बोल देना बारहवीं में, एडवांस में मैच दी कॉलम में भी आ रखा है सवाल।
अगर इसका सराउंडिंग मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इससे ज्यादा है, याद रखने के लिए एग्जांपल, दसवीं में आपको क्या बताया, हमेशा एयर के केसेस बताए हैं। लेंस हमेशा डेंसर होता है, एयर हमेशा रेयरर, है ना। तो कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग होता है, कॉन्केव लेंस डाइवर्जिंग। जो आपको बताया गया ना, उल्टा कर दो। अगर लेंस रेयरर मीडियम का बना है, सराउंडिंग डेंसर मीडियम की है, तो ये उल्टा बिहेवियर शो करते हैं। देखिए सराउंडिंग डेंसर है, लेंस रेयरर है, तो ये डाइवर्जिंग हो गया, ये डेंसर है, ये रेयरर है, तो ये कन्वर्जिंग ही रहा। कोविडियंस, ए कोविडियंस, समझ जाइए, हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता रहा हूं। कॉन्वेक्स कन्वर्जिंग है कब? जब mu of lens greater than mu of surrounding, ये डाइवर्जिंग है जब mu of lens less than mu of surrounding है। क्लियर? कॉन्केव ये कन्वर्जिंग है, mu of lens less than mu of surrounding, और ये डाइवर्जिंग है, ठीक है, mu of lens greater than mu of surrounding. जो आपको दसवीं क्लास में बताया है, सिर्फ एक केस बताया है, एक्चुअली में ये कहानी है। क्लियर? क्लियर? हाँ या ना? सर अगर लेंस के अंदर वैक्यूम हो जाए तो थिन लेंस, खाली वाला किसी काम का नहीं है, ठीक है। एयर और वैक्यूम एक ही है आपके लिए, एयर और वैक्यूम एक ही है। जो मैंने एक बताया था ना हॉलो थिन लेंस, वैसे किसी काम का नहीं है, फेंक देना उसको, ठीक है। अब, अब cutting of lens next important, इसके ऊपर भी सवाल दिखाऊंगा मैं आपको, होमवर्क देता जाऊंगा, ठीक है। कटिंग ऑफ लेंस, किसी भी लेंस की अगर आप बात करें, ठीक है, अगर आप इसको कट कर रहे हैं तो दो तरीके हैं कट करने के, ठीक है। मान लीजिए आपने कट करा है along PA, cut along PA, तो आपको दो हिस्से मिलेंगे, एक ऊपर और एक नीचे। तो अगर इसका फोकल लेंथ एफ है ना बेटा, तो इन दोनों के फोकल लेंथ एफ और एफ ही मिलेंगे। ऐसा क्यों? दिल बनाना। हम्म, सर कटिंग ऑफ लेंस को कैसे सॉल्व करेंगे देख लो अभी। अब फॉर्मूले पर नजर रखना, लेंस मेकर पर अपने आप चीजें समझ आएंगी। फोकल लेंथ आपको एफ और एफ ही मिलेगा, क्यों? इसलिए बेटा जरा ये चीज समझना, ठीक है, इसलिए आपको मिलेगा क्योंकि यहां पर रेडियस चेंज नहीं हो रहे, म्यू चेंज नहीं हो रहा, तो जो भी इसका फोकस था वही इसका फोकस होगा। यस, और इन दोनों की अपनी अपनी प्रिंसिपल एक्सिस होंगी, याद रखना, ठीक है। Own principal axis, own PA, इसकी अपनी, इसकी अपनी प्रिंसिपल एक्सिस होंगी, सेपरेट प्रिंसिपल एक्सिस।
आर सेम है और म्यू भी चेंज नहीं हुआ। आर वन आर टू अगर आप यहां पर लेते, आर वन आर टू और म्यू लेते तो इसके लिए भी R one R two mu रहता, R one R two mu रहता, तो फोकस जो वहां आएगा वो यहां पर भी वही आएगा। हाँ या ना? क्लियर? यस सर। अगर मैं परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस इसको कट कर दूं तो आपको दो लेंसेज मिलेंगे। इक्वी की बात कर रहा हूं, ऐसे दो लेंसेज मिलेंगे, इनका फोकल लेंथ टू एफ और टू एफ हो जाता है। क्यों सर? वापस कंबाइन करोगे, व्हेन कंबाइंड बैक, जब आप इनको वापस कंबाइन करोगे, one upon F equivalent is equal to one upon two F plus one upon two F, F equivalent वापस आपको वही मिल जाएगा जो लेंस था। क्लियर? यस, हाँ या ना? अगर देखा जाए, अगर आप परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस कर, करते हो तो टू एफ टू एफ रहता है, क्योंकि अगर आप वापस करोगे तो ऐसे ही आ जाएगा। यस, हाँ। एक बच्चे ने एक और सवाल बनाया है, अभी उस पर भी हम आ रहे हैं। ये रहा आपका वो केस। सर अगर मैं इनको वापस ले आऊंगा तो भूल कर भी ये, ये चीज मत भूलना, ठीक है, कि कर्व सरफेस किस साइड होना चाहिए। थिन लेंसेज का कर्व सरफेस से कोई लेना देना नहीं है भाई। इसको आप वापस करोगे, इसका भी एफ इक्विवेलेंट एफ ही आएगा। दोनों के कर्व सरफेस एक साइड करोगे, एफ इक्विवेलेंट एफ ही आएगा। दोनों का प्लेन सरफेस एक साइड है, एफ इक्विवेलेंट एफ ही आएगा। ये कंफ्यूज करने के लिए आपको दिए जा सकते हैं। क्या बोलेंगे जरा देखना क्वेश्चन। मेरे पास एक इक्वी कॉन्वेक्स लेंस था, मैंने इसको ऐसे कट कर दिया, इसका इनिशियल फोकस था टेन, तो अब इसके दो हिस्से आ गए, एक ऐसे आएगा फोकल लेंथ होगा ट्वेंटी, एक ऐसे आएगा फोकल लेंथ होगा ट्वेंटी। इन्होंने क्या कहा, मैंने इनको ऐसे रखा है एक ऑब्जेक्ट के पास, इमेज कहां बनेगी सोच के बताना। ऐसा बच्चे कहे अरे बड़ा खतरनाक है, कुछ नहीं है, हट। इनको वापस लाने के लिए देखो मैंने कहा कि अगर आप perpendicular to principal axis cut कर रहे हैं तो टू एफ टू एफ रहेगा। वापस रिकंबाइन करने के लिए ओरिएंटेशन मैटर नहीं करती, ओरिएंटेशन थिन लेंसेज में मैटर नहीं करती। आप ऐसे जोड़े, ऐसे जोड़े, ऐसे जोड़े, बात वही है। इसको हटा करके मैं एफ इक्विवेलेंट वापस टेन की ही बात करूंगा। यू पता है, एफ पता है, वी निकालेंगे। क्लियर है क्या? हाँ या ना? सर अगर थिन लेंसेज नहीं हुआ तो हर बार अलग अलग सॉल्व करना पड़ेगा। हमारे सिलेबस में थिन लेंसेज ही है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं होगा। कितनी बार बोल दिया बेटा।
ray optics का चैप्टर है, जब आपको वर्नियर कैलिपर स्क्रू गॉज पढ़ा जाएगा तब optical instruments होगा। हम्म, कई बच्चे एंड के वेट कर रहे हैं। इसका जरा कॉम्बिनेशन देखना, इसमें कई बच्चों के तोते उड़ जाएंगे। क्यों सर? जरा देखो, ठीक है, जरा मैं आपको सवाल देता हूं क्योंकि सवाल से ही आप सीखोगे। सारे बच्चे मेरे को बताना, अगर मेरा इसका focal length is equal to 10 centimetre है, कट अलोंग पीए है, ठीक है, तो दो लेंसेज आएंगे, मैंने उनको ऐसे रख दिया, ठीक है, दो लेंसेज आएंगे, ऑब्जेक्ट मेरा यहां पर है, ठीक है, ऑब्जेक्ट सवाल करना है ये, ठीक है, ऑब्जेक्ट मेरा यहां पर है, ठीक है, 30 सेंटीमीटर पे इमेज बताइए कहां बनेगी, फाइंड इमेज लोकेशन, सवाल ये है। अब बताओ सर आपने कट कर दिया और फिर कांटेक्ट में डाल दिया, अब क्या करोगे? जब आपने ऐसे कट करा है तो दोनों का फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर ही रहता है। Two thin lenses in contact, two thin lenses in contact. Sir नीचे तो है नहीं, अरे तो पागल इंसान, इमेज आधी थोड़ा ना बनेगी, इमेज आधी तो बनेगी नहीं, इमेज पूरी ही बनेगी, ब्राइटनेस कम हो जाएगी, और क्या है, इमेज तो बनाएगा। तो आप कहेंगे one upon F equivalent is equal to one upon ten plus one upon ten. Sir F equivalent आ रहा है 5, मैंने कहा हो गया सवाल, हो गया। यू की वैल्यू माइनस थर्टी, एफ की वैल्यू 5, वी निकाल लेना, हो गया सवाल। अगर ये ऑब्जेक्ट के थिकनेस हाइट वाइट कुछ दे रखी है तो वो भी हो गया, चलने लग गया तो लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन पता है, वो भी हो गया। बोलिए भैया हाँ या ना यार, हाँ या ना? यस। आखिरी में जो है 1500 बच्चे हैं ना बेटा, बहुत डेप्थ की चीजें सुन के जा रहे हैं। स्टार्टिंग का ना सभी को आता है, ये वाली चीजों में सबको मौत आती है, ठीक है। तो जो आप लोग यहाँ पे टिके हुए हैं इसका डेफिनेट बेनिफिट मिलेगा जब मैं आपको PYQs के होमवर्क दूंगा। अब इसी के कॉम्बिनेशन को अगर मैं पलट दूं ना तो आधे बच्चों को मौत आ जाएगी। जरा ये बताना, ये रहा लेंस और ये रहा लेंस, अब क्या होगा, इसका एफ इक्विवेलेंट कितना आएगा, क्या सेम आएगा या डिफरेंट होगा, ये बता दीजिए। मैंने इसको कट करा, वापस तो कांटेक्ट करा, उल्टा करके करा, अब इसका एफ इक्विवेलेंट कितना होगा, सेम या डिफरेंट?
सेम या डिफरेंट? कई बच्चे कहेंगे सेम है, लेकिन ये डिफरेंट है। अरे पागल इंसान, इसका प्रिंसिपल एक्सिस यहां है। कोई भी लाइट आएगी, देखो फोकस दोनों का एफ और एफ ही है, बात आपकी सही है, ठीक है। अब ऐसा सवाल आ जाएगा ना तो आधे बच्चे तो गलत करके आएंगे, जैसे यहां हो रहा है, एफ और एफ ही है। ये वाला ध्यान समझना, इसकी अगर आप पावर निकालेंगे तो इसकी पावर भी कन्वर्जेंस की है, इसकी पावर भी कन्वर्जेंस की है, दोनों कन्वर्जिंग है। ध्यान सुनना, ये भी कन्वर्जिंग है, ये भी आपका कन्वर्जिंग है, लेकिन ये कन्वर्ज किधर करेंगे? अपने फोकस की तरफ करेंगे, अपने फोकस की तरफ करेंगे। ये बोलेगा कि भाई देखो दोनों का फोकस इधर है, इधर है, थिन लेंसेज हैं। ये कहेगा भाई इधर जाओ, इसने इस लाइट को जो आ रही है इधर की साइड बेंड करा, इसकी पावर थी कन्वर्जेंस की, तो इसने कहा कि भाई तुम इधर जा रहे हो, इधर बेंड हो जाओ, इधर जाने लगा। फिर इसने कहा नहीं भैया तुम इधर जा रहे हो, वापस इस डायरेक्शन में आ जाओ, तो ये ऐसे हो जाएगा, नो कन्वर्जेंस नो डाइवर्जेंस। यार समझ, समझना ये चीज क्या हुई। मैंने एक को 30 डिग्री घुमाया, इसने इस डायरेक्शन में घुमाने की, लाइट को घुमाने की कोशिश करी 30 डिग्री, इसकी भी कैपेसिटी 30 घुमाने की थी, लेकिन ऊपर की डायरेक्शन में, क्योंकि फोकस तो इसका ऊपर है, तो इसने कहा भैया, पहले वाले ने कहा 30 डिग्री घूम जाओ, इसने कहा भैया 30 डिग्री घूम जाओ, तो जहां से आए थे वहीं तो चले गए, हाँ या ना? Effect will be cancelled out, इनका जो इफेक्ट है वो कैंसल आउट हो जाएगा। क्लियर? एफ इनका अगर आप निकालेंगे इन्फिनाइट है बेटा, पावर इज जीरो। क्लियर? तो ये आपका कॉन्टेक्ट हो गया, ठीक है। यही वाली चीज मैंने आपको यहां पर बता दी है, इसको ऊपर कर देता हूं, ठीक है। Last is power of lens, ठीक है, last is power of lens and mirror. तो पावर ऑफ मिरर होता है हमारे पास minus one by F in metres, and power of lens होता है one by F in metres. याद रखना, जितने भी कन्वर्जिंग, कन्वर्जिंग मिरर हो या लेंस हो, इनका पावर पॉजिटिव होता है। डाइवर्जिंग मिरर हो या फिर लेंस हो, पावर नेगेटिव। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? हाँ या ना? अरे बोलिए भैया, हाँ या ना, यस और नो, राइट। अब यहां पर हमें करने हैं स्लैब्स, और मतलब अब हमें करने हैं कुछ क्वेश्चंस, ठीक है।
तो ये जो आप सभी लोगों ने करा है, इसमें से तो कई सारे जो सिमिलर होंगे, जैसे मैं आपको दिखा देता हूं, अभी आप खुद ही बोल देंगे कि यस सर ये सब तो हम कर ले जाएंगे। जैसे कटिंग ऑफ द लेंस है, किसकी पावर क्या क्या है, ये सारे सवाल ऑल्दो मुझे कराने थे, टाइम ज्यादा हो जाएगा नहीं तो, ठीक है, लेकिन मैं आपको होमवर्क दूंगा, प्लीज आपको ट्राई करना है। बस अब्बू ऑफ द स्लैब्स को डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि ये अब्बू ऑफ द स्लैब्स हम लोग क्लास में डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये आपको यहां कहीं मिल जाएगा जो मैंने आपको होमवर्क दे दिया है। ये रहा अब्बू ऑफ द स्लैब्स, ठीक है। सर अब्बू ऑफ द स्लैब्स क्यों कहते हैं? बेटा देखो, स्लैब की एक्चुअली में जो कैपेसिटी है ना, वो सिर्फ शिफ्ट कराने की थी, लेकिन ये उनके पप्पा है। पप्पा मतलब हम्म, मारो डीगरो, बेटा लपड़ पे लपड़ मारते हैं, ठीक है, याद है वो मारो डीगरो, अरे बहस कर रहा है, बोल क्यों नहीं रहा, आंख से आंख मिलाता है, नीचे क्या देख रहा है, मारो डीगरो, याद आ रहा है मारो डीगरो है। हम्म। अगर आपने इसको तमीज से नहीं देखा, ठीक है, <laughs> यस, धमाल मूवी में था, ठीक है, हाँ, तो ये मारो डीगरो के जैसे जैसे थप्पड़ खाए थे ना उसने, <laughs> वैसे आपको भी पड़ जाएंगे, ठीक है। जरा ये चीज समझना, ये आपका स्लैब है लेकिन एक प्लेनो कॉन्वेक्स और प्लेनो कॉन्केव लेंस से मिलके बनाया हुआ है। जैसे मैं एग्जांपल ले लेता हूं, इसको न्यूमेरिकली कर लेते हैं, ठीक है। दो लेंसेज को मैंने कंबाइन किया है, ठीक है, plano concave and plano convex, numerical कर लेते हैं, ठीक है, plano concave and plano convex lens in contact, ऐसे, ठीक है, हाँ, पप्पा जी बोल, <laughs> तो वही है बिल्कुल, अब्बू जी बोल, इसका नाम इसीलिए पड़ा है भाई, उसमें भी तो डायलॉग था ना, मारो डीगरो करके, है ना, वो कहता ना पप्पा जी बोल, जी पप्पा नहीं जी पे पहले लगा के बोल, <laughs> हाँ तो जी आगे लगाया तो थप्पड़, पीछे लगाया तो थप्पड़, वही सही, ठीक है, हाँ यस, हाँ <laughs> बब्बन, यस, यार मस्त मूवी थी भाई, हाँ, अरे रहने दे, ओके, <laughs> मस्त मूवी थी भाई, बहुत मस्त थी, ठीक है। That was a refreshing movie, अपने टाइम का एक अलग ही लेवल था उसका, ठीक है, यस, हाँ आ जाओ। तो अगर मैं इसमें आपको वैल्यूज दे देता हूं, देखो देखने में तो ये स्लैब है लेकिन बनाया किससे, प्लेनो कॉन्केव और प्लेनो कॉन्वेक्स से। तो इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लीजिए मैंने कह दिया है थ्री, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैंने मान लीजिए कह दिया है फाइव, ठीक है। और यहां पर जो इनका जो कॉमन सरफेस था रेडियस है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है।
अब हमारे लिए यहां पर एक ऑब्जेक्ट है एट अ डिस्टेंस ऑफ 20 या 30 सेंटीमीटर ले लेते हैं। इमेज आपको बतानी है, find location of image, clear? Find यार एक गिलास पानी पिला देना, ठीक है। फाइंड लोकेशन ऑफ इमेज। अब कई बच्चों को यह लगेगा कि यार ये क्या है, भाई ध्यान से देखो, देखने में तो ये स्लैब है, लेकिन चेक करना पड़ेगा कहीं ये अब्बू तो नहीं है। <laughs> ठीक है, तो लपड़ पे लपड़ पड़ जाए पता लगे। तो ये आप क्या कहेंगे, दोनों के फोकल लेंथ निकालेंगे, एक इस वाले का फोकल लेंथ निकालिए, सारे बच्चे बताइए कितना आ रहा है, और इस वाले का फोकल लेंथ निकालिए, सारे बच्चे जल्दी से, ठीक है। इनको एयर में मान के कांटेक्ट में ले लेंगे, इसका एयर में, इसका एयर में, तो ये आपका आएगा बेटा हमारे पास थ्री माइनस वन इंटू एक हो गया इन्फिनाइट और एक हो गया माइनस ऑफ माइनस ट्वेंटी, ठीक है। तो एफ वन की वैल्यू आपको यहां पर मिल रही होगी टेन सेंटीमीटर, ठीक है। और एफ टू की अगर आप बात करेंगे तो फाइव माइनस वन इंटू पहले वाले का अगर लाइट है तो minus one by twenty minus one by infinity, तो यह हो जाएगा फोर। एफ टू की वैल्यू की अगर आप बात करेंगे तो minus five centimetre. Yes, ten and minus five, very good. अगर आप देखें तो इन दोनों को कॉम्बिनेशन में अगर आप देखें तो कॉम्बिनेशन तो स्लैब का ही आ रहा है, कॉम्बिनेशन तो आपका स्लैब का ही आ रहा है। तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट की आप बात करें तो one upon F one plus one upon F two के हिसाब से तो आप एक को पॉजिटिव लेंगे बेटा और एक को आप नेगेटिव लेंगे, तो एलसीएम आपका टेन ही आएगा, वन माइनस टू हमारे पास यही आ रहा है ना हमारे लिए फोकल लेंथ। हाँ, एक का पॉजिटिव लेंगे, ठीक है, और हमारे पास एक का हम लोग नेगेटिव लेंगे, तो यहां पर टेन वन माइनस टू, तो एफ टू एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू तो माइनस टेन आ रही है भाई, कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दी मैंने, दिमाग काम करना हो रहा है, है? माइनस टेन ही आ रही है, कंबाइंड माइनस टेन का काम कर रहा है हमारे पास, कंबाइंड माइनस टेन का काम कर रहा है, तो ये ओवरऑल डाइवर्जिंग का काम करने लग गया भाई। ओवरऑल ये डाइवर्जिंग है, ये देखने में स्लैब है, ये देखने में स्लैब है, लेकिन इसकी फोकल लेंथ आ रही है भाई, तो कहीं इसके शेप से मत चले जाना, ठीक है। ये रहा ऑब्जेक्ट, तो अब आपके लिए u की वैल्यू माइनस थर्टी है, f की वैल्यू आपके लिए माइनस टेन है, v आपको निकालना पड़ेगा, समझे? हाँ हाँ या ना? तो देखने में ये स्लैब है बेटा, लेकिन डरावना हो सके है, तो यहां पर आपको चीजों का ध्यान रखना है। आर इन दोनों के हाँ, आर इन दोनों का कॉमन रेडियस है। वैसे ही आपको फोकल लेंथ निकालना है, then the focal length of the combination is, आप इसको सॉल्व करेंगे। क्लियर? इजी था, वेरी गुड। तो मैं कब कह रहा हूं टफ है, ray optics बस पेशेंस डिमांड करती है। अब जरा JEE Main के सवाल आप देखते रहना, मैं होमवर्क दे रहा हूं। मैंने बीम ऑफ व्हाइट लाइट, मैं आंसर की बात ही नहीं कर रहा हूं, आंसर वैसे कईयों में लिखे हुए हैं, ठीक है, बस मैं आपको क्या कह रहा हूं, देखते रहना कि ये चीजें हमने डिस्कस कर ली हैं। When a beam of white light is allowed to pass through a convex lens parallel to the principal axis, the different color of light converge at different point on the principal axis. Refraction, ये कौन सा फिनोमिना होता है? ठीक है, ये भी हम लोगों ने पढ़ा है। The power of the lens is इतना इन पर्टिकुलर मीडियम। एक लेंस का जो पावर है that is 1.25 metre inverse, that is dioptre, इसकी यूनिट होती है डायोप्टर। किसी मीडियम में refractive index of the lens, सारे बच्चे दिल बनाना क्या आप समझ पा रहे हैं, ये है रेडियस ऑफ कर्वीचर हमारे पास आर बीस, R two forty, the refractive index of the surrounding, हो तो गया सवाल। One upon F is equal to mu of lens by mu of surrounding minus one into one by R one minus one by R two. सब आपको दे रखा है, ये आपको वन बाय एफ ही दे रखा है बेटा। सेंटीमीटर में करना है तो हंड्रेड सेंटीमीटर में आपका आ जाएगा। सब कुछ दे रखा है, ये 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 पूछ लिया, हो गया क्वेश्चन। ठीक है, जरा ये देखना, हमारे पास आंसर नीचे मार्क्ड है। कॉन्वेक्स लेंस है पावर पी, इसका अगर फोकस एफ है तो इसका पावर पी दे रखा है। Cut into two halves along principal axis, आपने प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग कट करा तो याद रखना है इसका फोकस एफ होगा और इसका फोकस टू एफ और टू एफ हो जाएगा। यही तो था, हाँ या ना? भाई बहुत गर्म है, बहुत ज्यादा गर्म है, पीऊंगा कैसे? नहाने के लिए थोड़ा ना मांगा है भाई। जितने हमारे प्राणी आते हैं ना ऑफिस में, सबको समझाना पड़ता है पीने के लिए पानी मांग रहा हूं। ठीक है, इसको आप कट करोगे तो दो लेंस मिलेंगे, एफ एंड एफ। अब इसको भी अगर आपने दो में कट कर दिया तो आपको दो लेंस मिलेंगे ऐसे, two F and two F. अब पावर की बात कर लेना, है ना। तुम देख लो भैया, दुनिया को समझाना बेसिक चीज पे कितना मुश्किल है। ठीक है, बेसिक चीज पर दुनिया को समझाना कितना मुश्किल है। आ जाओ, find the distance of the image from the object O formed by the combination. इसमें अब हमारे पास देखिए क्या ये कांटेक्ट में है, सारे बच्चे सोचिए भाई, अभी भी इतना गर्म है ना, अंडा डाल देगा उबल जाएगा।
चलिए कोई नहीं है ना ना अब हो गया अब, ठीक है।
कितने ज़्यादा जाएगी और क्लास चल रहा है।
हाँ
क्लास और ज़्यादा जाएगी मतलब एक घंटे दो घंटे।
नहीं अभी चल जाएगा, ठीक है। जरा ये देखना सर ये तो थिन लेंसेज इन कांटेक्ट नहीं है, तो अलग अलग कर, मार्क्स चाहिए या नहीं चाहिए, ज्ञान देगा वापस। ऑब्जेक्ट आपका यहां है, ये 30 सेंटीमीटर पहले इस वाले लेंस का सॉल्व कर, इसका 5 सेंटीमीटर पहले जरा इसका कर ले। One upon F is equal to one upon V minus one upon U. देखो प्लस टेन है, one upon V minus U की बात करोगे माइनस थर्टी आ जाएगा, तो ये one by ten minus one by thirty is equal to one by V. LCM आप लोगे three minus one, one by V. V की वैल्यू आ रही है प्लस फिफ्टीन, पहले वाले ने पंद्रह प्लस फिफ्टीन पर सवाल बनाया, लेकिन इन दोनों के बीच में तो पांच है, तो मैं ये कह सकता हूं कि लाइट कहीं ना कहीं ऐसे जा रही होगी, पंद्रह पर आनी चाहिए, है ना। सवाल इसका ये बन गया, जरा समझना। सेकंड लेयर का आपका सवाल ये बनेगा, लाइट आपके पास ऐसे आ रही है कि यहां मर्ज करनी चाहिए थी पंद्रह पर, ठीक है, यहां से पंद्रह सेंटीमीटर पर, लेकिन पांच सेंटीमीटर तो यही दे रखा है। तो सारे बच्चे जरा देखना, सेकंड वाले के लिए आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होगा, प्लस टेन सेंटीमीटर। काहे जी? अरे इंसिडेंट रेज का इंटरसेक्शन ही मर्दवा ऑब्जेक्ट होता है। तो सेकंड वाले में जो हमारे पास आएगा प्लस टेन, इसका फोकस कितना दे रखा है जी, माइनस टेन, ठीक है। तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U, तो ये आ जाएगा minus one by ten equal to one by V minus one by ten, ये आ गया प्लस वन बाय टेन हमारे पास ये आ गया। ये दोनों चला गया, बी की वैल्यू तो इन्फिनाइट हो गई जी। सारे बच्चे हाँ या ना? अरे दे रहा हूं होमवर्क, चुप कर, ध्यान से समझिए। ये इसके एक्चुअली में तो कहीं ना कहीं फोकस पर ही तो आ रही है, ये इसका फोकस है, तो ये पैरेलल हो जाएगी, हाँ या ना। और तीसरा पार्ट, अरे कहां गया हमारे पास तीसरा पार्ट, इस पर अगर पैरेलल रेज आएंगी तो ये तो अपने फोकस पर ही भेजेगा, तो ये थर्टी हो जाएगा। दिल बनाइए इस बात पर। इन्होंने पूछा क्या था, distance between image and object हो तो गया तीस, पांच, पंद्रह, तीस, साठ, पिचहत्तर, पहला ऑप्शन आपका आंसर होगा, हाँ या ना।
यस और नो? तो पहले वाले की इमेज बनाइए, फिर दूसरे वाले की बनाइए, फिर तीसरे, तो अलग अलग से सॉल्व करना है। सर इसमें मैं तीनों को कंबाइन कर लूं, नहीं करना है, अलग अलग से सॉल्व करना है। ठीक है, अगला सवाल सारे बच्चे जरा देख लीजिए। An object is placed at the focus of a concave lens. ठीक है, आपका जो u की वैल्यू है, u की value is minus f. What is the magnification and distance of the image from the optical centre? भाई ऐसा पाप मत कर देना, ठीक है, हमारे पास क्लियर। तो आप इसको सॉल्व करिए, मैग्निफिकेशन मैग्निफिकेशन निकालिए, ये आपका होमवर्क है। ठीक है, अब ऐसे सारे सवाल आपके आसानी है भाई, बस आपको थोड़ी सी कलम चलानी पड़ेगी। ठीक है, थोड़ी सी आपको कलम चलानी पड़ेगी। The refractive index of the converging lens, इधर देखो एक कन्वर्जिंग लेंस है, refractive index of the lens is 1.4। What will be the focal length of this lens if it is placed in a medium of the same, same refractive index में क्या होगा? सारे बच्चे बताना। आपने इस लेंस को सेम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में डाल दिया है, सोच के बताना यार। सीधी सी बात, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का वेरिएशन ही नहीं है तो रिफ्रैक्शन क्यों होगा? और रिफ्रैक्शन नहीं हुआ तो कोई कन्वर्जेंस नहीं, कोई डाइवर्जेंस नहीं यार। Mu of lens equal to mu of surrounding है, फोकल लेंथ इन्फिनाइट आ जाएगा भाई हमारे पास, है ना? यस, तो यही सवाल है यार, अब मैं क्या बोलूं। ठीक है, हमारे पास यही सवाल है। देखो, point object O is placed in front of two thin symmetrical coaxial convex lens L1 L2, focal length इसका 24 है and 9 centimetre. The distance between two is 10 centimeter. Object is placed 6 centimeter from this lens shown. The distance between object and image. एक बार इसके लिए सॉल्व करो, एक बार इसके लिए सॉल्व करो, हो गया क्वेश्चन। यही है यार, आपको जो अच्छे खासे वेरिएशन थे वो मैंने आपको वहां पर बता दिए और ये सारे फर्जी सवाल हैं। जरा ये देख लो क्वेश्चन को, बस मैं आपको दिखा रहा हूं। The radius of curvature of each of the convex lens having refractive index 1.8, 20 centimeter, 20 centimeter. The lens is now immersed in a liquid surrounding का हमारे पास 1.5 है। The ratio of the power of the lens means focal length का inverse in the air to power in liquid. हो तो गया यार, हो तो गया। एयर में अलग से निकाल लो, वन अपॉन एफ जो आप निकाल रहे हो, mu lens by mu surrounding minus one into one by R one minus one by R two. भाई यही अगर आप मीटर में निकाल रहे हो तो पावर ऑफ द लेंस ही तो है, खत्म। ठीक है, दोनों का रेशियो लेना है। ये फर्जी सवाल पूछे गए हैं भाई, 2023 का सवाल है ये। ठीक है, two convex lens of focal length 20 centimetre are placed coaxially with a separation of 60 centimetre.
The image of the distance object formed by the combination is at dist, इतना लेंथ। डिस्टेंट ऑब्जेक्ट मतलब, ठीक है, दोनों का फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर, तो भाई ये अपने फोकस पर बनाएगा, यहां पर हो गया। अब ये रेज जब इस पर जाएंगी तो इसके लिए u की वैल्यू माइनस फोर्टी, एफ की वैल्यू प्लस ट्वेंटी, v निकाल लेना। दिल बनाइए, क्या आपको ये बात समझ आ रही है? सिल्वरिंग आपके JEE Main में नहीं है बेटा, ठीक है, silvering is not in JEE Mains, ठीक है। ये सवाल है। Distant object means infinite, light आ रही है, फोकल लेंथ 20 है तो यहीं बनेगी अपने फोकस पर, तो इसके लिए ये वाला कितना हो जाएगा 40। यू पता है, पता क्वेश्चन कर लेना यार, ठीक है। 10वीं क्लास के सवाल हैं, लिटरली बता रहा हूं। ये सवाल देख लो। Biconvex lens of focal length 10 centimeter cut in two identical parts along the plane perpendicular to principal axis, power of the each lens. एक आपका बाइकॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, आपने plane perpendicular to principal axis ऐसे कट कर रहे हो, तो अगर इसका एफ था तो ये 2f और 2f बनेगा, तो पावर आपकी हाफ हो जाएगी। ये, ये सवाल है और इसमें आपके होमवर्क है, यही पार्ट आपको अपना ट्राई करके रखना है, कंप्लीट होमवर्क क्वेश्चंस आपको ट्राई करने हैं, ठीक है। यस, तो ये आपकी कहानी है। देखिए हम लोगों ने अप्रोक्सीमेटली आठ साढ़े आठ घंटे में ये चीज कवर करी है। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, ठीक है, जो आपके यहां पर कंसेप्ट की बात है, ठीक है, गला बहुत ज्यादा दर्द कर रहा है, जो आपके कंसेप्ट की बात है, ठीक है, सारे कंसेप्ट हम लोगों ने डील करे। optical instruments का मैं दोबारा बता रहा हूं, बाद में हम लोग इंस्ट्रूमेंट्स करेंगे जिसमें आपके वर्नियर कैलिपर, स्क्रू गॉज आएगा, उसी के साथ हम लोग optical instruments को कराएंगे, ठीक है। इसके बाद आपके अंदर भी एनर्जी नहीं है, टू बी वेरी ट्रू, मेरे अंदर भी इतनी एनर्जी नहीं है कि मैं अभी इसके बाद ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट और पढ़ाना होता और आपको मैं रोक के रखता, ठीक है। आठ साढ़े आठ घंटे में हम लोगों ने मेजोरिटी सारी चीजों की बात करी है। कोई छोटी मोटी चीजें अगर छूटी हैं तो आपके अंदर इतनी समझ होनी चाहिए यार, वो जो छोटी मोटी चीजें हैं वो आपको खुद से करनी पड़ेंगी, टू बी वेरी ट्रू, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी अपने टीचर को भी दिखाएंगे तो वो कहेंगे यार सारे कंसेप्ट मेजोरिटी कवर कर दिए, और आठ साढ़े आठ घंटे में, आधे घंटे का हमारा अप्रोक्सीमेटली ब्रेक था, आठ घंटे में हम लोगों ने काफी सारी चीजों को डिस्कस कर लिया है। और ये कहीं ना कहीं थ्योरी को from the basics to the हमारे कॉम्पिटेटिव लेवल तक लेके जाती है। इसमें कई सारे एडवांस के सवाल भी थे, जो सब्जेक्टिव सवाल है उनमें से कई सारे एडवांस के सवाल भी थे। मैंने अभी ज्यादा फोकस आपके JEE Main पर ही रखा है, क्योंकि मुझे पता है कि कई सारे मेरे जैसे स्टूडेंट होंगे जो ray optics को छोड़ कर जाते हैं। आठ घंटा जो मैंने आपको यहां पर बताया, it is more than sufficient कि आपका एक बार इंटरेस्ट डेवलप हो जाए।
ये बिल्कुल भी भूल मत रखना कि ये आठ घंटा दैट मीन्स सब कुछ यही है, नहीं, कंसेप्ट सारे हैं, उनको लगाने का तरीका फॉर्मूले में कैसे रखना है, जो छोटे मोटे डाउट्स हैं जो जनरली आते हैं वो मैंने कवर करे हैं। काफी सारे PYQs में आपको होमवर्क भी दे रहा हूं, आप खुद लगा के देखना। कुछ सवाल आपको JEE Main के भी तंग करेंगे, कुछ सवाल JEE Advanced के आपको लगेंगे हलवा है। तो ये मिक्स ऑफ दी जो कंसेप्ट हैं ये आपके हमेशा चलेंगे। सवाल का एंड ये है कि आपके JEE Mains में इजी एंड मॉडरेट लेवल के सवाल आपके छूटने नहीं चाहिए, क्योंकि कई सवाल आपने देखे बहुत ही फर्जी सवाल है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, तो वो नहीं छूटने चाहिए। अगर आपने वो भी कंट्रोल करा तो अगर आपने दो तीन सवाल अगर आप optics छोड़ के जा रहे थे, अगर आपने ये चीज कवर कर ली तो आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट हुआ होगा। ठीक है, लव यू ऑल बेटा। ठीक है, thank you so much for all the students. Although हम लोग ज्यादा PYQ यहाँ पे नहीं कर पाए, हमारे जो फाइनल लीडर बोर्ड है वो यही रह जाता है। ठीक है, मेरा जो स्टूडेंट रह गया मेलोडी बच्चा बेचारा सातवें नंबर पे रह गया, कोई नहीं बेटा, I know तू अच्छा करेगा, पता नहीं क्यों अंदर से वो लगा। नितिन कुमार, अरिहंत जैन एंड सोनू कुमार, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपने मेहनत नहीं करी है, आप लोग बहुत अच्छे से मेहनत करें और जल्द से जल्द हम लोगों के साथ रिजल्ट सेलिब्रेशन में मिले। ठीक है, लव यू ऑल। और मैं आप सभी लोगों को बोलूंगा अब जाके आप आराम से सो जाइए। ठीक है, अब जाके आप आराम से सो जाइए। और जो आपने इतने करोड़ों नोट्स सेव करे हैं उनको जाके unity dot pw dot live पर, हाँ ये भी बता देना स्पेलिंग क्या थी, यही होगी, unity dot pw dot live पर जाएंगे, रजिस्टर करेंगे तो आप जो भी मंजिल क्लास की लेक्चर्स देख रहे हैं इसमें आपके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये सारी चीजें वो सब आपकी कवर्ड रहेंगी। और ये जो डैशबोर्ड है ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, हाँ टेक्नोगाइज, हाँ यस भाई दिमाग काम नहीं कर रहा अब। ठीक है, हाँ क्लियर। अब जितने भी लक्ष्य वाले बच्चे हैं भाई, जिस हिसाब से गला है उस हिसाब से लग नहीं रहा कि कल कुछ होगा, लेकिन करना जरूर पड़ेगा क्योंकि लास्ट मोमेंट है, यहां हम भी गिव अप नहीं कर सकते। ठीक है, तो अपन लोग मिलेंगे बेटा नेक्स्ट क्लास में। Till then tata bye bye, take care, पढ़ते रहिए, मचाते रहिए। बंद कर दो भाई, जाने दो घर भैया, हमको जाने दो।